चलिए देखाएगा तो मैग जो लोग SSC GD के लिए हैं को एकका दुक्का होगा अलग अलग बेच बनाई जाते हैं हमारे प्रकुल सेपरेट तो मैग जो में SSC GD कही होंगे दो मिनट का टाइम लगेगा फिर टॉपिक शुरू करते हैं ठीक है चलिए तो SSC अगर जीडी की बात करें तो SSC GD में चार्चे होंगे तो SSC GD में चार सब्जेक्ट आते हैं मैथ हिंदी या इंगलिस रीजिनिंग और तुमारा जीएस सब पचीस पचीस की आते हैं यही SSC के हर एक्जाम का पैटन होता है चाहें आप टैनपर्श्ट उठा लीजिए चाहें CGL उठा लीजिए कोई भी आप पेपर उठा लीजिए उसका फॉर्मेट यही होगा किसी भी पेपर का इसमें कोई वदलाव नहीं आता है बस यह कि कहीं लेवल बढ़ जाता है कहीं लेवल घड़ जाता है और लेवल की बात करेंगे अब तर हाल फलाल में दो बार हुआ है पहले हुआ था 2015 में चार अक्टूबर को वगा था उसके बाद हुआ था साइट 2017 में हुआ था 18 में अठारे में हुआ था उसके बाद अब यह फॉर्म आए यहांकी जो मेरिट गई थी हो 76 गई थी यहांकी लगवग में बता रहे पॉइंट क्या करना यहांकी च्छासी गई थी अब यह अगल ठीक है सौ में से 96 का मतलब जानते हैं कि एक सब्जेक्ट में आप एक कुस्सन गलत कर सकते हैं छोड़ तो भो भी नहीं सकते हैं यानि आपको ऐसा कोई सवाल नहीं होना चाहिए जो आप छोड़ के आए पेपर में तो मेरिट फिर बहुत जादा हाई हो जाएगी तो इसी म उमीद की जाती है कि पेपर का लेवल थोड़ा सा टफ बनेगा नहीं तो मेरिट बहुत जादा गरोट कर रही है कहां से कहां कहां से कहां ऐसा ही हुआ था दिल्ली पुलिस में दिल्ली पुलिस के पेपरों को थोड़ा सा टफ बनाया और दिल्ली पुलिस के पेपरों को थो जोड़ी सी गिर गई, ठीक है पिछ वाला गेट बंद करते हैं नहीं और नहीं आते रहें गंदे गंदे यह सही है ठीक है पिए तो यानि दिल्ली पुरिस का जो पेपर था उसका लेवल थूड़ा सा तफ था तो आपको यह चार सब्जेक्ट पढ़ने और बुर्कुल अच्छे से पढ़ने इस स्टार्टिंग से बुर्कुल क्योंकि पेपर का लेवल तफ तो बनेगा यह आप भी जानते मैथ आएगा इ आगे चर्चा कर लेंगे फिलाल स्टार्ट करते हैं अच्छा एक और ज़रूरी बात यह है कि आप इसको इस्तना लेवल लेके चलेंगे कि लेवल अगर तफ भी बन जाए तो आप कर रहा है यह नहीं कि पेपर तफ आगया हाय मैया मरगा का करूँ ऐसा कुछ नहीं होना च पर अशर की लोगों के साठ के करीब जाएतर हो रहे हैं साठ पैंफट हलांकि कुछ मैंने एक दो ऐसे ही सुने जो मितलब 18 18 20 20 हो वह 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 टीचर हैं तो बगवान क्या कर सकते हैं सबके लिए ठीक है ना तो 18 20 तो 60 पैंफट यह कलका रेल्ट आया है तो यानि आपको बह और पेपर होगा इसलिए वहां पर मेरिट है तो आप यह वास समझ गए होंगे आपको इमान इनका देखो बात नहीं हां बत्यालो तब तक यह टीन लोग ऐसे होते हैं मैं आपको बता हूं यह सच बात बता रहूं है तुमको मैं सुनके दंग रहे जिए जिनका ठारा ठार थोड़ा सा बुखारो अगर मालो गलत पढ़ने पड़ जा डाक्टर तो बड़ा चड़ा के खूब पईसा लिलेगा और हो सकता है बाद में कहते सौरी क्या करें बचाई नहीं पाए ऐसे बकील अगर तुम्हारा बकील कमजोर हुआ और सामने वाले का बकील मजबूत सोचो कि सचते बकील से काम चल जाएगा वह उत्ता तुमको गड़े में डाल देगा कि फिर दूफरा करना पड़ेगा और फिर जादे रुपए देने पड़ेंगे वह उतना अच्छा केस कि आपकी पैरवी नहीं कर सकता और तीसरा होता है टीचर अगर यह पल्ले गलत समझे लीजिए जिनका भी 2021 जिनका इस साल नहीं हुआ उनका फिर होना भी नहीं है हाल भलाल आपको हम कुछ रिकॉर्ड याद कराते है दो यार सूले में आई थी ऐसाई उसके बाद आई है दो यार 21 में 5 साल बाद यहां भी चुनाब था यहां भी चुनाब है इसके बाद आपको लेकपाल यह ऐसाई गी बात है अगर हम लेकपाल की बात करें तो लेकपाल की वेकंसी आई थी 2019 में अब 2019 में आई थी अब 2019 में आई थी मार्च में और इधर प्रदानवंतरी जी के चुनाब थे आगे आजाओ आगे बैट जगा है तो लड़कियों के लिए मलग से जगा रखते हैं इसे सब्दार ठीक है देख आगे बात नहीं है बजाए तो यह लेकपाल की वेकंसी आई थी वह 2019 में आई थी उधर धीमेदी में बोट पड़े मार्च अप्रेल में बोट पड़े उधर सरकार बन गई चुनाब खतम हो गए और यह लेकपाल का खतम जो नोटिफिकेशन दिया था नोटिफिकेशन ही अटा दिया तो इसके और भी आप जितने भी एक्जाम देखेंग जेल वार्डन 14 का है दोयार 14 का यूपी विहार में SI का पेपर हुआता दोयार 12 13 का अब आप यह सोच लीजिए कोई भी एक्जाम 5 साल से पहले नहीं हो रहा है SI का हुआ है 2016 के बाद 2021 में ओ पीछे समझो पहले तुम्हें समझा रहें बहुत काम की बाद समझा रहें लेकप साल का भी यही हाल है और भी चोटे मोटे जित्ते वी एक जाम टीचर का भी 19 में हुआ ता उसके बाद इस साल तो होना ही नहीं वो तो खा गए अब चुनाब बात देखेंगे क्या होना है ठीक है उनको कह दिया कि दिसंबर में कराएंगे और दिसंबर में आचार सइंट आ जा रहे हम आपको क्योंकि जिनका 2021 में नहीं हुआ अब वैकेंसी आइंगी 2026 में पूरा रेकॉर्ड बता दिया आपको और 2026 तक आप बूड़े हो जाएंगे आपके बाल वच्चे हो जाएंगे आपकर परिवार वाले फदस्य होंगे ज्यादतर तो होंगे यह काद मानलो कोई नहीं करना ठीक है ज्यादतर तो यह मानलो यह 2021 आपके लिए करो या मरो वाली लड़ाई है केवल सॉ दिन ज्याद नहीं सॉ दिन सितम्बर अक्टूबर नौमबर नौमबर तक आपके सारे पेपर हो जाएंगे लेख पाल का भी नौमबर में दे दिया है पैटका है हो इस आई और कॉंश्टेवल की जगे आएंगी तो उसका भी नंवमबर तक हो जाएंग यानि नं किसी दूफरे से बात कर रहे हैं तो यानी 110 दिन आप देख लीजिए आपको करो या मुरो वाली सन्यासी बनना पड़ेगा जो पॉन पॉन पर बात करते हैं रग दो बात में करेंगे तीन महीं नहीं तो बहुत दिक्कते आती है उदर पापा नहीं वाने के पर तुमें उल्टे फीदे गाने याद आते लड़के वह से सुनते हैं मैंने तेरे लिए जग छोड़ा तू लड़कियों लड़किया लड़किया फच्छ हमें तो कोई नुकसान नहीं तुमको गोबर डालना पड़ेगा चौला चुक अगरना पड़ेगा सुरह सब इसलिए पढ़ लोगे चसमा लगा के काला चसमा लगा बैक टांगो तब निकलो गर से सबके अलग लग फाय देया है कि अधिक आज का टॉपिक हम श्टार्ट करेंगे रेख्यो स्ट्सट करें रेश्यो करने की श्टार्ट करने के पीछे हमारी अपनी बजय है वह बाद हम बताएंगे अभी इiov promete ein पूरी बता देते हैं मनों किसी का एक हमारा पूरा ओनलाइन बैच चल ला है उसमें रेशियो कुछ टॉपिक बचे हुए हम पहले वो करा दें तो पूरा एक रिकॉर्डड बैच हो जाएगा तो हमारा भी फायदा हो जाएगा तुम्हारा तुम्हें तो पढ़ना ही है अच्छा वाज नहीं आ रही चलिए अब आ रही है देखो अब बेबकु को काम से लगा है तब आएगी कैसे आएगी आ रही है और तब से ही आ रही है रेशियो अनुपात कहते हैं इसको हिंदी में बहुत बढ़ी है टॉपिक है इंपॉडेंट भी है मैत में दो ही टॉपिक कि इसको सबसे ज्यादा इंपूटेंट एंपिरेसुच ε Ciao ऑफिरेसु कि सबसे सबसे बहुत है इससे सब्सकार को ही स्ब्सक्राइब ऑप एक दो ह Pocket इन् अब आपि फारेंगा जाता है है जलिए कि इसemi को की समस्या ऐ तो पूछ सकता लेकिन 2012 जीजान लगा के 50 दिन पर किसी को कोई प्राबलुम तो नहीं बात हमें आपको बता दिये इस लेवऽ क्या है क्या नहीं है चाह सब्जेक्ट पढ़ने आपको ठीक है कि नी ठीक है चलिए तो रेसियो स्टार्ट करते हैं और उतना लेवल लेके चलेंगे आप और सब पेपर डालिए जेनी के जीडी का ही देना है पुलिस की आ जाए उसमें भी चप्रासी नाली सफाई गर्मी खलासी सम्में रे कुछ बरोसा नहीं एक अभी जगह आई थी बीडी यो की ब्ले डवलम्मेंट ऑपी सर और यह जगह आई थी साई 2018 में इन में से एक अपने यहां से टीचर थे उनकी जोइनिंग थी अपरेल 2021 में मार्च में बात हुई उनसे अरे सर 2021 में तो जोइनिंग है पूरा आप सोचो नो तीन साल हो गए तीन साल तक जिन बच्चों की जोइनिंग हुई ती तुम्हारी ही हो जाए पढ़ना बंद अब का जोइनिंग हो गई डाड़क जोइनिंग ट्रैनिंग पर जाना है अब तो अब जब 8 दिन बच्चे उ होंगे लड़का जोइनिंग पर जा रहा है उनका तो सही है महलों बहुतों का रुप गया होगा चलो नहीं जोइनिंग के बात करूंगा मैं उनके तो लॉड़ जाने इस लिए लड़कों को बताएं इसमें भी देरी नहीं करनी चाच्चा दस वीस अजार कम मिले तुम नहीं कर रहे तो दूफरा आ रहा है कलो पहले ही कलो ठीक है तो यह बिचारे अब परिसान है क्या कर सकते हैं अब तुम सोचो तीन साल पढ़ाई छोड़ने के बाद इन पर क्या भीतेगी अब यह दौरा पढ़ें दौरा पेपर होगा कब होगा यह बगवानी माले क 26-27 साल के होते हैं बीडियो की तैयारी करने वाले एवरेज 25 के तो होते ही 24 नहीं तो यह SSC पुलिस की करते हैं अब 25-26 साल का अड़का हो गया 28 साल का अब घर परिवार देगा के तैयारी करें बड़ी समस्या तो इसलिए सब दीजिए और यह तो बहुतो बेवकूब नौकरी चोड़ी है अब निकल नहीं तुमसे नाली सफाई करमेंगी तरदी नहीं हमको पुलिस की नौकरी डारेक्ट UPSC निकालेंगा IES बनेंगे वेवकूब हैं खुद को समझाता करते हैं ठीक है चलिया तो रेसियो स्टार्ट करते हैं रेसियो क्या है देखो रेसियो ह करोगे बैग हों ही रखवा दिया करेंगे ओपिस में ही ठीक है केवल सो आप यह समझ रही है नहीं देखो अगर आपकी समझ में आ जाता है तो वह चीज़ें भूलेंगे ही नहीं आप बस से क्या सोचते हैं अभी लिख लें घर द्वारा समझ लेंगे घर पर टाइम ही नह बात करें हम रे सीव Pvd का है पर एज रेसीव मेरे भाई सीव Opera बहुता है किसी और दूसरी चीज से तुल नहीं करने और आज पर जोने घर जाकर लें संग के संग ऐस करें अगले 10 दिन में अब फिर अगले एक महिने में पेपर तक उतना क्लियर करिए पॉल्टी छूट जाए छूट जाए रेशियो छूट जाए छूट जाए एक दो ही नम्मर का तो आएगा 23 कर आएंगे लेकिन पढ़ लिया और पूरा मैथ ही कनफीजन वरा है तब ज्यादा दिक्कत वाली वात है तो जितना पढ़लों से रिवायच संग उसे करना जैसे में कहूं मेरे पास तुमसे दो गणा रुप्या है आप कोई यह नहीं बता सकता मेरे पास है कितना जब तक इन 6,000 रुपया है तु Meinung है डीक है, टीक है कि नियी ठीक है। लेकिन अगर यह भी नहीं पता है, हम भी नहीं पता हैं। कोई तीसरा वेक्ती नहीं हुआ सकता। मेरी इफ जैम में इससे 2 गुनत कोई नहीं बता सकता। मुझे ही पता ये बात, तो रेशियो से कभी रियल मान नहीं निकलते, तो रेशियो सिर्फ तुलना कराता है, जैसे मैं कहूं आपसे, कि A अनुपात B, परावर 3 अनुपात 1, अनुपात को ऐसे डवल विंदी से लिखते हैं, इसका मतलब ये है, कि A की वैलू है, 3 और B की वै होगा, इसलिए हम X वगेरा मानते हैं, कोई कहते हैं, एक बरतन में, दूद पानी में जो अनुपात है, वो दो अनुपात 1 है, बताइए दूद की मात्रा क्या होगी, अगर आप 2 लिटर कह देते हैं, तो ये गलत आंसर है, इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना है, कि जो द मतलब है कितना, तो अनुपात से कभी data, real data नहीं निकलता कि है कितना, तो सिर्फ अनुपात ये होता है, लेकिन हम ये कह सकते हैं, कि एक का जहां भी, अभी तीन बता नहीं सकते, केवल सवाल में यूज करने के लिए, एक का मान तीन है, बी का मान एक है, अगर आप एका मान और B का मान निकालना चाहते हैं, अच्छा यह आया कैसे, देखो, समस्या यह है कि 3 एक तो बहुत सी संख्याओं का हो जाएगा अनुपाद, जैसे मैं कहूं आप से यह बताईए, 30 और 10 का अनुपाद क्या होगा, तो आप कहेंगे 3 अनुपाद 1, अनुपाद बनाना तो आता क्या होगा, यही होगा, आप बताई, 18, 16 का कितना होगा, यही होगा, आप से, मतलब ऐसी संख्या हो सकती है, कह सकते हैं, अनंत, बहुत संख्या हो सकती है, अनंत क्या, अनंत इन्फाइनाइट नहीं होता, कोई गलत है, बहुसते लोग अनंत का परवाफित कह देते हैं, ब इसका उतला यह नहीं कि अपरवासित पर आप नहीं किया जा सकता लेकिन इसको तो परवाफित किया जा सकता है हम देखो कर रहे हैं पर वासित लेकिन होंगे बहुत सारे अगला कोई कहँ दे चौबीस और आठ तीया चौई तब भी है मतल़ इससे तीन गुना 10 तीया 30 और भी हो सकते हैं, सात्या 21, बहुत हो सकते हैं, अब समस्या यह है, कि इस संख्या से यह संख्या निकालने कैसे, तो इसलिए हम यह आपर X लिख देते हैं, 3X और 1X, अब पता नहीं कितने का गुणा हो रहा है, यह तो सवाल में और कुछ दिया होगा, तब पता चलेगा, त B का कोई मान पूछे, तो क्या हो जाएगा, 1X हो जाए, X का मान निकालना आगे सिखाएंगे अभी है, इतनी वा समझ भी में आई की नहीं आई, भुरुकुल, तो चलिए आगे समझते हैं, अब अनुपात को सबसे पहले अगर अनुपात दे दिया, A अनुपात B बरावर 3 नुपात 2, तो A का मान 3 हो गया, B का मान 2 हो नहीं गया, अंसर के लिए नहीं, सिरफ सवाल मियूज के लिए, अब आपसे पूछले मेरे भाई ये बताईए, 2A प्लस 3B का मान, कोई बता सकता है, 2A प्लस 3B का मान, बताईए भी है, कितना आ जाएगा भी है, पारे आ किसी का कोई गलत दूफला कुछ बताना चाहता हो, जल्दी से बताओ, रेशियो, मिल लगी सीट, बताईए भी है, कितना आजागा लड़कियों में, बोलो, ऐसे सीखते हैं, गलत बोलेंगे, आफी थोड़ी देंगे, अच्छा, तुमने गलत बताया, जाओ, काले पानी की सफजा दी जाती तुमको, पुछा करो, कोई गलत, ऐसे सीखते हैं, पैट से सीखते हैं, थोड़ी आता है, अभी बनी थोड़ी हैं सब, और नहीं आता, टीचर की गलती है, नहीं सिखा पाए हमको, अब सीखेंगे, ठीक है, देखो, तो कितना आ जाएगा, बार है, कैसे, 2, 3, 6, और 3, 2, 6, कितना आंसर आजाएगा, बार, और जो हो जाएगा, गलत, अभी तो समझाए तिमको, कि 3 मान नहीं रख सकते, इसका मान ऐसे रखिए, यहां एका मान 3X हो जाएगा, या के मानलो, कुछ भी मानलो, आपकी इच्छा है, यह तो कोई भी क्या है, यह कोई भ के, की HCF होता है, इनका, कैसे होता है, समझ लिए थोड़ी जाएगा, जिससे यह दोनों कट जाए, उसे HCF कहते हैं, 10 से यह कट गया, 10 तीया 30, 10 एकन 10, 5 एकन 5, 5 तीया पंदर है, तो वो के कॉमन संख्या है, जिससे कट के, जिससे कहच के, तब यह बचा है, ठीक है, अब अगर हम यहां रखें, तो यहां आएगा, तीन के रखो, और गुणा दो, एक ही जगे रख दिया, यह और प्लस 3, और यहां रख दिया, 2 के, तो तीन दोनी 6, तीन दोनी 6, 12 के, अब आप बताए, के को कैसे भी हटा सकते हो, क्या, नहीं, जिन्दगी भी नहीं, कैसे भी त इस बात, ओ अलो, कहा लिख रहे हो, रामाडी रिचना करनी है तुमको, इधर देखो पर, हम समझा रहे हैं तुमको तुम लिखने पर, ठीक है, कर आंसर आनी, कौपी पर कहा ले जानी तुमको, 12 के, तो यह इसका अंसर आएगा, आंक्डे अधूरे हैं, यह आंक्डे अध आता है, के का मान नहीं निकाल फक्ति आंक्डे अधूरे हैं, अब जैसे देखो, अगर, अब देखो, के सवाल में तो कहीं था ही नहीं, सवाल तो सिर्फ इतना सा है, सवाल तो यह है, इसमें के तो कहीं दिया ही नहीं, अंसर में के आ रहा है, अब अधूरे क्यों है, अब प्रियंका मानेंगे अपना नाम, बहुत ज़्याद है, दिक्कत हो जाएगे, इसलिए आंकड़ दूर है, तो यह सही कब हो सकता है, यह सही तब हो सकता है, जैसे A अनुपात B बरावर दे दे, तीन अनुपात दो, और आप से पूछले, फाइंड करिए, क्या 3A प्लस 2B, और बटे में, 3A माइनस के 2B, यह पूछले, हालां कि वो इसको ऐसे भी लिख सकता है, 3A प्लस 2B, और ब्रेकेट यह अनुपात, बटे को ऐसे लिख देते हैं, बिंदी बना के दो, 3A माइनस के 2B, सही है की नहीं सही है, भुरुकुल, तो आप देखोना हो धिहान से, अब दे देखो, तीन तरो के, यहाँ अब तो डारेक्ट रखिये न, एकी जगे 3 के रखिये, और बी की जगे रखिये, टू के, तो तीन तरो के, 9 के, दो दो नी, तो 9 और 4 कितना होता है, बोलो, 9 और 4, 13, सब को 13 ही होता है, तो यह हो गया 13 के, और यह कितना हो जाएगा, देखो, ऐसे टकलो, ऐसे की बात है, तीन तरो के, 9 और दो दो नी, 4, 9 में से 4 गया, 5, के से के गया, कट, तो 13 है, अनुपात 5, तो यह चप्रासी, नाली, सपाई-गर्मी, खलासी, इन में आ जाता है, छोटा सा सवाल है, ठीक है, यह आप दिल्ली पुरिस में भी ऐसे सवाल बनेते अब हम समझना यह है, तो इस अच्छा के कट जाना चाहिए, तो के कब कटेगा, अब देखना, नोट नहीं करना, अगर मानलो यहाँ A स्क्राइर होता, तो क्या के कट जाता, कैसे कटता, उपर K स्क्रार हो जाता नीचे, के ही था, तो नहीं कटता, तो इसका मतलब यह हुआ कि तम कटेगा जब अन्सोर हर की घात बरावर हो और ऐसे पद को कहते हैं सम घाती है और इंग्लिस में कहते हैं इनको होमोजीनियस इंग्लिस अपने साब से लिख लिए हो लिख देते नहीं को इंग्लिस आती नहीं इंग्लिस की तो अच्छी है हमारी होमोजीनियस ऐसी इसलिए लिखें है पता जले गल्ती नहीं हो जाए इसलिए है ठीक है होमोजीनियस अब देखना सम घाती जैसे अंसोर हर की घात बरावर वहां पर खच्ची उड़ जाएंगे तो वहां के मानने की जर्वती नहीं तो कट पेपर में अगर यही सवाल आ जाए तो पेपर में इतना करना था एक हमान हो गया थील अब ब्रकाण हो गया ढोल तो लो तो रक फोग कीन औरक हुआ चार, नौ और चार, तेरे, तीन त्रोक के नौ, दो दोनी, चार, नौ में से चार गया, कितना अंसर आ गया, इसलिए समझा आई हैं तुमको, कहीं ये सवाल ना गलत हो जाए, इसलिए, चांते तुम उसको डारेक्टी ये समझा देते इतना ही करके, लेकिन पिर तुम पता च इतने कैसे कैसे आएं पेपरों में, प्रिविश सेयर के हैं, सवाल ये है बहिए, पहला सवाल, ए अनुपात भी बरावर दे रखा है, बस करना है, लिखना नहीं है, चार अनुपात पांच, थिरी ए प्लस टू भी, अनुपात, थिरी ए प्लस फूर भी, इसका मान दूसरा सवार 5A माइनस 3B अनुपात भोरे माइनस के 2B परावर दो अनुपात 3 ठीक है तो A अनुपात B बताईए दो सवाल है एक उल्टा एक सीधा उल्टा सीधा एक सवाल करो सिर्फ करना है और कुछ नहीं करना नोट करना नहीं है तुमको हम बता दें ऐसे कितने लोग है जिनके पास मोवाइल नहीं है कोई नहीं सकता कोई जूट नहीं बोला करो और बाप पड़ता है मोौवाइल है घर पे है जिनके पास मौवाइल नहींJeए को आख़ारी के 5 किर बैट के जाया करेंगे और जिनके पास मोवाईल है वह इन्यौय से जाया करें कि व挑 भव्यूटिफुल सच बताना तुम्हें एफ़ाई लग रहा गल्ट है वाव है अच्छा लड़कियों में ग्यारपार सोल है को इधर वाले लाइन में किसी का कुछ कितना पहले का है चलिए देख लेते हैं सामने देख लो बास इत्ती तर बहुत है आगे अम्मत कर साम तक एगी सवाल पर ठोभी डटे रहना है एक आमान कितना है चार बीक आमान कितना है पांच आगे अमान है चार बीक आमान देखो ना अंसर में सजाती है एक ही जैसी घाता है सम घाती भी कहते हैं तो इधर देखो एक आमान कितना रख देंगे भाईया चार बीक आमान पांच तीन चोके बारे और दस कितना होता है पाई किसी का मौ नहीं चल जाए बस तीन चोके बारा और चार पंजे बीस बारे और बीस कितना होता है तो ग्यार है अनुपात सुल है बस अधाब आए दूसरे पर देखो जी नहीं होगा ऐसे यह तो उल्टा दे दिया इसको सॉल करना पड़ेगा पांचे माइनस के थिरी भी और बटे में अनुपात के अंदला बटे ही होता है भोरे माइनस के टू भी और बटे में दो अनुपात थीन सही है की नहीं से फैनिक ओ इधर भाया पूतक निया नूट नहीं हो जाए समझा करो पूरा जी जान लगा दो समझने पर बस अब देखो एक एक इसका इधर गुड़ा करेंगे तीन पंजे पंद्र है गुड़ा कैंची गुड़ा आँ जे युवाव कैंची गुड़ा दो चौ के आठ है और माइनस के चार वे और आठ में से पंद्र है गया साथ और ये आके इधर प्लस हो जाएगा नौ चार अब जे नहीं हम सिखाएंगे जित्ता तो करना आता ही है पढ़े लिके गवारो ए अनुपात बी भी जारा इ आएगा इतकों तो पांच अनुपात साथ क्लियर है कि नहीं क्लियर रहे वाव लेकिन ऐसे करते हैं बेब कूप लोग हम इसको डारेक्ट समझाते हैं हालांकि इसको हटा नहीं रहे घर जा किया राम से इसको भी नोट कर लिए हो ठीक है इसको इधर कर देते हैं साइड में तोड़ा चोड़ा कर देते हैं देखो आगे यह घर पर देख लिना सेकेंड मैठेड है ठीक है सीट में आ जाएगा तुम्हें पास आप देखना यहां पर कैसे करें आपको यह बहुत जगह जरूद पड़ेगी आप यहां पर सीख लीजिए इधर यह कई यह वाला कंसेप्ट आपको कई जरूद पड़ती है नहीं की दूसरे की इंकम यह खर्चकान उपाती है बचतकान उपाती है और भी कई जगे तो 4 वाहँने काम करेंगा कैसे देखर करना तरीकह पौई परीकह वही सोच नहीं के जरूदे आए यह वायित इंगा इनका कुड़ा 5 में होगा 15 15 और दो शौक के ए sucking सही है कि नी सही है इधर अगर यह विप्रीत चिन हो तो जुड़ेंगे और अगर समान चिन हो तो घटेंगे समान चिन का मतलब है या तो दोनों प्लस प्लस के हो और या फिर दोनों माइनस माइनस के तो घटेंगे ऊपर प्लस हो नीचे माइनस हो जुडएंगे ऊपर माइनस हो नीचे प्लस हो जुडएंगे विप्रीचन विप्रीट जुडएंगे समान तू रटो ठीक है देखो 3 तरोके 9 और 2 दोनी 4 नो में से चार गया कितना बचता है पांच खतम तो जो ये दो तीन लाइन की कैल्कुलेशन थी यहीं खतम हो गई ए अनुपाद भी तो बड़ा मौकिक है पी उधर जाएगा तो पांच अनुपाद साथ और आप और भी समझ लो एक सामने वाली बैलू होती है एक ही पांच प प्लस 2y अनुपाद 10x प्लस 3y ऐसी करना जैसे हम अभी सिखाए 10x प्लस 3y परावर पांच अनुपाद 9 तो आपको पूच्छा है पेपर में यह सब दिल्ली प्लस के सवाल है इसमें दो तीन तो यहीं जो करा रहा है 2x इसको और CHSL में भी बने अभी जो पेपर चलने उनम पता यह पिया कितना आ जाएगा पांच अनुपाद तीन वाओ तीन अनुपाद पांच और कुई गुंगरा नाम सुना है फैक के मारें गुंगरा उचर के आएगा यहां पर लगेगा यू सीधा अरे एक्स वाई थोड़ी पूचा यह पूचा है फैंड का लिखा है आगे लड़की यह गलत नहीं बुला करो एक के मार देते एक लड़की गुंगरा उच्राया रहता है बहुत बड़ा पड़ती नहीं थी वह जा रहा लड़कों पर बहुत गुसा थी जो यह कहते है ने फॉन आ रहा है सरकाम में नेक भगवान तागत देदे हमको और फिर इनको पकले मौँ जूत ही इस मारा बार मारी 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 जब तक पढ़ा ही मन न लगने लगे बताओ घरवाली कितनी मैनस से उम्मीद कि उन लड़का पढ़ जाएगा नो करी चपकी जाएगा आगे की दिक्कते बहुत ज्याद है कुरोना जैस देख रहे हो तुम लाले पढ़ गए रूटी के लोगों के हमारे खुद पढ़ गए कि आया कुछ क्लियर है कि नी क्लियर है कि इतना 31 अनुपात बताओ बहुती ब्यूटीफुल आंसर बहुत बढ़िया आंसर दियो पीछे बाकी सब नालाएक बरे पड़े लड़कियों में लगता थो यह पेज बेज भी फट जाएगा लड़कियों पर तीजले दी गुणावा करती काटा पिटे अटगी रहत दीन दो पंजे दस में कितना आ गया चलिए देख लेते हैं ओधर बस रहन्दो अब करते रहोगे लिख लेते हैं आपको नहीं लिखने की जुरूवत नहीं अगली बार से पाइव एस प्लस टू भाई और इदर देखो अब पटे दस एक्स प्लस थ्री भाई बरावर में कितना है पांच अनूपात नौ अब इदर आगे अंशर तो माई सुलो फिर कैसे सिखाएं इन्जेक्षन में कोई लाएंगे जो दिमाग में वारे बस में कंट्रोल आए यह बावा से मिलें बंगाली बावा करें सामने वाले का दिमाग बस में देखो इदर दीख न, 9-50-45 सही है कि नहीं सही है बोलो यान नौ पंजे 15 और पांधाई एक सेखस वाले देख रहें पांधाई 50 नौ पंजे 15 पचास में से 45 गया किता बचता है है अच्छा समान चिन है घटेगा है ना तो नौ दोनी 18 पांतिया 15 नौ दोनी 18 पांची या पंदरह नो दोनी 18 में से 15 गठा तेन अच्छा लिखना चाहों तो लिखो एकस वाई नहीं तो बहार में जान दो शची आने निकाल यहां उनुकांट का दिक्कत हो गया खतम सवाल पूछा क्या एकस जग यह तीन रखिए लेकिन एकस नहीं है एकस का बड़ कहते हैं कैनों तुरक देज़ल पंचरह पांच का वर थी brainstorm अब नी कि यह नहीं तो बता ही नहीं सकती है 1885 किता कि भूआ दो दी कि वीजे से भाज आ गी तब कि यह मैं अधासर अधासर प्छत्तर रे एक रही है ट्राइवे और इधर हो जाएगा 36 2361 अब यह 3 से कट रहा है 31 वार और 3 से कट रहा है 33 आट 24 और 37 31 आवाज संख्या किसी से कटेगी नहीं यही आपका अंसर हो जाए हो कि आहीं समझने की नहीं कि रहा है इतने में किसी को दिख्यत नहीं है तो आज तो पहला दिन था तो ज्यादा सवाल नहीं हो पाए कल से बैच भी जो इधर आज एक की छुट्टी करनी पड़ी ती दो चात कमगत बैठे रहे गए का दो उनको बैच कल हो जाएगा जी पनीचर हो जाएगा उसमें कल से बिद्वत अलग किलास हो जाएगी ठीक है चलिए कि ओड़ी आगे की किलास लगेंगी सब इसके बाद जीय वसके बाद रिजनेंगे कोई दिख्कत आए तो बता के जाना दिख्कत आएगी नहीं सब ठीक टाग लोग है कि अभी इतनी भी सश्टी कर दिया है हम अब एक बार में 708 सब अच्छे पढ़ लें हैं कोई दिख्कत नहीं का दिक्कत है देखो अगर हम आपसे यह कहें तो कल हम रेशियो को स्टार्ट कर लिए थे और रेशियो में हम आपको इतना समझा दिये थे कुछ ज्यादे नहीं 15 मिट की किलाव सुई थी कि अगर अनुपात भी दे रखा है इसका मान दू अनुपात 3 दे रखा है थीक है तो ए का जो मान होता है वह दो होता है और जो बी का मान होता है वह स्भाइब तो नहीं कह सकते कि एक बरतन में दूद पानी से दोगना है अनुपात सिर्फ यह दिखाता है एक चीद दूसरे से कितने गुना है यह यहां यह पता चल रहा है कि जो दूद है वो पानी से पानी एक फिर बेब खुपी मत कीया वर समझो पहले कि हमारी वात वार्य को हम आप से यह कहें मेरी इसवाली जयम में सबसबों इसवाली चैने इसवाली चैने मेन किना है नई ठीक है को ऑन पात कभी रियल वैल नहीं बताता हो इध़र अब पीछ समझा करूद्य मैं आप से कौँं, मालौ है आलिया वट और पास , प्रियंका चौप़नां की और अधा पैसा है , अब बताओ , कि अलिब अ अधा के पास , कोई नहीं बता सकता, अधा सिर्फ ये बता रहे हैं , कि प्रियंका चौप़नां की तुल्नां में अधा है . ठीक है कि नी , ठीक है , इसस जाएधा कुछ नहीं लिए लांकड़े तब पूछ अरे आल्यावट भाग से पास, आया वटके पास किसी एक हटा पता चल जाए किसी का नहीं पता तक पता ही नहीं बता सकते हैं तो यह ratio बताता है जो लोग green basis कहते हैं लेख वोते हैं कि दूद। दो लीटर है पानी एक लिटर है पार्स टीचर मिल्टने समझा देतें क Kleisu जो ऐसे हैं एक अनुपात है यानि ये ratio कि बो संख्या है जो जब इनका अनुपात बनाया था तो कट गई थी कैसे जैसे मैं को 20 30 है अनुपात बनाएंगे तो दस से कट जाएगा दो अनुपात तीर और जो कट जाती है उसे है यहां पर है आप संख्याओं में गुड़ा करते हैं तो संख्या निकल के आती है यह वही कंसेप्ट है तो अगर आपका एक बार कंसेप्ट कीर हो जाता है पूरे मैठ में वहीं गूमता रहता है यह परसेंटेज कोई नई चीज थोड़ी है कोई पूछे पानी कितना है एक दूद की तुलना में दो परसेंटेज में बदली है तो सौका कुड़ा थोड़ा थोड़ा सा चेंज होता रहता है ज्यादा चेंज नहीं होता है कितर रट जाओ बट जान दो एक कुछी काय तो नहीं छोड़ते और तलवा देना पीच में जगए है ठीक है चलिए तो आप आता है ठीक है देखो तुम तो बहुत पहले से खनीटी प्रिवीलेट हो गई है अगर आपका अनुपात क्लियर हो गया तो बस सौका गुड़ा कर दीजिए वही क्या बन जाता है परसेंटेज तो अनुपात परसेंटेज भिन यह सब एक ही है कोई अलग थोड़ी है बस क् अनुपात को तो हम आपको यह बता दिए अगर A और B का अनुपात 2 अनुपात 3 है तो a कितना हो जाएगा टू की कितना हो जाएगा that कि यहां पर कोई भी कॉग इक इक उंस्टैंट है जिसका मान हमें पताने है अब मैं आपको कुछ कराता हूँ पर देल यह इदू अगर चार तो देखो अगर आपसे पूछ लिया जाए एक सवाल करा रहा हूं बस टू ए प्लस थरी भी और बटे में पूछ लिया जाए मानलो आपसे फाइव ए माइनस के टू भी अब देखो आप डारेक्ट मान रख सकते हैं यहां पर क्यों रख सकते हैं क्योंकि के से के कट 12 एको 15 जेथुआ बड़ाबैरों परिति नहीं होता है ओ कि अब भूस धिकर अब बढ़ते हें अगे चलिया एक दू सवाल कराते हैं पहले आपको तब तक दीक वागर और कुछ के रहे थे क्या करेऄतम बहुन हो दिए लो यह ठीक है व्य है जाद नहीं हो पाये दो तीन ही कराये ते और जिनको कल की किलाव चाहिए बो भी देतेंगे फिरी में देते एंगे हैं कि अभी तो अरे ये वाली फिरी में लवाली खूट गयी यह तो आज इनकल बहुत बहुत देखो चलिया है तो मेरे भाई कल से आगया है मैं आपसे यह कहूँ 12 A परावर 16 B परावर 15 C है और आपसे पूछ लिया जाए A अनुपाद B अनुपाद C ग्याद करिया है यह बहुत जादा आने वाला पेपर में सवाल पुड़ा बहुत नहीं बहुत 3 A एक और पहले यह सरल्फा हो जाए तब भो करेंगे 6 V 9 C तो A V C क्या अनुपाद बताई इफ यह है अब अब चुपचा बढ़ जाए बहुत देर से कल वाला रिपकर इकड़ा दिया और यह जल्दी बठा दो पता जालेगा अब घतम होगी किलाव सब तक यह एंट्री कर रहे है हाँ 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 इटाचर अनलाइन चो लगी है यह को पचास सव कुलिए तक लगी है ऐसा हो जाए ना इटाचर अनलाइन उस दिन हम फिस पचास रफा करते महीने की मात्र हमें चाहिए नहीं कुछ है मानलो दो रोटी स्वय मिलती ना दो रोटी साम को और एक अचारी पैस अचारी जनते हैं लिटिया जनती होंगी अचार की सिष्टर अचारी ऐसे है अरे पिंकु से कहाँ एटवादी रोड़ काम थे चलो रख नीचे रख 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 देखो यह हो जाएगा तो बेस्ता है आज हुल की बेस्ता चल लिए काम देखो भी या किसी का अंसर कि एक अनुपाद दो अनुपाद तीन पुरकुलासा चलिए देखते हैं कि देखो आगे हैं आप हमें यह बताईए इधर समझे ना ध्यान से अब कि देखो भी है आपको यह दे रखा है तो यह में इनकी चक्कर में लाइन और कित्य और यह बार पर यही चलेगा जिस टाइप एसी को आगे बढ़ाएंगे देखना कि क्या है कि इत्य बता रहे हैं कि बढ़ाएं इनके नाम पाम है अब परिशान है अब 20-20 बाद में देदी हो है हम खुद परिशान है कि अरे ने बैठर वाव करें लेंदे पीछ चले जांदो पैसे की में वैसी चिंतानी अच्छार आ जाता है दस रुपे में सब कुछ अभी लगता है हम पैसे के लिए पढ़ाते हैं जादा अब वो चंद रुपीस है उसे भी नहीं दोगे तब दिक्कत आती है देखों चली भी अब बात नहीं बहुत दिक्कत होगी बात नहीं अब चली है बहुत बड़े हैं ध्री ए वरावर छे वी वरावर नौ सी यह सवाल ऐसे भी बन सकता है यह आगे भी बनेगा किसी धन्रास देखो अब चुपो जाओ देखो यह सवाल ऐसे भी बन सकता है एक आदमी ने किसी धन्रासी को तीन भागों में इस प्रकार वांटा कि पहली धन्रासी का तीन गुना दूसरी धन्रासी का छे गुना और तीसरी धन्रासी का नो गुना आपस में सब बरावर है तो तीनों धन्नासियों का अनुपात बताइए, या कुछ दे देगा कि 500 रुपया थे तो बताइए कि इसको किते रुपया दिये गए, ऐसे कुछ भी दे सकता है, है न, तो आईए पहले इसको निकालना सीखते हैं, देखो, तो पहला तरीका तो यह होता है, आप समझते कि 3A बरावर 6B बरावर 9C, अब आप क्या करते हैं, कि इसके बरावर के माल लीजिए, है न, कि नहीं, यानि इसके बरावर में के माल लीजिए, एक माल लीजिए, दस माल लीजिए, बीस माल लीजिए, कुछ भी माल लीजिए, अब देखना, यहां से A बरावर क्या निकले है अगर हमको भीया A B C का अनुपात चाहिए अच्छा तो A B C का अनुपात आ जाएगा के बटे तीन और के बटे छे अब बैठ जाओ बहुत दिर हो गई है बैठाना लोगे ने कहीं पर यही करते रहेंगे आदा गंटे तक बैठाना विठी ने इतने तो समयधार हो कहीं मिल जाए जागे बैठ जाओ कहीं बैठ जाओ बस बैठ के बात खत्म देखो भी है बात नहीं अब चुप चाप बैठ कोपी बात में खोली हो पहले तर समयधाना कोपी पर वैसे भी कुछ न ब्रावर 9C और ABC का अनुपात आपसे पूछा है तो हमने ब्रावर में के माना हुआ है कब तक आते रहेंगे खल फिर 9 वज़े बंद करवा दिया करेंगे हम सवा 9 तक 9-10 तक देखो यह गलत बात है अब सीरिस हो के पढ़िए एक दुमई ने देखो तो आम मुझे यह बताइए 3A बरावर 6B बरावर 9C और बरावर में हमने कुछ भी मान लिया के मान लिया तो के के बट्टे में अब ऐसी संख्या से गुणा करिए अनुपात कभी भिनों का नहीं होता संख्याओं का होता पुड़ाउंकों का होता है कभी भी अनुपात ऐसे नहीं लिख सकते के साड़े चार का अनुपात दो से ना अनुपात ऐसे होगा ESE 0 आया अब इसको काटी नो अनुपात चार त जैसे मैं आपसे कूँ दो वट्टे तीन और एक वट्टे छार का हनुपात पता है, यह बृकुल ynी गलत अूपात है पर्रीसको आप व्लेक्ट साल करिए, कैसे यह दुद्रको जाएगा यृह दुद्रको जाएगा तो आठ शनुपात 3 ठीक है कि नहीं ठीक है बुर्कुल तो केसे के कट गया और बच गया हमारा एक वर्टे तीन, एक वर्टे छे और एक वर्टे नौ अब देखना ध्यान से थोड़ा सब फास्ट इस लेकर आए टाइम हो गया आल जाता तो देखो तो आसान था आपने सोच लिया लेकिन यहां यह टाइम लग जाएगा तो कि ऐसी संख्या सोचने में टाइम लगेगा कि 12 से भी कट जाए 16 से भी कट जाए 15 से भी कट जाए तो अच्छा एक और तरीका हो सकता है रुक जाम है भी पता है ठीक है दूफा दरीका क्या हो सकता है भहिया मेरे, कि अगर हम यहां पे, ठीक है कै ऑग अगर देख़ू, यहां दे रखा तर पहली संख्या का 3गुदा, दूरी संख्या का 6गुदा, बराबर 3वी संख्या का 9गुदा. अगर कोई जल्दी करना चाहता है तो जल्दी यह ऐसी भी हो सकता है, जो यहाँ के माना, इसे पुराने जमाने की बात है पहँ प्रणी चलाएगा, के माननो, एक माननो, सौमानो, दस माननो, अंसर आएगा, तो जो मानही रहे हैं, क्यों को यहality वान से संखया माननेकित्नी कर तो 3-6-9 से कटने वाली संक्या कितनी हो जाएगा 18 मान रहे हैं कुछ भी मानो है की नहीं मानना ही है तो सीधा आलियावट को मानो क्यों मानो कुछ चूटा मुटा ठीक है की नहीं ठीक है तो आप बताइए इधर देखना तो 3 मतलब ऐसा जिससे आसानी से कट जाए तो 18 कट र आंसर है तो यह एक लाइन भी नहीं कर्च किए भी हम देखो ना यह तो सवाल ही है बस ब्लावर में 18 मनमे भी कर सकते यह आपका अंसर है अगर आप तीसरा तरीका जानना चाहते है तो इसका एक और तरीका हो सकता है लुकाच पी का खेल कैसे जैसे एक अमान चाहिए तो इ तो काटी यह पहले, अब यह सब दिख रहा है, आमें 9-2-18, 9-3-27, और 9-6-4, तो ऐसे भी आप कर सकते हैं, यह वही का, वही हो गया, तो यह भी सही है, यह भी सही है, लेकिन यह गलत है, तो आप के वे के चक्करवे नहीं पड़ेंगे, के एक्स बगरा कुछ नहीं, आप सी है, तो एका मान चाहिए, तो एको छुपाईए, और बाकी दोनों का गुड़ा, तो शोलय 15-गुड़ा का गुड़ा करेंगे, फिलाल ऐसी ही रहेंदो, काई को गुड़ा करो, कटेगा थुड़ा वत्तो, P, P का चाहिए, तो बी को छुपाईए, तो 12 गुड़ा 15, और C का अच्छे यह तो C को छुपाई है बाकी रह गए उनका 12 गुड़ा 16 अब देखना ध्यान से बस खतम बात अब क्या करना है उड़ा दो जो कट रहा है 3 4 12 3 4 12 3 5 15 और कटेगा 4 1 4 4 4 4 16 बस खतम 4 5 20 हुआ यह 15 हुआ और यहां पर 16 हुआ आप बताईए यह बात आपको समझ में आई कि नहीं सबको बूलो आपको समझ में आगी एक और सवाल कराते हैं तब ज्यादा अच्छा समझ में आएगा यह नोटवोट की चक्कर में नहीं पढ़ना नोटवोट बात में आ नहीं पता चले हम यहां करा रहे हैं तुम नूट के चक्रम पड़े हो अगला सवाल यह भी है जैसे यह दिरखा 6A बरावर 4B बरावर 9C तो अब बता दीजिए ABC का मान क्या दाएगा बता दीजिए 694 बहुत बड़े है 694 अब वो वाउ मजा आ गया तो सब स्यार हो गए देखो इसको छुपाईए 436 इसको छुपाईए 694 इसको छुपाईए 694 कट रहा है तो काट दिये 636, 694 और 644 कितने से काट दिया हमने 6 से बस इतना सा सवाल हो गया समझ में आगया सब को कि नी दुआरा सुनते है अरे एको चाहिए तो एको छुपाईए 436 बी को चाहिए 694 और सी को चाहिए तो 64 के 24 अभी एक पर्सों के सवाल कैसी इतना आसान नहीं आया यहतों हो गया हलुजा सक्क्ते है नाली सफाईगाण सून भी इनमें आता है कि पर देखैंगे क्षा त enact kg हलासी होता है कि बताएंगे कि dental सीके पर है परावर चार वट्टे पांच सी तो ए अनुपात बी अनुपात सी बता है लेव है बढ़ा दिया नेकात खूब सूरत बना दिया अप्शन देदें अप्शन भी थे पेपर में 35-36 पंदर है अब बात यह नहीं कि तुम कर लेते हैं कौन कित्ती जल्दी कर लेता है बात यह पेपर में तो जल्दी करना है को यह थोड़ी देड़ गंटे में करना है बताई भया लेव क्यों कि तभी तो लोगों का एक सब्सक्राइब और कोई तभी तो लोगों के अठारा अठारा नंबर हैं सो में से पी और कोई निर्कियों पर हमारा द्यान है निर्की बताएगे पहले कोई पी बाहु बली बताओ पहले नोट कर लो दो गई आंसर बताना है कि नोट करना है नोट तो घर पर कल लियो बैटके पी कौन दो सही है पी बताने कोई टी चला रहा है कोई बी चला रहा है चलिए वाव अब सही है देखो चलिए देखो आगे चलिए इधर देखने ध्यान से बात नहीं हो देखो कैसे करें कि अगरा है इष्ष्ट के पेपर में बैठते हो है वावको दूफया तरीका बताते हैं और कि लास में बैठते हो सवाल आपको आपको बताते हैं त बता रहेrika गवरा पहले जाया करो हुआ है कि अबैसी बता रहे यह आ पढ़ने में निकल जाते हैं और ओनलाइन पेपर में तो अपडेट हो रहा है ये दो-चार मेंट तो निकली जाती है ठीक है तो ये ध्यान से देखना पेपर बहुत जल्दी करना पड़ता है पेपर लगता है लोगों को हलुआ के कौन से बढ़ा काम है बढ़ाई काम है एक गंटे में इत्ते कुस्सन करना देखो एक गंटे में मानलो ये तो एक को छुपाईए बाकी दोनों का गुड़ा 16 गुड़ा 15 है ऐसी यहां है एक को चाहिए तो एक कामान चुपाईए 695 बी का चाहिए बी को छुपाईए तीन निम सत्ता है सी का चाहिए तो थीन शेके 18 और बाकी तो ऐसे का यह तो डिटेल है एक तरीका यह भी बत और साथ चौके कितना होगा 28, यानि पहले जगे 28 तो आएगा ही आएगा, यानि 28 से कटना चेहिए, क्यों बाकी तो बट्टे वाले भी तो गुड़ा भाग होंगे, तो संख्या तो बड़ी चोटी होती रहेगी, तो 28 से क्या 35 कटता है, नहीं, 28 से क्या 70 कटता है, नहीं, 28 से अगर हम यहाँ डिटेल में करना चाहें, तो क्यों नहीं यहाँ पर कोई एक संख्या मान ले, अब संख्या के भी मान सकते हो, पीछे वाले हम क्राएव एसी, एक भी मान सकते हो, अच्छी बात तो, पहले तुम के पहले मान लो, अच्छी बात तो यह है कि 3, 7, 4 से कटने व तो किसी को नहीं समझ में आये, तो के मान लेना तब भी गरवडाएगा नहीं, 84 मान लो, बहुत अच्छे, देखो, अब एका जो मान निकलेगा, इधर देखना, यह, च्छोरासी आया कहां से, 3, 7, 4, इनका LCM, अब आज संख्या यह तो, तो 3 सत्य किशो के 84, 3 सत्य किशो क 24, अब देखी हो, एका मान, तो 5 बटे में है, उधर जाएगा, काई में जाएगा, गुड़ा में, बटे का पच्छांदर क्या होता है, गुड़ा का क्या होता है, यह तो सब बच्छमन से जानते हैं, तो 5 जाएगा गुड़ा में, 5 गुड़ा, 84 बटे, 3, are you understand this बात, यह, बी, देखो न, 9 गुड़ा 84 बटे में, 7, और C का मान, C का हो जाएगा, भीया, 5, ओहो, यह जाएगा गुड़ा में, 5 गुड़ा 84 बटे, 6, बस यही अंसर है, खताओ, काटा पीटी चालू, देखो, 3 से काटो न, 28 दिया 84, 7 से काटो न, 12 सत्ते 84, 21 चोके 84, से, काटेगा काउ से, न, काटेगा, 28, 25, 140, पारे निम्मा 108, 21, 15, 105, कौन सांसर सही है, 20 सही है, सबको समझे में आगा, कर लेंगे, कर लेंगे, कर लेंगे, बुरकुल, नोट नहीं करना, ऐसे कितने लोगे जिन पर मोवाइल नहीं है, मुल्टी मीडिया, यह होगा, कौन, अगरा था, यही लोग सबसे आगा, पत्रली, कमरिया वगरा देखते हैं, बुर्टी-फिदी चीजे, नेट वहीं घतम कर लेते हैं, एक तुम पर नहीं है, ठीक है, तुम एक काम किया करना, बाद में पांच माट बैटके, जब तक सर आते हैं, तब तक नोट कर लेंगे, इसके दीको, फायदे हैं, यह इसलिए किया है, एक तो तुमारा मन लग जाता है, पढ़ने में, पूरा, नहीं क्या है, हम यह समझा रहे हैं, आधे तो कमकत्व, और फिर अगली बार, फिर वही मेत पढ़ रहे हैं, तो इसलिए क्या है, दूसरा यह भी है, हम आपको बता चुकें कि जो पेपर होने वो अगले तीन वहीने में होने UPSI का हो सकता है December में चला जाए January लेकिन हम अपना यह मान के चलें कि हमें तीन वहीने में स्लेवस करना है पूरा और जो पहले से ऐसा ही कि है तो पेपर बैस अक्टूबर नमंबर कह रहे हैं लेकपाल का भी आ जाएगा पूरा तरीके वे तालिवान ने पुखानिस्तान पर कपजा कर लिया बैसे ही प्राइवेट सेक्टर तुम देखो न रेलेवें भरती क्यों नहीं हो रही है 2019 से जगह ही नहीं है अगला चुनाब 24 में डाई साल में इसकी आंसर की माल रजल्ट आ जाएगा गृपडी हो जाएगा बस अगला यह पीपर उपाएगा वेकंसी नहीं रेल वे में कहीं टीचरों की वेकंसी क्यों नहीं आ रही जगह ही नहीं कहीं वो सब जगह तुम छोड़ दो सब खतम हो गई प्राइवेट यहां पर लोग जो आदमी अमाल लोग सरकारी चाली फ्याल ले रहा है प्राइवेट खड़ा है दस जार रुपे दोगे भी या चार मिर रहे हैं ऐसे टीचरी देख लो पचाफ या जो कमारा नहीं टीचर फो संबेदा पर नोकरी आया करेंगी संबेदा जानते हो जो अभी कम्पूटर की आहीं है एक साल के लिए काम एट वटो करो 200 रुप्या में करना है तो करो एक दिन का नहीं डेड़ समिच लाइन लगा के खड़ें पीछे अutime करनand अभी क्या हुआ एंबुलेंस वालोंने हरताल कर दी आसे 15 दिन पहले सरकारी अम्बूलेंस वाले थे वो उनकी तंका नहीं निकड़ लकिती तुब उन्होंने हरताल कर दी 15 पहले कि बाट श्रकारकें न सब को अचाहылे नए तयार खड़े बेरोजगार ही इतनी है तुम फूचरे हम बूड़े होगे सीनियर होगे तो हमें चारी साथ सतनका चाहिए आठ आड़ जार वेंगे भीर खड़ी है सरकार की बचत यही होना है तो इसलिए जिनको चाहिए 2021 के बाद फिर सपने में भी मज़ सूचना तो अगले तीन महीने इसलिए आप जैसे कर पाओ तीन महीने कोर्स पूरा कर लो पहले वाकी बात देखी जाए टाइम मिलेगा तो रिवीजन हो जाएगा ठीक है रिवीजन संग संग करते चलो बूझ अच्छा है और मेंसरेसन तो पुरा चालीज किलास है चालीज किलास है एं डेड़ महीना अंली कितर वां पचाफ रुप्या है पचास रुप्या में डेड़ महीना मेंपढ लोगे तुम गरवाट कर वाटके वह ही उनचास और उसमें धेड़ महिने में आप मेंसरेशन पूरा पढ़ लेंगे, रिवीजन हो जाएगा जिन्होंने पहले पढ़ाया, इतने में तो तुम टिक्की पढ़ा के खाले तो एक दिन में लाओ, 20 की टिक्की, 20 के पढ़ा के 40 हो गए, 9 रुप्या और माल लो, देखो आगे, इस अब मैं आपसे ये कहूं, सवाल दे रखा है भईया, ये भी आया हुआ है, तो आपको करना पड़ेगा, देखो ये, भी बात निए, B प्लस C, बटे A, ये दिल्ली प्लिस का है, वही है बात निए अब, A प्लस B, और बटे में C, परावर 7 बटे 5, तो आप ग्यात करिए, A प्लस C, और बटे में B, ये है सवाल, पिंसनी लेने का, ये टाइमिंड बरक में ऐसे सवाल बनते है, B और C की कार्चमता इसे 3 गुना है, A और B की कार्चमता, C से 7 गुन, 5 और 7 का कर्चम, इतना, तो और को बताओ, बताओ, आराम से बताओ, तुम निवंतर में आई हो सब कैसा, करो ना, वो नहीं होते बराद में आते लाव नास कि इतना गया? प्रेंशन नहीं लेने का आराम से करिए, नहीं समझ में हम समझाएंगे दिख चली विया करें कितना? तो वाओ, लड़कियों का भी आगया अब तो, इस दरवाली लाइन में किसी का नहीं है? कितना? तीन वाओ प्रेश्ट अब लग देखो चली देख लेता है भीया इधर देखो, कैसे करें? क्या करें? कुछ समझ नहीं आरा देखो आप अब हमें यह बताईए भाया करें तो करें का अच्छ यही सवाल टाइम एंट वरक में भी बनता है पैप टंकी में भी बनता है कि दोनल B और C की कार चमता, A की कार चमता से तीन गुना है A और B की कार चमता, C की कार चमता का अनुपार 7.95 है तो A का बताईए, B का बताईए, कुछ भी पूछ सकता है, टेंशन ने लेने का, इधर देखो, आप बताओ, जैसे तीन लोग हैं, इधर समझे ना पहले कंसेप्ट को, यह तो अनुपात है, जैसे माल लो, तीन लोग है, एक का नाम है A, और एक का नाम है B, और जैसे खाता है, तीन लोटी, ठीक है कि नी ठीक है, अब समझे ना इधर, अब भीया हुआ यह, यह एक दावत में पहुंचे, और वहां लगी थी, भीड, ठीक है कि नी ठीक है, तो A को तो माल लो, A को मिल गई एक प्लेट, और B, C को विचारों को एक ही मिल पाई, ठीक है कि नी ठीक है, अब समझे ना ध्यान से, A, तो अब अपना, A अपनी ठाली में किती रोटी रखेगा, 5, और B, C की ठाली में किती रोटी जाएंगे, बोलो, अरे साथ जी खाता हो, तो तीन जे खात्वा कितनी जाएंगी, दस, अगली दावत में, फिर गए जही तीनों, तो अगली दावत में क्या हुआ, कि C को अकले प्लेट मिल गई, और A और B को अगले मिली, अब बताओ, A और B की थाली में कितनी जाएंगी, अगली दावत है, अगली दावत, कितनी, 12, स्थिखी थाली में कितनी जाएंगी तिन अब देखो, आप कोई पूछे उन तीनों को मत बलाई हो वह तो बहुत रूटी खा लेते हैं, कितनी खा लेते हैं? 15 खा लेते हैं, 15 यहां भी हैं 15 यहां भी है, आज थो तो तीन भी बही, वह भी है वह यहाएं न?, है तो भी तिन, और उन तीनों को मत भूले, पंदर उटी खाते हैं वो तो कम से को, तो अब इनका अनुपात देखे हैं, तो इनका अनुपात तो देखो भाया, एक अनुपात दो, अनुपात तो ने ने कट जाता है न, और यहाँ चार अनुपात एक, अब आप बताई देखो, जो रियल्ट यहाँ भी 15 है, यहाँ भी 15 है, ठीक है कि नहीं ठीक है, अब देखो, यही तो चीज वहाँ देखी है, A, B, C का A से अनुपात देखा है, वह संख्या लग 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 है, और यहाँ अलग ऐसे तीन लोग हैं, तो आप यहाँ समझे कि जही तीन लोग हैं, देखो, अब जही A से हो रही है, एक जग है, C से हो रही है, लेकिन आधनी वही तीन है, पर इनका तीनों का योग बरावर होना चाहिए, यहाँ तीनों का योग कितना हो रहा है, तीन और एक चार, तीनों को जोड़ो ना, A का एक भी C का, तीन तीन और एक चार, यहाँ कितना हो रहा है, बार यह तो बराबर ही नहीं, यहां बार है, यहां चार है, तो क्या करें, बराबर करिए, बराबर कैसे करिए, दो तरीकें बराबर करने के, यहां तो चुप-चाप यहां तीन का गुड़ा कर दो, यहां फिर यहां पर चार का, तीन का भाग दी तो, भाग बड़ा अटक होगा, क तो कट गया ना, मैथ में ऐसा कुछ भी कर सकते हैं जिससे सवाल पर कोई फरक नहीं पड़े, जैसे, जैसे कहीं ते रखा है, X परावर बाई, तो दो इधर जोड़ो, दो इधर जोड़ो, कोई फरक नहीं, लेकिन ऐसा कभी नहीं कर सकते, एक तरफ तो जोड़ दिया, दू तो जोड़ा ही नहीं पर तो गलत हो जाएगा, दोनों तरफ करिए जो करना है, तो अंसर में कर दिया, अब देखो, तीन तरो के नौ, तीन एकन तीन, यहां भी बारह हो गया, यहां भी हो गया, तीन कर पुणा करने पर, इतम सवाल, तो टोटल हो गया, बारह, अब एक हिस बीचित जोड़की हो, तिम बुलतों कियों जोगे हो, बोलो, तीन ओ पांच कितना होता है,ाज, तो बी का कितना बच ए Tech? कोई साथ चिलना रहर है, सात लिखवाथी है, तीन ओचा सा भार, खत्यम सवाल, ए और सी का मान तो ए और सी का कितना हो जाएगा तीन और पांच आठ बटे बी बी का मान च्छी कर लेंगे की नहीं कर लेंगे चलिए एक सवाल और करके दिखाईए समझ मेंयाया सबको परकूल सब्सुरर कोई है इसको समझ नहीं नहीं है आ बता दियो अगला है भैय यы ए प्लस बी बटे सी सबभी के हालप-चाल की सवाल है कोई दिल्ली प्लस का कोई कही हैंक बटे 5 भी प्लसlü बटे ए परावर 9 बटे 2 तो बताईए A प्लस C बटे B बतलाईए बहुत ही खुपसुरत कितना अब तो सब के सब उस्यार होगे वाउ मजह ही आ गया देखो जिनका नहीं आया वो उधर देखेंगे आ गया इधर देखना ध्यान से आप, आप बताइए इधर देखना ध्यान से आप A B C तीनो का कितना है? छोपांच? ग्यारा तो यहां भी तो A B C है तो नौर दो ग्यारा बलावर नहीं करना हम को, मजा आगया सवाल में, देख करना ही नहीं कुछ, बस तो खतम A का मान है 2 C का मान है 5 और तीनों का है 11 तो B का किता बचा? 2 और 5, 7 11 में से 7 या 4 उठा के रख दो A और C 2 और 5, 7 और B का मान कितना है? 4 बस यह यह answer है Are you understand this बात? Yeah चलिए बिया अगला मेरे भाई, देखो जैसे ही यह है अगला साहल भहुत ही खूपसूरत है जैसे हम आपसे कहें A माइनस B थोड़ा ओर चेंज करते हैं क्या करें? करते ही जा रहे A माइनस B अनुपाद B माइनस C अनुपाद C माइनस D 1 अनुपाद 2 अनुपाद D तो आप बता दीजिए A प्लस D बते C कोई भी करते नगत दिनाव कितना अंसर आगया? If you Anybody Get the answer I Denge Denge को का कहेंगे इंगलिसमे? Give A Inam आइस बताईया बताउ प्टापटचे कितना आजाएगा? वो लेओ Tension हो गया सद बुद्धी का उप्योग नहीं करते तो कितना अराम से क्या देता है ही नहीं करते भवान भी सोचते होंगे नहीं है तो का कर सकते हैं हम रहन दो और लड़किया कर दें तो हम परसाथ बटवा दें बताऊ बुद्ध है? बिस्पत का कल बटवाएंगे साही बाबा का तुम लड़की हो जो तुम कह रहे बटवाद हो लड़कियों से बाद चल लेएं कितना वाव बहुती प्यूटिफुल आंसर ऑप्सन तो हैं भईया पर आंसर हमको गंत लग रहा है बोलो बोलो भूशे बोलो आपन दे फिर चार लिटियों भूल दी होमारा पर साव चला जाएगा चलिये ए ऑप संस्टे दें अ एक दो तीन चार पांच है अ पर साथ वाली स्की म खतम हो गई कि बोसे इनका सही जो कर दो एक दो नका था नका दो लोगों का सही है देखो अच्छ एक और बता ही हो तब कराते हैं इसको मानलो यह दे दिया जाए बताना पहले स्कोर ऐसे पूछ लिए बस मन ना आगए इसलिए तो आप बता ही KVC बता दीजिए चलो छोटा से ठटा कि मानलो एक आद को पल्ले नहीं पढ़ाओ बताईयो अब जितनी खोना है जालंग एल्यो इत्ते तीन सवाल करा दियो पीछे कितना एक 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 दो वहां भई यह पीछे पंका करते रही हो सीखोगे नहीं तुम कितना है आप अब उन्हें पूछ रहे गर्मी में कुछ नहीं हो ना आदमी गोरा हो जाता है बस जो अलवाई की लाइन में काम करते हैं गोरे हो जाते हैं देखें वह कितना पांच तीन चार देख लेते हैं चलिए पहले हम बहुत काले थे चॉकलेटी किलर था हमारा फिर हम गर्मी में पढ़ाने लगे अब आप के सामने देखो आगे चलिए और पहले तो लोग पेंचानी नहीं पाते ते बाल का है सर्ट ऐसी और तैसा ही मौ देखो इधर देखो चलिए विया आप इधर देखना दिहान से अस मेरे भाई ABC ये है तो ABC कितना हो गया दो और एक तीन यहाँ ABC कितना हो जाएगा चाह यह यह लिए बरावर ही नहीं यह तीन है चाहर है आउट बरावर देखो चाहर का गुणा कट दो जल्लंग तीन का गुणा कट दो जल्लंग तो पलंगू पा रहे जा लगो नहीं के नहीं है जी आजी नहीं अजी अरे इधर कितना है तीन इधर चाहर तो परावर करने के लिए लिए ओमया सप पर दो चार का इधर कोडते, तेन को इधर गुड़ा, तीन और यह भी झाम けて चार में भी चार तो तेखो, तोटल कितना हो गया ट्वल्व तोटल कितना हो गया इक चोका चार एका मान पता नहीं, बी का मान दे रखा है भाईया, तीन एकन तीन, चार और तीन कितना होता है, साथ, और टोटल कितना है, बारा, तो बारा में से साथ तो इन ही का हो गया, कितना बच गया पाँ, और बेब कुप एक एक दो चिल ला रहे थे, इनके गुस्सा ऐसी आती है, य इधर देखना, A अनुपात B बरावर, एक अनुपात दो है, तो आप बताइए, A का मान कितना है, एक, और B का मान कितना है, दो, अरे, आजी, नाजी, A का मान है, एक, और B का मान है, दो, आरी, इंडेस्टेंड इस बात, या, A और E line सी के एम, A और B और यह, एक और दो, अच्छा, अब अच्छे मच्छे किया सोचता है, ओ, तो एक का मान है, A, और दो का मान है, B, rupayатthin kurasa ठीक है यह नहीं भात समझ रहें आप ठीक है कि नहीं ठीक है है तो डोने यह, अरे, जो एकाउमान एक है तो एक काउमान कितना है यह इस markr की कीमत 25 रुपया है तो 25 सून प्या में 1 markr भी तो आता है अरे उल्टा सिदय है समान सही है कि ऩी सही है अरे यह चावी मालो 10 रुपई की है तो चावी की कीमत 10 रुपया है आप तो यह कही है यह 10 रुपई कीमत एक चावी है है कि नहीं अरे दोनों बाद समझ रहे हैं आप तो ऐसी एक कामान एक है तो एक कामान कितना है अब देखना हो तो एक कामान हो गया A-B इदिनली पुलिस में आया था तभी तुम्हेरे घटकी दिनली पुलिस की लोग ऐसा सवाल अटक गए दो कामान कितना है B माइनस C और तीन कामान कितना है C माइनस D We know that 1 प्लस 2 बरावर 3 अरे बोलो हाँ यह न 1 प्लस 2 बरावर कितना 3 अब दीखना A कामान कितना है A माइनस B 2 कामान कितना है B माइनस C और तीन कामान कितना है C माइनस D उढ गया उढ गया क्यासे D को अधा ले जाओ A प्लस D बरावर C को इदर बलाओ तो C पहले से प्लस का एक और C प्लस का हो जाएगा 2C A प्लस D का मांड 2C है अपटे में C है कितना अंसरा जाएगा तो, बाता? कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे, सब को समझ में आ गया कि नहीं आ गया पीछे आ गया सब को समझ में, येस ठीक है तो मेरी भाई कल तक हो जाएगा उसमें अग्जाश्ट नहीं लग पाई गर्मी ठीक हो जागा ठीक है तो आगे किसी को कोई दिक्कत कर लेंगे चले वाली किलास कि आख किसी की छूटी है तो हम उसी टेलीग्राम चैनल पर लिंक देदेंगे अभी थोड़ी वह तो नहीं किलाफ लेने जा रहे हैं दौपर तक तो आप उस किलास को देख लेना ज्यादा नहीं पंदे मेंट का किराया थे पर ज्यादा हुई नह करना है चाहिए उकर्ष रख्था है काई की कि वो भी आज ही करेंगे कि लाइट नहींती सुबह से तो इन्वेटर बुल लाता हूं जी बहुत टेली राम चैनल पड़ोसी पूछ लेना और जो अभी आयत है वो बैठे रहेंगे बाकी सुबह वाले चले जाएंगे हां उपर आज अनुपात को मिक्स करना सीखेंगे देखो आगे ठीक है भी है देखो जैसे मैं आप से कहूं कि ए अनुपात बी बरावर दे रखा है दो अनुपात तील और बी अनुपास चार अनुपात 5 सही है की नहीं सही है और आपसे पूछ लिया जाए ए बी-सी क्या होगा बढ़ा ही आसान कुस्सेन है सब कर लेंगे इसको यह टाइम से आया करो कितने जी तक आते रहते हो जुटा देंगे फैक के टाइम से आया करो कल से लोटा देंगे यहीं से बार से ही ठीक है देखाँ तो ए अनुपात बी दे रखा है दो अनुपात तीन और बी अनुपात सी दे रखा है चार अनुपात तो पांच अब देखना आप द्यान से तो हम आपको यह सिखा चुकें कि यहां एक का मान कितना है दो पी का मान कितना है तीन पी का मान कितना है चार और सी का मान कितना है प वैसे ही मौका भी यहाँ है, ठीक है की नहीं ठीक है, दोनों जगह भी एक ही जैसे मौका है, अब जब दोनों जगह भी एक ही जैसा है, लेकिन भी के मान तो अलग-अलग है, भी का मान यहाँ कितना है, तीन, और भी का मान यहाँ कितना है, चार, सही है की नहीं सही है, भी का म तो यानि यह संभव नहीं है हाला कि इसके जितने भी NTPC के अच्छे-च्छे सवाल है टाइप करा के आपको दो-चात दिन में दे देंगे ठीक है करा भी देंगे हम सब दिल्ली पर इसके जैसे थेबुबन के भी देंगे आपको पहले सी दे देते हैं तो यह जो अच्छे- जाती है जहां ज्यादा भीड होती है पस वहीं आधा पहुना नमर से उपनीचे उता चड़ाव रहता है बहुत ज्यादा अब जैसे NTPC की सबसे ज्यादा भीड है वो 60-65 तो मेरिट भी 60-65 के बीच में ही रहेगी 80 वाले भी कम है 40 वाले तो कोई काम के नहीं खटा रहा हो दिखा दिये कि चार का गुड़ा ऊपर कर दो यह वाले और तीन का गुड़ा कर दो यहां पर सही है की नहीं सही है ठीक है की नहीं ठीक है परकुल अब देखना आप द्यान से लेकिन गुड़ा एक में नहीं होगा गुड़ा होगा दो में मतलब सब में दो में क्यों सम में अगर यहां तीन का अनुपात होता तो तीन हो मैं तो यहां देखना आप तो यहां का बन जाएगा 4 दुनी 8 और यहां पर 4 तिया 12 यहां 3 चौके 12 और 3 पंजे 15 अब देखो अब B का मान बराबर हो गया तो कर दीजिए विया A का मान है 8 B का मान है 12 और C का मान है कितना 15 है सहिए की नहीं सहिए बुरुकुल तरीकी तो और भी हो सकते हैं लेकिन वो बाद में सीखेंगे पहले बेसिक से सीखते हैं अगला आप बताइए A अनुपात B बरावर दे रखा है 4 अनुपात 5 और A अनुपात C बरावर दे रखा है 2 अनुपात 3 छोड़ो 3 अनुपात 4 अब आप बताईए A, B, C का मान क्या होगा पड़ापट से बताईए कितना भी है 12, 15, 16 देखो कैसे कराएं भी है इधर देखो यहां वाकी लड़कियों किसी का अंसर आया कुछ 12, 15, 16 सबका आगे तुमारा नहीं आया आना चाहिए अंसर पीछे भी है सबका आगे 12, 15, 16 देखो यहां एक आमान कितना है 4 और यहां एक आमान कितना है 3 अरे यहां तो A बरावर होगा न क्योंकि A है तो आप मुझे बताईए 3 और यहां पर कितना 4 3, 4, 12 और 3, 15, 15 और यहां हो जाएगा 4, 3, 12 और 4, 4, 16 तो अंसर आजाएगा 12, 15, 16 इतनी बाद सबको समझे में आगे अगर मैं आपसे यह को हूँ अगर मानलो यही जादय का देती आ जाए जैसे A अनुपात B बरावर 2 अनुपात 3 A अनुपात C बरावर 4 अनुपात 5 और A अनुपात D बरावर 5 अनुपात 6 सरल्फा दे रहे हैं पहले तो अब बताईए A, B, C, D का मान क्या होगा फटापट से अब यहां 4, 3 है तीनों को बरावर करना है परीब फटापट से आठ बारा कितना आगे भी है देखो भी है आया सबका किनी आया आ गया देखो आगया देखेंगे आगया देखना भी यह द्यान से यहां A का मान है तू और यहां A का मान है चार और यहां A का मान है पांच अब दो में तो बड़ा असान होता है जैसे ही चार पांच होता तो पांच का गुड़ा कर दीजिए उपर और चार का गुड़ा कर दीजिए नीचे सही है कि निसी है तो दो में तो जादा असान होता है लेकिन दिख्कत आँ आती है जब ये तीन में हो, दोमें तो बड़ा असान होता है, दिख्कत आतИ है जब ये तीन में हो, तो तीन में क्या करिये आप, कि इनका आप L-C-M ले लिजी है, एक ऐसी संख्या, जो दो से भी कट जा है, चार से भी कट जा है, और पांच से भी कट जा है, वो संख्या कौन सी हो जाएगी, 20 हो जाएगी, विल्कुल सिंपल है, यानि दो, चार, पांच से कटने वाली संख्या, कितनी हो जाएगी, 20, यहां भी, यहां भी, यहां भी, तीन हो जगे परावर कर तिह, अब आब बतानिए, कितने का गुडा करए कि 20 बन जाए, जो लोग का दिमाग कम जलता है न, वो ऐसे दिखो न, 2, 1, 20 यानि 10 का गुडा, तो 10 का गुडा इधर भी हो जाएगा, तो यहाँ कितना हो जाएगा, तस तिया, टी, अरी गुडा तो दोनों में उतायनु पात में यहां चार पंजे 20 और पचम 25 पांच ओके 20 चार का गुणा हुआ है अच्छा तो 4 चे के 24 अब तो करी तो एका मान हो गया 20 बी का मान 30 यह पीछ यह पीछे वाला है बी का मान सी का मान 25 और डी का मान 24 आई वा समझ में कि नहीं आई चलिए और आगे एक सवाल लाश्ट करते हैं अगर मानलो दिहानी रहे कि A B C पूछा है आपसे A B दे धिया मान लो 3 अनुपात 4 और B C आपको दे दिया समझ लो PREL n托 2इन और 3 यह कुछ भी दे दिया मान लो 5 au 5 अनुपात 4 इस इसका में एक और तरीका बदाता हूँ आपको, A, B, C का चाहिए, देखो, तो A, B के नीचे लिख लो, A, B, यहां इतना काम का नहीं है, जब यह बड़ा हो जाता है, तब काम आता है, अब B, C के नीचे लिख लो, B, C, अब एक के उपर एक तो लिख नहीं सकते, 4 के उपर 5 यहीं लिख दिए, तो पता ही नहीं चलना, 4 है के 5 है, सब दिक्कत हो जाएगा, अब जो बच्चे के उनमें खाली स्थान बढ़तो, जैसे जैसे इधर की साइड 4 है तो 4, और इधर की साइड 5 है तो 5, उड़ा कर दीजिए, यहीं अंसर है, 5 है 5 है, 4 है 20 और 4 चे के चौग, आप कहेंगे इससे अच्छा तो पीछे ही वाला था परावर करने वाला, तो फिर यह क्यों सिखाया, यह इसलिए सिखाया, जब यहीं सवाल मालो ऐसे दे दिया जाए, कि A अनुपात B बरावर 2 अनुपात 3, B अनुपात C बरावर 3 अनुपात, मालो यहां दे देते हैं, 4 अनुपात 3 और यहां दे दिया आपको C अनुपात D बरावर 5 अनुपात 6, अब आपसे पूछ लिया जाए, A, B, C, D बताईए क्या होगा, A, B, C, D बताईए क्या होगा, यह है सवाल, A, B, C, D क्या होगा, अब यह तरीका बरावर करने में हमको time लगेगा पिपर में, बहुँ ज़्यादा, बरावर करने में हमको time लगेगा, तो हम यहां पर बरावर नहीं करेंगे, हम यही वाला तरीका अपनाएक, A, B के नीचे, A, B लिखो, दो अनुपात, तीन, B, C के नीचे, B, C, लिखो, चार अनुपात, तीन, अहे, B, C, C, D के नीचे, C, D, पाँच अनुपात, छे, जो बचके वहाँ पर खालीस्तान बर दीजे, यह कैसे, जैसे दर की साइट तीन है, तो तीन, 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 दर की साइट तीन है, तो तीन, दर की साइट चार है, तो चार, दर की साइट है, पाँच, यहाँ भी पाँच, यहाँ भी पाँच, दो चोगे, आट पंजे, चालीस, तीन चोगे, बारा पंजे, जायेगा इसलिए हम इसको अलग से सम्झाएं आपको जब ABC पूछाओ तब यह नановा गलत कराएं ए बी का मान दे रखा है तीन अनुपात चाद पीजी का मान दे रखा है पांच अनुपात श्य और सीडी का मान दे रखा है मान्लो दे रखा है उच्वीदी रक्का, का दिक्कत, 9 अनुपा, 10 ABCD पता दिए जल्दी जे उल्दी भी है सभी लोग करेंगे फिडापट से कितना? तेको भी है चली भी है, देखते हैं आगे देखवा आगे सवाल यह है, इधर देखना भी है अरे बात नहीं है A, B कोई वराल तरीका सही है 3 अनुपात, 4 5 अनुपात, 6 और 9 अनुपात, 10 समझ न, आगे दिखवा अब जो खाली इस्तान है वो भर दीजे इधर की साइड क्या है? इधर की साइड, 4 तो यहां भी 4, यहां भी 4 यहां भी 6 और यहां पर 5 ठीक है भी, यहां भी 9 और यहां भी 9 9 पंजे 45 तीया, 135 9 पंजे 45 चौके 180 4 शिक्के 24, 24 निम्मा 216 और 4 शिक्के 24 दाहीं 240 यह हो गया ठीक है की नहीं ठीक है? अब बढ़ते हैं आगे मैं आपको एक तो सवाल और कराता हूँ सरल सी है भीय है? ठीक हो बात नहीं भीय है अब C.I. वाले सवाल पे तो आप अपत्ती दर्ज करा सकते हैं उसका तो गलती है कैसे भी नहीं आ रहा उसका अब तरीके से शेक्कल दिया देखो आगे अगला सवाल है तुमारे दिये यह भीय है बात नहीं जैसे यह दे रखा है आपको क्या दे रखा है? कि A अनुपात B बरावर दो अनुपात 3 यह भी NTPC का यह है B अनुपात C बरावर तीन अनुपात साथ और आपसे पूछा है A प्लस B अनुपात B प्लस C अनुपात C प्लस A बताया इसके अलावा एक और A अनुपात B बरावर दो अनुपात 3 B अनुपात C बरावर चार अनुपात 5 और आपको बताना है A स्कूर, B स्कूर, B स्कूर, B सी बताये विया अनुपात B अनुपात B इतना आजैंगा पांच दस्थू नो एक वागे दोनों कहा गया है जाओ को तो करो एक चार पांच दोनों कहा गया भी है देखवा गया तुम मुझे यह बताये इधर देखना और सामने देखो B का मान यहां भी कितना है तीन और यहां भी कितना है तीन परावर नहीं करना पहले फिर दे रखा है ना परावर तो परावर करना ही नहीं तो आप बताईए अ का मान हो गया दो बी का मान हो गया तीन और सी का मान हो गया साथ सब बरावर है अ प्लस बी कितना होगा अरे अ प्लस बी बोलो पांच इनो को न चल ला रहा है बी प्लस सी ऐए बी सी फैंक के मारेंगे नोच कहा हो रहा है दस हो रहा है वे फूब सी प्लस ए सी लाश्ट और ए फश्ट साथ और दो नो यही आंसर है इधर दिखो तो यहां बरावर नहीं है तो तीन और चार चार का गुड़ा ऊपर और तीन का गुड़ा नीचे है चार दोनी आठ और चार तीया बारह है तीन चौके बारह और तीन पंजे पंदरह आठ 8 अठाटू कर जा जाए है बरागे ना 64 104 और बीसी दोनों का गुणा 12 पंदरह एक सो असी कट जाएगा कितने से चार से हां शोले से काट दो 16 से कट जाएगा काट लो कुछ है कर लिए भी चलिए अरे चलती है यह है इत्ती गरमी नहीं है कि लास में इतना तो रहना चाहिए गरमी आज करा देंगे तेज भाईया और टेंसन नीलों आज करा देंगे चली भाईया देख लेते आगे भाईया अगला वह बात नी परिशान मत तो जाया करो एकदम इफ यू है परिशान देन यू दिक्कत ठीक हो जी दिल्ली पलिस में आया था आतक का बढ़िया सवाल चार अनुपास साथ बी अनुपास सी पांच अनुपास छे दिल्ली पलिस का आया है जो अच्छे-च्छी कुष्चन होते हम सब करा देते हैं डून-डून के तरहल बेसा एक आत छूट जाया लेकिन पेपर में यह सब हो जाया है और ए अनुपास डी कैसे सवाल आयते इसलिए दिल्ली पलिस की मेरिट कम गई कैसे जीडी के आएंगे ए बी सी है जीडी की वी तो मेरिट हाई गई है पिछली बाद च्हासी अब कहां पहुंचाएंगे च्हानवे थोड़ी पहुंचाएंगे अरे जनर्न नॉर्मल बता रहे तो वह भी सी की बता रहे अब सब की बताते हैं अब तुम अपने अपने इसाफ से देखते हो इतना टाफ करना नहीं है लिक्किन अचकाल लग रहे हैं तुम को आमसर थोड़ी देंगे डारेक्ट कौन कित्ती जल्दी कर लेता है पेपर में यह बहुत सवाल होते है या तो लाश्ट में करो छूड़ जाए तो छूड़ जाए पहले ही तुम चिपट पड़े इसी पर इसके चक्रिम चाच्छा सवाल छूट जाएंगे इस चार ओप्सन इप का है अगो हच्चर है हच्चर है मन नहीं लगता पड़ने में हाजी हाजी यह पूर सही है पी सही है चली यह देख लेता है ओ आगे तेंस निलो देखो देखो भीया अगरें अगरें पानी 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 करने होते हैं सवाल लेकिन आ जाते हैं पेपर में देखो भीया बस बात ने अब लेकिन न अग्वान इतना नर्दी नहीं है तुम से ऐसा सवाल पूचे पेपर में हैं इसे कुछ ने को जरूर लिंक चुपाओगा अब लिंक क्या चुपाएं यही पता करना है तुमको और कुछ पता नहीं करना देखते हैं आगे चलिए आँ मुझे यह बताईए इधर देखना भीया पूरा मत करिये देखो पीपर में कैसा हम तो आपको दोने तरीके बताएंगे डिटेल से भी बताएंगे और पीपर में जल्दी कैसे उढ़ाना है वो भी बताएंगे हला कि पीछे वाले सारे सरावाल उद औसक्ते हैं ऐसे होमने ऑप से कहां रहे हैं तो यह प्र刃ते नहीं कि आ तो ऐसे था ठीक है अब लड़कियों को वरोसानी पुरा लग जाए तैसे लगता नहीं किसी को अपने आप ठीक है देख वेज़ा अब हम भी जानते हैं ने तुम लोग सब अपने घर परवार की तरह हो इसलिए बार वाले से ने कहते हैं कि फैक कमात देंगे मार के आप देखो अब चली आगे समझते हैं तो आम मुझे यह बताए इधर देखना पीपर में कैसे करें हाउटू कि सॉल इन एकचाम आप बताएए अब का जो अनुपात है वो कितना है चार अनुपात साथ जिस ओप्शन में अनुपात चार अनुपात साथ तो को सही है तो इ ए चोटा भी बढ़ा चार नुपात साथ का अनुपात क्या होता है ए चोटा भी बढ़ा उल्टा दी रखाया तो अटाओ कि यह तुम्हें को लग रहा है कि यह बरावर यह आसपास बैठें आट सो नौसो और जी देखो चाथ साथ डवल के करीब अटाओ सब को इच्छा तो होने दो यह देखो त्यार साथ यह तो कटी नहीं रहा यह भी गलत अब इसको चेक कर लो पांसो बीस और नौसो दस अब फिर भी आत्मा की संतुष्टी तो होती है जीरो से जीरो तेरह चाओ के बावन और तेरह सत्य एक्या अध्या अध्य अध्य चुपड़ा हुए ठीक है तो यह तीन से चार सेकंड में आप निप्ता देते हैं अब आप डिटेल से कर लो डिटेल से तरीका कौन सा वाला यही वाला जी कौन गया जी वाला परावर करने वाला डिटेल तो यही है यह तो और इसके अलावा नहीं करो तो परावर कर लो कैसे पहले बी को करो फिर सी को करो लेव यह आगे पीछे देरको है डी को करो नहीं उपाएगा ठीक है नहीं होने वाला चलिए अब किसी ने कह बहिया एक बात बताओ, ये भी साल हो सकता था, हो सकता था, इसके तो option थे नहीं, हम सम्झा रहेते, देखो, आप बताईए, A B का अनुपाद कितना है, 3 अनुपाद, चा, वही अंसर का रहा होगा, 45 ती या, वाँ, इन अनुपाद, तोड़ी, ये तो लड़कियों की आदत ह Gy такो अंने देखा, आगे वाल न आ हो करते हैं, cry 5, 5, 5, 10, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 6, 5, 5, 5, 5, 6, 5, 5, 6, 5, 5, 5, 5, 5, 6, 5, 5, 5, 5, 6, 5, 6, 5, 6, 6, 5, 600, 5, 6, 6, cannot cut cut cut, 4, 3, 3, 27, 3, 21, 1,2, 2, 2, 3, 2, 3, 3, 2, 3, 9, 1, क्षेवारा की है ठीक है तो यह लड़की नहीं हो ला जाए हम कहते हैं एलकिया घच्छा रहें सब इस तो बात नियों 45 तिया 135 और 45 की 180 किसी ने कहा माँलू तर यह वाली बाद आप दो option में हो तप, तो BC का देख लो, यह भी हो तो, CD का देख लो, अब चारों ही थोड़ी मैच कर गाएंगे, तो चारों ही options ही है, तो ऐसे करके आप निप्टा सकते हैं, यह भी तो निप्टा सकते हैं हम, अगला सवाल, अगला सवाल है मेरे भाई, अब इसमें थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, यह सब को समझ में आगया है, आपको यह दे रखा है, यह भी आया हुआ है, क्या करें, थोड़ा सा टाफ है, क्लिकिन करना पड़ेगा आपको, A प्लस B, अनुपात, B प्लस C, अनुपात, C प्लस A, परावर, बंद करने लिए ना मोवाईल को तुम, इस सब बंद हो जाएंगे कर नोकुरी नहीं लगी तो, आपिर पतुके, जाना तुम हमसे का भूल भाई, रम को यह सजा मिली, ठीक है, कई वार आया है इस सवाल, इसलिए इसको करा रहे है, और सेम टू सेम डिक्ट हो आया है, एक और है ऐसा नई शिफ्ट में आया, दूसरी शिफ्ट में, NTBC में भी आया है एक दो सवाल ऐसे, हो गया भी है, परकुल गर्मीन आया है, हुआ की नहीं हुआ, वह बटक गया, कितना आ गया, वाव, ब्यूटिफुल, तलत है, बहुत कुस हो रहे थे तुम्हें, और कुछता हमने कह रहे है पेपर आया है लेकिन टफ है तोड़ा सा, आया है इसलिए करा रहे है, चलिए इधर देखते हैं, हम कराएंगे, कराएं, इधर देखो, समझने वाली बात यह है, क्या, पूछो क्या समझने वाली का है, अब समझी हो, कि A plus B का जुमान है, पी progress B का जुमान है वह दे रखा है साथ, बी怎麼 C का जुमान है वो दे रखा है छे औरonen C business A का जुमान है वह दे रखा है पांच, और यह दे रखे हैं आपको अनुपात में सही है की नहीं सही है यह बात हम आपको सिखा चुके हैं कि A अनुपात B बराबर अगर कहीं 2 अनुपात 3 दे रखा है तो जो A का माहन होगा वो तो होगा 2 के की मानलो, X मानलो, कुछ भी constant मानलो और जो B का मानलो होगा, वो होगा 3 के सही है की नहीं सही है अरे X भी तुम मान सकते हो, 2X और 3X यह हम आप बता चुके हैं क्यों क्योंकि यह कोई कटी हुई संख्या है इधर का लिख रही हैं तब से तुम हम समझा, आम सरा आगे है कहफे, कहफे समझाएं बड़ा दिक्कत आई है, अगवान अवतार लो जल्दी ठीक है, देखो तो आप बताइए, यह देखो, यह हो जाएगा 7 के, अलग अलग करें तो यह 6 के, और यह हो जाएगा 5, अनुपात बनाओगे तो के से के क्या हो जाएगा, कट जाएगा Are you understand this बात? Yes, अब देखना इधर वाले के अगर हम जोड़ें तो कितनी A ए राम A और A 2 A, B और B, और C और C 2 C, तो यह हो गया भाईया 2 A 2 B और 2 C, बरावर 7 अच्छे, 11 13 है 7 अच्छे, 11 कहा होते हैं? 13 होते हैं 13 और 5, 18 है पैस, पैस, धहर A, B, C का जो मान दे रखा है वो दे रखा है रियल मान कितना? 27 9 दूनी, 18 9 तिया 2 एकन, 2 तो के का मान कितना निकलाया? 3 अच्छा तो जी वालो मान है, 3 सत्थे, 21 ये वाला मान कितना हो गया? 3 सत्थे, 21 और ये वाला 3 चिक्के, 18 और ये वाला 3 पंचे, 15 अब बताईए, अगर हमको A का मान चाहिए, अगर हमको A का मान चाहिए, तो A, B, C का मान 27 है, इसमें B, C का घटा दो, काय को नकरिया आवे हो, A को? नहीं समझे, A, B, C का मान है 27, और B, C का मान हम उपर रियल मान निकाल लिए, B, C का मान है बीच वाला, 18 तो 27 में से 18 गया, कितना निकलाएगा? 9. ऐसे ही अगर हमें A, B, C बरावर 27 है, मालूप B को निकालना होए, तो किन-किन को घटाएंगे? ए और C का, तो A और C का कौन सा वाला है? ये वाला, कितना है? 15. तो A, C का 15 घटाएंगे, तो B बरावर कितना आ जाएगा? 12. और C का चाहिए, आप बताओ, C का चाहिए, तो किन-किन का घटाएंगे? A, A और B का, A और B का, A और B का कितना है? A और B का है, 21 में से 21 की से गया? 6. अगर वो हमसे पेपर में पूछ लेता, A अनुपाद, B अनुपाद, C बताएगे. अगर वो A, B, C पूछ लेता, तो हमारा अंसर आ जाता, 9, 12, और 6. कट जाता बात की बात है. यह अंसर A, B, C पूछ लेता, कितना अंसर आ जाता? 9, 12, और 6. लेकिन जितना पूछो ही नहीं, हमें पूछो उन्टो, 1 अपॉन A, 1 अपॉन B, और 1 अपॉन C. यह काट भी सकते जो है बुल नहीं, कुई दिक्कत नहीं, 1 अपॉन B, 9, 1 अपॉन B, 12, और 1 अपॉन B, 6. ऐसी संख्या से गुणा करो, सब कट जाएं. कितनी? 36, बहुत बढ़िया, 36 का गुणा कर दो, क्योंकि अनुपात कभी भिन्नों का नहीं होता, 9, 4, 36, बारती 36, और चचंक 36, चार द पूछा है, अगर मालोक किसी पेपर में A का मान पूछ लेता, तो यहीं अंसर आ जाता, B का पूछ लेता, A B C पूछ लेता, तब भी आसान था, यह इस सवाल की चरम सीमा है, कोई नहीं, त्वारा, बताते हैं, कैसे हो सकता था, कोई तो कहीं भी कुछ लगा दोग, ऐसे कै आसे, देखो, चलिए, यह सवाल है, अब देखना अदिहान से, इसको बाद में देखते हैं, इसको गटाओ, आम मुझे यह बताइए, इतना सवाल है, हमें A B C के मान चाहिए, उल्टा कर देंगे, बन अपन निकलाएगा, आम मुझे यह बताइए, A B C के मान निकलें कैसे ह यह है, अनुपातिक मान, और यह जो है, यह है, रियल मान, जो अनुपात में दिया है, उसे कहते हैं, आनुपातिक मान, और जो रियल्टी में दिया है, उसे कहते हैं, रियल मान, जैसे मैं कहूँ हूँ, रमेश, और दिनेश के पास, तीन गुना रुपया है, कोई बता सकत करके a का real मान चाहिए अब कैसे चाहिए यह a b c है और इनको अगर हम देखें तो यह 2a 2b 2c बनेगा तो हमने क्या किया अब यह अभी तो ratio है तो अलग करेंगे तो यह के वगरा लगा देंगे कुछ भी कोई भी constant तो अगर इनको हम जोडें सब को तो a plus b का मान है 7k, b plus c का मान है 6k और c plus a का मान है 5k अरे नहीं समझेगा a और b का उनुपाद 4 उनुपाद 3 है तो a का मान 4 है b का मान 3 है अब आप देखना तो इनको जोडेंगे तो यह होगा 2a 2b 2b कोमनी लिलो लगी लाग में और 2c और बरावर है 7 और 6 11 और 5 18 कि ABC का रियल मान दे रखा है तुलना कर दिये 27 27 दोनी 54 और 18 ती या 54 के का मान कितना आ गया 3 तो इसका मान हो गया 21 इसका मान हो गया 18 और इसका मान हो गया 15 ओने अब मालो हमें प्पर में पूछ ले एक कई वार आया है अब को यह नहीं सोट सेकता अब फटा छोड़ दो तब इनलि पुलेस दिलिपलेस में तो ही सवाल आया उल्टा वई बनो पोने बनो किसी CHSL में एक आमान पूछ लिया किसी पर बी आमान पूछ लिया किसी सिध बन जाए आप करके आजाए रोई नमा बैठके पेपर ठफ आ गया और बनना है मेरिट बहुत ज्यादा हाई जाए चुकी 86 पिछलिए UPSI का आ जाए आप उसे भी दे आए पुलिस का आ जाए उसे भी दे आए बस पसरते सही से पढ़ लो इंटरेस्ट के साथ अब आप लिए किसका मान घटाना पड़ेगा B C का पीच वाला थे बीसी का है 18 असा है और निकलके आजाएगा कितना निकलके आ जाएगा 9 अगर हमें B का मान चाहिए तो A C का घटा दो सी का मान चाहिए ए भी का खटा दो उल्टा करना है तो बन पॉन ए बन पॉन बी बन पॉन सी अब बताईए आपको यह बास समझी में आई कि नहीं बुरकुल आ गई सबको ठीक है सवाल तो इतना साइए और यह भी हमने फालतू में लिखी है वही लाइन आप तो यही का यही दिखे से लिए छोड़ा है वहाँ पर ठीक है एक सवाल हो रहा है मैं आप से कहूँ एक और आगले पेपर में यही सवाल है सवाल यह है भाईया जैसे ही दे रखा है आपको A प्लस B दे रखा है अनुपात B प्लस C पाराम से पढ़िए ब्रुकुल शुरुवास से लेकर हम बहुत सुरु से श्टार्ट कराते हैं अनुपात मिलाना गटाना पुरकुल एंड तक पेपर टब ने तब भी करा है रोए न घर वैटके अब ऐसे भी तो पता नहीं अगली वेकंसी कवाए इसी बार पल्ली पार पंखा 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 फीस इतनी कम कर दियें पानी की बॉतल अपने साथ लाईए चाच्छे दफ लोग मिल जाओ अपना पंखा लाईए लगा लीजिए बस बैठ जाईए प्रकुल जीरो लेवल फीस कर दिया जितसे यह पंखे गूमते रहें बस बाकी फीस तो खतम कर दी ठीक वो कर देंगे बुट्टर तेज कर बादेंगे पांच आर कहा है कम है चाहर यार है पांच आर दो बार में होगी ना एक बार की बात करो ना ठीक है तो आप यह टेंशन ने लिजिए इतनी कम फीस है अपना आप तीन चाह लोग मिल जाओ आरवारास का तूपानी पंका लेआओ अपना लगा लोगे अपने घर गए ले गए है का दिक्कत है इसा है पानी बतल ले आए बस आप यह सोचके आईए पढ़ने जा रहे हैं बस अच्छी सिच्छा सश्ती सिच्छा अच्छी सिच्छा यह अच्छा सीख रहे हैं बस बात कतम कोई न मरो आप तक ऐसे हैं कैंसर मलो दो तीन महीने कोई नहीं मरने वाला अगले महीने से सर्दी पढ़ जाएंग वैसे भी और नौकरी नहीं लगी तो सोचो तुम धान के खेत में खड़े हुए दुपहरी वह दिन सोचो कितनी गर्मी होगी धूप कड़ाके कि अगें काट रहे हो उससे तो अच्छा है प्या के लाले पड़े हुए हैं पोच्छो और आ रहा है तो ऐसा आ रहा है किसी लड़की की यह काँ फूटी है कान तेड़ा है उससे अच्छा नौकरी लग जाएगी तो लड़कियां भी सोचो स्वह स्वह गोवल लेके जा रही हो तो फिर चौल पर फूगनी से रोटी बनानी पड़ रही है और लड़का भी वैसा है काला पिकार ब्रकुल गंदा लगता है तो पढ़ लो इसलिए ठीक है फिर वह काला थोड़ी रहता है वह चौकलेटी कलर बन जाता है नौकरी लगने के वाग ठीक है फिर वह काला नहीं रहता यह पिस कौन सा क्रस्ट स्याम कलर है पिर वो काला कोई नहीं कहता ठीक है भी यह पूचाया देखो ठीक है भी यह और इत्ती इसको हम लोग कल कल लेंगे भी यह बाकी आपके देखो आप यह सी आई वाले सवाल में आप डाल सकते हैं और जो एक और था तुमारा कोई कौन सा प्रेच्षड वाला भी है प्रेच्षड वाले का भी बी सही है कैसे सही है इदर देखो प्रेच्षड वराबर होता है फॉर्मूला एक्स माइनस ठीक है भी है कम ले जाओ कि correspondsले पेपर इसमें क्या होगा वो कहर क fenर अगा प्रेच्षड को डाकर दिया जाए यहां तो दो क्वा करो गेंगे तो चार गुणा हो जाएगा अगर पहले 5 तो पांच हो जाएगा भी ही सही है थीक है तो घर के लिए बोला था ना तो तो तुम खुद की होगे कि हम भी कराया हूं हो गया लड़कियों का हो गया कि अपर सरम करो कुछ तो देख भी है तो देखते आगे बढ़ते हैं जिनिया बाद में बता देंगे वही कराते रहेंगे कल बाला ही हां करा तो जरूर दो चली करा देता हूं रुक जाओ एक मेंट सवाल दूड़ने दो एक घर के लिए सवाल दिया था बहुत पहले करेंगे रेशियो कुछ नहीं बोले सवाल कौन साथ यह तो माई का एक रोड़ दे रहा है आतो रही है चंचन नहीं करा देखो भी आगया हम तो सवाल भी बूल लगे कौन सा था मैं भी है यह था देखो A प्लस B अनुपात B प्लस C अनुपात C प्लस A और दे रखा था पांच अनुपात साथ अनुपात छे और आपको दे रखा था 2A माइनस 3B प्लस 4C बरावर 66 तो आपसे पूचाता C का मान वताई है यही सवाल था ना कल वाला चलिए कल वाला सवाल देख लो फिर एक स्टार्ट करेंगे आगे आगे बात नी भी अब गेट बन करतों ने गेट का खुल देते हैं अवा जाती है देखो तो आम भूज ही बताईए देखो इस कल वाले से थोड़ा सा टफ है आप कैसे कर सकते हैं जल्दी इस बात को समयते हैं जल्दी करने का तरीका यह है कि आप कैसे भी करके अगर ABC के मान निकाल ले और यहां अब कल वाले तो सवाल आसान थे ना यहां डारेक्ट A plus B plus C ही दे रखाता तो वो आसानी से हो गए जो कल नहीं आया होगा उसे इस सवाल के बात समझने आएगा ठीक यह कल का सवाल है तो इसे समझाते है पहले तो अगर हम यहां से A plus B plus C बरावर निकाले 2 आगे आएगा क् दे कल बता दिये हैं A और A कितना हो जाएगा 2 है सही एक ही नहीं सही है P और B कितना हो जाएगा 2B और C और C कितना हो जाएगा 2C वही है बैट कह भी नहीं जाते ऐसी बेचना पड़ेगा नहीं पड़े तो ठीक है काई तो मुझे लगूत कर रहे हो अच्छा पंगा नहीं क्या कर सकते हैं इसमें सेट कर वाएंगे कोई दिक्कत नहीं अरे इसमें तुम कल दो कंदेशन लगवाएं बहुत चल आता पता ही लाइट कमारी इस वैसे यह मौलो और यह अगर यह हेलीकॉप्टर में लगाव अब हेलीकॉप्टर ओड़ जाए इतना तेच चल लाता यह बला देखां तो मेरे भाई बस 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 अरे बस अब हम आपको यह समझाये ते अब चुपो जाओ पढ़ लिया करो हम आपको यह समझाये ते कि इधर भहिया अनुपात में सीधा सीधा नहीं लिख सकते जैसे ए अनुपात बी बरावर दे रखा है दो अनुपात तीन तो अगर कोई ए का मान पूछे तो कितना होगा टू के और बी का मान पूछे तो ठीक है कि यहां पर कोई भी कॉंस्टेंट है यहां एक्स भी माल सकते अपना नाम मान लो किसी राम संकर है तो राम आर मान लो कुछ भी मान लो देया राम है डी मान लो कुछ भी मान लो ठीक है तो लड़कियों मान लो किसी का कुछ रवीना है आर मान लो कुछ भी मान लो क्या जाता है तो अपने नाम से भी मान सकते हैं वो तो कट जाता है न तो यह हो जाए अब आप ध्यान से देखना भाईया ए प्लस बी प्लस सी का जो मान आएगा वो आजाएगा नौ के कि इतनी वास सबको समझ में आगई अब तो मुझे यह बताओ अगर मैं यहां पर एका मान निकालना चाहता हूं तो मुझे किसका मान रखना पड़ेगा प्लस सी का अब आप देखू उपर वाली लाइन में कहीं बी प्लस सी का मान दे रखना है ती आ घ्दा दिया है पीछ में बीच वाला साथ के तो अब यह मौके कर रहें न कौन लिखता है बच्चे ठोड़ी कच्छा 1 के तो बी,सी का मान हிस कि 7 के तो एक मान निकल के आ जाए बहुत उची बात है वाओ बी का मान निकालना है अगर हमें बी का मान निकालना है तो आप बताईए अगर बी का मान निकालना है तो किसका रखना पड़ेगा ए प्लस सी का कहा है ए प्लस सी जिगा च्छे के तो नौ में से च्छे गया कितना थरीके C का चाहिए तो A प्लस B का A प्लस B का कितना है भीया 9 में से 5 गया कितना 4 के अब मेरे भाई इतनी बाद समझ में आई सबको कि नहीं है A को मानू पतो है B को मानू पतो है जी रियल मान पता है उठा के यहां रग देखो अरे यह का दिक्कत है अब तो होई गया सवाल C का मान पुछा है A A का मान कितना है यानि 2 के माइनस 3 B का मान कितना है 3 के बहुत अच्छे प्लस 4 C C का मान कितना है 4 के बड़ाबर 66 अब देख यू भीया 2 ना 4 4 4 के 16 16 और 4 20 20 में से 9 गया 11 बड़ाबर 66 के बड़ाबर 6 किसका मान पूछे हैं हमसे C का तो 4 शिक्के कितना आ जाएगा 24 सही है की नहीं सही है कर लो फटापट से अज़ाबर 6 किसका मान दो भी में जाएगा अज़ाबर 6 अज़ागा अज़ाभ 25 कि अगए कि इसे कितने लोग है जुनको यह सवाल समझ नहीं आया है कि वहीं वाव सब समयधार हो गए अब तो उस्यार कलवावले सवाल वही ऐसे निवटा सकते हो दोनों स्पारिया से आप नुटा सकते हो चलिए अब आज की लास को आगे की कि य सवाल पर गशे कैंगे क Brisbane थीक यह चलिए देखते हैं कि बात नहीं करने का चलिए देखो भी है कि तक आते रहोगे तुम कि अधू उती है किसी टाइम टेवल की लेट अंगे है कि अब बात नहीं है कि अवाज निकाल लेते हैं तो पतली ले बना लेते हैं सब जी ले अलू ले टमाटले विंडी लेट एक ही वार में पूरी लाइन ले पतानी मिर्च ले जाए है हम तो यह ही टिभल कि पढताने से पहले चास सल जिए दर देखो कि तुमसे तुम बहुत चोते तहीं तब से पढ़ा रहा है तुम तो बूड़े होगे 18 साल के भी। नहीं तब से पढ़ा रहा है चीक है और तुम तो बुड़े हो गए अब भी यह तो पापा तो जरुपा देदो में खच्छान हो आया है चीक है देखो आगया चीक है देखो भी आगया अब आगे बढ़ते हैं बात नहीं अब तो हम आपको कली समझा दिये थे अब चो पूछाओ पस एक तो पढ़ते बढ़ते हो नहीं कि यहीं वेचेगा सब लग रहा है देखो भी या अब यह बात नहीं अब अब आपको यह बात कल मिलाना आपको समझा दिये थे हैं है ना बस इसी को थुड़ा सा आगे बढ़ा रहे हैं अब देखना ध्यान से है जैसे मैं आप से को मिलाना कैसे समझाये थे तरीके कई समझाये थे हम डारेक्ट भी समझाये थे लेकिन अब स Notes रहे है जैसे ब का महाने यहां पर दो रोगए का महाने यहां पर पांच सही है कि नी Math Yes कर लेगे कर लग चिका चुके यह थोड़ी सिखा रहा है यह तो बेसिक कल वाला रिवायच करा रहे हैं देखो तो बी का जैसा मोह यहां पर बैसा ही मोह बी का यहां पर अब B B को मो एक जैसो तो मान दो अलग-लग कैसे 2 और 5 तो हमने आपको कल इसके बहुत तरीके बताये थे कि 5 का गुड़ा उपर कर दो और 2 का गुड़ा नीचे तो 5 ती या 15 और 5 दोनी 10 और यहां 2 पंजे 10 और 2 चौके 8 अब बराबर हो गया भी या तो A का मान हो गया 15 और B का मान हो गया 10 और C का मान हो गया 8 अब देखना यही चीज इस रामायड को वो ऐसे भी कह सकता है कैसे भी अब देखो वो इस बात को ऐसे भी कह सकता है कि जो A है वो B से टेड़ गुणा है पहली लाइन को A B से टेड़ गुणा है या तीन वट्टे दो गुणा है रे नहीं समझे कैसी वाती करने लगे आप तो फस गए यह सवाल देखो पहले जमाना था 2017 से पहले 18 से पहले तब सवाल सीधे सीधे आते ते कल देखो NTPC वाले कराई अब थोड़े सवाल घूमे हुए आते हैं सीधे नहीं देता पहले क्या आरसक ग्रवाल कर लो फस जाएंगे सवाल जितना टीचर करा दे अब तुम्हारा दिमाग डवलप होना चाहिए कहते ने आउट आप स्लेवर्स खुदी तुम्हें सोचना पड़ेगा आप अब वो नहीं आते एक मतलब सीधे सीधे सवाल देती है जैसे रेशियो मिला दो ऐसे नहीं देखना ध्यान से तो आप बताईए ए बी से डेड़ गुना है तो इसका मतलब भी तो ही हुआ ए बी से डेड़ गुना है ए बी का डेड़ गुना है तो ए बटे बी बटे का मतलब यही होता है तो ए बटे बी तो आप बताईए ए बटे बी बरावर कितना हो जा आते हैं तो बट्टे में क्या आता है सो लगाना हो तो गुड़ा में सो मैं आप से पूछू ये बताईए साड़े चार को परसेंटेज में बदली है यह जैसे घुशा आती है मार मार के गूंग रहा एक हां पर तो है तो हम परसेंटेज में बदलो तुम परसेंटेज हटा रहे है कैसे समझाएं बोलो कि निमंतर वेजें तब करोंगी तुम बोलो जिल्दी छोटी चोटी बाते पूछते रहते हैं जब तक कि यह किलियर नहीं नहीं होंगी इंट्रेस्ट नहीं आएगा मैथ में अच्छा इख छोड़ना सवाल पूछें आपसे एक सवाल लुटा इए सब्सक्राइगे महाननों निमक्रिटल के दिटने है इस तो रुप्या सफ़ीय चोना अगे मोडि जी ने जो ने खाल ऐस सचती 25 रुप्या है टीक है है अंतोS listening लो अब तुम पहुंचे पicaçãoप आले के पास अब बताईए अगर आप सो रुप्या देते हैं उसको तो आपको कितनी पेटरल ज्यादा देगा कि पच्चीस दूर्पा सश्ती हो यह तीन लीटर पेटरल देगा चाल लीटर कि वेभू बलो कि इतनी ढ़ाई सब्सक्राइब बहुत बढ़ाई थीन लीटर चाल लीटर कैसे कैसे लोगे थीक है रड़कियों में कुछ कोई करेक्शन चाहते ही हो दुखी क्यों हो बताओ इधर भाई सब इधर साफ उच रहे तुम हाफ उच रहे हमको भी तनाई ने मारा तुमको भी तनाई ने मारा आउ इस तनाई को मार डाले नहीं यह तोड़ी है यह हमको भी गमने मारा तुमको भी गमने मारा ऐसे है गलत कह दिये इधर देखो पास लौट जाया है करो तुम ठीक है इधर देखो आगे आगर कोशी कुछी देखा करो टेंस अंवेंस अभी यहां से बाहर तब यह अच्छा समझ में आएगा ठीक है देखो हम आपको यह 20% पहले पेटल वाली बात तो समझाते हैं पेटल देखो भी या बेब कूप हो तुम सब के सब 400 ग्राम आएगा ही नहीं कि इधर देखो अब दो लीटर 50 ग्राम सौ रुपी एक लीटर पचीफ रुप्या में का कि ऐसे तो मोटफाइल इंपटल घरवाले मारेंगा और तुमको सवा लीटर आएगी न बुर्कुल अब तुम्हें जूता मार के भी समझाएंगे देखो आब बताईए आए 100 रुपे की एक लीटर है अब कल हो गई एक लीटर कितने की 75 रुपे की तो एक लीटर दे दी उसने अब बचिये कित्ते रुप्या पच्चिये तो चुप बैठ यहां पर आएगी एक लीटर 333 ग्राम सवा लीटर नहीं आएगी सवा तो आज सवा तो सवा रुपे के बस्ते आती तब पच्चीस का हुआ ठीक है आगी बाद समझ में पैट्रोल में तुम्हें देख क्या करोगे तुम जीवन में देखो बात नहीं है चली है इधर एक और सवाल समझाऊंगे फुट छुटे देखना एक ऐसे और कट्न में लग रही है ऐसी माल लेता है बहुत अच्छे लडगियां कमाल लोग को चपलपल लेने आ रही है मोल आप क्या करें पांच रुपे ले ली होंगे तुम करी नहीं सकते है यह जो कह सीधा सीधा वहां लिखाओ ना 20% डिसकाउंट और वह देदे 20 रुपया चाहे 500 की चीज़ है सही देदिये 20 रुपया लिखाता 20 रुपया देदिये बुझे नहीं जोचनी 500 का 20% 100 रुपया हो गया 100 रुपया देना चीज़ था उसको अब एक और बताओ चलो गेवर है इधर देखना अब सब पहले लड़कियां बताएंगे एक किलो गेवर है और मालो अधर में दो लोग है खाने वाले अब पहले सवाल समझो ठीक है कि देखो तुमारी सोच कितनी गटिया है अब देखना ध्यान से मोट्राइल ना थी चलो गेवर तो खाओगे थीक है मान लेते हैं पचास ग्राम ज्यादा खा लेते हैं अब तुमने कहा कि हम लेने गए हम पचास ग्राम ज्यादा लेंगे अब बताओ बटवारा कैसे कैसे होगा पतलो जो लेने गया है उसको 50 ग्राम जाद अच्छी किराया आने जाने का बच्च लड़के करते हैं ना इसा हम गयें 5 रुपा लिंग आए वे जाए वे तो वैसी 50 ग्राम गेवल लिए अब बताओ कित्ता कित्ता साड़े चाससा और दूसरे को कित्ता साड़े पांसा तो जाते जाए कित्तो जाद है और जबकि देनों कित्तो जाद है कित्ता कित्ता चाससा 75 और लड़किया कैसे बाटेगी अब से लड़कों ने एकाथ ने बता देए लड़कियां तो अब भी नहीं लड़कियों का नहीं हम बाटेंगे नहीं ऐसे और तुम बाट भी नहीं पाऊंगे इसका बटवारा ऐसे होता है हम तुम बता दें मालो जरूद पढ़ जाए ओली दी पावली अभी बच्छाओं दना रहा है सबसे पहले क्या करिए पचास कि रहा है और लड़के तो क्या दुकान पर जाएंगे वहीं खाएंगे पचास कि रहा है इसा लड़कियां तो नहीं क समझा दिये जरूद पड़ती है कर रहे हम आपको यह समझा रहे हैं इंट्रेस्ट बटए में 100 अब इसी चीजे सोचा करो तक कि इंट्रेस्ट बढ़ेगा मैं पचीस बट्टे 100 ठीक है कि नी ठीक है अब परसेंटेज में बदलना हो तो हम आपको सिखाएं क्या करते हैं 100 क गुड़ा जैसे भी या चार ये बस मौचलवाल लाइंट पर चार वेट्टे पांच को पर्सेंटेज मतलना हो तो कितने का गुड़ा करेंगे सो का तो पांच से कट गया बीस कितना अंसरा आजाएगा असे सही है की नहीं सही है अब बताओ साड़े चार को कि वहां हो सीख गये अब तो साड़े चार में सो का कुड़ा कर दो खतम एक पॉइंट से एक जीरो कट गई कितना आजाएगा साड़े 400 पर स्याएगा से सब सीख गए जैसे कह दें भाई को पर्षेंटेज में 200 पर्षेंट अब तो कर लोगे सवादो को सबस्क्राइब अब इतर आ जाओ अब देखना ध्यान से अब अगर हम डेड़ गुने को करना चाहें तो डेड़ गुने में 100 का गुणा कर तो डेड़ सो ओ क्या तो यही सवाल ऐसे भी दे सकता है एब से यही सवाल ऐसे भी बन सकता है कोई चीज सो पर्षेंट होती है तो हम इस सवाल को ऐसे भी कह सकते हैं एब से पचास परशेंट अधिक है तो इसका मतलब है कितना डेड़ सो परशेंट तो यह सवाल यह वाली जो लाएन है या तो ऐसे दे सकता है A और B का अनुपार तीन अनुपार दोगा है, पहला सवाल दूसरा दे सकता है, A, B से 1.5 गुना है A, B से 1.200 परसेंट है ती Simmons 4 दे सकता है, A, B से 50% है दूसरे को भी आसी बना सकते है पांच वट्टे 4 गुना है 70 गुना, या 700 परसेंट है या 25% ज्यादा है इतने किसी तरीके से बना सकते हैं आगी सब को आप समझ में अब मैं आप से कहूं हूँ देखो इतने तरीके से सवाल दे सकता है अगर में एक एक बोल बोल के कराता तो गंट ऐसी में निकल जाता अब यह पूरा को दे दिया भहिया भहिया बात में समझा करो जितना मन लगे उतने मिन से 1250 रुपए तो आप बताईए एक के पास कितनी धनासी होगी इसे दे दिया फरल फरल से बुलकुल जीरो लेवल से स्टार्ट कराते हैं हम आपको और एक अच्छी लेवल तक आप SI का भी पेपर दे सकते पुलिस का भी एंट गुरुबडी का भी किसी का भी दे सकते हो SI जितने भी जीडी जितने पेपर होने हैं एक हो आम मुझे यह वताईए ABC के पास यहां पर कितने ओर है टोटल आठ और 10 18 18 और 15 33 यानि 33 यूनिट की जो बैलू है समझे ना ध्यान से 33 यूनिट की जो बैलू है कितने के बैलू है 1650 तो एक यूनिट की वैलू कितने के ब zor آवर होगी 33 पंज़े होता है हमें चाहिए एक बैलू होगी होगी वह कितने के ब्रावर होजाहईकी पचास गुणा 65 । साड़े सास, लेकिन इसी चीज को थोड़ा सौट करते हैं, ऐसे, यह तो हमने आपको कंसेप्ट समझाया, यह चलो हटा नहीं रहे, दूफी तरफ समझायते हैं, देखो, यहां समझो, जैसे मेरे भाई, ABC का मान कितना है, 15, 10, 25, 8, 33, बात वही है, वर टाइम बच जाता है, 33 क का मान दे रखा है, 1650, और पूछा है हमें एक का, तो एक आपको निकाल देंगे, यह यह यांसर हो जाए, आई वास समझ में के नहीं आई, कम समझ में आई होगी, एक दू सवाल कराते हैं, तप जादा अच्छी समझ में आईगी, देखो, बोलो बोलो भीया, आगी ना, च किताब कर लेंगे, एक ओमा बी तथा सी में माटा, एक को बी का, दो बट्टा तीन भाग मिला, और बी को सी का, एक बट्टे चार मिला, तो बताईए, सी को, एसे कितना हिस्सा अधिक मिला, सवाल है, नहीं आया समझ में, अभी अब इसमें लिखा है सवाल है, का समझाया हैं तुमको, अब आदमी के पाप, दसजार दो सर रुपिया है, वन तीन लोगन में बाटे, तो एक को जो मिला है, वो बी का, दो त्या ही मिला है, और बी को जो मिला है, वो सी का, एक चौथा ही मिला है, किता है गया, बूलू भी या, अरी तुम तो ठक गई सब के सब, एक को सी से कितना है, नहीं, सी को एसे कितना देखते हैं, कितना भी या, साथ हजार, नहीं, गंसा न लग रहा तुमको, वाउ, सही है, लड़कियों का सही है, कितना, बत्षाद बढ़ाएंगे, टेंशन का लेए, तो पर तुमें थोड़ी देंगे, वाउ, बहुत वड़िया, बर्कुल गंत है, हादी करते हो, यह से लोगों, सच में बहुत कुछ चाहती है, गुंग रहा उचारे हैं, दो तीन कम से हो, एक ना, एक ना, एक ना, देखो, है भीया, चवण सो, और कोई बताओ, कितना, तुमारा ही तो सही, एक सबीस, बहुत ही ज्यादा गंत है, नम्मर आदा पद्दा भी नहीं काटेगा, माइनस में देखा, कम से कम तो चार, देखो, कैसे की है, इधर देखो, चलिए, एक तो होता है, चलो, निकाब्र गंत किया, आदा पद्दा काट लो, तो एक उसका क्या मसीनी खराब हो जाए, सांसर की देखके, देखना, चलिए, आगे देखते हैं, बस सब चुप हो जाओ, दो तीन का ही आया, जादर दात मन दिखाओ वो कह रहा है, एको बी का, तो जिसका वो बट्टे में आता है, अरे लो, अब आगे देखो कल, देखो, एको बी का दो बट्टा तीन, अब आप बात जानते हैं, यह बी कहां जाएगा, बट्टे में जाएगा, अरे चल जा, ठीक, समझ के होगे, आप क्या कहना चाहरे है, तो आप डारेक्ट करेए न, A बट्टे B, बरावर कितना हो जाएगा, दो अनुपात तीन, B को C का, एक बट्टे चार, चलिए भी है, अब इनको अगर मिक्स करें, B का मान है तीन और यहां है A, तो चाप एक को गुणा मान करेए तो कोई फायदा ना, है तीन कोई कर दो, तो A का मान हो गया, B का मान हो गया, और C का मान हो गया, 2 अनुपात, 3 अनुपात, 3 एकंतीन, 3 चोके, बहुत अच्छी बात कई, अच्छी बात है, देखो, अब दे रखा है, तीनों का 10200, तीया पांच और 5 अब बार है सत्रह, सत्रह का मान है 102 और 00, अब आप बताईए भाईया, पूछा किसका है, पी को ए से कितना अधिक मिला, तो सी को मिला है 12 और एक को मिला है 2, तो 12-2 से कितना ज़्यादा 12-2 से कितना ज्यादा है 10 तो 10 ज्याद मिल्ला है सत्रह चिक्के 102 और 600 धाइं 6 अर यूश्टेन इस बात सब की समझ में आ गई चले अच्छे इसको ऐसे भी कर सकते थे बस बस चुप जाओ एक तो निकाल निकाल कुछ बाते हैं नहीं, बाते करवा ले वाँ वाँ इस देखो पया, इसको ऐसे भी तो कर सकते हैं हम कैसे, तीन लोग है, इस नहीं हैं कित्ते कंडिडेट हैं? 3, A, B, और C, ऐसे सवालों को ना पीछे सी स्टार्ट करिया, कैसे, C का 1ब्टे 4, तो B को C का 1ब्टे 4 तो कितना हो जाएगा, Hello, B को C का 1ब्टे 4, B का 1ब्टे 4, C का, और जो A को है नो वो B का 2तियाई, तो B का है 1, 4 है, उसका 2तियाई, खत्म, बस ऐसी संख्यासे गुणा करिए, जिससे सब कट जाएं यह तो कटी गया देखो तो 6 और 4 का LCM 12 यहां भी यहां भी और यहां भी तो तिया 6 दुनी 12 चातिया 12 बारा एकन 12 एकलिम दुकलिम तिया तलंका करके 12 तक पढ़ लो यही चीज निकल के आवे ए भगवान अबताल लो तब से कहां थे तुम यह बहुत अच्छा तरीका होता है समझ में नियागी द्वारा बता है मसीन मसीन है जो त्वारा पूरा बता है कहां नहीं आया यह बता हो जे वालो कल नहीं आये थे और आज भी तो समझा दिया अभी कन समझ़ा ए तीन यहां एक है तो यहां एक है यह है हो तहना तीन है तस तो पुछा आ गया बोलन तो काई नहीं हो तो इकात के नहीं आते तुम यह मान के चलो जैसे कोई ट्रक है ट्रक का सावान कभी टंपू में नहीं आता बहुत जादा सही तरी है पड़ जाएगा टंपू जादा दिमाग लाइन लगाया करें तो इतना आराम आराम से समझा इतना देखा हो गर जाग करोगे तो अगला सवाल कर देखो भी है अब की बार कह रहा है एक्स रुप्या थे और जिन्हें वांटाओगो एबी सी में वास बस चुपे जाओ और इस प्रकार वांटा गया कि ए और बी के हिस्से का अनुपाद है छे अनुपाद साथ और बी और सी के हिस्से का अनुपाद है यह तो सदल दे दिया तीन अनुपाद दो और वो यह कह रहा है ए और सी के हिस्सों का अंतर ए वसी का अंतर पांसो चालीश है ए और सी का अंतर पांसो चालीश है ठीक है तो बताईए आप एक्स कामान क्या हो ओप्सन देते हैं कैल्कुलेशन जाता है इसलिए ओप्सन दे रहे हैं 7020 3115290 हमें ना पता बताईए बताईए वह है जिनका लाश्ट वाला है वही पिर आके चलके गाना गाते हैं हमसे का भूल वही जो सजा हमको मिली सिंगर थोडी टम्पो देखें ट्रक वाले कि सिंगर होते हैं कहीं त्रक वाले कफ़े हैं ट्रकॉसरा ज्चन वाले ट्रइक्टर वाले वै मता कंविव देखेंव CRW hap ऐसे गम वहीन गाने पड़े चार दिनों का प्यारो रब्बा कित्ती वाओ ती वाला ना इस वार तो सब का आगे रिडिक्यों का पहले आगए देखो कि आगे पॉड़ देंगे तुम्हारा हम देखो पड़लो मिन से देखो आगे बिया करें देखो आगे ए और बी का जो अनुपात है वो कितना है छे अनुपात साथ इधर दीखना हो पहले मिलाना सीख लो पी का मान है यहां साथ और यहां बी का मान कितना है तो बरावर करने के लिए तीन का गुणा उपर और साथ का गुणा यहां ओ पिछे इधर देखो फिर तीन शिक्के अठारा, तीन सत्य एक्कीस, सात्य एक्कीस और साथ दुनी चौदा, बहुत बढ़िया, अब तो सब उस्यार हो गए, ए, बी, सी, अब तो मैं लगता है कोचिंग बहुत पढ़ लिए, एक्कीस पढ़ क्यों रहे हो तुम, और चौदा, अब देखना भया, इसम अंतर, अब आप हम को एक बात बताऊ, एका मान है ये, और सी का मान है ये, ठीक है के नहीं ठीक है, एर सी का अंतर, कित्य अंतर है, जेजबो चार का अंतर है, समझ गए, चार का अंतर है, और यहां कितने में है, पांसवच् Erfolg, सिज टोटल पूछे हैं, 1861-23, बहुत चार एकन चार और चार दुन्ही बारह और चार पंजे बीस एक सो पैंटीस अच्छे वच्छे कैसे करते हैं इसको गुडा नहीं करेंगे पहली बात देखो इकाई कांग पांच आएगा पांटी या पंद्र है जिस गलत जिस गलत दूसरी बात 135 पच्छी से नहीं करता है लेकिन यह तो पच्छी से कट रहा है इसक गलत नहीं तो गुडा कर लो अपने ठीक आप काई करवात है तुम नहीं करोगे कुछ अमाल कोई गुडा करना चाहें तो गुडा कैसे होगा इसको कर लीजिए इसको कर लोगे 140-5 या 130-5 या इसको 50-3, पांच का भी कर लोगे, तीन का भी कर लोगे, जैसे आप कर लो, नहीं तो अपने कट्टा वाला तरीका, कच्छा 4 वाला, कच्छा LKG वाला, उससे ही कर सकते हो, चलिए, एक और सवाल लाष्ट है सही, आप हमको ये बटाईए, बस A और B का जो हिस्सा है, वो दे रखा है, दो अनुपात तीन, P और C का जो हिस्सा है, वो दे रखा है, एक अनुपात दो, C और D का जो हिस्सा है, वो दे रखा है, तीन अनुपात चार, A और D के हिस्सों, कल फोचना हम रच्छा वंदन मनमालने कोचिंग में, वोली मनाते हो कोचिंग में दिपावली मनाते हो सब मनाते हो चांद में वका दिखाता है चाच्चा तह सोच ली होंगे हमका लाएंगे ही नहीं कुछ भी कर लो A और D के हिस्सों का अंतर 648 ठीक है भी है तो हिस्से की रासी का योग नहीं क्या पुछा है टोटल रासी बताएं चले कि इतना कि इतना पुछा है नहीं घर भी नहीं है वरकुल नहीं है अरो तो लाइट ही कमेस में कल पंडे की छुट्टी हम वो करवा देंगे इस्ट अपला जा सेट फिर लाटते ही हो जाए करेगे 25 मालो में तुमारा अंसर कभ सही जाता है जो ऑप्सन हो गंत है ऑप्सन नहीं देंगे हम देदू ऑप्सन फिर तुम बताए मालो 70 बावन भी होगा न लेओ तो बीस अंपचाफ जोड़ना तो भूली गए सेट कर लोगे तुम फिर लिए जाके नहीं ऑप्सन नहीं देंगे बिया वाव बुर्कुल गंत यह सबका बीस बावन नहीं आ रहा है यह गंत तो लिखे नहीं हम शहसोड़ताए दो तीन एक दो सही लिखे हैं सवाल तीन चार शहसोड़तालेस ऑप्सन तो नहीं है का पता हो सकता हो अंसर गलत वैसे हो नहीं सकता है चलो देख लेते हैं कितना 72 71 42 73 रे क्ली चलीवा है मैं वाव सब कहा रहा है कि हैं गल्त कहा है तब लगऄ रहा है इसकी 쿠市 कमथे सु. अंगलत है देख लेते और यह दुटे सकता है सब ख़टा रहा हुं एक तरफ से पो छले के हैं चलो eden आप हमें यह बताईए, बराबर करने के कई तरीके होते हैं, यह चुपए जाओ, पीछे बात नहीं, ABCD निकालने के हम आपको कई तरीकी सिखाती हैं वैसर चुपए जाओ एक तो आपको बतायते हैं कल खाली स्थान भरने वाला उससे भी कर सकते हैं और सीधे बरावर करके भी कर सकते हैं देखो यह तो आसान है वह बातनी अब तो सबसे पहले यहां से स्टार्ट करिए और तो बरावर करने के लिए अम क्या करें बहिया बोलो तो ऊपर तीन का गुणा तो II का गुणा पीछे वह समझ लिया करो तो यहां यहां तीन醒 3 और 3 दौन awake और 2 चै layeringट और दो चौके अट तो वी का मान कितना हो गया तीन वी का मान इहां कितना है तीन जो ग्या परावर मियखे नशीय क्या बन-चार रही तो उस तरहर से मिली जर देखुता हैं। वो जाए बत जिका नीची दिख रहा है बंदा वो कर रहे नीचे तुम लिख रहे है तो जो हम लिखा रहे है तुम का लिख रहे देखो वेब कूप है एक सेग तो आप बताएए C को बराबर कर लिए D को फिर जही गरी जाके फचते हैं किसे आगया पता ही नीच लाब वेब कूप इधर देखो तो A B का मान हो गया 2 3 B C का मान 3 6 और C D का मान 6 8 A और D के हिस्सों का अंतर दे रखा है A यह है B यह है तो कितने का अंतर है 4 का नहीं 6 को है और यहां कितने का है 648 पोटल पूचे हैं दो तीन पांच पांच और छह ग्यार है ग्यार और आठ उन्नेश छह से कटेगा कितने बार एक सो आठ नो अट्थे भात्तर नहीं कि वीस वावन नहीं आ रहा है चलिए तो कर लेंगे की नहीं कर लेंगे ब्रुकुल चलिए अब बढ़ते हैं आगया बात नहीं अगला सवाल आपके लिए यह है 25,000 रुपए को बांटा गया है किसमें बांटा गया है ए बी सी में और ए बी सी का अनुपात है एक वट्टे 10 एक वट्टे 6 और एक वट्टे 15 तो सी का मान बताईगे क्या होगा पता दीजे नहीं आया री तो सरल था इसी दीदी हम पांच होगा देखो कैसे दस छे पंद्रे का कितना होता पांच और यहां पर दो तीनों का मान है पचीस हजार और पूछा किसका है सी का तो कितना अंसर आ जाएगा पांच हाटा पीटी खुद कर लियो कुई ज़रूरी नहीं है जामे कब और आई आइटम सॉंग वगरा कुछ करवाएं इसमें कितना तसर आले बस रेशियो कितना किया देखना ग्रीन पैन से ग्रीन पैन वाला सॉलूशन है बस रेशियों बदल के कर दिया है है ही नहीं तुम बताओ दो और तीन पांच कैसे जोड़ सकते हैं कुछ तरीका बताओ है भीया तुम यह दस के पीछे यह बहुत पड़े हो जहां दफ्स देख तुम यह 10 के से आ गया भीया इधर देखो टोटल कितना दे रखा है 25,000 और यहां टोटल कितना है तीन पांच आठओ दो दस दस की वैलू 25,000 और पूची किसकी वैलू है C की कितनी है तो शुरुवात में जही तो सम्झायते हैं और का सम्झायते हैं यह सम्झायते हैं यह सम्झायते हैं देखो डिभा में फिर भी बटक बटक के वही पहुँच गए इसलिए तो starting मेगे, तब तम कहा है नीची नीची देख हो, तब ही दिक्कत आता ही है और कहा आता है? A – B, अब तो कहते हैं आगे देखो B-C, आप कोफिस्स करते हैं कि उसी दिन का उसी दिन में खतम किया जाए इसलिए हम सुरुवात से सम्झा के चलते हैं कि कि step by step और तुम स्टार्टिंग में नीचे देख रहे हैं उपर देख रहे हैं तो फिर दिक्कत होना है कौन रोख सकता है वाला दिक्कत को दिक्कत आनी है दूसरा सवार x- y-z x-z अनुपाद y-z plus 2w अनुपाद 2x plus z-w परावर 2, 3, 5 तो 3x plus 3z plus 2w और अनुपाद w सामान बताईए ऐसा एक और आया था ये दोनों अलग अलग सिप्टाओं के कुस्सन है के कोहर है ऐसा ये इसका बताऊ ना तीसरा कुस्सन x-2y plus 8z अनुपाद 5-3z plus 4w अनुपाद 4x plus 5z minus 7w परावर 3, 4, 7 देखो भी है तो 6x plus 2y minus 17w अनुपाद w का मान पूचा है चली है भी है इसका अनुपाद 5 है कि आप घरशे करना है दो हम करा देते चले हैं फुरकुल से ये सब कर लेंगे बकरा देते आप हमें ये बताईए ए अनुपाद B परावर दे रखा है दो अनुपाद 3 तो आप बताईए पीछे बताईए ए का मान कितना है नित्रो आप बताईए पीछे इतना 2 ए का मान 2 इक का मान 3 उल्टा भी तो सही है 2 का मान कितना A 3 का मान कितना B ए कलूग फर चास्जो का खास्य cents लुपे में एक कलूग ही फर मेरी जिम्में एक कलूग ही फर रखा है मतलब 400 रुपे रखे हैं अम अधर 400 रुपे रखे हैं सही है और गेवर मालो एक किलो हाथ में मेरे पाफ 400 रुप्या है दो नहीं वातें सही हैं है ना तो ऐसी यहाँ उल्टा सीधा एक समाण जी कि इधर देखो तो आप बताएए एक का वान कितना है A-B, दो का वान कितना है B-C और तीन का वान कितना है C-D यह सवाल ऐसे ही हो सकते हैं नहीं तो यह बहुत जादा टप देखो किता एक सुभाई जै डवलु अबलु दे रखा आदमी का धिमा खराब हो जाएगा पेपर देखके आप आराम से समझें हम भी नो डैट कि एक प्लस दो वरावर होता है तीन इन सम में रिलेशन वनना है त तीन हो चार अराम साथ दो और तीन वरावर पांच नहीं होई नहीं तक्ते यह बहुत दफ हो जाएंगा दो पास्वाल करते करते च चा चर बहुत संख्या है वैरियभल a b c d तो देखो एक मान है a-b 2, 2 को मान कितना है? B-C, अरे जिको न, A को मान, B को मान, परावर C-D, 3 को मान, उड़ गया, ठीक है, अब D धल लाओ, प्लस, अरे माइनस का है, इदर आके का है का होगा? प्लस का, जी, इतको आओ, ठीक है, तो C और C कितना हो जाएगा? 2C, अब देखना, A प्लस, D की जगह रख दो, 2C, और बटे में C, C से सीखट का कितना दुसरा आजाएगा? 2, खतम, समझ गए? चले, बहुत छुटा है, नहीं तो यह टफ हो जाएगा, यह भी ऐसा है यह देखो, हाँ, 2, 3, 5, रखो दो, X, माइनस, Y, प्लस, Z, दो कामार, यह गया? यह B, दूसरा नम्मर, C, तीसरा नम्मर, प्लस 3, Y, माइनस, Z, प्लस, 2, W, ब्रावर, 2X, प्लस, Z, माइनस, W, क्लियर है की नहीं क्लियर है? बरुकुल, काटा पीटी चालू, नहीं कट रहा? गटेगा कैसे नहीं? देखो, देखो, कहा करना है? पूछा क्या है? अब देखो, W को इसको अलग कर लो, कोई दिक्कत नहीं? देखो, चलिए, स्टार्ट करें, X को बेजिए भाईया, उधर, तो 1X उधर जाके, 2X में से गटेगा, कितना हो जाएगा? X, और प्लस Z, इतकों आजाए, W को, तो 2W पहले से है, 1W और कितना हो जाएगा? 3W, बोलागे कैना कुछ बोलागे? यहीं फे तो सवाल फुरू किया है, बढ़ा थोड़ी हुआ है, एक लाइन लिगी है, कैसे? X, 2X बटाओ, X, और कहां किया? W दर को ले आए, 3W, और Z दर था ही, तो X प्लस Z का जो मान है, वो किसके बरावर है? 3W के, अगर कोई पूछे, 3 को गुणा कद दो दोनों साइट, तो 3X प्लस 3Z को मान कितने के बरावर है जाओ, 3 दरो के 9W, कहा है, अरे जहीं तो दे रखो है, तो 9W में से 2W गया, 7W, और W जिख गया, डबलू डबलू उडगया, 7W बट्टे W, 7 अनुपात, एक कही है या, एक साथ कही है, बात एक कही है, आग्या समझ में कि नहीं आ गया, कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे, चलिए, इसी केड़ी में कर लेंगे, एक मिट और रुक ना, अलो, रुको, अलो, नहीं चुट्टी, कोई चुट्टी नहीं, देखो, इधर समझ ना, कल के लिए हमने प्रोग्राम फोचा है, तुमारे लिए रच्छाउंदन का गेवर बटवाएंगे, पहले फिल लो, कल हम यह सोच रहा है, यसे कितने लोग हैं, यो कल आ जाएंगे, 20 विलाग बच्चे जानते हो, कितना पेपर बना होगा, कितने का खर्चा आया होगा, देखो भीया, वहिया का एक सवाल है, फिर आके बढ़ेंगे, सवाल क्या है भो जानते हैं, वहिए घटिया घटिया सवाल मन लाया करो तुम यह, A. अनुपात B. वरावर दे रखा है आपको, 2 वटे 9, अनुपात 1 वटे 3, B. अनुपात C. वरावर दे रखा है, 2 वटे 7, 5 वटे 14, वह बात ना पीचे है, और D. अनुपात C. वरावर दे रखा है, 7 वटे 10, और अनुपात 3 वटे 5, पूचा है आपसे, find करेए, A. अनुपात B. अनुपात C. अनुपात D. यह पूचा है, टेंसर नहीं लेने का, आपसन देख लो, 4, 6, 7, 9, इस इस फिर्स्ट आपसन, ठीक है, भूचरा है, 8, 12, 15, 7, ठीक है भी है, 16, 24, 30, 35, 16, 24, 30, 35, जी सही है, अच्छा, 30, 35, 24, 16, वाउ, देख लेते हैं, चलिए, बाकी लोग लड़कियां भी करें, 8 का अंसर है भीया, देख लेते हम का है, तुम्हारा तक्तुका भी सही हो जाता है, इसे कहते हैं, किस्मत साथ देना, कितना सही है, C सही है, वाउ, बहुती ब्यूटीफुल अंसर, देख लेते हैं, टेटेल्स हम कराएंगे नहीं, ये शुरू बात की पहली दूफरी क्लास में खूब गराएं, ऐसे सावाद, हम आपको डारेक्ट वादाते हैं, देखा, उड़ाया, देखो, बात नहीं भी आप, आप देखिए थुड़ा सा गर, गौर की आजाएं, अब मत करो, देखो भी आ, वो रच्छा नहीं गाँ, चलिए, इदर देख लो, तुम फलत गवाते करवा लो, रिश्टप करते हो, देखो, अब एक काम करें हैं इसमें, देखो, यह तो क्या, यह मैच कर रहा है, चार, छे, आट वारे, डवल हुआ, है ना, इसका यह चार गुना हुआ, और इसका, यह चलो छोड़ भी दो, तो तीन उपसन मैच कर रहे हैं, तो हम इसे न मैच करके, लाश्ट वाला गर मैच कर लें, सीडी, तो यह किसी में समान नहीं है, खास, तो हम पूरे कुछ करेंगे नहीं, बस सीडी मैच कर लीज़ें, कैसी, यह दिखू न, यह क्या होगा, पांट, सत्ते, पैंटीस, और दर्श्टिया, तीस, लेकिन, यह तो उल्टा दे रखा है, यह तो डीसी दे रखा है, और हमें पूछा क्या है, सीडी, यहनि इसका उल्टा वाला आंसर होना चाहिए, तो यहनि पैंटीस, तीस की जगे कितना कर लेंगे, तीस, पैंटीस वाला आंसर होना चाहिए, कौनसा अंसर हो जाएगा, C आंसर, सब्सक्राइब, भी नहीं चलाना, डिटेल के ऐसे, डिटेल हम आपको पहले दिन सिखाये थे, A, B कर लो, यहां से सेट करके, PC बना लो, CD बना लो, यहां मतलब आगी पीशे करके, फिर उनको mix करना भी तो सिखाये थे, खालिस्तान भरने वाले कई तरीके बतायते, बरावर करके, mix करके, तो ठीक है, डिटेल से हम कराएंगे नहीं नहीं, पता चलेगा, जो आया नहीं होगा, वो कहेगा, यह लोजिक, पता नहीं का बता रहे हैं, इसलिए, फूल जाओ उसको, class दे देंगे, जिसका नहुआ हो, class घर पर पढ़ लिए हो, ठीक है, यहाँ, जिस पर mobile नहीं, Saturday को यह इसकी 2-3 class हो वही है, आप बताएंगे, उसलिए हम यहीं पर करवा देंगे, इसी board पर, ठीक है, तो जो 2-3 class है चूटी हुई है, अब आगे वढ़ते हैं, अच्छा हो हो यह, कर देंगे, चलो, पताया नहीं, पढ़ने नहीं दोगे, अब सही है, तो आज हम लोग नया टाइप सुरू करेंगे, रेसियो का, बहुती बढ़िया सा, कल आपको ने, कल आपको हमने क्या क्या बताया था, एक बार फिटापट से देखेंगे, सबसे पहले आपको, जो कल नहीं आए थे, उचपचाप बैटके दिखेंगे, बस, एक बताया था, समानुपाती, समानुपाती आपको यह बताया था, कि जब दो अनुपात, प्रपोर्शनल इंगलिस में कहते हैं, जब दो अनुपात आपस में बरावर हो जाएं, उसे समानुपाती कहते हैं, जब दो अनुपात बरावर हो जाएं, पांच मेंट का टाइम लगेगा पस, जैसे में कहूं भीया, आप बताये, पंद्रे और बीस, एक यह पेर, और एक पेर और लिलो भीया, साथ, मालो 21 और 28, तो इन दोनों का अनुपात एक ही है, जैसे पांतिया पंद्रे, पांचो के 20, इसका अनुपात हुआ, साथ या 21, साथ चो के 28, तो इसे दोनों अनुपात एक ही है, इसे कहा जाता है, समान अनुपात, यानि समान अपाती, इंगलिस में इसको प्रोपोर्शनल कहते हैं, तो इसको हम ऐसे करके लिखते हैं, चार बिंदी, ठीक है, अगर कोई संख्या ह हमें दिखानी हो, कि X बरावर 15 है, तो इसका मतलब होता है, कि जो X गमान है, वो 15 के बरावर है, अगर कहीं कट्टा लगा दो, तो 15 के बरावर नहीं है, लेकिन बरावर ये भी दिखाता है, ये 4 बिंदी, लेकिन ये दिखाता है, कि 2 अनुपात बरावर है, यानि 2 इसको कहते हैं, चारविंदी, यानि कोई चार संख्याएं हैं, A और B और C, D, इसको अगर समानुपाती दिखाना है, तो ऐसे पहली दोनों का अनुपात वही होना चाहिए, जो लाष्ट की दोनों का है, इसे कहते हैं, समानुपाती, A, B, समानुपात, C, D, इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, A, D, वरावर, B, C, अब जो यहाँ, इस A है, वो प्रतम अनुपात है, B है, आगे, हलो, का कर रहे हैं, संग-संग, हम जा समझारे हैं, तुम नूट कर लो, अद्दूती है, कॉपी देखते हैं, करवाले, लली दिखा कितना पढ़के आई, ऐसे थोड़ी ठीक है, देखो, तो यानि आप बताईए, अनुपात, लिखेगा कोई ने, बात में लिखना, टाइम दितने पर आप, A, B, और C, D का अनुपात, तो A, B, अनुपात को बट्टे भी लिख सकते हैं, A, B, C, D, A, D, बरावर, B, C, अब A, जो है, यहाँ पर प्रतम अनुपात है, B, यहाँ पर दुथी आनुपात, C, दृृती आनुपात है, और D जो है यहाँ पर चतुृत अनुपात है, अगर हमें कभी भी दि का मान पूछ ले, तो C को कहते हैं, चतुृत अनुपात, फोल्ध R Burth Ratio, चतुृत अनुपात, E ही यहां पर पूचा जाता है, कभीелен द D वट्टे C, चतुरत अनुपात तो यह पूछा है, D वरावर, D वरावर निकाल, तो B, C वट्टे A, तृतिय अनुपात पूछ ले, ठीक है, लेकिन, अगर मानलो, यहीं दे दे, केवल दो संख है, दूसरा होता है, मध्यानुपाती, मध्यानुपाती, मीन प्रपोर्शनल भी कहते हैं, इसको इंगलेस में, मीन प्रपोर्शनल, ठीक है, मीन प्रपोर्शनल, मध्यानुपाती, इसी का दूसरा नाम है, दूतियानुपाती, ठीक है, कैसे, जब दोस, एक तो दूतियानुपाती भी है, एक तो यहां पर दूतियानुपाती भी है, लेकिन जब वो संख्याएं देते, दो, आप इनके बीच में कोई मध्यानुपाती बताईए, इनके बीच में कोई एक मध्यानुपाती बताईए, मध्यानुपाती का मतलब, मध्यानुपाती का मतलब एक ऐसी संख्या, जिसका उसके साथ वही संबंध हो जो दूसरे का उसके साथ है समानुपाती का नमतल्ला संबंध बराभर होना जैसे regionnig में ऐसे बनता है चाचा, चाची अब जो बिंदी लगाए दो ही बताओ सेर सेर नी है न? चाचा की पती नी चाची शेर की पती नी नी, शेर नि, तो E क्या, सम्मंद वरावर है, अब यहां कोई यह निहीं कह सकता, सेर का बावा लिखते हैं आ पर, तो गलत हो जाएगा, हो नुझा सम्मंद वरावर निहीं वैठा, ना, तो इसका समानुपाती का अंतल मुई के साथ होगा, यह बीच का है ठीक है, अब इसने क्या लिंक बनाया है जैसे, मानलो होता न, चाचा का चाचा, बीच वाला जो चाचा है वो लिंक बना रहा है, अच्छा, हमारे चाचा का रची उससे हो गया, उसका चाचा का चाचा उससे रची, बाबा जो भी लगए है न, यानि A का अनुपात X से वही होगा, जो X का B से होगा, A वट्टे X बरावर X वट्टे B, हम डारेक्ट आपको बता दिये थे, X स्क्वेर वरावर A B, तो X वरावर निकल के आ जाएगा, रूड में A B, और लाश्ट जो है, वो तुम्हें ध्यान रगना पड़ेगा, ये तो आपको समझा दिये, लाश्ट होता है, तिर्तियान उपा थे, 3rd proportional, इसमें दिक्कत का है, जब दो ही संख्यान दे दे तब दिक्कत है, वैसर तो तो तिर्तियान उपाती, C है इसमें, 1st ये, 2nd ये, 3rd ये, 4th है, लेकिन यब दो ही संख्यान दे दे तो, ये मापको डारेक्ट बता देते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं, याद इसको आप ध्यान रख लेंगे, बाकी ये दोनों हमने समझा दी, अब बढ़ते हैं आगे, ठीक है, अब हम आप से घरिया के का करते हो, बड़ा फोन ना, हमसे करा बड़ा फोन नहीं हो, बैसे ये देखो, ये चचचर हाथ में फोन लेके गूम देंगे, देखो भी है, ठी के है, कि हमाई जगे कोई और पूछ ले कोई, फॉन है, अरे मेरे पास तीन फॉन है, एक तो आई फोन डला रहता है, उसे तुमें चलाता ही नहीं, तो फिर कम अगद ऐसे बुलते हैं, अरे बो तु बहुत मेंगा है, तब लेके मैंने रख दिया, रड़के बड़े राच चली भी आगे बढ़ते हैं, ठीक है भी है, बढ़ते हैं आगे अब आप एक नएा कंसेप्ट समझाते हैं हम यहाँ पर, जैसे भी है, इधर दिखना है, हम आपको पहले भी समझायेते हैं मालो यह दिन रखा है, एकस माइनस चार सो और बटे, एकस माइनस तीन सो परावर तीन वटे दो अब आप से यह पूछ लिया जाए, आप बताइए, एकस का मान क्या होगा, हम यह ऐसी लिख दियें, हो सकता है माइनस प्लस में आ जाए, अंदाल से लिख दियें, कैंची गुडां करते हैं तो 2x माइनस 24 के 800, 3x माइनस के 33 के 900, सही है की नहीं सही है, ऐसे ही तो करेंगे, अरे देखो, 2x माइनस 402 नहीं 800, 3x और 33 के 900, एकस वाले एक तरफ, तो 3x में से 2x से गया, कितना बचेगा, एकस, और 900 और 800 यह दिखो, 900 उधर जाएगा, 2x से धर आया, माइनस का 800, प्लस का 900, कितना आ जाएगा, एकस का मान, 100 लेकिन यह तरीका है, यह गंदा तरीका है, एसे नहीं करेंगे, अच्छे बच्चे कैसे क हुआ, तीन का कोड़ा इधर x में हुआ, तो 2, इधर समझें न, तीहां से, उपन, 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 उपन चल जाए, पन चील लेंगे, गुंगरा, यह पढ़ता है, ऐसे, ठीक, आउट में दिखाएंगे, गुंगरा कैसा होता है, ठीक है, इधर देखो, इसी स में इसे 3x यह घटाएंगे, तो कितना आजाएगा, x, ठीक है, ठीक है, इधर रिको, 2, 4 के 800, और 3, 3 के 900, 800, 900 में डिफरेंस कितने का होता है, 100, बास, यह पूरी रामाट खता, अब, अगर ही यहां, और लेट आते लेला, और लेट आ जाते, इधर देखो, इधर देखो, अब इधर देखो, आप इधर देखना, तो आप इधर देखना, तो एक्स का मांड 100 आया, तो आपको क्या करना है, है यहां पर, 2x और इधर 3x, x हुआ, 2 चोके 800 आपको, अब देखो, यहां रखना क्या है, अगर यहां समान चिन हो, तो तो घटेगा, दो देखो, यहां समझा रहे है, अगर यह बिप्री चिन हो, तब यह जुड़ेगा, समान चिन का मतलब क्या होता है, उपरोग प्लस, नीचे ओं प्लस, उपरोग माइनस, नीचे ओं माइनस, यह सवाल ऐसे भी होता ना, x प्लस 400 बटे, x प्लस 300, बरावर 3 बटे 2, तब भी अवसर यही यह आता, लेकिन अगर अपोजिट साइन हो, अपोजिट कैसे, उपर प्लस लगाए, नीचे माइनस लगाए, तो यह दोनों जुड़ जाते हैं, देखो कैसे, अगर मादलों उपर प्लस लगाए, तो देखो, अब यह 900 इधर जाएगा, आच सो भी प्लस का, नो सुभी प्लस का, तो अपोजिट चुम्मक चुपक जाती है पोजट फोल है ना ठीक है तो अपोजट जुडेंगे और समान हो तो क्या होंगे घटेंगे इस पर सवाल कैसे बनेंगे सवालों को समयते हैं यह तुमने तुम्हें कंसेप्ट समझाया है डिटेल में नहीं कराएंगे डारेक्टी एक कोई टोकरी है आया पिछले साल का यह चुट चुटे पेपरों में आ जाते है नाली सपाई कर्मी चपरासी खलासी वगडर है इनमें समय कोई टोकरी है ए अनुपात बी जिसमें फलों की संख्या है साथ अनुपात नौ टोकरी ए से टोकरी ए से टोकरी ए से टोकरी कमकत टोकरी ए से छे फल निकाल कर आनी गए पी में रख दिये पी में रख दिये ही के भी है बी में रख दिये तो आप बताईए फिर का हुआ तो अनुपात एक अनुपात तीन हो गया तो जो अनुपात है वो एक अनुपात तीन करेगा कोई नहीं बस नूट मत सवाल करो तो बताईए ए और बी में पुल भल कितने है बताईए ए और बी में पुल भल कितने है वहुत ही आसान सा सवाल है कि इफ यू कर सकते करो कि इतना देर कि वह फल है यह और भी में मने का रच्छा कांता ले तुमने कैसी कैसी वाते करते हो बैकी बैकी सूल है और कोई वत्तीस और कोई पीस वाओ चमवीस बहुत अच्छे यह वत्तीस है इतना सवाल कुस्टन गडिया सवाल नहीं कर पारे लड़कियों में किसी का कि इतना आ गया वत्तीस अब बागी किसी रड़की कर नहीं है हुद्ध हो गई नहीं है अहां बुलो बुलो सही है यह गंत आ रहा है इतना सरल सवाल गंत करती है और पिछे कुछ आया किसी का बुलो बुलो तुक्का लगा रहे देखो कोई नहीं चली हम करा देता है इधर देख लो कोई बात नहीं हम आपको यह सिखा चुके हैं कि अगर अनुपात को अलग अलग लिखना हो तो यह तो यहां कोई एक कॉंस्ट्रेंट आजाता है चहें एकस से लिख लीजिए चहें के लिख लीजिए तो साथ को लिखना होगा साथ एक्स और नो को लिखना होगा नो एक्स क्योंकि यह कटके ही साथ नुपात नो बनाए या एक तरीके से यह फेले हमें संब्दाएं की बात्तों तो पहले ए टोकरी में है साथ एक्स पी टोकरी में से नो एक्स perfectly शब्में धीन नो एक्स असीशााफल निकाल लो तुम बताओ माइनस आएगा कि प्लस आएगा अरे निक तुम्हाई जब से चार रुप्य निकालने माइनस हो जाएगा ना तो इससे तो भीया निकाल लिए एच्छा लो और रक किसमें तीए बीह में जब बी में रखें इधर आगे अंदर नहीं आया तुमारा अगला फिर नहीं आएगा तुमसे तीक आब आप बताओ पिव पर दिया जब बावर ऑनुपात हो जाता है एक अनुपात 3 अब डिटेल संप्स अबमारा न उट दो पहाती है यह 3 इकण 3 डिन वникиश collar तो किषे कीश हो हर जिक जल्दी किया करो पीवाग करने को ट लग जाता है देखों, 3 सत्ते 21 और 1 निम्मा 9, कहें हैं, 3 सत्ते 21 और 1 निम्मा 9, तो 21 में से 9 गटई हो, 12 वचे गा पक्का, गटाना जोड़ना तो सीखना पड़ेगा तुम ही खुद, ठीक है के नहीं ठीक है, 3 सत्ते 21 और 1 निम्मा 9, ब्रकुल, चलिए, यह तुमको कैसा दिख रहा है, अपोजिट या समान, अपोजिट, अपोजिट का मतलब जुड़ेगा, अपोजिट का मतलब जुड़ेगा, 3 चिक के 18, 1 चिक के 18 और 6, जो बहुत अच्छे, तो X का मान कितना आ गया, 2, अगर यहा 5 चिन होता, तो क्या हो जाता, घर्ट जाता, बोलो हाई है न, इदा रहो, नोट नहीं करो, आगे, पैन चीन लेंगे, तुमारे प्रम्ट, पैन चीन लिए, ठीक है, तो 12 दोनी, 24, अंसर आया नहीं, अपकर हो रहे हैं, अब टोटल पूछा है, A और B में, तो A में है 7X, B म और करके दिखाईए, ठीक, और नोट वोट बात में कराएंगे, टेंसर नहीं लो, ठीक है, इदिर देखो, नोट के चक्कर में सब बूल जाते हो, यह तीन भाई है, A, P, C, एक और करा रहे हैं सही, इनके बेंक वैलेंस का अनुपाद, 10, 12, 15, सही है की नहीं, सही है, पिछ पी, अपने खाते से, पी अपने खाते से, जैसे वहाँ फल अपने खाते से टोकरी अटा रही थी, वैसे ही, हाँ, C के खाते में, करना है, 6,000 रूपे ट्रांसफर करता है, बेज दाय लिख देते हैं, वैसे ही तो है, 6 पल निकाल के बेज दिए, दूसरे तरफ, तो जो अनुपात हो जाता है वह 10 तो 10 अनुपात फसदा नहीं है कितना अंसर आजाएगा इस बार लड़नियां पहले अंसर देगें कौन पहले देता है यह तुम नोट क्या करने लग जाती हो पहले आंसर निकाला करो नोट तो बाद में कर लिए घर जाके पीस अजार वाव ब्यूटिफुल आंसर यह बत्यालो अंसर आ गया कित्ता है पीस अजार एक तुम यह क्या देना सही है फिर तो जिनका 200 भी आ रहा होता है ना दो जीरो तो रही कि दुका जीरो का कुणा और करना पड़ागा देखो एक रड़के का है एक रड़की है बस बाती सब खटा रहा है पीछे वट्टे तुम आ रहा है हमें लगता हम दो दुन का टाइम देदें तब भी नहीं आना दो चालड़कियों का तो परफाद बोले हैं हम तुमारे लिए बोले आप परफाद चड़ाएंगे एक से एक का कम से कम जवान सरा आ जाएगा नहीं दो तीन है उनके लग से नाम नहीं लेंगे नहीं लगे यारी लोग आई लिए बोलेंगे ठीक है देखो चलिए आगे देखते हैं कैसे होगा इधर देखो अब रहन दो ती दिर थोड़ी लगनी चाहिए देखो पहली बात इस सवाल में एक सिर्फ जनसंग क्या है एकी नहीं? एका का रॉल एको अटाके फैंक तो तब भी एका कोई रॉल नहीं बीसी में ट्रांसफर हुआ है लेकिन एकी ज़रूद पड़ेगी कब पड़ेगी जब बैलेंस एका ही पूचा बात की सवाल में एक फ्री है बीने ट्रांसफर की या सी के में किया एक तो आया वाल में जरूवत है नहीं तो एको भाड में जान दो जन संक है जैसे होता है ना पेपर में मानलो 20 लाख फारम पड़ा दफलाख तो उसमें जन संक है आवादी है जिसका कोई यूज नहीं होता पेपर देने वाले तो एक लाख होते हैं 20 लाख मैंसे बस कभाव में 10-20 बैसे ही होते हैं ठीक है इतर देखो बाकी तो आ वाद यह मोट हागी चले जाता है अला और डाल देरें करवाई कह रहें तो इक इतर देखो यहां भी तो यह जाते हैं कोई आ गया ठीक कल पढ़ लेंगे उतनी बहुत से तो टीर है यह नहीं पर करक्मावले-वाले कएगे ना पहले तैयारी करा है आप गर बेठा लिया इसलिए मन्मन उनका नहीं लगता यहरा आप देखना मैं कि का इस सवाल में कोई रॉल नहीं कि दो इक एक और भाण में जरूत पढहीं तो इदर देखो, P और C, तो B का है 12X, और C का है कितना, बोलो, ओ, मौसम गई तुमारे, 12X और यहां पर 15X, सही है कि नहीं सही है, B का 12X और C का 15X, ठीक, अब आप देखना ध्यान से, वो कह रहा है, B ने अपने खाते से 6000 तुखुरा हुआ, चलेगे, उसके तो माइनस हुए ना, तो आप बताए, B ने ट्रांसफर किये हैं, तो B के क्या होंगे, 6, और C नाच रहा होगा, इसके में तो आगे ना, तो E प्लस, आप बताए, इतनी बात आपको समझ में आई की नहीं, अरे, B के से माइनस हुए, तो B के माइनस, C के में आगे, तो C के में प्लस, बराव आपर यह अनुपाद दे रखा है, कितना, B और C का, B और C का, एक को तो छोड़ो ना, तो 9 और 8, अब देखो, 12, 8, 96, और 15, 9, 135, 135 में से 96 गया तो कितना बचा, 49, घटा नहीं पाते, तो ऐसे घटाया करो, देखो, 96 और 400 आगे, करो नहीं, खुद परिकरने लगे, 96 और 400 औ 35 आगे, 35, 4, 49, ऐसे करके, यह नहीं, लोगे तो बड़ा घटाओ दे दिया, तो 12, 8, 96, 15, 9, 135, 135 में से 96 गया, कितना बचा, 49 बचा, अब देखो, 8, 6, 80, और 9, 6, 54, 54 और 48, तो 54 और 48, जुड़ेगा, अपोजिट चिन है, माइनस प्लस है, 8, 4, 12, 5, 4, 9, 1, 10, 102, और 2, 3, 0 त पीचे तो है, यह है, बहुत बढ़िया, आप देखना आप ध्यान से, अगर आप मन की यह उखों से देखो, तो 13 से कट जाएगा, हालां कि 3 से भी कट जाएगा, लेकिन हम तो 49 से काटेंगे, 49, 49, 49, तो नहीं, पता नहीं, 49, तो नहीं, पता नहीं, 49, तो नहीं, तो कटी तो कट तो कटा ही नहीं, 30 एक्स वरां, सही है की नहीं, अब आप से यह पूछा है, घलत कर दिये काम, सही है ना, फुझे 20,000 कैसे आ रहा, यह हमको पता यह सीट देखें हैं उसमें 20-8 है उसमें कुछ और है सवाल गलत कर दिये आप वो आए गई? English हम पढ़न दो इसका तो पॉइंट महीं आएगा उसमें कुछ और सवाल में मिश्टिक है 10-12-15 और 10-9-8 और बेफुफ सबका 20-1000 यह सीट देखते रहते हो तो इसी में आम से टिक लगे हुए तो इसी बताते रहते हो आज पता चला यह जिनके आम से जल्दी आते कैसे आते हैं और लड़कियों में 20 से आरा रहता दोनों का आरा रहता कैसे आरा था है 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 बतलो तो आग कैसे आया बताओ ना चलो देखो भी है पस इधर देखो अब बात नहीं ओए पीछे ना अब चाहिए किसका चाहिए एक चाहिए बोलो हाँ यह न हमें यहां पर एक चाहिए तो आप बताइए भी यह एका कितना आ जाएगा देखो 3400 पटे में 13 और गुड़ा में 10 10 X X का मान निकालेंगे तो क्या आएगा 3400 पटे 13 और गुड़ा में 10 13 दुनी 26 कितना बच गया आठ सही है न आठ बच गया 13 छिक्के 8 7 दो बच गया 13 एकन 13 7 बच गया 13 पंजी 65 5 बच गया 13 चोके 52 यह 13 49 लगभग यह अंसर आ जाएगा ठीक है भी यह की नहीं ठीक है आगगे सब कु समझ में की नहीं पहले उताव समझ में आया की नहीं आगे कर लेंगे की नहीं कर लेंगे चलिए एक और करा देते हैं पॉइंट हम हो गया देखो भी है बास बात नहीं अंसर सब निकाल देंगे वो यह कह रहा है बात नहीं दो संख्याएं दो संख्याएं 20 और 29 और 20 के अनुपात में हैं दो संख्याएं या A और B के मान चलिए कुछ ही मान लो प्रतेक को 420 कम किया जाता है प्रतेक को 420 कम करने पर अनुपात 17 अनुपात 11 हो जाता है कैल्कुलेसन है थोड़ी सी जाता है और कुछ नहीं तो अंतर ग्याद करिए संख्याएं का अंतर A और B का अंतर चलिए A और B लिखाए पताईए सवाल है ए और B का अंतर पता दीजे ए और B का अंतर तोड़ा सा कैल्कुलेसन जादा है 29 ने टफ कर दिया सवाल को अब हाज संख्याएं कटेगी नहीं किसे बाकी सवाल में कोई दम नहीं है तो आप बस 29 को जंग जीते लेंगे तो सवाल अस्तान है अब आप कैसे गुणा भाग करते हैं या आपके उपर है इसे भी आ जाते हैं पिर लोग बात में कहते हैं थोड़ा सा कैल्कुलेटिट था कितना सी एक है वाओ लड़कियों का अंसर पहले आया है कर सकती है लड़कियों कुछ भी कर सकती है करती नहीं है मन उनका उल्टी सीदी चीज़ों में लगता है इसलिए होता है नहीं से आया कुछ की नहीं आया है लड़कियों कमगते वास्ता में एक का भी नहीं आया है अच्छा लग रहा होगा तुमको है न देखो पूरी किलास पस्तांत वर्टी है आगया है यह तो बता दिया है इन्होंने ऐसे चलो पेज़िती हो रही है पीछे है अब तो सबकार आ रहा है चली ही है देख लेते हैं अलिएसन लगाया है कैलकुलिशन सबके लिए ने कैलकुलिशन तुमारे लिए लग से वेज़िये हैं किलो किलो से अब को जल्दी कर लेता है कौन लेट कर लेता है यही तो जुरंदर का काम है तुमारे लिए लग से तो बेज़िये नहीं कैलकुलिशन के लोग जा देखो भी आगे चलिए इधर देख लो और रहें दो जिनका नहीं आया सामझे को देखो पहले दे रखा है उन्ती सेक्स और इधर दे रखा है बी सेक्स पर तेक को चासव बीस कम किया है अब बाद में अनुपात कितना हो जाता है पट्रे गयारा चलिए गुड़ा भाग चालो ग्यारा निम्मा निन्यानिवे ग्यारा दुनी बाईस और तीन होता है इक अत्तिस ठीक है कि नहीं ठीक है कि घुड़ा कर रहें फत्रे का पाला दो घुड़ा चलो लेने का आप देखो आगे वाला घटाई है अच्छा आपको एक और बात बताएं हम जब 420 दोनों जगह कॉमन है देखो करना चाहों कर लो पहले हम डिटेल्स ही करा दें नहीं तुम आई तोबा मचा होगे देखो कैसे आप हमको बताईए ग्यारा दूनी बाइस ग्यारा चोके चवालीस और दो कितना होता है चिहालीस सत्रे दूनी चौंतीस सत्रे चोके आरसट आरसट और तील एकहत्तर तुम बताओ घटेगा की जुडेगा घटेगा क्यों घटेगा समान चिन्न है नोट नहीं करो इदर कोई इदर लाल्टी काई नोट का कर रहे है समझ एेखा क्यों कि समान चिन है दो और यहां रह गया दस मैं छहाय का पांच और यहां रह गया 6 रह जाएगा ना 6 में से 4 गया 2 अब देखियो यह तो होगे बेब कूफों के लच्चड अच्छे बच्चों के लच्चड क्या है देखो कैसे अगर कहीं लिखा हो 17 गुड़ां 420 तो माइनस 11 गुड़ां 420 तो आप या तो गुड़ां करके ठीक है इदर देखना आप या तो आप गुड़ां करके घटाईए और या देखो 420 ज्यों बैठ हो है 420 ज्यों बैठ हो है तो डारेक घटाईए ना 17 में से 11 गया 6 और 420 को गुड़ां है दोनों जगे था ना तो 6 दोनी 12 छेचों के 24 और ये कितना हो जाएगा पचीस सो ब समझ गए ये पीछे वाले में भी अप्लाई कर सकते थे इदर देखो ओ इतने देखो यहां माइनस प्लस था तो माइनस प्लस के लिए क्या होता जुड़ता समान चिन्न पर क्या होता है घटता है और विपरी चिन्न पर क्या होता है जुड़ता समान चिन्न पर घटता है व आठ और नौ और शे गुड़ा में था तो आठ और नौ सत्रे शटके ऐलेव इसी चल ना चीए तुमारा तभी तुकर पाऊगे उलजे लगे इसमें गुड़ा में टाइम लग जाएगा यहां समांचन है तो समान चिन है तो यहां पर घटेगा, अब घटेगा भी है, तो सत्रे में से ग्या रहाएगा, अरे घटेगा तो यह तो बरावर है, तो गुड़ा हो जाएगा वाल चैका गुड़ा कर दो, 42 में 250 और चीरो पीछे लगा, जैसे कहीं लिख रखा हो, 13 गुड़ा, 430, और पाड़ा बड़े आरव से आदे तुमको, है की नहीं, तो ऐसे भी करने ला चाहिए, अब दिखो आगे, 21, 21, 21, बच गया 4, 21, 22, तो एक्स बरावर निकल के आगया, 120, का पुछा है, ए और बी का अंतर, अत्तो ए है, 29, बी है, 20, तो कितने का अंतर है, 9 का, तो 9 एक्स बरा 108, आंसर आ जाएगा, 1080, आया सब को समझ में के नहीं आया, चलिए, यही सवाल और कैसे बन सकता, और देखते हैं, यही सवाल और भी तरीके से बन सकता है, इदर देखो, करो पर कुछ नहीं, राम, राम को हो, चैंस स्याम को, अंतर नहीं इनमें कोई, चार अनुपात तीन, ठीक है, यह है इनकी इनकम का अनुपात, आये, इनकम, अब्ये का अनुपात दे रखा है आपको, तीन अनुपात दो, और दे रखा है, प्रतेक, पचीस सो रुपे बचाता है, प्रतेक, पचीस सो रुपे बचत करता है, यह से भी आ जाता है इस सवाल, 25 रुपे की बचत करता है, तो आप हमको बताइए, का बताइए, दोनों की आये ग्याद करो, या कुछ भी पूछ रहता है, टेंसन निलिने का, दोनों की आये ग्याद करो, दोनों की आये, option देते हैं का, देते हैं, 12, 15, option से भी सवाल हो जाते हैं, हम सोच रहे हैं, हर सटेल ड हो जाया करेगा और option से भी करा दिया करेंगे उनको यहां तो सिखाते हैं तो option का ज्यादा यूज़ नहीं कर पाते इसी सटर्ड़े से कोसिस करेंगे बहुत ही खूब सूरत जवाब आपके लिए यह है option चेक करिए तुम्हारा 3500 में से कौन सा है अहां दरवच्चा गाने नहीं तब दरवच्चा खुला छोड़ा आई यह गाने भी अलजी वजीव से बनाते हैं अभी चला एक जालिमा को को कोला पिलाते हैं इस इसे गाने बनाते हैं ठीक देखो चलो यह इधर कैसे सामें देखना हो चार तीन और तीन उनुपाद दो वह उता नहीं तब पहले वाला बेंड अच्छा लगता था वह साइकल पर लगा लेता था रेड हुआ अरे नहीं वह किड़िया वाला बेंड होता था वैसी गाने रात दरवज्जा खुला चोड़ा आई और भी उसमें वह बीच बज़रिया तूने मेरी पकड़ी मैं वह सबको बोल दूंगी ऐसे काने बज़ते थे अच्छे लगते थे यह अब तो बिकार वह कितना ऐंसर आगया देखो वी आगया सामने देखना अब कि द्रेखनो है इधर देखना आप देहन से देखो इसको करने के कई तरीख से एक तो तुम्हारी नेटर में एंकम पूचा है दोनों का तो जिस औंसन का अनूपाथ में औप अप इंकम का अनूपाथ क्या है चार अनुपाद थी जोन सा उप्सन चार इधर आगे का कर रहा है अंसर आ नहीं आया कब तक करते रहोगे इसको समझा रहे फिर अगले पर फिर तुम्हें सी करना कहा बता है तो कुछ समझी नहीं आ रहा है ठीक आएगा कैसे समझ अब सीखो गई नहीं तो इधर देखो थीक है देखो तो चार अनुपाद तीन दे रक का आएओक अनुपाद तो आप बताइए चार अनुपाद तीन कיה yay हो रहा है कैसी बात कर रहे पहला वाला बढ़ा है दूसरा वाला चोटा है तो यह तो दूसरा वाला बढ़ा करना ही नहीं नहीं पेपर में लगा पढ़ा है 312, 315 नहीं दिखनी ला तो पहला पढ़ा चाहिए यहां पहला बढ़ा है लेकिन प्राल कराना भी ज़रूरी है देखो हारुका ठीक है इधर देख लो कैसे भी है अगर मेरे भाई इधर देखना आयर चार उन पाद तीन में दे रखिये मानलो कोई ब्यक्ती 50 रुपया कमाता है 200 रुपया पढ़ड़े थीक 200 रुपय का तो तेल लिया है मानलो कोई हुआ पीने खाने वाला गोटका खा जाएगा 200 रुपय का तो ठीक है ओए 200 रुपया चल ला है इधर देखो तो आप यह सब सरकार अपने बोट बेंक के लिए करती हैं जो कोई भी सरकार हो सब ऐसे ही ह किती हैं उन्हें कोई मतलब नहीं देखो आगे तो आप हमें यह बताईए 200 रुपया किसी की इंकम है और वो बचा लेता है सामको 60 रुपया तो आप यह बचत है तो आप बताईए खर्च कितना होगा लो ना 200 में से 60 रुपया बचा लिए तो खर्च कितना होगा 140 अब देखो अगर हम कोई भी एक काम करें अगर इंकम में से बचत खठा दें तो क्या निकलाएगा खर्च और इंकम में से खर्च घटा दे तो क्या निकलाएगा बचत, देखो 200 में से 140 गया 60, और 200 में से 60 गया 140, इसका मतलब यह हुआ, कि अगर इंकम में से खर्च घटा दे, तो क्या निकलेगा बचत, और इंकम में से खर्च घटा दे, तो क्या निकलेगा बचत, और इंकम में से चार अनुपात, तीन, अलग-अलग कर रहे हैं, तो 4X, 3X कर लो, यह है A का, और यह है B का, अब इन दोनों का जो बचत है, वो 25-25 रुप्या है, अगर इन में से बचत, दोनों का है न, तो दोनों का बराबर है, कोई दिकत तो है न, प्रतेक का मतलब होता है, दोनों का, तो आप बताईए, प्रतेक का है, आप बताईए, प्रतेक का है, वो बराबर, जब इनकम में से बचत घटा दी जाती है, तो किसका अनुपात निकल के आ जाता है, खर्च का, अब दिको, दो चौके, अरे जो बहुत कर आ दिया, दो चौके, आठ, और तीन तरो के, नो, आठ मे बाड में गया, यह दो, समान फिन है, जुडएगा के घटेगा, जुडएगा, है न, फैक के मारेंगे, जुडएगा, तब से समझा रहे हैं, घटेगा, यह समझो न, हमेशा अपोजिट चीजें ही जुड़ती है, लड़का, लड़की, लड़का, लड़के, अपोजिट जुड़ती है, लड़की, लड़की को देखके न, लड़की को देखके न, लड़के को देखके न, अट्रेक्ट होता, ऐसे समझोगा, अब ध्यान रहेगा तुमको, अपोजिट, ठीक है, यह देखो, ठीक है, अब ध्यान लगना है, अपोजिट, देखो, तो आप यह दे और नहीं समझे, तो कोई टेंसर नहीं, पाचीस सो दोनी, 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 पाचीस सो देखो चार में से चार रुप्या कमाता है थी रुप्या खर्च करता है एक रुप्या बचा तो एक कमान 2500 चार कमान 10,000 तीन कमान पचछा सो लिकिन यह तब दिक्कत हो जाएगा जब यहां जैसे मालो दे देता पांच चांच अनुपात अंतर बरावर नहीं होता हलां कि अं सेफ्ट पर काम करा रहे हैं यह वाले पर यह वाले पर और अप्सन से निपटबा दोते हैं ठीक है कोई मिल जाता है तो नहीं तो फिलाल आपको यह समान है तो यह सीधा-सीधा भी हो सकता है कैसे चार रुपया कमा रहा है ती रुपया खर्च कर रहा है कितना वचा एक रुपया यहां भी सेमे की है तो एक का मान पचीश सो तो चार का मान दसजा और तीन का मान पचीश सो अगर बराबर नहीं हो जैसे यहां अनुपात दे देता मालो कुछ भी दे दिया पांच अनुपात चला देखो आगे तो कहा कर रहा हमारी समझर नहीं आ रहा है कर ली कराएंगे ठीक चलिए तो यह concept आप ध्यान रखना इसी concept से आगे कराएंगे है जिनको यह नहीं पता हो यह आपके लिए घर पर बेज देंगे मोवाइल घर जब तक पहुंचेंगे तुमसे पहले पहुंच जाएगा इसके पहर बहुत यह का हेलिकॉप्टर से जाती है सीट जिन पर भौन नहीं नहीं बैठे रहो अगले सर्फ पांच मेट में आएंगे तब तक तुम नोट कर लोगे कर लो ना अब का आत्माय आथ तूटके करो रिलेस युके तारीक है 26 26 ही है यह ध्यान रखना कल यहीं से आगे बढ़ेंगे जो 9 बजे से यहीं बैठे रहेंगे अगली क्लास है GS की हाँ सब बैठे रहेंगे जिनकी क्लास है GS की है मैथवाय जंगे मैथवाय वैटिंगे यहाँ पहुंच दी होगी और जिन पर मोवैल नहीं नोट करके चले जाओ लो कल लो कैमरा तरचा हो गया है कहां थी चल ला था वा चल ला था रेस्यू चल ला था देखो भी आ गए तो रेस्यू को स्टार्ट करते हैं आगे देखना जहां से पहले काफी दिन हो गए छटी क्लास है आज साथ ही है वैसे तो बहुत डिटेल से करा रहे हैं टॉपिक को आरहम से जल्दवाजी किसी टॉपिक में नहीं करा रहे हैं ठीक है देखो तो अगर हम रेस्यू में आपको कली समझा दिये थे जैसे कहीं अगर यह एक्क्विशन बन नहीं हो मनलों एक्स माइनस चार अजार बटे एक्स माइनस पांच अजार बरावर दो अनुपात थी तो इसको आपको डारेक्ट करना सिखाया था जैसे एक तरीका तो इसको यहीं से आगे बढ़ना है आज पूरे घंटे इसी पर सवाल किये थे हम लोगों ने और आज भी पीस मिनट तो इसी पर करेंगे करेंगे तब नया टाइप सुरू करेंगे पहीं आप बात ने जैसे माल लो इसका गुड़ा इधर करते हैं डिटेल में करना चाहें तो थिरी एक्स और माइनस तीन चौके बारह हजार परावर दो का गुड़ा इधर होगा कैची गुड़ा यह तो रहा लॉंग प्रॉसेस जैसे आप सब करना जानते हैं ठीक है की नहीं ठीक है मुझे लगता है ऐसे सब कर लेंगे इसमें कोई बड़ी वात नहीं है और हमने फिर डारेक्ट भी आपको सिखा दिया था कैसे सिखा दिया था कि देखो तीन का गुड़ा करिए इधर तो तीन का गुड़ा होगा एक्स में थिरी एक्स और दो का गुड़ा होगा इधर टू एक्स थिरी एक्स और टू एक्स घटके बचेगा कितना एक्स दूसरा तीन चोग के बारा और दो पंजे दस बारा में से दस गया दो यह बार गटेगा तभी जब समान चिन्न हो ऊपर और नीचे अगर यह विप्रीत चिन्न होते हैं तो यह दोनों जुड जाएंगे जैसे अगर यही सवाल ऐसे होता एक जगे मालों ऊपर है माइनस और नीचे होता प्लस एक्स प्लस 5000 तब जो इसका अंसर आ रहा होता तो यह गुणा क करतें तो देखो 3X ओव माइनस 2X कितना हो जाएगा एक्स अब यहां तीन चोंके 12 दो पंजी 10 बारे और 10 कितना हो रहा होता 22 व्लस कहने का मतलब यह हुआ कि अगर यह समान चिन्ग जरूरी नहीं है यह अगर यह भी तो समान चिन्ग नहीं तब तभी तो घट रहे हैं 3X में से टू एकस तभी तो घटा माण लो इस सवाल पर यहां पर होता माइनिस तो अब यह सवाब जहुँता अब यहां पर 3 ञटनी 3X और यह 2X अलग अलग चिन जह तो यह 5 चेक्स हो जाता, तो ये क्या हो जाता, जुड जाता, जैसे अब यहां पर क्या है, यहां पर अलग-अलग समान चिन है, तो ये घट जाता है, तीन चो के बारा, दो पंजे दस, और इतना समझी, अगर समान चिन हो, तो दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, घट जाएंगे, अ उपर प्लस है तो नीचे माइनस हो, उपर माइनस है तो नीचे क्या होना चाहिजए, प्लस होना चाहिए, इतनी वहा सब को समझ में आ हो गई, तो यारी करनों थे दैखकि जाते हैं, अर विप्री चिन्नों थे जुट जाते हैं, कल हमने इस पर बहुत सवाल किए थे, आज आ सीन लई दो आ跳 हैं हिनकी आये कल भूल सारे करायते है न आपको याद होगा कि व को जो एक ए बी से श्यार रोपे निकालकर बीके ए डिये काउंट कर दिये जाते हैं तो एक जगह मीनस उप्लस या छहाम निकालकर B टोकरी में रख दिये जाते हैं तो इससे निगाले इसमें प्लस ऐसे करके आप वह वाला सवाल भी ऐसे कर सकते हैं जो आपने पड़ा बच्पन में सिखाते हैं कि चार पिडियां मतलब जो चार एक पेड़ पर चार चडियां एक पेड़ पर दो या तुम कहती हैं कि दो इधर आ जाओ तो हम दो गुने हो जाएंगे वो भी ऐसे ही हो सकता है ठीक है आगे समझा देंगे जब टाइम बिलेगा तो आए और बी की जो आए का अनुपाद दे रखा है वो दे रखा है मानलो चार अनुपाद पांच और इनकी जो खर्च का बचत का अनुपाद दे रखा है वो बचत का अनुपाद दे रखा है मानलो दो अनुपाद तीन और यह दे रखा है कल जैसा ही है जहां समान था प्रतेक का तो प्रतेक का जो खर्च है प्रतेक का खर्च है वो मानलो दे दिया उसने तीन हजार झ्योचकर लिए यह option से भी हमने कल कराया था आपको यह options से भी बता सकतो, थिलाल हम आपको कराने के उफ़िस कर हैं options से नहीं करा रहें एक ही 5 किया होगी यह आप से पूच्चा है अब देखना ध्यान से तो इसको करने के कई कई तरीके कैसे कैसे एक तरीका तो सब कर लेंगे ये सरल है एक सवाल हमें कराने दो फिर आप संबने आपे अपको बताया था कि कि सी विक्ति की IEO नोट कोई नहीं करेगा पहले पूरा समझेंगे थ्यान से अब आप बताईए बचत को इंगलिस में कहते हैं सेविंग तो उसने आपको यह है कि अगर इंकम में से बचत घटा दें तो क्या निकल के आ जाता है खर्च निकल के आ जाता है और इंकम में से खर्च घटा दें तो बचत निकल आती है और बचत घटा दें तो खर्च निकल आता है यानि इन दोनों को जूड के तब इनकम बनती है देखो, 70 और 30 मिला के कितना वना, 100 वना, चलिए, अब बढ़ाते हैं आगे, देखो, तो आप हमको ये बताइए, पहले मैं आपको डिटेल से समझाता हूँ, एक और बास समझायते हैं आपको, अगर कहीं A अनुपात, B बरावत, 4 अनुपात, 3 दे रखा है, या कुछ भी दे रखा है, तो A का मान होता है, 4 X, और B का मान होगा, 3 X, ये X वो है, ये X एक तरीके से HCF होता है, जब अनुपात बनाते हैं, तो जो common होता है, वही कट जाता है, जैसे, कहीं लिखा हुआ है, 40-30, तो इन दोनों का अनुपात बनाएंगे, तो जो चीज common है, वो कट जाएग जो common होती है, उसे HCF कहते हैं, highest common factor, ठीक है, अब देखो, तो A का जो income है, वो दे रखा है, कितना दे रखा है, 4 X, और B का जो income है, वो दे रखा है, आपको कितना दे रखा है, 5 X, अब प्रतेक का खर्च, प्रतेक का खर्च का मतलब, प्रतेक जो बचाता है, वो कितने बचा प्रतेक जो खर्च करता है कितने खर्च करता है? 3,000, प्रतेक का मतलब यह है, A भी 3,000 खर्च करता है और B भी 3,000 खर्च करता है, ठीक है की नी ठीक है? तो अगर income मेंसे खर्च घटा दें, अगर income मेंसे खर्च घटा दें, तो क्या निकल के आता है? बचत, और अगर income मेंसे घटा दें, तो kya निकल के आता है? खर्च, अगर income मेंसे खर्च घटा दें, तो बचत and बचत घटा दें, तो खर्च, ठीक है की नहीं ठीक है? बरावर income मेंसे हमने खर्च घटा दिया, बरावर बचत का अनुपाद दे रखा है, दो अनुपाद 3, अब आप इसको direct करने की कोशिस कड़ेंगे, 3-4-12, और 2-5-10, 3-4-12, कैंची कड़ा होता है? 3-4-12, और 2-5-10, 12 में से 10 गया, कितना वच्चेगा? 2X वच्चेगा, वर्कुल सही बात है, जी, अब देखो, 3-3-9 और 2-3-6, लेकिन ये तो समान चिन है उपन नीचे, विपरीत उनको मिलाओ, तो जुड़ जाती है, है न, ठीक है कि नी ठीक है, तो आप बताईए, जैसे देखो, तो यानि, तीन त्रो के नो, दो दिया, छे, तो नो में से छे गया, कितना बचेगा, तीन, और हम आपको एक और चीज बताए थे, कि ये तो कॉमन है, इनको ही पढ़ रहे हैं, तुम नूट कर लो, हद हो गई, अलग-लग समझाया करें, या निमंतर लिखके विजा करें, नहीं भही आप तुम रहन दो, प्रिये वर तुम्हे निमंतर मतलिक हो ऐसे करके, ठीक है, देखो, तो अगर मानलो कहीं ही दे रखा है, तेईस गुड़ा मानलो किसी को या दिया, यहां कुछ और दे देता, 36 पगेरा, तो 16 तो दोनों जगए common है, 23 में से 21 गया, दो बचेगा, दो गुड़ा, 16 बरावर कितना आ जाएगा, 32,000 आ जाएगा, तो ऐसे भी करके आप calculation को आसान कर सकते हैं, तो यहां से X का मान जो निकल के आएगा, वो कितन 26, मान लोग B का पूछ ले, तो B का कितना है, कहां गया, B का है, 5 है, तो A का मान, X का मान, पंद्रे सो, पंद्रे सो, पंद्रे सो पंजे कितना आएगा, 35,000, लेकिन इस सवाल को तो और सरल तरीके से निटा सकते थे, कैसे, यहां क्या है कि यह बहुती निहाईदी घडिया स सवाल है, ऐसे सवाल, खलासी, चपरासी, गेंगमेन वगएरा, नाली सफाईगर्मी इनमें जादे तरह आते हैं, पैसे नहीं आते हैं, ठीक देखो, तो आप हमें यह बताईए, यह चार रुपे कमाता है, दो रुपे बचाता है, कितने रुपे खर्च करता होगा, दो, य अ का पूचा है, तो पंदराशो सो चवपे, 6,000, बी का पूचा है, तो पंदरेशो पंजी, 575, लेकिन यह तभी काम करेगा, जब यह बरावर हो, बरावर नहीं है, तो बरावर करना हम सिखाईगे, लेकिन अगर यहां अलग- Alabग दे दे, कि ए 3,000 रुपे बी 4,000 रुपे है बुर्कुल नहीं होनी चाहिए दिक्कत कैसी है ही नहीं सकते है चलिए विया हम मानलूस नहीं यह दे दिया हमको कहां गया सवार करें भी यह देखो चलो कि एक करार एक टेंसन का आई लेने लग जातो एक तुम हाई तो वह मचमत मचा दिया करो मेरी कोई सुनता ही नहीं है इस गर में आके बरवाद हो गई मैं तो ऐसे नहीं एक दम आये तो बाद करार रहे है वही है रेसियो सेकेंड सीट चल ली है फश्ट पूरी हो गई थी करार रहे रुक जाओ देहरे नाम की भी तो कोई चीज हो बैए ना आये एक तो तुम पता है सवाल नहीं दूड़ने दिते में दूड़ रहे रुकोगे तुमने बटका दिया हमको सब लेओ सवाली खो गए अभी निकल आये थे पहली बार में ही चलिए तुमने करकर के उदम आजी सवाली खुदबा दिये कल तुम यह की डूड़े थे प्रतेक संख्या से रेशियो फेस्ट रिशीट आहा मिल गए मिल गए चलिए ओए बफ्च पर जाओ जैसे यह दे रखा है एक है भीया राम और एक है स्याम अंतर नहीं दोनों में कोई वे बात कौन करने लगा इनकी जो आये का अनुपात है वो दे रखा है पांच अनुपात छे हलो हाँ बोलो तो मगत नमस्ते कर रहा है एक तो काम की बात बता नहीं रहा है खर्च का अनुपात देखो भीया साथ अनुपात नौ अब वो यह दे रहा है बचत इनकी अलग लग है एकी बचत है 4000 रोपिया और वी की बचत है 3000 रोपिया आप बता दी कि आये ग्यात करो दोनों की नहीं पूछ रहे उतिमसे एकी बता ऑपसं से भी हो जायागा कियो तो चले यह बता दीजी फटापटित रहेंन। हने बोलो हम झाल झाल कितना आ गया भहिया वाव ब्यूटिफुल अंसर पच्चीश हजा अब तो उस्यार होगा लड़कियों का नहीं आया आ गया चलिए देख लेतने कैसे आएगा कितना आ गया पच्चीश हजए है कि आगया मुड़ी नहीं लाया करूं यह कितना यह भी तुमारे संग की है सब यह देख रहे हैं छोटे-छोटे सब तुमारे संग की हैं इनका सब कामसर आ गया देखो कैसे हुआ है आगये चली देखू आगये और जिनका नहीं आया आगये देख्ण पीछे देखो भी है एकी इंकम है अच्छा जे पीछे वाले में समान था यहां समान नहीं है अलग तो टेंशन नहीं लिना आपको चलिए देखते एक इन्कम हो जाएगा पॉंच है तो कितना हो जाएगा पाँच एक्स्सेज की नहीं सही, बरकुल और बारले बार ने दा दुखनलिए भी का उजाएगा छह सब 떨어ी कौन दिक्कत है किसी को का? नहीं है इसमें का दिक्कत है? इधर तुम नोट कर लो, संग संग. अंसर नहीं आया होगा तुमारा? तुम सही पूछ रहे हैं. आगे अंसर? और फिर भी नोट कर रहे हैं. कैसे समझ आएगा? ठीक है? देखो. तो A का है 5X और B जिनका अंसर नहीं आता उन्हें तो पूर्य मंद से समझना है नहीं अगले बार फिर तुम यहीं चक्कर लगा रहे होगे कोचिंग के ठीक है तो समझने पर जादा फोकस करो तो एका है पांच एक्स और बीका है कितना छेक्स एका पांच एक्स बीका छेक्स इसका बचत घटाई ही तो खर्च का अनुपात निकल आएगा 4000 ओ यहां है 3000 अब इनकी जो खर्च का अनुपात है वो कितना दे रखा है साथ अनुपात नौ इतना बास सब को समझ में आ गया ठीक है इंकम मैंसे हम खर्च को बचत को घटा दिये तो क्या निकल के आ गया खर्चा खर्चे का अनुपात इधर दि जाले 45 में से 42 घटा हूँ 3 X 45 में से 42 घटा हूँ कितना बचेगा ठीक अब देखो 946 समान चिनने घटेगा 946 सातिया 21 चछतीस में से 21 गया 36 में से किस गया 15,000 बच्चे का घटाना तो आपको आना ही चाहिए तो 3X का मान 15,000 तो X का मान कितना आजाएगा 5,000 X का मान 5,000 एका इंकम पुछा है तो एका इंकम है 5X तो 5X, X की जगे 5 या रख दो तो आंसर आजाएगा 25 है इसमें कौन सा तुमको नेरकूद के जानी थी जो इसमें दिक्कत हो रही कर लेंगे की नहीं कर लेंगे चलिए अगला समझते हैं कैसे होगा अगला भीया सवाल ये दे रखा है नोट करने का चकर में नहीं पढ़ना है आपको नोट के चकर में छूट जाता है फिर देखो कॉपी कल से भार रख वाया करेंगे तुमारी वो कह रहा है A और B जड़कियों में ज़्यादा गंदी या दता है ये संग के संग A और B की आए और आंसर भी कम के आते हैं दोनोई दिक्कत हैं पांच अनुपात साथ और वो दे रखा है कितना कितना 4000 और 5000 रुपे बचाते हैं 4000 रुपे और 5000 रुपे बचाते हैं टेंसन नहीं लिना थोड़ा सा लीवल बढ़ा रहे बस बढ़ा का रहे आता है सा सवाल 2020 में कई आए हैं ठीक हैं अब वो कह रहा है जो A का खर्च है A का खर्च B के खर्च का A का खर्च B के खर्च का B के खर्च का 66 सही 2 वटा 3 परसेंट है तो बताईए 1 और B की कुला है तो A प्लस B कर देते हैं की कुला है बताओ अरे टेंशन थोड़ी लेना है तुमको इधर देखो कैसे ये बात यहां भी तो दे सकता था अरे इसको परसेंटेजन बदल दो यहां भी बात बन जाती यहां भी बात बन जाती देखो इस बात को ऐसे भी तो कह सकता है देखो देखो इधर इधर पहले समझ लो देखो कोई पूछे आपको हम दे दें कि A और B की बचत का अनुपात है कितना दो अनुपात तीन यह बचत का अनुपात है अब आप हमको यह बताईए A की बचत कोई पूछे यह बताईए A की बचत B की तुलना में कितनी है तो कहेंगे आप A की बचत हो जाएगी B की तुलना में दो तेहाई और कोई पूछे B की कितनी है तो A की एक कर लो A की तुलना में कितनी हो जाएगी तीन बटे दो ए रुक तो जाओ ठीक है यह आंसर सीट में देख लेते हैं और कुछ नहीं इनको ठीक है आप इधर देखना हो तो आप नहीं समझेगा जी बात नहीं समझे बड़ा ऐसे रिकार मामला है देखो एक है लड़का रवी और एक है लड़का दिनेश अब मैं यह कहूं कि यह बताईए इसका एक है और इसका दो है अब दिनेश क्या कहेगा रवी से उससे मेरे पाफ दो गुना है और बिचारा रवी क्या कहेगा जी मेरे पाफ आधा है है की नहीं अरे जब दिनेश की बाद चल रही हो, तो तो यह हो जाएगा, दो बटे में A, बोलो हाँ है न, और अगर रवी की बाद चल रही हो, तो रवी के बटे में दिनेश, सही है की नहीं सही है, आप जानते हैं, किसी भी भिन को परसेंटेज में बदलना हो, तो क्या कर देते हैं, स का गुड़ा अब देखो ऐसे ही चलू उपर वाले मजा आएगा इसमें मजा नहीं आएगा ज्यादा अगर हम यहां पूछे एकी बताईए तो एकी बचत हो जाएगी दो बटा तीन किसकी बी की तुलनाम है बी की पूछें तो तो बी की हो जाएगी तीन बटे दो किसकी तु तीन बटे दो गुणा है इसको ऐसे भी कहा जा सकता है कि इसका डेड़ गुणा है इसी को तो डेड़ कहते हैं हमने बता है ना पैट के पिपर में बताया थे हम बेब खूब पैसे अनुपात होता है तीन बटे दो उसमें पैट के पिपर में दे दिया इसी को डेड़ अब अब यूं कह रहे हैं भारा के, डी आई टब था, तो टीन वट्टे दो को डेड़ भी तो लिख सकते हैं, ये भी अनुपात है, ये भी अनुपात है, इन दोनों का दिक्कत है, है तो ये कही बात, तो ये छुट-चुटी बातों पर नहीं बटकनाई पर वें, कि ये कैफे द दिया, अरे, इसको दो टेहाई, इसको टीन वट्टे दो, इसी को डेड़ भी कहते हैं, और डेड़ को डेड़ सो परसेंट भी कहते हैं, नहीं समझे का, अरे, कन्फ्यूज हो गए, देखो, आपको एक बात सिखाए है, कि जब किसी बिन को परसेंट, जब किसी चीज को पर percentage तो 100 का भाग, जैसे कहीं लिखा हुआ है 300%, तो इसको कर सकते हैं 300 बट्टे 100, यानि कितना 3, मैं कूँ यह बताईए, डेड़ को percentage में लिखिए कितना आएगा, रही 100 का गुड़ा कर दो, तो यह हो जाएगा, कितना हो जाएगा, डेड़ सो परसेंट, कैसे एक जीरो तो पॉइंट उड़ाटे गया, अब कोई आपसे मालो, एक पेपर में दे दिया था, साम बाले था, किसी में पता नहीं अभी किसी में, ऐसे से दे दिया मालो, आप बताईए, एक्स में से, एक्स का, 37 परसेंट घटाईए, कितना बच्चेगा, बटग गई, सिंपल, ए, बेब गुब लोग हैं, कुछ इसको भिन बना के सालू कर रहें न, इसको, एक्स को हम लिख सकते हैं, 100 परसेंट एक्स, और माइनस 37 परसेंट, एक्स, 100 में से 37 परसेंट एक्स, कहाता है, क्यासे, अरे, 100 परसेंट का, जो मान होता है, वो होता है, 100 बटे, 100 यानी, ए, तो एक्स है, तो 100 परसेंट एक्स का, कोई मान बूचेत हो, अरे तो कहा दिक्कत है, 100 बटे, 100 गुडा, x बराबर, कितना हो जाएगा, x, जही हो गया, तो यह क्या है, अपने हिसाब से set कर लेते हैं, पिपर में, अब मालो, हमें लग रहा है, कि percentage से आसाने, तो percentage से कर लो, बिना percentage के आसाने, तो बिना percentage कर लो, जैसे, कहीं मालो, दे दिय तुमको दे दिया, 1.5 गुणा बगेरा, तुमको लग रहा है, एक जगह दे दिया, x का 1.5 गुणा घटाई है, x के, 200 परशेंट से, यह थोड़ी के, अलो, जी, परशेंटेज है यह, बदल लीजिए, 1.5 परशेंट हो गया, हो गया, 50 परशेंट, है न, यह तो आप अपन परशेंट, इसी जीएस में, आपकी नॉलेज होनी चाहिए, बस, अब देखो न, जीएस पढ़ पढ़ के, लोग मर गए, मरी गए, पेपर कैसा है, पेट का, जो मतल, नॉर्मल नॉर्मल फी चीज है, लोग उनमें भी 60-70 का स्कोर कर पाए, और जो जो जीएस के धुरंदर अब बताएं न, एक लड़का था ऐसी, पिछली बार पुलिस का पेपर दे रहा था, उसने सब जीएस, पॉलिटी, जोगरफी, हिस्टडी, मेंस्प्री, सब पढ़ लिए, पेपर में पुलिस के में आया था, उत्तर प्रदिस का राजिपाल कोन है, उससे जही नहीं पता, ऐसी पढ़ाई भी किस काम की, है की नहीं, तुम पता चले, एक तो ये टीचर यूटूब बिटू बालो ने बेरा हाल कर रखा है, पॉलिटी तुम एक जगह से पढ़ लो, फिर दूसरी जगह पढ़ो, तुम्हें लगेगा हम गलत पढ़ लिए, वो तो ठलुआ है, पॉल याद नहीं हो रहा एक सब्जेक्ट, बच्छों से याद कर लिए सब, दिमाग कमजूर होता है उनका, जी एसे माल लीजीए, जो टीचर जी एस का, या किसी भी सब्जेक्ट का, आपको अगर देख के पढ़ा रहा है, तो तुम कभी उसका याद करी नहीं सकते, अरे वो ख बता गड़ित भी देख के पढ़ा रहा है, गड़ित, जी एस, अगर वो खुद देख के पढ़ा रहा है, तो आप उसको याद करी नहीं सकते, क्योंकि उसने, किताब से, उसे क्या है, लो तुम, कैसे करोगे, खुद करनी पा रहा, ठीक है, खुद एक सब्जेक्ट का तो इसको कितना कर सकते हैं, डेड़ सो परशेंट, सही है, तो वो ये भी कह सकता है, कि जो बी की बचत है, वो एकी बचत का कितना है, डेड़ सो परशेंट, वो ये भी कह सकता है, बी की बचत, वो एकी बचत से पचास परशेंट जादा है, है के ना है, तो इसी सवाल को व बटे साथ एक्स, माइनस, कटा दो, चार हजार, और बटे में पांच हजार, पास, अब चालू, इतना तो सैमी है, पीछे वाला, बोलो हाँ, हाँ क्नौ, ठीक है, अरे, एकी इंकम कितनी है, पांच एक्स, बेकी कितनी है, साथ एक्स, बचत को घडा दिये, ये टेंसन दे रह या तीन का कोड़ा कर लो, आपकी इच्छा, बटे में तीन, जब परसेंटेज हटाते हैं, तो बटे में क्या आ जाता है, सो आ जाता है, देखो, दोए जीरो से दोए जीरो उड़ गई, कितना अंसर आ जाएगा, दो बटे, तीन, ये 66 सही, दो बटे, तीन का मुतलब होता या 66 सही, दो बटे, तीन है, चाहूं तो कर लो, A का खर्च, B के खर्च का दो तीहाई है, दो तीहाई कहां से आया, अरे इसका मान है न, 66 सही, दो बटे, तीन का, तो A बटे, B बरावर कितना आ जाएगा, दो बटे, ते, करना ऐसे थोड़ी था, जिससे कहे, वो बटे में आता है, यसे कहा है, B की तुल नाम है, तो B का बटे में आ जाएगा, उपर A का, खत्म, अब ये तो सवाल वही बन गया, पीछे वाला, तीन पंजे, पंद्रे, और दो साथ, चौदे, पंद्रे में से चौदे गया, कितना बचेगा, X, तीन चौके, बारा, दो पंजे, दस बारा में से दस गया, दो हजार, किसका पूछा है हमसे, A का, A प्लस B दोनों का, तो पांच और साथ, बारा एक्स है, X की जगे रख दो, कितना, दो हजार, तो अगसर आ जाएगा, कितना, चो, और बीस हजार चिल ला रहा था, कोई पीछे से, वेब कूप, कर लेंगे, किन नहीं आ गया, है, बुंत शना, आ गया सब की समझ में, कर लेंगे, चलिए, अगला सवाल, ओ, इधर ये, जिद तुमको पता है, हम तुमें नोट नहीं करने देंगे, फिर भी कहा है, हाथ पर चलाने को फिस करते हो, जब तुमें, आथ ज्यादा ज्यादा एक लाइन कर लो देखो, चलिए, एक और कर लीजिए, ए और बी, कि जो आय का अनुपात है, वो दे रखा, फटा-फट करेंगे मौके, आठ अनुपात पांच, पीछे बात नहीं अब, खरच का जो अनुपात है, वो दे रखा है, पांच अनुपात तीन, यदि उनकी बचत किरम से पारह हजार और दस हजार रुपया है, वैसे कर लोगे अब तो इसको, बहुत करा दिये, तो उनकी आय में अंतर क्या होगा, उनकी आय में अंतर पुछा है, उनकी यो लिख लो, देर इंकम डिफ्रेंस, बता दीजे जली से, बहुत करा दिये अब तो, कितना? 42,000, बहुत बढ़िया, कितना बहिया? 42,000, बहुत बढ़िया, कैसे तो मुचल गूत कर रहे? बैठे रहो चिपचाप, 45,000, कितना? वाउ, वाउ, ज्यादा बढ़ा अंसर नहीं है? 45,000, 42,000, चलिए, देख लेते हैं, आगया, वाउ, इस बार तो आगया, देख लो, चलो आगे, अब आगे देखो, पड़ा पड़ से करेंगे, एक का इंकम कितना है? 8X, बी का कितना है? 5X, चलिए, बचत घटाईए, कितनी? 12,000, पी की घटाईए, कितनी? एक है था, है? ओहू, टाइपिंग मिष्टे, कुछ तो अपना दिमाग यह नहीं चलाते है, वो 1000 पर ही कैल्कुलेशन कर रहे, तुमने नहीं चला था, त्रानवेजन किन का रहा था? है? अभी अशी ही बता है, अशी किया था है, 1000 पर, दिमाग भी चलाना चाहिए, इंसान तीन, चलिए, इस्टार्ट तीन अठे चौवीस, तीराठ चौवीस, पानी पिलो तुम तर तक, सब तुमें पानी पत्ता सब यहीं पर याद आते हैं, पढ़ते सावई तीराठ, चौवीस, और पचम पचीस, चौवीस और पचीस में कितने का अंतर है, तीन का, चौदे तीया, कितना होता है, ब्याली सजा चलिए, लास्ट हवाल करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे नए टाइप की होट, बहुत करादी है सवाल, कल सी करा रहें देखो भी या, जी करते रहेंगे का ए और बी इभी आया हुए, कि एक इस्टे बढ़ा दिरे बस कि आये का अनुपाद, ग्यारे अनुपाद, साथ है खर्च का अनुपाद, साथ अनुपाद, नो है बचत का अनुपाद, आदों को तो हो गई होगी टेंसन तेरे अनुपाद, पांच है और सुनिए कुल खर्च च्छानवे सो रुपे मासिक है बढ़िया सवाल है थोड़ा सा लाश्ट है इस टाइप का लेकिन बढ़िया है मासिक है तो बीकी बारसिक आए बताई है एंसन नहीं लिना आप करके दिखो पहले है option नहीं देंगे I don't give the option हाँ भीया कितना आगया कर रहे हो अच्छा कर लो कर लो एंसन नहीं देंगे कहते थी हम पहले ही बज्जी पता है तुम्हारा गंत है एक होता है गंत एक होता है बहुत ज्यादा गंत तुम्हारा यह है पांच में नंबर का इसी सीरी जुन है पताईए वाव ब्यूटिफुल आंसर पहले 42 सो में चीटी लगी थी जो पहले गलत था 42 सो सही है कैसे कैसे लोग होता है पढ़ लो पढ़ इतना है प्यावदी के लाले पढ़ेंगे नहीं बात में फिर जिनका हो रहा होगा वो कैंसल हो जाएगा नहीं पढ़े तो फिर गाना नहीं सुने कलम सुन नहीं थे मुझे पीने का फॉक नहीं है पीता हूंगम बुलाने को अधम जहर पी हो तब भी कोई फरक नहीं पढ़ने वाला इसलिए पढ़ लो यह टमपू वाले गाना सुनते है जीवाजी टमपू ट्रक और ट्रक्टर इन तीन से बचना चाहिए संगी लोग हो जाते हैं ट्रक्टर वाले तब भी नहीं होते लेकिन ट्रक और टमपू वाले ऐसी गाने सुनते हैं वो मुझे पीने का फॉक नहीं है जीवाजीव मैंने तेरे लिए जग छोड़ा तू मुझे को छोड़ गई जीवाजीव गाना अब मुझे के याद करते हुआ नहीं है देख वागे है चलिए कितना कि दसमी बार प्याली स्वारा है तुमारा प्याली स्वारा है हम गंते हैं तुम सही हो लडगियों बताओ कितना आ रहा लडगियों बरुसा है उपको पहले है हम बता है पूरी क्लास में दिमांक किसी का नहीं चला बस तुमको यह दिखी नहीं रहा है वस सवाल में कि यह मंधली दे रखा है और बार्सिख पूछा है है विपकूब हो चलो इधर देखो अब हम कराते हैं कराएं कि यालीस सब्सक्राइब का गुणा कर दो तब भी तो नहीं लग रहा हमको नहीं आएगा चली देख लेते हम इसके अंसरें ऐसे एक लाग चौदे हजार पचीज हजार ऐसे देखो किसी का नहीं आया पूरी किलास में वाव ओ इतने है आगे अंसर नहीं आया बत्याओ नहीं पिर चली इधर देखते हम और धुव तिहां से सबजह के सुझेंगे अप सब से पहले तो यहन तीन अनुपात दिये तो इन मेंसे किसी को खतम कर रोштके खर्च कितना है चानवेज सो आप बताईं जिन तीनों अनुपातों में खर्च कोन सा वाला है यह वाला है तो a का ख़र्च है 7 और b का खर्च है 9 total खर्चा कितना हो जायेगा 16 7 और 9 होता है 16 7 और 9 हो जायेगा 16 अब 16 का मान दे रखा है 96 यानि 16 भी शोले units का मान दे रखा है 96 तो एक unit का जो मान आएगा वो निकल का आ जाएगा 16, 96, 600, तो अगर एका निकालना है, तो इसका हो जाएगा 6, 47, 42, और बीका हो जाएगा 6, 94, अब ये सवाल, सेम सवाल, पीछे वाला बन गया, बस इतना ही सवाल में एक्स्ट्रा था, एक और पॉइंट एक्स्ट्रा है, बार्सिक पूछा है, बस, थोड़ा बहुत तो एक्स् परच दे रखा है, 96, रुपया, वो भी मंथली, मासिक, तो यहां कितना दे रखा है, 7 और 9, 16, अरे, एका है, 7 और बीका है, कितना, 9, तो 7 और 9 कितना होता है, 16, 7 और 9, 16, 16, 16, unit की वैलू 96, एक की वैलू कितनी, 16, 96, 600, किलियर है किनी किलियर है, ब्रुकुल, अब देखो, 6 सत्य, 42, एका हो गया, 6, 94, बीका हो गया, अब तो करी लेंगे, एका, इंकम, 11, एक्स, बीका इंकम, 7, एका खर्च घटाईए, 4, 200, और बीका खर्च घटाईए, कितना, 500, अब देखना अब ध्यान से, बराबर, इनके बचत का अनुपाता है, 13, अनुपात 5, अब देखन भी है, इस बात में क्या है, कि 5 का गुणा, 11 में करेंगे, तो कितना होगा, 11, 55, और 13 का गुणा होगा, 7 में, 13, 91, 55, 91, से घटाएंगे, तो कोई बता सकता है, कितना बचेगा, 36 बचेगा, घटाना कौन सीखेगा, देखो, 11, 55, और 13, 91, घटाईए, 6, 8 में से 5, गया, 3, बचाबर, अब करिए यहाँ, 42 में, 5 का गुणा, 5, 2, 1, 10, 5, 4, 20, और 1 होता है, 11, और 13, 4, 52, 13, 55, और 2 हो जाएगा, कितना? 66, नहीं, गलत कर गई, 13, 54, 55, 55, पांच होगा, नहीं, तेरे चौके 55, पांच होगा, नहीं, 5 कितना होता है, 70, तो यहाँ गुणा किया है, बस, 13 जोटए का गुड़ाँ किया है इस वेर पांच का गुड़ाँ किया उसमें घटाईए भाया तो देखो घटादा क्यों घटाँगा 누ृ और क्यों अiden का पहा फीमोत कि 70,200 जमीक क्यों जमρ जीरो घटाणगर ।ट्यम में से जीरो जगाpen और 6 में से दो गया, कितना बचेगा, बंद चना हो, 4, सही गटाएगा, सही है, चलिए, अब ज्यादा इस पर रिस्क नहीं लेना है, हमको, क्यों नहीं लेना है, क्योंकि हो सकता है, इसे कटे ना कटे, अब हमको पहले तो यह देखिए, पूछा क्या है, तो अगर हम यहां से X का मान निकालें, चलो, निकाल, काटा मत, काटना भी, तो 49,200 बटे कितना, 36, लेकिन पूछा क्या हमको, B का बारसिक आए, 7X का मान, लेकिन 7X, तो यह देखो, जो यह है ना, यह X, यह तो एक महीने का है, तुमको क्यों एक महीने का चों है, अरे यह मांसिकी ही तो दिया तो यह सवाल तो एक महीने का चला था, ब्यालीस सो एक महीने का, चववन सो एक महीने का, अनुपात का कोई मात्रक नहीं होता है, जैसे मैं आप से कहूं भीया, आप बताईए, 4 किलो मीटर और लिखा हुआ है कहीं, 6 किलो मीटर, अगर आप इनका अनुपात बनाते हैं, त तो अनुपात तीन, न तो ये किलो मेटर में रहा, न ये मेटर में रहा, न ये सेंटी मेटर में रहा, कभी भी अनुपात का कोई मात्रक नहीं होता है, क्योंकि किलो मेटर से किलो मेटर कट गया, अब इसमें अपनी मर्जी से चाहों तो मीटर का गुणा करो, चाहों तो किलो टो में इसमें कितने का गुडा करूं? बोलो, एक साल में कितने महीने होते हैं? बारा महीने होते हैं, तो बाराइक का कर दीजे, गुडा तो ये हो गया बारसिक में कंवर्ट, साथ गुडां, एक्स, उनननिंचास जार, 200 बटे 36 पहले कार्ट पीट कर लेते हो सकता है पॉइंट में कटता है पूरा पूरा कट जाएगा इंटू 12 बारे ती या 36 तीन एकन तीन चिक्षे 18 तीन चौके 12 गुड़ा करिये दो जीरो ये बची हुई है साथ चौके 28 साथ चिक्षे 42 42 और 2 होता है 44 साथ एकन साथ और 4 11 तो एक लाग 14,800 यह सवाल था पहले आप यह बताईए सवाल समझ में आया कि नहीं आया ऐसा कितने लोग हैं जिनको समझ नहीं आया आप आराम से बताया करें नहीं आया कोई बात नहीं आप एक बार द्वारा समझ गी भाया कैसे समझना है द्वारा समझना है देखो आप मुझे यह बताईए एक एक करकी स्टप समझते जाएंगे सबसे पहले तो यहां तीन अनुपाद दे रखेतें लेकिन हमें कुल खर्च भी दे रखा है कितना 900 कुल खर्च है यहां पर 7 और 9 16 तो 16 का मान है 96 एक का मान है 600 तो 600 सत्य 2,494 इतना के लिए हुआ लेकिन यह मंथली है कैसा है मासिक है तो यह पूरा सवाल मासिक में चलेगा यह तो आपको पड़ी रख्यों कल से सिखा रहे 11 X में से 42 सो घटाया इतने तक मुझे लगता है आपको कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि कल से 10-15 सवाल कर चुके आगे इतना समझ में अब यह मंथली है B का पूछा है तो B का है 7 X यह है मंथली क्यों यह X मंथली है इसको बारसिक बदलने के लिए 12 का करेंगे गुड़ा आगी वास छमाई पूछा होता तो हम कर देते 6 का गुड़ा 3 महीने का पूछा होता 3 का गुड़ा कर देते सिंपल है चलिए आगे बढ़ते हैं नहीं आए फिर पूछ लिए आप अगला सवाल है मेरे भाई जैसे एक कोई सेना का टेंक है एक लड़ाई से पहले लड़ाई से पहले सेना में टेंक और बिमान का जो अनुपात है वो पांच अनुपात तीन था लड़ाई के दोरान लड़ाई जंग चड़ गई के दोरान क्या हुआ भीया एक हजार टेंक और आट सो बिमान नश्ट हो गई तब यह अनुपात टेंक का दो अनुपात एक हो गया अब यह है अनुपात दो अनुपात एक तो बताईए लड़ाई के बाद टेंकों की संख्या अराम से करेंगे भीया इसी को लेवल को आगे बढ़ाते जा रहा है धीमे धीमे लड़ाई के बाद टेंकों की संख्या कितना बारेस हो जाएगा ब्रकुल से ही है अप्सन दे दू एक हजार दो हजार तीन हजार चार हजार नन अवदीज इतनी गुस्सा आती है मौफ हो दे आंसर तो लाना ही है तुमको कुछ भी हो जाए इसे इसे लोग है किरांत कारी लोग है दुनिया में ऐसा कोई सवाल नहीं जिसका अंसर न निकले तुमसे अब मोबंद कर लोग है भी करते हैं कितना दो हैजार अरे अभी तो बारह सो था चार है तो दो यार पा गए लड़कियों बताएंगे तीन हैजार वाओ बारह सो यारा तुमारा गंत आ रहा है आए वाओ वरकुल गंत है तुम बताओ अलग बैठी हो आप अके लिए अठा रहे सो चलिए चलिए ओ इधर देखलो अपके से पहली ये बताईए सवाल समझ में आया नहीं आया तुमारे नहीं आया मुडी कहल आ रहे है ऐसे समझा देते हैं एक काथ बैठा होगा एक कोई लड़ाई हो नहीं है मनलो 1970 की लड़ाई है किन-किन की हुई थी 1970 बारत और पाकिस्तान की जब बांगलादे से अलग हो आता तब कुछ आता जाता नहीं तुमको ठीक है भूज़ पिच्चर एसी पर बनी हुई है भूज़ भूज़ किसी कोच अभी आई है आठ दिन पहले किसी कोच यह आप 10 रुपे देखके हमसे आप ले सकते हैं HD print 1080 क्या होता है हूँ अब मतलब बढ़िया है फोर के हाँ फोर के वही वाली है अच्छी वाली है उसमें यह मानलो नोरा फत्तगी को आप जूम करके कितना भी देख सकते हैं अच्छे से ठीक है और उसमें आप बटन दवाएंगे नोरा फत्तगी निकलके भी आएगी तुमारे पास ठीक है इधर देखो चलो रूम रूम खिल जाता है कुछ का तो ठीक है इधर देखो सामने देखो अब चलो सवाल यह है अब लोट के आजाओ यहीं पर है ठीक इधर देखो चलो एक लड़ाई से पहले कोई जंग उससे पहले सेना में पांच नुपात तीन का नुपात है टेंक टेंक वो धाँ है धाँ है वम छुड़ते हैं विमान उड के मारते हैं वो तो पांच नुपात तीन लड़ाई के दोरान 1000 टेंक नश्ट होगे 800 विमान नश्ट होगे अब अनुपाती है तो लड़ाई के बाद टेंकों की संख्या किती वची जे पूचा है बास सवाल आसान है पस थोड़ा सा दिमाग चाहिए तुमारा देखो अब बढ़ाईए पहलेट टेंक, टेंक को टी लिख देते हैं विग लिख देते हैं एक कच लोगई भी लिखतो चलू आदिप कन्फीज हो जाएंग टेंक बिमान इसका अनुपात है पाँच थो पाँच तो पाँच पँच हो जाएगा इसका है कितना 3 whatever tank li to about ज्यादा गुलावारी चले लिए 800 इधर चले गए ठीक है अब क्या हुगा बच गए कित्ते बच गए दुए अनुपात एक चलिए बस खतम हो गया सवाल इतना साइव सवाल है उत्ती का अब सवाल करते हैं ठीक है ठीक है अब देखना कर ये गुणा एक का गुणा पांच मे एक पंजे पांच दुटिया छह कित्ता बचा एकस हजार शोलेसो हजार बेसे सोलेसो गटाई एच शैसो ठीक है वो पूछा है लडाई के बाद पेंकों की संख्या बताई टैंकों से वाले है उपर वाले लेकिन उच्छ बटो कैसे छैसो का कुणा दो में कैसे कर सकते हो ज है कैसे हाउ केन घुड़ढ थीग इतर देखो तो अरे इतर देखो पहले टैंक कितने थे पहले टैंक थे पहले टैंक थे 5X का मान आको पता है कितने थे 600 तो 5 x 1 क 3,000 लडाई चालू कितने परबाद होगे टैंक 14 का है समझ में की नहीं आगे 12 सो वारस कहा है 12 सो सरम भी नहीं आती 12 सो चला रहे हो एक और सवाल करके तिखाएंगे ऐसा ही चलिया केसी पटक गए चलिया इदर दिक्या तो चुब बैठो ताइम वोरे तम दो टीन सवाल और सव मोरें 5 एक टैंक इतना हे पाँक इक आप कितने हैं तुनष परब की आठीं अथकी उपातीश डियाय अपकी एका णुड़ीस पाँसे अठारह सो, अठारह सो में उसे आठ सो गया, कितने हैं, एक हजार, ठीक है, पहले वाले तो आपने कारी लेंगे, वह तो बड़ा असान है इसमें, देखो, उसने ये दे दिया, एक युद्ध से पहले, लडाई लिख लो, एक लडाई से पहले, ठीक है, कप्तान और सेनिक, का जो अनुपात है, दो अनुपात दे रखा है, दो अनुपात साथ, लडाई में 25 कप्तान, सौसेनिक, सहीद हो गए, एबतन तेरे लिए, जान दी आ, कुर्बान दी आ, कैसे गता है, गाना नहीं है, एबतन तेरे लिए, दिल दिया है, जान भी देंगे, आँखों में बरलो पानी, जो सहीद हुए हैं उनकी, जरायाद करो कुर्बानी, युद्ध के वाद सेनिकों की संख्या, बताईए, सेम सवाल है, युद्ध के बाद पूछा है, कितना भी कोफिस कर लिए, कल दुए तीन सवाल और बच गई जाना है, तीन दिना है कि टाइप चलते चलते, बहुत कोशिस कर रहे हैं हम, जल्दी करने, कितना आ गया, चल दिए, दो सो, पचास, इधर देख लो, कप्तान, दो एक्स, मैंसे कित्ते चले गए, पचीस, साथ एक्स, आज रुख जाओ, मैंसे कित्ते चले गए, सो, अनुपात कितना हो जाता है, तीन अनुपात, दस, दस, दोनी, बीस, तीन सत्य, एकईस, एक्स, पचीस धाई, डहाई सो, तीन सो, एक्स पराबर, पचास, क्या पुचा है, जे कप्तान है, और जे सैनिक है, सोल्डर, ठीक है, युद्ध के बाद सेनिकों की संख्या, तो सेनिक पहले कितने थे, पचास गुड़ा साथ, कितना, एक्स का मान है, पचास, तो साड़े थीन सो, कितने चले गए, सो, कितने रह गए होंगे, डहाई सो, एक और सवाल, लाष्ट, ठीक है, भी है, देखो, हुगा ये, बंटी है, बंटी, बंटी, नाम है लड़के का बंटी, किसी का भी हो सकता, लड़का लड़की, अब सब के नाम होते है, ठीक है, बंटी, अब देखो, बंटी का क्या हुआ, इसका एक डिबबा है, मिठाई का डिबबा, ठीक है, जिसमें केंडीज, ये केंडीज पढ़े लिखे लोग जानते होंगे, केंडीज किते लोग जानते हैं, हम ही पढ़े लिखे हैं, एक दो लड़कियां जानती हैं, केंडीज, लड़के नहीं जानते हैं, लड़के चॉकलेट को भी बड़ी टॉपी कहता है, चोटी टॉपी बड़ी टॉपी ठीक है केंडी ये खाने वाली चीज़ होती है ऐसे समझो बस केंडी केंडी होती है का बताएं तुम कौम रहन दो जे तो जानते होगे च्विंगम कैफे लिखी जाई च्विंग गम लिख लो पर ने साब से जिनका अनुपात है साथ अनुपात तेरर जब अरो जाओ लेट हो रहे जब उसने आठ केंडी ज और ग्यारे च्विंगम ग्यारे च्विंग गम आलिये बैटाता ठलुआ एक अनुपात दो हो गया अब बताइए अब उसके पास कितनी केंडी हैं अब उसके पास कितनी केंडी हैं ओ जानते हम भी ना हैं केंडी वैसे हम तो तुम्हें अपना इंप्रेशन दिखाने के लिए कह रहे थे सत्त अब अब पूझा है अने के बाद चलिए देख लेते हैं पहले कितना है केंडी साथ चुंगम सी से लिखा वो नहीं आती थी सेंटर फ्रेस सेंटर फ्रेस कौन सी वो चुंगम होती है वैसे ही है ठीक है और तेरे एक्स इधर देखना आप आठ केंडीज खा गया खा गया मतलब माइनस कर दी उसने पने डिब्बे में से ग्यारत चुंगम खा गया अनुपात एक अनुपात दो करूँ दो साथ चौदै एक तेरे एक्स दो अट्ठे सोला अट्ठाइस सत्ताइस कैसे आ जाए बेपकु समान चिन है घटेगा आठ डॉटे सोले में से ग्यारा गया पांच होगा अब देखो क्या पुछा है केंडी जे वाली है तो पहले वाली पांस अत्य पैंठी आठ घट गई कित्ती बच गई अच्छा अंसर आ रहा है कर लेंगे की निंगे चलिए बाकी अगली किलास है जोने जाना ह किलास में नहीं है जिसे दिक्कत हो मिलके जल्दी से किसी को कि पाड़े सास से नो कर देंगे दो चार पांद दिन में मैं तक तक यह भी तो करा रहे रेशियो करा देंगे पूरा ठीक है हाँ जी बैया और चिलाओ खेतों में खड़े हम तूर जो कहा है और चिला रहे हो सुन ली हमने तुम्हारी अब आच रेशियो के तारीक है 27 कोई समस्या हो तो बता ना अब चुप हो जाओ गई ठीक है भी है और यह अपनी आय का अपनी आय का 75% 70% और 80% घर्च करते हैं सही भी है और इनकी जो बचत का अनुपात है वो आपको दे रखा है 20, 21 और 19 तो आप बताई है पेतन का अनुपात क्या होगा बताओ पेतन का अनुपात आपसे पूछा है सवाल द्वारा समझाएं पढ़के देख लो तब तो समझाएं अब द्वारा वो यूं कह रहा है कि ABC तीन लोग है रेशियो को उपर कर देते हैं चलो अब से दिख रहा होगा ठीक है ABC तीन लोग यह पुचपचा बढ़ते आया करो पढ़ लिए सब लोग नोट करने की हायत होबा पहले मचती है करने की इतनी करने की बचे तो तुम कबके सीख गए हो बोलो बोलो सही है option नहीं देंगे कैसे मर्य मार्य पर भी नहीं देंगे option तो आंसर पूचेंगे बस लड़कियों में लड़कियों को जित जिन आजाएगा दो चार कम पटे सुर जाएगे परफाद वांट नहीं जब आजाए अमे भी लग रहा है आई गई नहीं इनका पड़ती नहीं सही से परस कॉपी कर लो रहे है एक तो तुम्हारे लिए परसाद बोल ले तरवाले नहीं बोलते होंगे तुम्हारे के चलो लड़की सीखी जाए तो परसाद वांटेंगे तनी बढ़ जाए नहीं वहोंगी तरह आरे देमेदी में तरह करीब बढ़ावण चली अब आपको हम समझाते हैं कोई नहीं कर पाना तो आगे देखने का कष्ट करिये आप ठीक ही भी है तो मेरे भाई आया वहां सही कितना असी साथ साथ छह जीरो वाला सेवन तूद तूद तक नहीं हो वैज़ो सही है तुमारा सत्तर होगा वहांपे तब सही है कैसे का फायदा चली देखों वह इधर देखो बस अब तुम्हें अच्छा लग रहा होगा है अच्छा लगता है ठीक है देखो तो बुईयों कह रहा है कि भाया तीन व्यक्ति हैं A, B, C अपनी आये का 75%, 70% तथा 80% खर्च करते हैं एक बात आप भली भाती जानते हो कि अगर कोई व्यक्ति 80% खर्च करता है तो आप बताये वो बचत कितने की कर रहा होगा 20% के, क्यों कर रहा होगा अरे भया, क्यूνकि 100% कोई भी चीज होती है ठीक है कि नी ठीक है लड़कों में तो किसी का नीरी आया बे भगवान फद्वुद्धी दो देखो यह गंत आया है जी कौन सा अंसर है तुमारा हमने पूछा एवी सी की बचत का अनुपाद तुम्हें एक बटे चार बता रहे तीन लोगें तीन अनुपाद आएंगे की नहीं आएंगे यह तो तुक्का भी नहीं लगा सकते ठीक है इधर देखो चलो ऐसी लोगों की पैट का पेपर टफ लगता है तसरल पेपर चली इधर देखी अब ओए पीछे बात ने अगर वो 80% खर्च करता है तो बचत कितनी करता होगा 20% अब समस्या इस बात की है कि यह तो रहा सीधा सीधा दे दिया कभी यहां पर उल्टा दे देता कि भीया यहां दे दिया उसने कि मानलोस कुछ भी भैंकर सा दे दिया मानलोस ने दे दिया कि 83 सही एक वटा 3% खर्च करता है अब यह तो भैंकर हो गया कुस्सन सौ में से घटाने में हमको टाइम लग जाएगा चलो यह तो सरल था कि सौ में से असी खर कोई पूचे सौ कहां से आया जब यह परसेंटेज लगता है तो इस परसेंटेज का मतलब यह होता है कि जो कैलकुलेशन होगी वो कैलकुलेशन कितने पर होगी सौ पर होगी जो कैलकुलेशन होगी वो कैलकुलेशन कितने पर होगी सौ पर तो सौ पर असी खर्च करता है तो बचट कितने की करता होगा बीस की बचट करता होगा लेकिन यहां तो यह बड़ा मामला बिचित्र हो गया, अब कोई बता सकता है क्या करें, यह कहा है उद्म कर रहे हैं, ठीक है, तो आप हमें यह बताईए, इदर देखना ध्यान से, पहले से आएंगे निकम बगत, तो आप हमें यह बताईए, 80% अगर खर्च करता है, तो बचत कितने की करता होगा, 20 की करता होग लेकिन कोई यहां बता सकता है, यह तो बड़ा हिंकर मामला हो गया, तो देखो, इसको हम दो तरीकी से कह सकते हैं, एक तरीका तो यही है, कि 80% का देखो, अगर सीधा-सीधा है, तो तो 100 में से कर लो, अगर यह टेड़ा-मेड़ा है, साड़े-बारा, तेरे सही एक वटे- ते-3, 30, सही एक वटे-3, तो इसकी आप फ्रक्षन बना लो, फ्रक्षन कैसे बनेगी, फ्रक्षन बनेगी 80-100, यानि 4 वटे-5, यानि यह हुआ इसका मतलब 5 में से 4 खर्च करता है, तो 5 में से 1 करता होगा बच्च, clear है की नहीं, clear है, अगर 4 वटे-5 खर्च करता है, तो कितने की हो जाएगी एक वट्टे पांच की ये तब काम अच्छा आएगा जब यहां दे दिया जाए मालो 66 सही दो वट्टे तीन परसेंट खर्च करता है अब इसका मतलब हम जानते हैं आफर्ट यहां एक सो अठानवे और दो सो वट्टे तीन परसेंटेज हटाईए सो यानि तीन डो वट्टे तीन तो करता है खर्च अब बताईए बचत क्या हो जाएगी तो बचत हो जाएगी एक वट्टे तीन जब फ्रक्षन में पॉइंट में दे रखा हो तो उसको थीकि की नीठीक है अब इनकी कुछ न कुछ थो इनकम होगी कि एवीबिसी तीन लोग हें इनकी कुछ न कुछ तो इनकम होगी भहीया की 개 की नीठीक है कि सब की कनरी हो गई है चलो ठीक है बड़ा हल भी हमारे पार डाई सवच्चों का इसलिए हम भी सश्टी की है हम एक बार में बढ़ाएंगा 12 सवच्चे यह माल लो अगर एक बार में 1000 वच्चे हो जाए हम 100 रुपे महीने करतेंगे हमें क्या परक पड़ता है हम दो रोटी सवया दो रोटी साम को और एक अचारी बस इससे जादा कुछ नहीं चाहिए है ठीक है हम अगर संख्या बढ़ जाएगी हम फीस कम कर देंगा अब जैसे माल लो चाहसव चाहसव ऑनलाइन में हो गए और सौ देड़ सट्व में हो गए और और रोजाएं ऐसे ही सो दो सौ चैसपांट चैसव अच्छे वह जाएए एक बार में परफ ज्यादा सश्ती कर देंगे ठीक है? देखो बिल्कुल यह मनलो, जिस दिन हजार वच्चे हो जाएं एक बार रूपे, सौ रुपए महीना मात्र पहले हम करते हैं का हम क्या देखते हैं? देखो चलिए इधर देखें आप यह बात नहीं है, सौ रुप पचास भी करतेंगे, दो जार वच्चे हो जाएं एक बार हम पचास रुपए बच्चा और तुम सोचो, पांच यहार हो जाएं, दस पंदेभीस रुपए रहे हो जाएंगी फिस जैसे वो यह कह रहा है कि ABC तीन लोग हैं, जिनकी आय का अनुपात है, वो अपनी आय का 75%, 70% और 80% खर्च करते हैं, उनकी जो बचत का अनुपात है, वो 20 अनुपात, 21 अनुपात, 19 है, तो आप बताईए बेतन का अनुपात क्या होगा, यह आप से पूछा है, अब देखन ध्यान से, पराबर में जो अनुपात दे रखा है, वो अनुपात दे रखा है, किसका बचत का, पीछे बात नहीं, जो अनुपात दे रखा है, वो अनुपात दे रखा है, किसका दे रखा है, बचत का, बचत को इंगलिस में सेविंग कहते हैं, तो यानि यह बचत का अनु तो यह दे रखा है 20 अनुपात 21 अनुपात कितना 19 अब यह जो है वो अपनी आये का 75% खर्च करता है एकी आये मान लेते हैं हम ए क्यों ज्यादा एकस वाई-जड माने तो अगर हम यहां कर दें एकी आये का 75% खर्च करता है अब देखना आप ध्यान से पहले concept रम जा रहे है पर यह direct हो जाएगा अब समस्या इस बात की है कि यह जो है एका 75% यह एका 75% है खर्च और बी कितना करता है बी करता है अपनी आये का 70% और सी जो करता है वो करता है अपनी आये का कितना 80% अब आप बताई क्या यह इसके बराबर हो सकता है कभी नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता क्योंकि भीया यह जो दे रखा है इधर वाले पूर्शन में यह दे रखा है खर्च और इधर वाले जो पूर्शन में दे रखा है यह दे रखा है बचत आप बताओ आप कोई खर्च को बचत के वरावर कैसे कर सकता है आप खर्च को खर्च के वरावर कर सकते हैं बचत क बड़े आराम से निकाल सकता हूँ, कैसे निकाल सकता हूँ, देखना ध्यान से, यदि पीछे जो भी आए, ध्यान देना, यही से सवाल श्टार्ट हुआ है, उपर वाला सवाल है, पढ़ना नहीं पहले, पहले समझ लोग, अब देखो, यह अपनी आये का 75% खर्च करता है, तो आप बताइए, जब 75% खर्च करता है, परसेंटेज में कोई भी चीज कितनी होती है, 100, तो अगर यह 75% खर्च करता है, तो बचत कितनी हो जाएगी, 25, दूसरा, अगर यह 70% खर्च करता है, तो कितनी, 30, ऐसा क्यों कि या, क्यों कि इधर बचत का अनुपात है, और यह बच्टे में पहुन जाएगा, ठीक है की नहीं ठीक है, तो 20 बच्टे 25, और दूसरा कितना है, 21 बच्टे 30, और तीसरा कितना है, 19 बच्टे 20, क्लियर है की नहीं क्लियर है, बुर्कुल भाया, अब हमको चाहिए काटा पीटी चालो, देखो, यह से करें काटा पीटी, आप ऐसे काट सकते हैं, आप ऐसे काट सकते हैं, कोई उल्टा सीधा नहीं काट सकता, ऐसे जैसे 25, 30, 20 से कट रहा, 5 से कटता है, काट सकते हो, ऐसे यह 5 से कट रहा, काट सकते हो, ठीक है, कैसे भी काट सकते हो, अनुपात है, तो कैसे भी काट, देखो, पच्चम, 25, 5, 6, 30, और 5 24 के 20, अनुपात कभी भिन्नों का नहीं होता, अनुपात कभी भिन्नों का नहीं होता, अनुपात होता है संख्याओं का, पुडाओंकों का, तो मेरे भाई, पां ऐसी संख्या से गुणा करिये, कि 5 भी कड़ दा है, 6 भी कड़ दा है, और 4 भी कड़ दा है, 5 कड़ दा है, 6 चार का L.C.M. पांच, छे, चार का L.C.M. साठ, 120 कहे करोगे? साठ हो जायगा न? तो साठ का मैं यहां भी गुड़ा कर दी, साठ का यहां भी कर दी, और साठ का यहां भी कर दी, भैया. अब दिखो, यह जो हो गया, ना अरे पांसे तो ये कट जाएगा ना भीबी, चार वार, ये हो गया 240 और ये हो गया 21 गुडा 60, प्रेहन दो बाद में काटा पीटी कर लेंगे और ये हो गया 19 गुडा 60, गलत कर गए, रुको, देखो, पांसे ये कट गया चार बार, और 6 से ही कट दाएगा, कितने बार, 10 बार, और 4 से ही कट दाएगा, कितने बार, 15, तो यह हो गया, 21 गुडा, 10, और यह हो गया, कितना, 19 गुडा, 15, क्या तुमको नहीं लग रहा, फिर कट रहा है, कट रहा है, कितने से कट रहा है, 3 से, 5 से नहीं कट दाएगा, 5 स 5 से कटेगा 5 4 के 20 5 8 4 पर 3 से कट रहा है 3 एकन 3 3 सत्य 21 और 3 से कटेगा कितने बार 16 तो आंसर आजाएगा 16 14 और कितना 19 आई वास समझ में कि नहीं आई तुमको पहले यह बताएए यह इतना बड़ा नहीं होगा यह अभी छोटा करेंगे इसको टेंसन नहीं लो पहले आप अपनी आय का 75 पर्शंट, 70 पर्शंट, 80 पर्शंट खर्च करते हैं बचत का अनुपात है 20 अनुपात 21 अनुपात 19 तो आप बताइए बेतन का अनुपात क्या होगा यानि जो इधर दे रखा है यह दे रखा है बचत यानि सेविंग का रेशियो तो अगर यह 75 पर्शंट पर्शंट का मतलब होता है जो कैलकुलेशन होगी वो कितने पर होगी 100 पर तो सौ में 75 खर्च करता है कितना वचेगा 25 सौ में 70 खर्च करता है कितना वचेगा 30 सौ में 80 खर्च करता है कितना वचेगा 20 हमने जो गुडा में है पच्छांतर करेंगे बट्टे में आ जाएगा तो इसको आप paper में कैसे करें, भो हम समझाते हैं, इसको हम छोटा कर दिये हैं, आप घर जाके इसको देख लेना दिख जाएगा आपको थोड़ा सा इधर कर देते हैं, थीक है, तो detail आप चाहें तो आप detail भी अपने घर पर जाए का टाल लिए हो, दिख रहा है ऐसा, कोई दि दिखेगा देखो आप यह देखिए ध्यान से कैसे करें आपको दे रखा है ABC की बचत का अनुपाद ABC की बचत का अनुपाद दे रखा है कितना 20 अनुपाद 21 अनुपाद 19 अब आप जानते हैं यह बचत का अनुपाद यह concept आपके दिमाग में रहना चाहिए यह दिमाग में यह paper में नहीं करना है नहीं भूलना है नहीं तो गलत कराएंगे आप concept बहुत जरूरी है interest तभी आएगा आपको अब दिखो जो ए है वो 75% करता है तो बचत कितनी करता होगा 25 डारेक्ट करिए नहीं लिखना ही नहीं तुम सब कट जाएं यह पहले काट लो आपकी इच्छा है देखो 25-25 जैसे पिछली बार मैंने ऐसे काट आता इस बार ऐसे काट दिया 5-3-20 का LCM कितना होता है 60 यहनी LCM 60 हमने बताया भिन्नों का नीचे अनुपाद कभी नहीं होता है तो नीचे वाले का LCM लेंगे कर देंग आ रहा है चाच्छो की 16 साथ दुनी 14 और उनीच दिया 57 अब बताईए आपको यह समवाल समझ में आया की नहीं आया अरे 19 रहे अब तो confusion typing विष्टेगा अब बताऊ समझ में आया है की नहीं आया बोलो जल्दी से ऐसा कोई है जिसको समझ नहीं आया हो नोट करने के चकर मत रहा करो पहले से पहले बताऊ समझ में आया की नहीं समझाना चलिए तो एक सवाल आपके लिए और ऐसा ही कराते हैं तब देखते हैं पेंशन नहीं लो लेकिन पेपर में आता है ए अपनी आय का फटाफट से बताएंगे कौन पहले बताथा है 20 परसेंट घड़ियां तो पहले नोट करने में लग जाती हैं लाओ पहले नोट कर लें 25 परसेंट तबी तो आता नहीं सवाल तथा 25 परसेंटण 20-25 हो गया तथा 40 परसेंट थीक है भी है और उनकी बचत है, वो बचत का अनुपाद दे रखा है, 16, 12 और 9, तो एक ही आये बतानी है क्या होगी, अब आप क्या करिए, इसके बाद कोई भी एक किताब ले लीजिए, जिसमें 2020 तक के सब आई हुए कुस्सन हो, जिनको जीडी का पेपर देना है, जीडी की, ऐसा सीट 10 पर स्टू का देना है, 10 पर स्टू की, पस, उन सवालों को आप लगाए घर जाके, फिरकुल सही है, ठीक है, और अगर आप किताब नहीं लेना चाहते हैं, तो 300 रुपे हमें दे दीजिए, हम आपको हर एक चेप्टर की सीट दे देंगे, दो-दो कम से कम, या आप 10-10 रुपे करके हट टॉपिक वाई ले सकते हैं, अगर किसी बिवस्ता नहीं हैं तो, हाँ, 10 रुपे में इस सारे सवाल मिल जाएंगे आपको, उसमें भी सब प्रिविस यर के कुछ सनम बनाएं टाइप की हैं, और जिने फ्री में चाहिए, टेली गराम पर डली होई है, रेसियो की, उसमें कोई पैसा खरच करने की जिरुदत नहीं है, सब बच्चा दिये तुम्हारा हम पैसा, किताब कॉपी सब, कितना अंसर आ गया है, चलिए, इधर देख लीजिया, अब देखना ध्यान से, फड़ा पड़ से करते हैं, A, B, C की, I का अनुपाद निकालना है, इधर देखो ध्यान से अब, ओ, करेगा कोई नहीं, इत्ती दिर लगती है कहीं, बहुत हो गया टाइम, चलिए, इधर देखो, अनुपाद, बचत का, कितना दिरखा है, 16, 12, और कितना दिरखा है, 9, यह किसका अनुपाद है, यह अन बचत ही नहीं, यह तो खर्चर्च करते है इतना इतना, तो आप बताएए, अगर यह 20 परिस क्रच करता है, तो बचत कितने की करता होगा, 80 की करता होगा, चुक्त भांती है कर जादा, ठीक है कहीं ठीक है, gute कि नहीं, ठीक है, नोट नहीं करोगो, आप, ननसर निकालने ही इसके नुकसान वता हैं तुम्हें कितने होते हैं इसके नुकसान यह होते हैं तुम्हें मैथ में इंट्रेस्टी नहीं आता और जब इंट्रेस्ट नहीं आता तो जबरस्थी खेंचते हो तुम किसी चीज को जिस चीज में इंट्रेस्ट आने लग जाए आप यह मान को बात करने में इंटरेस्ट आता हुने 2 गंटे पता एक ही नहीं चलते कप बात होगे. अवध तो 5 मята हुए ये बात. जिन बच्चों को मैज खिलने में इंटरेस्ट आता है उन्य कभी। रृष भूग ना भूग लग रही ना प्याफ करा रही ऐसा इसा इंट्रेस्ट आना चाहिए फिर आप I.E.S. बन सकते हैं सच बतारे तुम क्यों नहीं बन पाते तुम्हें इंट्रेस्ट ही नहीं आता पड़ाई में तुम क्या फुछते हो कैसी लग जाए एक बाश फिर वो इंट्रेस्ट नहीं आता ना जवरिष्टी खेंशते हो जवरिष्टी क्या है कॉपी लग के बैठे या तो नीद आ गई अरे अभी दसी मेंट हुई है यह समस्या है और इंट्रेस्ट कब आया कि जब चीजों को आप सीखेंगे बेसक 6 महीने की जगा एक साल लग जाए वो अलग बात है आप गेंग में सफाई गर्मी नाली इनमें बढ़ती हो जाओ पुलिस में यह अलग बात है लेकिन आप अच्छी जोब कभी नहीं कर सकते अगर इंट्रेस्ट नहीं है तो इनमें क्या है पढ़ रहा है कोई एक साल से मान लो तुक्के से लग गया वो अलग बात है लेकिन आप अच्छी जोब चाहते हो तुम कहां से आ रहे हो इतिलेट अजीव लोग है बेज भी देते हैं तुमें बाहर से भी तर आदा-दा घं चार वजे का मान लो जगना है पौने चार पर यहां खुलेगी अलारम बंद कर देते हैं लोग बाहर कोई तुमसे कह दे हम तुमें सब्सक्राइब करेंगे चार वजे तीन बार बंदे की यहां खुलते है अभी तो साड़े तीन ही बजे चार नहीं बजे तो यह इंट्रे नहीं चलता लारम कब बजके निकल गया तो आप इंट्रेस्ट जगाई यह पहले देखो तो हम आप से यह कह रहे थे ABC बचत का अनुपात है कितना है 16 बार है और 9 अब वो यह दे रखा है कि अपनी आयका 20% 25% 40% खर्च करते हैं तो आप बताए 20% खर्च करता है तो बचत क कितना करता होगा 75% और यहां पर देखो 40 करता है तो खर्च तो कितना 60% उदेड़ दीजी उनको पिटापर से देखो काटो कैसे कटेगा 16 से कट गया 5 अटाओ 5 एकन 5 5 से कट गया 15 वार और 5 से कट गया 12 वार ऐसी संख्या से गुणा जो 15 और 12 से कट जाए कितनी होती है 60 अरे और काट लो अहां काट रहे इतना परिशान काय हो जाते हो एक दम काट रहे 3 पंजे 15 तीन चोगे 12 तीन चोगे 12 तीन तरो के 9 अब यह बन गया आपका एक अनुपात 4 वट्टे 5 अनुपात 3 वट्टे 6 का LCM का कर दो गुणा 5 और 4 का 20 यहां भी 20 और यहां भी तो अंसर आजाएगा 20 अनुपात यह कड़ जाएगा 5 चोगे 24 चोगे 16 और 4 पंजे 20 और 15 तो आप सब को समझ में आ गया की नहीं आ गया चले अगर इसी सवाल में थोड़ा सा वो और बढ़ा दे कैसे बढ़ा दे मा 20 रुपया उनकी आए है आए टोटल तो एक ही आए बताईए क्या होगी तो एक ही आए बताईए क्या होगी फटापट से अरे कौन सा दिक्कत आने वाला है इसमें टोटल इनकी आए कितनी है 20 और 16 36 36 और 15 कितना होता है 51 जोड़ना नहीं आता तुमको 51 का जो मान दे रखा ह हमको 51 का मान दे रखा है 1530 एका पूचा है एका कितना है 20 20 का मान पूचा है इससे यह कटेगा 30 और 30 का गुणा 20 में करेंगे अंसरा जाएगा कितना 600 रुपया कर लेंगे की नहीं कर लेंगे चलिए सवाल यह यहां से स्टार्ट हुआ तर नहीं समिक्स कर लो जो बाद में है उनको बता रहें चलिए एक और सवाल आप करके दिखाएंगे फिटा पर से देखो भी हैं तो थोड़ा सा पैसा दे देते हैं माल लो कभी बन जाए पेपर में तो आप कैसे कर पाएंगे बहुत दे रहते हैं थोड़ा बनेगा लिए इतना चलिए आगे बढ़ते हैं अब मैं आप से कहूं भी है अब चलिए इदर देखो ए और बी हैं इनकी आय का जो अनुपात है वो दे रखा है छे अनुपात साथ और इनकी जो बचत है वह बात नहीं अब उसका अनुपात दे रखा है आठ अनुपात साथ और यह दे रखा है भी अपनी आय का भी अपनी आय का एक वट्टा तीन बचाता है सही है की नहीं सही है तो उनके खर्च का अनुपात बताए यह सैम पीछे जासा है थोड़ा चेंज गिया है यह तीन दिन से यही चल ला है बस थोड़ा थोड़ा बदलता जा रहा है बताए थोड़ा सा जल्दी करेंगे क्योंकि ऐसे पांस सवाल हमको करने इसे कितने लोग है जोने जिकने दोने हें कि हम नुट नहीं करने देते वता था कल़ों करता अब करते हम यह सवाल होजाएं अच्छे सा समझ में आजा है उम बोलके करेंगे पांची सवाल में घंटा हो जाएनगा ठीक है स्लिए आप घर पर जाका मोबेल पर तुमारे पास पहुंच जाता है आलाँ से चार पाई पर लेट के नूट करो समझ समझ के जिन पर मोबेल नहीं रुख के जाओ पांच मेट करके जाओ पांच मेट पर तुम कौशिट है भीया यह घल्ले जाए यह सही है फिर दूफर दिन हम ढूड़ेंगे तुम्हें कहां मिलोगे घर कभा होगे तोड़ी कोचिंग कभा होगे अब सावन बीत गए तुम कभा होगे ऐसे करके कितना ग्या व्याद को अड़े लृबे लद धितना, ग्या ये तू मुड़े लृबे लृवे लड़े लृबे तुम्हे लुड़े लृवे लृवे है बोलो जल्दी से वांचन बात साथ और जिन लोगों को यह लगता है आसानी से कुछ मिल जाता है कुछ नहीं मिलता तालिवान ने भी बहुत मेनत कीटी तब अपगानिस्तान पर कब जागा अब तो अच्छे-च्छे अधिकारी बनगे खुदी ठीक है देखवागे चले सब भगवान राम भी पुरसुत्तम राम तब कहला है जब बन गए कोई उन्हें भगवान नहीं मानता था कृष्ण को जब तक रंदावन में रहे कोई नहीं मानता था बाद में जब कंस मारा तब माने भगवान ठीक है देखवागे आगे देखो चलो तुम अब समझाते हैं कैसे करें पहले लड़कियों में किसी का आया पांट साथ आ गया नहीं है कोई बात नहीं दुखन मत हुआ करो देखो आएगा कैसे नहीं आएगा एकका दुख्या का आया टेंशन निलो चलिए इधर देख लीजिए अब क्या से करें पहले हम आपको इसका कंसेप्ट समझाते हैं फरी आपको डारेक्ट समझाते हैं देखो आप हमें यह बताईए कोई ब्यक्ती हम यह आपको परसों भी सिखायते हैं कल भी सिखायते हैं फिस सिखारें सौ रुपया कमाता है आय इंकम वे चुपए जाओ अगर खर्च उसका मानलो 80 रुपया है तो बचट कितना होगा 20 रुपया यह बात आप सीख गए की नहीं सीख गए सीखाना भी यह नहीं चाहते हैं कल भी सिखायते कि अगर आय मेंसे खर्च घटा दें तो क्या निकल के आ जाता है बचट और इसका उल्टा भी सही है कि बचाय लाओ 20 रुपया बचाय लाओ कितने कच कर आओ 80 सीधी बात है का दिखते जामें ठीक है चले अब दिखो इसको कैसे करें और हम आपको यह भी सिखा चुके हैं कि अगर ए और बी का अनुपात दो अनुपात तीन है तो इसको कभी दो और तीन नहीं लिख सकते दो ए गiki retail concept संझनाए पर इसका direct संझाएंगे अब दूसरी बात यहां कोई 8-7 X नहीं कह सकता क्यूंकि यह अनुपात अलग है यहां हो सकता कुछ और चीज कॉन रही यह कॉमन रही को ड事 कि तो हो सकता है कुछ और चीज कोमन रही हो बो कट के concerned here 60-70 I can be six साथ भाई, सही है कि अब जरूरी नहीं है भाई ले हम जड़ भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन अलग, क्योंकि ये समान उन पाद थोड़ी है, अब देखना, अगर हम B की बात कर रहा है, B की बात क्या कह रहा है, B की ये कह रहा है कि जो B है वो अपनी I का एक वट्टे तीन बचत करता है तो B है कहां भहिया? B है जिवाओ तो B जो है अपनी I का B की I कितनी है? 7X वो पूचे A की I कितनी है? 6X A का खर्च कितना है? 8Y B का कितना है? 7Y तो वो कह रहा है B अपनी आय का एक वट्टे तीन बचाता है, बचत का है B की, साथ से कट गया, साथ, X और बाई का जो अनुपात निकल के आ जाएगा, वो निकल के आ जाएगा, एक नहीं, गलत, पाई उधर जाएगा, तो तीन बट्टे ए, इसका मतलब यह हुआ कि जो X का म है वो तीन है और बाई का जो मान है वो कितना है एक है उठा कर यह रख किया रख दीजी तो यहां आप रखेंगे एक्स का मैं अन तीन च्था अठा रहा है, और बी का हो जाएगा भःया कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा liberal है कितना हो given high goal है 7one h1। ओर बचना है साथ जो में से अगर च़ट गटादे तो क्या निकलके आता है बचचात, फूंत चऑण पिछें के यदि कोगररा , पीके आती हो तुम्होस्य मावसी मी जाता है तुम्हारा बोलता है हो। इनकब में से बचच गटा दे तो क्या निकलके आता है है कोई बात नहीं हम आपको एक और यह तो इसका कंसेप्ट था एक और तरीका समझाते है आठाव सब चलिए यह तो सवाल ही है इतने में किसी को दिक्कत है क्या आए का अनुपाद बचत का अनुपाद और यह कंडिशन दे रखिए चलिए देख लेते हैं भीया मेरे में सवाल को दुवारा लिखता हूं यह है ए और यह है बी सवाल dec sofort solution sol heading डालेंगे सबसे पले और आए का जो अनुपाद दे रखका है वह दे रखी रख़ा रख चह अनुपाद साथ साहथ और इमज़ा अनुपाद का अनुपाद दे रखा है रखहा है भो दे रख़ा हाँ आठ अनुपाद साहथ और वह condition, अगर हम आय में से बचत घटा दें, तो क्या निकल के आता है? खर्ज, लेकिन अभी नहीं घटा सकते, condition और दे रखी है, क्या दे रखी है? वो कहरा है, बी के बारे में, एक बहुत अच्छी बात कही है, बी के बारे में, क्या कही है बी के बारे में? कि बी अपनी आय का एक वट्टे तीन बचाता है, बी अपनी आय का एक वट्टे तीन बचाता है, इधर सुनना? यह को मतलब समय, पाई पड़ता तुम, पहले कर लो, संग संग पानी की जरूत पड़ती है, हम जब बोलते रहते हैं, तब पानी की जरूत नहीं पड़ती, अब देखना ध्यान से, बी अपनी आय का एक वट्टे तीन बचाता है, इसका मतलब यह हुआ, कि जो बी है, वो तीन में से कितना बचाता है, एक बचाता है, नहीं समझे, समझ गए, जैसे हम आप से कहें, कि भीया, तुम्हें पता है, हम अपना दो तिहाई पैसा खर्च कर देते हैं, इसका मतलब कि अगर तीन रुपया कमाते हैं, तो दो रुपया कर देते हैं, खर्च, बचत कितने की होती है, एक के, इबास समझ में आ रही है, हम बता है, अपना एक चौथा ही पैसा खर्च कर देते हैं, तो अगर चार रुपय कमाते हैं, तो एक रुपया खर्च कर देते हैं, बचत क अपनी आय का एक बटा तीन बचाता है, इसका मतलब आय अगर तीन है, तो बचाता कितना है? एक, बोलो हाँ यह न, अगर आय तीन है, यह बचाता ही तो लिखा है, अगर आय उसकी तीन है, तो बचाता कितना है? एक, इसका मतलब तो जे हुआ, कि जो उसकी इंकम है, वो बच सत्से कितने गुणा है तीन गुणा यह अलो का देख रहे इदर कहा चलेगे कि चलेगे तो गुमने एक लाव चले सवाल देखो अधर तुम ठीक एक तो यह मन बड़ा चंचल है इदर से उधर पहुंच जाता है देख अधर तब ही तो कहते हैं बोलते रहा करो ठीक है चले इदर देखो आप बोलनेंगे निह मन आधर थे भटक जाता है इसलिए बोल टेर आख यही का यही का यही रहै वहां फूस्ट ही बस नहीं पता बहुत से होते हैं चात चहसे मन기 हमाया चल्ला अधब है एचिझ थीक है देख वो ऐसा नहीं होना चली है इधर देखना ध्यान से, उनको को इंट्रेस्ट ही नहीं है न अब अपने, अच्छा उस दिन ऐसा कर लिए होते हैं, तो और मजा आ जाता, उल्टा सीधा सोचते रहते हैं, देखो, यहीं उंकरा दित्रा करो, तो इसका मतलब यही हुआ कि एक वटा तीन बचत करता है, किसका नहीं दिखाता है, कि यह तीन है, यह एक है, ना, अनुपात का मतलब होता है, दो चीजों में तुलना, जैसे हम यहां पर कहें, तो इसका मतलब था, कि खर्च से यह देड़ गुना है, इससे यह चार गुना है, इसका मतलब यह थोड़ी है, कि वो चार रुपया ही कमाते ह कहें मालूम है। आज भी मंतलब एक छौथा ही रुपय खर्च करेंगे। तो इसका मतलब इसे एक चोथा ही, इसका मतलब यी हूता है। तो इसका मतलब हुआ, बचत से जो आए है, वो कितने गुणा है, तीन गुणा, किन की? बी की, क्या तुम को ऐसा लग रहा है यहां पर, यहूं साथ है, यहूं साथ है, जितो बराबर है, तीन गुणा तो ही नहीं, अरे तो करिए न, बचत में कर दीजिए एक का गुणा, औ इधर एक का गुणा हुआ है, तो यहां एक का हो जाएगा, अब देखो, यह 18 रुपिया कमाता है, 8 रुपिया बचाता है, कितना रुपिया खर्च करता होगा, 10, घटा दो बस, 7 यह 21 रुपिया कमाता है, 7 रुपिया खर्च बचाता है, कितना खर्च करता होगा, 14, कितना अंसर आ गया पांच अनुपात साथ अब आपको समझ में आ गया सब को कि नहीं आ गया है पुड़ी आ गया कोई भी ऐसा है जिसको न आया हो भी चलिए तो आगे बड़ते हैं एक सवाल और कराते हैं अब लोग किसी सवाल में देखो ऐसा क्यों किया क्भी कि बचत से जो इनकम है व तीन गुना है तो बचत हो गई साथ इनकम कितनी हो गई एक गई महलोग का उ चाव सवाल में अब देखो पहले कंलो इन दोनों को बरावर, कैसे उपर कंलो साथ को गुणा, नीचे का लेज़ए को गुणा, आप जई 42 हो गया, जई 42 हो गया अब वो कहरा income तीन गुणा है तो नहां एक को गुणा यां कित्य को गुणा तीन को, है वो तीन गुणा है गी बात समझ में? कि नहीं? जैसे मानलो कहीं दे दिया ऊपर दे दिया इंकम तीन और खर्च दे दिया चार और वो कहरा है इसका ये तो गुना है, तो दो गुना कैसे करेंगे? यहाँ पहले बरावर कर लो, तीन कोटना यां किते गो? चार, अब जाफ़ लेकिन बरावर थोड़ी है, डवल है, तो यहाँ एक कोगुड़ा यहाँ दो कोगुड़ा, अब जे होगाँ चौबीस और जे होगाँ बार है, हो गया डवल, अगर कहीं बरावर नहीं है, तो पहले बरावर कर लीजिए, और फिर स्काथ को जिसकी बात कहें उसको, चलिये, क टेंसर नहीं लेने का उनकी जो आय का अनुपात है आप घवराट नहीं होनी चाहिए आपको इनकम तीन अनुपात चार अनुपात आठ ठीक है ठीक है और उनके खर्च का जो अनुपात दे रखा है वेरे भाई खर्च का अनुपात दे रखा है पांच चार छे ठीक है कि नही अपनी आय का 3 वटे 4 बचाता है आय का 3 वटे 4 या 3 चौता ही बचत करता है अब बता दीजे बस अटक गए C अपनी आय का 3 चौता ही बचत करता है कितना आजाएगा अब टेंसन हो रहा है तुमको तो अब भी नहीं आ पा रहा है चलिए हमी करा देते हैं अर्से हमें 3-4 और कराने टाइम ओवर हो रहा है इसलिए देखो इदर चलिए रहन दो जोड़ो अब बात को बात किसकी चलिए C की तो आख बंद करके पहले तो कलो C को बरावर तब बात में देखेंगे का कहना चाहता है पहले यह बता बात किसकी चलिए ए C की कहां दे रखा है जिस C का रेलेशन दे रखा है तो C को कोई बता सकता है बरावर कैसे करें 6 का गुऩा उपर और 8 का गुझा नीचे 6 भी तो सही है कैसे 3 को गुड़ा उपर और 4 को गुड़ा नीचे तब भी तो बराबर हो गया, उपर भी 24, नीचे भी 24, अगर आप ऐसा नीचे मानलो 7 होता, उपर 8 होता नीचे 7, तब सही था, क्योंकि आउज संख्या 7 का उपर 8 का नीचे, गलत कैसे भी नहीं है, उपर कोई कह, अरे का बता रे बार बार नहीं दी बात, न, अगर आप 6 का यहां कर लो, आठ का यहां कर लो, तब भी गलत नहीं है, तब भी अंसर वही आएगा, लेकिन आप दोनों तरीके से सोच सकते हैं, कि यह तो अड़तालीस हो गया, चाहों तो आठ औच्छे का कितना होता है, 24, नोट नी करो कोई, 8 औच्छे का नोट कर रहें, सुनती नहीं हो एक बार में, 8 औच्छे का लिसम कितना होता है, 24 तो 8 ती है, 24 और 6 चोगे, घर जाके आप इसको ऐसे करना, 6 आठ का नीचे तब भी आ जाएगा, अब जो गुणा यहां होगा, यह तो रेशि और 6 तेन-चोथाई बच्छत करता है, बतलग अगर 4 रुपया कमाता है, तो बच्छत कितने की Lesa 25 करता है 3 की, बच्छत में गुणा होगा 3 का, कोई पूचा और पूचा कितने का, तो खर्च कितने का हो जाएगा एक का चार रुपे में से तीन रुपया बचाता है खर्च कितने का हो जाएगा एक पीछे वाई तुम भाई को बोलते काई नहीं हो और यह पीछे वाले कम बगते हैं पर आराम से पर मस्त रहते हैं कैसे सीखोगें , कैफे लगेगी नहों क्रिया से ? जबोला करो कम से कम बोलने दिमाग तो यही ही देता है एक बोलने से अर एक बहुत से कमगत तो बहुन होते हैं घर जाकर पढ़ेंगे Math सामने रखा और यूँ करके पढ़ रहे हैं पढ़ते का हैं कमगत, दिमाग तो उनका और कही होता, पैन हाथ में रहना चाहिए, तभी तो दिमाग वहा रहेगा, यह तरीके हैं, बहुत से यू करके पढ़ते हैं रात को, पांच मिन्ट में वो सुना ही चाहते हैं, कमगते हैं क्या कह सकते हैं, देखो, तो इत तरीके ही गलत में पढ़ने के, बैठके पढ़ी आरा में से, देखो, तो आप बताईए, ओ इताय देखो, C, अब देखो, पहले तो यह देखो, वहां क्या-क्या दे रखा है, आय दे रखी है, खर्च दे रखी है, तो आय में होगा, चार का गुणा, खर्च में होगा, कितने का गु उपर वाली लाइन, इंकम भी है, और खर्च में करो एक का गुणा, मत करो, का फरक पड़ता है, चलो, चार का गुणा, यहां भी हो जाएगा, हाला कि रूल यह है, का आपको करना पड़ेगा, लो, कर लो, ऐसे एक के गुणा से कोई फरक नहीं पड़ता है, अब घटा दो अंसरा आगया, घटाएं कैसे, इधर देखो, घटाना है, इंकम में से खर्च घटा दें, तो क्या निकलाता है, बचत, एक तरीका तो ही है, तीन तरों के 9, 4, 36 में से 20 घटाओ, कितना आदाएगा, 16, लेकिन थोड़ा दिमाग भी तो चलाओ, आप, 4 यहां भी है, 4 यहां इसलिए सिखाए है, कि मालोग बड़ी-बड़ी संक्या होती, तो आसान कैसे हो जाए, यह तो सरल है, आप आँख बंद करके चिपट पड़ो, 3, 3, 9, 4, 6, 3, तब भी अंसरा देगा, चाती है, 12, 4, 48, और नीचे कितना है, 16, तो 48 में से 16 है गया, कितना बचेगा, 32, और नह यह हो रहा है, 6, 4, 24, 96 में से 24 घटाई हो भाईया, तो 24 तीया कितना बचेगा, ओ, यह तो कट रहा है, तो काट दो, 8, 2, 16, 8, 4, 32, 8, 9, 2, 2, यह यह अंसर है, आप बताए, क्या आपको सवाल समझ में आ गया, कि नहीं आ गया, चलिए, अगला सवाल करते हैं, एक और तब य देखना, अगला सवाल यह दे रखा है, भाईया, अपकी पर्सेंटेज गुसेड दी, अरे, पर्सेंटेज में कहा दिक्कत है, देखो, 3, 4 में 100 का गुडा कर दो, तो यह बन गया 75%, तो तो 3, 4 की जगए 75% भी तो कह सकता है, आप बताए, पीछे बताए, कह सकता है कि नहीं नहीं कह सकता है, तो घवराट नहीं होनी चाहिए तुमको के औरे, राम राम जिका दे दिया, पर्सेंटेज, यहां देखो, यहां एक तिहाई दे रखा है, एक तिहाई में 100 का गुडा कर दीजिए, तो यह बनता है, 33 सही, एक वटे 3, तो इसकी जगए यह दे दे तब भी पंद्यमिट के लास तो अब जल्ली बोल लाए, तीन साच चार, अब उनकी खर्च का जो अनुपाद दे रखा है, वो दे रखा है, कितना दे रखा है, खर्च का अनुपाद दे रखा है, चार, तीन, पाँच, ठीक है भही है, ठीक है, चार, तीन, पाँच, ठीक है की नही नहीं ठीक है जिक है वह बंद है कि सीट है लो जम PDA भी नहीं खुल लिए अपने आप जाने का लग गया है इसमें अर लोग जाओ यह सवाल तो पूरा करा दें अपने आप बंद हो गया यह टेक्निकल चीजों का भी बरुसा नहीं है खुली नहीं रहा है चायना का है यह मिला हो नहीं था हमने अपने लिए अलग से मगवाया था अब जब कैसे खुले सीट है पता नहीं यहां कुछ 14 सई 2.7 परशंट था ड्रामा मत करा हूँ यह में दुख हो रहा है यह सीट नहीं खुली कैसे भी अब वो लॉट फेर के वहीं आ जाता है एक बाद बंद करके द्वारा चालू करते है तो टेलीग्राम ही नहीं खुला है इसमें अब तो अरे बीवो भीवो हम नहीं चलाते हैं फट जाते हैं रात में यह तो बड़ी कंपरी है एपल जैसी एपल से भी बड़ी कौन सी है वह अली अरे वह होती नहीं जो अमेरिका वगरा हम चलाते हैं ट्रंप वगरा हो अली है सौनी का ही है अपसे कुछ हाँ खुल गया मांत रंत लिता है देखो अब वो यह कह रहा है ए जो है वो एक ही बात थी यह बस ही हम बूल गए थे ए अपनी आयका ए अपनी भीव भीवमन चलाया करो फट जाते हैं रात में बचाता है अब बताईए तो उनकी बचत का अनुपाद क्या होगा जन्दीत है आ गया कित्ता अपसंदेदू तीन पांच आठ छे एकत्तर ग्यारा दो साथ उन्नीस दो तीन पांच चलिए ओ इता है कोई नहीं करेगा सामें देखो चलो अब जल्दी से करवा दें घर पर जाकि डिटेल शेकरना इसके में या फैरेगी पांच जहीं पहुसे उन् कंट्याय भर्रा झाबक्ते इस helped make a किक तरर निए डिलका टो 14 ही 2,7, 14,98 और 2 होता है 100, 100,7 % टाओ 2,0, कड़ें 2,0 आता है कि नहीं आता है कट गया, चलिए, बचाता है तो इह हो गया उसका income, यह हो गया क्या income, और इह हो गया budget, यह हो गया क्या हो गया budget, कोई बताएगा खर्च इतना होगा, 6, 5 रुपय बहुत अच्छी बात कही है, ँच्छ वुराय कार्थ है, तो खर्च में करिए 7 फीट का गुड़ा, खर्च में करिए और झॉद योटो, अब तुम को क्या करना है, हमेह नहीं करना के चोड़ा भाड़ामे कई दुनियादारी, इन मेरे सो यह भरяти मुझे लगता ही दखो, यहां अलग है, यहां अलग है, यहां अलग है, यहां अलग है, अब B भी देख सकतो ऐसे हैं ना? कोई भी एक देख सकतो, A मैच कर जाए, यह देख लो यह बड़ा चोटा एकतर साथ तीन तंड़ा लग रहा है भी को चेक कर लेते हैं या सी को कर लो किसी को कर लो आपकी इच्छा है देखो चाज चोके 16 सत्य 100 तोले का पारा नहीं आ तुमको 16 सत्य 112 पांती या पंदेचिक्क्र नभ है आप बताएं 112 में से नभ है गया कितना वच्टा है 22 जो 22 सिफ 11 में ही आएगा और किसी में नहीं आएगा अथा जल्दी करना हो fakir में तो इसको लिखी हtermin all भालो,कि भीए न पेपर में सिर्फ आप इतना ये बिखिये बस होगी बातकतफÓ cumplुत पेपर में य ञा हैं पेपर में जस्री सरे पाप इतना ही लिखिये उर यही तब आप कर पाएंगे जब कर पर आपन पर ती आने सो कर लेंग पर कुछ बिचारे नहीं नेतों लोग उनके चक्कर में नहीं कराएं कल तुम्हारा संडे है परस्ण तुम्हारा जन्वाश्टिमी है मंडे को आना है मंगल को चाहों तो मंडे की कोई किलाफ रख सकते हैं कि तुट्टी जारव तुम्हार रखो ठीक है बात ऐसी हम बताएं या फिर ओनलाइन रख बात देंगा यूटूब पर कोई फिरीए जन्वाश्टिमी को सब नहीं आ पाएंगे लडगीया बिचारी ब्रत रहती है और उसमें एक और बात है बिजैसर कहीं जा रहे है तो टीचर भी आदे रहेंगे ठीक है फिर ओए चलो मोह बंद अब सुल्ले होगे हमारी हूँ दूसरी बात ही है फिर भी कोई फाइनल डिसीजन होगा तो अभी तो हम टेलीगराम पर साम तक डाल देंगे अब सही है आज साम तक ही डाल देंगे किन पर फॉन ना है यह है लग रहा है इनकी चेहरे लग रहे है चचर फॉन रखते हैं ठीक है ठीक है तो हम टेलीगराम पर साम तक ही डाल देंगे और जो पर तीन-चार पर फॉन ना है वह कोचिंग के नमर पर फॉन कर लिए साम तक अब सही है आज की दुनिया में रोटी न होवाई पर फॉन हो यह वो डिजिट कौन सा कहते है टच वाला है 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 यह बावरे रेशियो के तारीक है आराम से पाज कित्ती है एट है चलो समझ लिए ना तुम घर पे कल तो बैसे चुटी है कन्फुजन का रहेगा उसमें पताई है 41 स्कूल में बची हुई लड़कियों की संख्या अरे सर पता से ही बटवा दो हलो है थेंक्यू भी या है तो गई आरही होगी उनलाइन देखो आरही है लेट होगी थी थोड़ी से यह ओनलाइन वाले उपर रिसान करते हैं हलो हाँ देखो भी आए चलिए बस भी यह मगवार एक कोल चलो कोई ना एक एक चॉकलेट बनती है फिरी सबसे मगवार एक भी रुक जाओ है ना भी यह करो जल्दी से हलो चली विए अब देखो आगे हाँ जी बताईए अब पढ़ देंगे पिता आ गया अध्योगी एक भी नहीं बता पा रहा है इतने सवाल तो ऐसे करा है हमने एक तालीस आ रहा है गंत आ रहा है थीक है भी है बलो पीस बत्या पहले लो तुम तुम से कर अंसर आ गया तो बत्या का फरम आनी चाहिए कम से कम चलो अंसर नहीं आया बात नहीं करें कितना है यहां देखी हम करा देते हैं चलिया आप सांती से आगे देखेंगे कैसे होगा सरल सा सवाल है मैं आपको यह सवाल पढ़के सुना देता हूं कैसे होगा सवाल यह दी रखा है एक क्लास में टीचर लड़के और लड़कियों का जो अनुपात है वो एक अनुपात सात अनुपात पांच है यदि आठ नए अध्यापक आ जाएं तो तथा नौ लड़कियां स्कूल छोड़ते हैं ठीक है कि नी ठीक है तो टीचर और स्टुडेंट का अनुपात एक करिए यह है सवाल जो बच गई वो बतानी है चलिए हम बता देता है इसको तोड़ा सा छोटा कर देते हैं कोई दिक्कत नहीं है न सबको बड़ा बड़ा लिख दिया तक आपके अब आप ध्यान से देखना सवाल है आपको जो बाद में दे रखा है वो अनुपात दे रख करते हैं कि पहले टीचर और स्टुडेंट का पहले निकाल लें क्योंकि यही दो तो सवाल में जा रहे हैं यहां भी टीचर गए लड़किया आई है ठीक है कि नहीं ठीक है तो यह नहीं दोनों का सवाल में रॉल है यहां लड़के और लड़कियों का अकेले का किसी का रॉ पांच बारा सही है के नहीं सही है लडखे बड़कियां मिलाके होजाएंगे कितने होजाएंगे 7 और 5 12 अब यूं कह रहा है हमने आपको यह वात पहले ही सिखा चुके हैं कि अनुपास से अलग लिखना है तो ये बास समझे आप, अगर लड़कियां जाएं या लड़के जाएं, छात्रों की संख्या पर तो फरक पड़ेगा, मालो भी डेड़ सो लोग बैठे हुए हैं, अगर एक लड़की उटकी चली जाए, तब भी एक सो निंचास रह जाएंगे, अगर एक लड़का उटके चला निंचास रह जाएगी, छात्रों की संख्या पर इससे कोई फरक नहीं पड़ता है, कि लड़की गई है या लड़का गया है, तो आब बताईए, यहां पर छात्र थे बारह एक्स, उसमें से आठ, सॉरी, नौ लड़कियां उटके चली गई, क्लियर है कि नहीं क्लियर है, ठीक है कि नहीं ठीक है, अब जो अनुपात हो जाता है, वो अनुपात हो जाता है, एक अनुपात साथ, ठीक है कि नहीं ठीक है, यह उपर वाले टीचर है, और यह नीचे वाले क्या है, यह छात्र है, जहां लड़कियों लड़कियां सामेल है, अब हम आपको यह सीधा सॉ तो गहड जाता, तो 7, 8, 56 और 9, 7, 8, 56 और 9 हो जाएगा, बताना कितना सा, कितना हो जाएगा 56 और 9, 65 हो जाएगा, तो X का मान जो निकल के आया, वो कितना आगया, 13, सही है कि नी सही है, हमें बाद में बची हुई लड़कियों की संख्या पूची है, आपने ध्यान से देखो, आपने X किस के साथ माना है, X तुमने इस वाले अनुपात के साथ माना है, ना कि इस वाले अनुपात के साथ, तभी तो ये टीचर हुए थे X, और ये 7X, और ये 5X साथ और पांच कितना हुआ, बारह एक्स हुआ, तभी तो ये बारह एक्स हुआ था, ये ध्यान रहे, एक्स इसके साथ नहीं माना है, ठीक है, अब देखो, पहले लड़कियों की संख्या कितनी है, पांच एक्स, अब एक्स का मान है 13, तो 13 है, पंजे कितना, 65, लेकिन ये त एक बार और बता दें, चलिए देखो, तो बारह हमें पहले ही पताता करना है, ठीक है, देखो, टीचर लड़के और लड़कियों का अनुपात है, एक अनुपात, साथ अनुपात, पांच, तो हमने टीचर मान लिए एक्स, और लड़के मान लिए 57x, और लड़कियां मान 5x तो यहाँ पर टोटल लड़के और लड़कियां मिलाके छात्र कितने हो जाएंगे 12x और लड़के के teacher कितने हैं x ऐसा इसलिए किया क्योंकि हमें यहाँ पर बाद में जो अनुपाद दे रखा है वो teacher to student का दे रखा है अगर यह teacher लड़कियों का दे रखा होता तो मैं teacher लड़कियों पर काम कर रहे होते हैं ठीक है कै अब लड़के teacher आय है 8 लड़कियां गई रहे है नो अनुपाद एक अनुपाद 7 x का मन निकाल दिये पहले लड़कियां है 5 x उसमें से चलीगे, इंगट के जितनी वछी वही आंसर है. आपको सवाल समझ के-बागों आया की ने आया ? क्लिए रहे की ने क्लिए रहे ? चलिए आगे देखते हैं. अब नए-टाइप स्टार्ग दरते हैं, आज का, ये तो पुरौनी कलास थी काभी ? कई सवाल करा दिया से, देख वागे हैं, जैसे हम आपसे ये कहें हैं, दो मिस्रडें भी या, आराम से समझना, पहली मिस्रड में दे रखा है, दूद और पानी का अनुपाद, दो अनुपाद, तीन, ठीक है की नहीं ठीक है, और एक और मिस्र, आज बच्चे कुम्भी आए हैं, तो मैं ऐसा टाइप करा रहे हैं, जो कल दिक्कत ना हो, ठीक है, दो अनुपाद, तीन, और दूसरे में दे रखा है, दूद और पानी का अनुपाद, मान लेते हैं, तीन अनुपाद, एक, अब व होगा, छोटा सा सवाल है, आप अराम से कर सकते हैं, अभी समान मात्रा लेकर मिलवा रहे हैं, फिर अलगलग मात्रा लेकर भी मिलवाएंगे, ठीक है की नहीं, ठीक है, तो आप टेंसर दीलो, हम, हाँ, बोलो, जूता देंगे, प्रे, कहीं जाये, अब एक कमकत इंसान है, ठीक है कि नी ठीक है चलिए देखते हैं तो आप यह दर देखें ध्यान से तो दो अनुपाद तीन और यहां कितना होगा तीन अनुपाद एक देख हो आगए अब मैं आप से यह कहूँ एक तीसरे वरतन में इनकी समान मात्रा लेकर मिलाएगी देखना ध्यान से अब पहले यह देखो दूद और पानी का अनुपाद है दो अनुपाद तीन अब कोई आप से यह पूछे यह बताईए यहां पर दूद कितना है तो हम यह कह सकते हैं दूद है दो एक्स और पानी है कितना थिरी एक्स यहां कवीवी आप यह नहीं बता सकते हैं कि दूद दो है औ पानी तीन है अगर आप इतना बताते हैं तो आप गलत बता रहे हैं आप यह बता सकते हैं कि जो यहां दूध है वो दो है कितने मेंसे तीन मेंसे तीन में से के पांच में से जो ये तीन में से बता रहे हैं तुम्हें एक बात बताओ पानी में से दूद कितना कैसे निकल आएगा तीन लीटर तो पानी है पानी में से दूद कैसे निकल आएगा पानी में से दूद निकल आओ तो आदमी फिर नल आराम चालू करें, बस उसी मेंसे दूदि निकाल लें, यह दूद धोड़ी हैं कि उससे मत्ता निकल रहा है, यानि जो 2 लीटर है वो कितने में से है, पांच में से, आप कोई दूद वाला है, वो यही तो कहेगा, देखो मेरे पास इस बालटी में पांच लीटर है, जिसमें से दो लीटर दूद है, और मैं पूछे हम आप से यह पानी कितना है, तो तीन है, कितने में से, पांच हैं से, अब इसको अगर से भी कह सकता है कमकत ऐसे हैं लोको पहले इसको बंद करें तो बंद फिर भी आ रहा है देखो तो यानि दो परशेंटेज में चेंज करेंगे तो सौका करेंगे गुड़ा तो पान से कटेगा बीफ दुनी कितना आ जाएगा चालीस चालीस परशेंट हो गया दूद और पानी हो जाएगा कितने परशेंट हो जाएगा साट परशेंट कितनी वा समझे में आई की नहीं आई दूद हो जाएगा चालीस परशेंट और पानी हो जाएगा कितना हो जाएगा साट परशेंट यह परशेंटेज में भी सवाल बन सकता है फिलाल हम परशेंटेज में नहीं बन पांच, बोलते रहा करो हमने परसों भी समझाया था, आप उंकरा देते रहेंगे तो यह दिक्कत नहीं होगी नहीं, दिमाग दर दर बटक जाता है तुमारा, ठीक है, अब बताएए, यहां पर दूद कितना है, तीन बटे चार, पानी कितना है, एक बटे चार, अब देखना ध्यान से आप, दूद दूद से मिलेगा, पानी पानी से मिलेगा, तो यह इस से मिलेगा, यहां यह दूद है, यह दूद है, तो यह हो जाएगा, दो बटे, पांच, प्लस, तीन बटे, चार, और दूसरे में हो जाएगा, यहां पर तीन बटे, पांच, प्लस, एक बटे, चार यह दूद है और यह पानी है सभी है की नहीं सभी है यह दूद है और यह पानी है दोनों को मिला के तव अब आप हमें यह बताईए है यहां पर दोनों का LCM 20 होगा 524 24 दूनी 8 चार पंजे 20-5 या 15 ऐसी ही सेम यहाँ पर इधर भी LCM 20 होगा, 5 जो के 20, 4 ती या 12, 4 पंजे 25, एकन 5 होगा क्या 20 से तो 20 कड़ जाएगा, पंदर और 8 होता है 23, और 12 और 5 होता है 17, तो यह हो गया तुम्हारा दूद और यह हो गया क्या पानी, सही है की नहीं सही है तो यानि दूद और पानी का अनुपाद यह आ गया एक तरीका पर इसका यह है लेकिन यह तरीका इतना अच्छा नहीं है इसका हम एक और तरीका बताते हैं आपको एक और तरीका क्या हो सकता है इस तरीके के लिए आप इधर देखेंगे रुक तो जाओ अब देखना आप ध्यान से जो हमने यहाँ पर LCM लेके बराबर किया वो हम पहले ही LCM लेके बराबर कर लेंगे तो यह जल्दी हो जाएगा कैसे जैसे यहाँ टोटल मिस्रड है दो और तीन पांच और यहाँ टोटल मिस्रड है तीन और लेक चार और वो कहवी रहा है दोनों से समान मात्रा लेकर तीसरे वरतन में मिलाई है तो इनको बराबर करना है यहाँ पांच है और यहाँ पर चार है तो आप बताएए पांच और चार का LCM कितना होता है 20 होता है पांच और चार का LCM नोट नहीं करो संग संग वारे, 5 और 4 का LCM कितना होता है, 20 होता है, तो 20 बनाने के लिए हम क्या करेंगे, 4 का गुड़ा इधर कर दीजिए, और 5 का गुड़ा इधर, तो इधर भी 5 के 20 हो गया, इधर भी 4 पंजे 20 तो 4 दुनी 8 और 4 त्रिया 12 5 थी आप 25 glad and 5 1 एकन 5, अब 15 और 8 कितना होता है? 23 और 12 और 5 कितना होता है? 17, तो ऐसे भी आप कर सकते हैं तो ऐसे भी आप कर सकते हो और ऐसे भी कर सकते हो, दोनों तरीके आपके साथ भी है का मैं, पहले इसे हम सोच ले पर हुआ क्या आए तुमको आए जी अर्चवाल पहले द्वारा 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 पूछ रहे द्वारा देखो करना है, एक जगह पांच लिखा रहा है, एक जगह नोट नहीं कर, हम तुमको करने ही नहीं देंगे अभी बढ़ा देंगे आ गये, ठीक है, तो एक जगह है पांच, और एक जिघे कितना है? छार. तो पांच और चार को बराबर कासे करना है? चार का इधर गुणा कर देजिए मतलब LCM लिया है तो चात दुनिया चात ती अबारत पांती अपंदर पांच एकन पांच आठ पंदर दूद को दूसरे मिला दिया पानी को पानी से अब आगया समझ में चली या तर तर तुमारे पहली बार में पर यह दिमाग खराब कर रहे हो तुमारा आप करके दिखाईए जैसे यहाँ पहले में दे रखा है दो अनुपाद तीन और दूसरे में दे रखा है मालो दे रखा है कुछ भी तीन अनुपाद चार अब बताएए दोनों को मिलाने पर तीसरे बरतन में दूद और पानी का अनुपाद क्या होगा फटा पटसे है सब सीगे अब तो उस्यार हो गए सब के सब देख भी या इधर कितना है दो और तीन कितना हो रहा है पांच और इधर कितना हो रहा है तीन और चार साथ तो साथ का कर देंगे इधर गुड़ा और पांच का कर देंगे इधर गुड़ा तो साथ का करेंगे इधर और के 20 साथ दुनी 14 और साथ यह 21 दूद को दूसरे मिलाईए 14 और 15 29 और पानी को पानी से मिलाईए कितना हो जाएगा एक ताले क्या सब को समझ में आ गया इस वार इस अगर यही सवाल तीन का होता तब कैसे करते पहले बरतन में दूद और पानी का अनुपाद तीन अनुपाद दो है और दूसरे बरतन में दूद और पानी का अनुपाद मालोक कुछ भी दिरका है दो अनुपाद एक है और तीसरे बरतन में दूद और पानी का अनुपाद तीन साथ अनुपाद तीन है अगर तीनों को समान मात्रा लेकर एक चौथे बरतन में मिलाया जाए तो दूद और पानी का अनुपात बताईए क्या होगा फटाफट से इस वार चार तीन बरतन पहले से हैं चौथे बरतन मिलाना है कितना जल्दवाजी नहीं करनी इस पैटब के लोगों के नंबर पचापिचास रहेगा है जल्दवाजी के चक्कर में 69 और 31 और कोई अंसर की नहीं है यह लोगों ने चेक कर लिया है अपने अपने 42 और 28 अजय तो कट रहा है दो से कट रहा है तो काटो ना पहले तब आंसर बताया करो अनुपात ना कटने वाली संख्याओं का होता है 69 और 31 और लड़कियों में किसी का यह आ रहा है चलिए इदर अब मत करो कब तक करते रहते हो साम तक एकी सवाल करते रहोगे चलिए इदर देखिए तीन और तोटल मिस्रड कितना हो रहा है पांच यहां देखो तोटल मिस्रड कितना हो रहा है दो और एक तील अरे मिस्रड का मतलब क्या हुआ दूद और पानी को मिला के इदर कब तक करोंगी तुम तो गंटे पहले ही दे चुके हम, यहां देखो, साथ और तीन कितना, दस, अब आप बताईए, बराबर करना है, तीनों का LCM, पांच और तीनों दस का LCM, तो पांच और तीनों दस का LCM कितना होगा, तीस हो जाएगा, LCM मतलब एक ऐसी संख्या जो तीनों से कड जाए, तो त तीस हो जाएगा, अब आप बताईए, तीनों को तीस तीस बनाना है, तीनों को कितना बनाना है, तीस, पांच में कितने का गुणा करें कि तीस बन जाए, छे का, कितने का गुणा करें कि तीस बन जाए, दस का, दस में कितने का गुणा करें कि तीस बन जाए, जो यह पता यहीं कर पारे के हमें कैसे पता चलेगा इधर देखो पान छिखे तीस तीन धाईं टीस भाग देदो ना दस तीया ठीस तीन का बस कर दीजी गुड़ा अंसर आगया और जोड दीजी देखो 6 तीया 18 और 6 दोनी 12 ठीक है की नहीं ठीक है अब देखना अब ध्यां से 10 दोनी 20 औ और 10 एकन 10, और यहां देखिए, 3 सत्य 21, और 3 तरों के 9, जोड़ दीजी भहिया, तो जोड़ेंगे तो आप 18, 20, 38, 38 और 21 जोड़ेंगे, तो कितना होगा? 69, 69 और पानी 9 और 10, 19 और 12, 31, आ गया सब को समझना है कि नहीं आ गया? अब उसने यह सवाल को ऐसे दे दिया, बरावर नहीं कहा, उसने यह कहा, एक हमारे पास, मतलब कोई मिसर धातू है, 2 किलोग्राम, जिसमें से, जिसमें एक तिहाई जिंक है, और सेस कॉपर है, एक बटा तीन का मतलब है, एक तिहाई, और यहां लिख देते हैं सेस कॉपर है, कॉपर, दूसरी एक और मिसर धातू है, जो है 3 किलोग्राम की, ठीक है की नहीं ठीक है, जिसमें जिंक है, वो एक चॉथाई है, और सेस कॉपर है, तो उनों को एक तीसरे वरतन में मिलाया जाता है, तो आप बताईए, तीसरे वरतन में, इनको मिलाने पर, ऐसे सवाल छोटा सब बन जाता है, वो तो सरल थे पीछे वाले सब, इनको मिलाने पर, तीसरे वरतन में, जिंक और कॉपर का अनुपाद बताईए, जिंक और कॉपर का अनुपाद, बताईए जी, कितना भी है, बीज, उन्तीस और, एक तालेस, एक ज्यान दे रहा है, आपको क्या करना है, पैसे का, आपको तो एक रोटी और एक अचारी चाहिए, और एक कोई ना बहुत पैसा है, आप पर, एक तेक कम बकत है, कल वटवाऊंगी आप, आज ही वटवादो, अब यह रैसा होता है, जब हम किसी के यह जाते हैं, पहले इसको गिप्ट देते हैं, और हपी वट दे, तुम कुछ लाए, चलिए, लाइए, हम आपको पार्टी देंगे, कम से कम पांच वाला पैन है, फिर वैसा ही, हम मीठा पानी सरवत पिलाएंगे, तुम को टेंशन काया लेते हो, जैसा आप गुट डालेंगे, वैसा ही, पानी मीठा होगा, यह तुम आदी चलिए चलाए पैन दो हमको, यह दोरपे वाला पैन है, फिर हम मालो है, बिस्कुट मंगाएंगे, पांच रपे वाला, उसको पानी में गोलके, तब किंचाओ करेंगे, यह बताओ, यहां पर वो करवा दे मतलब हवन उसमें कुछ मीठा चड़वा दे सब, आराम से उसका दुआ लेके चले जाना, ठीक है, देखो, तुम्हारा बड़ी हो, तुम अपने अपने खुद अके लेके लेके खा लेते हो, हमारा तो हेवी नहीं, देखो आगे, अच्छा, आज ही लग रहा है कि तुमको, देखो आगे, चलिए, पता है हमें, किस से पहले कई बार हमने खाया है, अरे, यह क्या हुआ, चलिए, देखो आगे, अगर जिंक एक तिहाई है, बखी बड़ा परिस्वान कर रहे है, ठीक है, देखो, अगर, अब आगे देखो बरेंट दो, अगर जिंक एक तिहाई है, तो आप बताएए कोपर कितना होगा, दो तिहाई, बहुत बड़िया, कैसे, अगर जिंक एक तिहाई है तो एक मतलब तीन में से अगर एक जिंक है तो कॉपर कितना बचेगा? दो अब बटे में तीन होगा वो तो दोनों ही जगे होगा तो इससे तो ये कड़ गाएगा तो आप ज़्यादा टेंसन न लेते हुए बस इतना सूचिए में एक चौथाई लड़किया है तो इसका मतलब ही हुआ कि लास में एक चौथाई लड़किया है अब कोई ये थोड़ी कहेगा? कि चार लड़कों में से लड़की है, लड़कों में से लड़की कौन सी हो जाएगी? बास समझने आ रही है कि नहीं आ रही है? उसमें से एक लड़की है, अरे लड़की में से लड़की कैसे हो जाएगी, ठीक है की नी ठीक है, तो आप हमको यह वताईए, यहाँ देखो आप, zinc और copper का अगर हम अनुपात निकालना चाहें तो यहां निकल के आजाएगा तीन मेंसे एक zinc है अगर तीन मेंसे एक zinc है तो बाकी बच गया वो क्या होगा copper copper कितना होगा two होगा सही है कि नहीं सही है दूसरे में भाईया zinc है एक चोठाई यानी की नहीं आये बोलो हाँ यह न वारा समिए इन में से एक जिंस कैंथ bikes दो बचनेकोप्ष हो चार देखने हैं ध्यान से पहले बरतन में जिंकोड का जो पात है और रका है एक सथातू में तो एक अनुपात दो और दूसरी दे राख़ा है, जिंक और कोपर का जो अनुपात दे राखा है, वो दे राखभा है, एक अनुपात तीन, अब आप धियान से देखना है यहांपे, आप बताईए बरावर देखो, बरावर तो नहीं मिल्माया लेकिन उसने कहे रखा है कि जो पहली है, उसका बहजन है 2 kg और दूसरी है तो दूसरे का वजन है 3 kg अब आप बताईए जो जैसी होगी उसी अनुपात में तो मिलेगी नहीं समझे आप बताओ इधर आगे जैसे आपके घर पर आधी बोरी बाजरा रखा हुआ है और एक बोरी मानलो गेहुं रखे हुए है अब आप दोनों को मिक्स क करेंगे दोनों को मिलाएंगे तो उसी अनुपात में तो मिलेंगे अब आप एक गिलास में ले लीजिए तो उस गिलास में अगर आधी बोरी मानलो बाजरा था एक बोरी गेहुं थे तो गेहुं जादा थे तो जब आम मिलाएंगे तो एक गिलास में जितने बाजरा होगा उससे double gain होंगे, अरे उसी अनुपात में तो मिलेंगे, नहीं समझें आप बताईए, कई उधाड हो सकते हैं, जैसे मतलब सीधी वात है, जिस अनुपात में मिलाएंगे, जो चीज ज़ादा होगी, वो ज़ादा होगी जो चीज कम होगी, वो कम होगी ठीक है तो ये तो इसी अनुपात में तो मिलेंगे अब इसी अनुपात में बनाने के लिए पहले इनको कर लीजी बरावर ये हम आपको परसों की किलास में भी समझाये थे जब आए और खर्च वाले सवाल करवा रहे थे अनुपात में अगर कोई अनुपात मराना है तो पहले आप उसको बरावर करिए तो जल्दी बन जाता है अब बरावर करेंगे दिखो तो यहां 3 है तो 3 का गुणा कर दीजिए इधर और यहां कितना है? 3 और 1 चार यहां 3 भा तो 3 का गुणा कर दिया अधर यहां 4 था तो 4 का गुड़ा कर दिया अब ये भी 3-4 12 हो गया और ये भी 4 12 हो गया ये तो दोनों बराबर हो गये ये सवाल तो पीछे वाला हुआ कि बराबर मिलाना है इधर भी 12 इधर भी 12 लेकिन वो बराबर मिलवाना ही नहीं चांता वो कैसे चाहता है, दो अनुपात, तीन में, क्योंकि पहले से ही है, पता हो ये बास समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है, नहीं समझे, अरे मान लो, जैसे, क्लास में लड़के जादा हैं, लड़कियां कम हैं, अब एक दम सब को निकाला जाए, जल्दी निकलो यहां से भार तो अब जो भार निकलेंगे, उसमें संख्या लड़कों की जादा होगी, लड़कियों की कम होगी, मान लो, दस निकलें, तो उसमें लड़के जादा होगे, लड़कियां कम होगी, ठीक है कि यह लड़के तो आच्छा सोते हैं, जाए तर लड़की निकल जाएंगे, लेक में वाला कितना लेना है और आप कर दिजी औहों मिला दिजी यह इसरी डेखो चार दुनी आठ एक आठ ऐसला है तीन दो this okay 9 नु और नुटिया ऐसला सक्राइव नु रबहनी सेथ और होजा एनुझ सेथог सेतर पानी है लोकष्व कोपर है 16ओसला और 27 Uh होता है किदना होता है 43 सत्रे अनुपाद 43 किसी का अंसर आया था क्या किसी का नहीं आया था चलिए तो बड़ी आसा वाल था कोई बात नहीं गलत गलत ही माना जाता है देखवागे अब मैं आप से यह कहूं जैसे इदर देखिए गिरेगा क्या थीक है पहले में दे रखा है ओ देखे रही हो तुम आगे वाज़ लड़ क्यों गिरे गराब है तो हट जाना कट कट कर रहा है पहले वरतन में दूद और पानी का अनुपात दे रखा है मालो बात नहीं अब कुछ भी दे रखा है एक अनुपात एक दे रखा है ठीक है चलिए दूसरे वरतन में दूद और पानी का जो अनुपात दे रखा है और तीसरे बरतन में दूद और पानी का जो अनुपात दे रखा है वो दे रखा है चार अनुपात एक और इनको जो मिलाना है वो मिलाना है बरावर नहीं मिलाना इनको मिलाना है तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में यह अनुपात में मिलाया जाए तो आप बत बताईए नए मिस्रड में दूद और पानी का अनुपात क्या होगा कि अनुपात में मिलाने पर नए मिस्रड में दूद और पानी का अनुपात क्या होगा नए मिस्रड में दूद और पानी का अनुपात क्या होगा बताईए पिछले वाले सवालों में बराबर बराबर मिलाना था या अनुपात में मिलाना यह है चेंजवस थोड़ा थोड़ा हम सवालों को बढ़ा रहे जादा जल्दी नहीं बढ़ा रहे वैसे भी इस बार हम बहुत दीमेदी में करा रहे कुई छूटी नहीं रहा आप बस जिसका पेपर है उसकी किताब ले लीजी लगाईए सारे सवाल लग जाएंगे कितना साथ और और कोई बताईए चपन इकत्तीस नहीं आ रहा किसी का बताईए बताईए बड़ा बड़ एक हजार तेरे अनुपात आठ चलिए और बाकी सब का यह आ रहा है कितना है पाँच अनुपात चार वाव कितना तेरे आठ चलिए इधर देख लीजे कैसे पहले आगे हमने आपको एक बात बताईए है कोई भी अनुपात बनाने से पहले आप उसको क्या करेंगे बड़ावए हां तुम पीछे कहां देख रहें हम इधर करा रहो है अदर का चला है अभी तो कहते है उंकरा दे ते रहा करो पिर जब तक हम कहते हिएहां पर करो अब कुछों-गुरन कर रहे है वो अपने आराम से मस्त помогले यह गल्ती कर दी हमने हु-ँह नहीं आगे देखो ठीक है, तो बोलते रहोगे, तो कम से कंद दिमाग यही रहेगा, भागेगा नहीं दर दर, चलिए इधर देखे आप, तो आप मुझे यह बताइए, इधर देखे, तो तुम्हा बहुत ज्यादा दिक्कत है रहती है, तुमारा जीवन बहुत दिक्कत भरा जीवन है, ठीक है, जो बत्याते हैं उनका तो बड़ा टेंसन रहती है, रोज लड़ाई, रोज चला, रोज लड़ाई, कितना टेंसन बहुत ज्यादा है, देखो, चलिए आगे देखो, तो आप हमको यह बताइए, एक अनुपात, एक तीन अनुपात, दो और चार अनुपात, एक, अब बरावर करने के लिए, यहां पर कितना है, एक और एक, दो है, यहां कितना है, तीन और दो, पांच है, बोलते रहा करो, ठीक है, यहां कितना है, पैस, पैस, इतना ही सही है, ठीक है, अब आप बरावर करिए, दो पांच, पांच का यहां कितना होता है, दस होता है, तो दस म हैं यहां भी, कहा हुगा, दो कहा होगा, 2 माँग नाधो वही झृ-10, अब ऐसे बरावर से काम नहीं चलना, बरावर कहा ही नहीं सवाल, उसने कहा है, तीन दो एक्लिण उपात में, यानि ये वाला तीन, ये वाला दो और तीसरा वाला, एक, एक दुनी, दो चौके, आठ और आठ एकन, आठ, चात्य बारह और चार दुनी, आठ, तीन पंजे पंदर है, और तीन पंदर एकन, पंदर है, एं, सही तो है, आठ और दो, यह तो तुम सब बोलते हो, कुछ समझ नहीं आता, का चला रहे हो, ठीक है, पहले कहा है, गाहों में छप्पर उड़ता था, अब तो नहीं रहता, ऐसे ही चलाते हैं, हाँ, उठाओ, उठाओ, ठीक है, पंद्रे और बारे, सत्ताइस, सत्ताइस और आठ कितना हो लते हैं, तो अंसर आजाएगा, साथ, अनुपात, पाँच, सीखेगे की नहीं सीखे, चलिये, है, कौन द्वारा पूछना चाहता है, जूता मारेंगे, वैसी मोचला जातो, अधो यह एक बार समझाने हो, कितना टाइम बार बात करते हैं, यह पता है तुमको, द्वारा मे पर थाल और जल, थाल जल गगन समीरा, अज्यतत्य से बना समीरा, ऐसा ही कुछ होता है, संपूर प्रतिवी पर थाल और जल का अनुपात, सच में हम कर सकते हैं, ठीक है, आप किसी के भागवत भागवत हूँ हमें बुला लिया करो, कम पैसे में कर दिया करेंगे, नहीं, बागवत भागवत हमको ज़्यादा अच्छे से आती है, गंगा मैया के किनारे हरी हर चेत्र में, स्री सुकदेब जी बोले हे राजन परीच्छत, मंदुदरी रो रही हैं, मत जाओ लड़ने को, आके रो रही हैं अभी हमकी बात चलने तो आप बात पर बताएंगे, उत्री गोलार्द में, थल और जल का अनुपाद, यह बहुत ही ज्यादा इंपूटेंट से वालक, एक बार नहीं हजारों बार आया है, आपको यह हर एक किताम में मिल जाएगा, तच्छिडी गोलार्द में, क्या अनुपाद होगा, तच्छिडी गोलार्द में अनुपाद बताएंगे, थल और जल का, बहुत ही ज्यादा, इस पर आप यह मन लीजिए, आप जो डाल पाएंगे, बहुत ही ज्यादा सवाल, रेसियो का, यह तीन चा सवाल ऐसे हैं, जो सबसे ज़्यादा आते हैं, एक यह वाला, और एक जो पर्सों कराया था, एक चौथा ही बचाता है, बहु वाला, और एक आगे आएगा, इन तीन सवालों में से सतर पर्सेंट आता है, आने को तो कुछ भी आ सकता है, लेकिन सतर पर्सेंट यह तीन सवाल आते हैं, इनके आप चाहों तो अंसर याद कर लीजिए, उसका अंसर था 2-7-11, हमें याद है तीनों का अंसर, इसका 4-11 आता है, तीसरे का 27 लीटर अंसर आएगा, यह तीन सवाल में से एक नेक आता है, अगर एसियो में से, बहुत important शवाल है, और डिक्टो सवाल, खास बात ही है, महत में यह डिक्टो संखें आती है, अंसर पहले फुल लो, तुम कितना साथ गया रहा है इसका, एक गंत बतायते हैं, जान बूझके, जा रहा है, आगया, आगया, कराएंगे तो हमें इटेंशन कहें लेते हो, देखो, आगया, हम तो दूरे तुम देखे रहे ना अपना, नी गढ़भाले के लड़ी का सिर्फ और दिया, ठीक है, इधर देखो, अब देखना है ध्यान से, लग कहा रहा है, खट-कट कर रहा है, ठीक है, इधर देखना है ध्यान से, संपूर प्रतवी पर थल और जलगान उपार, देखो आगये, बैग पर गरी मत करो, गरेगा बैग पर करगोने वाला, अपना सिर्फ देखो, बस वचा कर, ठीक है, संपूर बैसे गरेगा नहीं, खट-खट कर रहा है, बत्यम कह दिये, संपूर प्रतवी पर अचुब होग है, प्रतवी ऐसी है, प्रतवी न अंडा कार है, न गोला कार है, प्रतवी ऐसी है, कहीं पहाड है, कहीं समुंद्र है, कहीं कुछ है, कहीं कुछ है, सब है, उपनी उताज, ऐसे है, प्रतवी की रियल से बताएं, ऐसे है कुछ प्रतवी, रट्डे हैं, कहीं पहाड है, कहीं से संपूर प्रत्वी को हमने दो भागों में वाट दिया एक उत्री गुलाद और एक दच्छडी गुलार गुलारत का मतलब आधा गुला हम केवल समझाने के लिए आपको यहां से यह बाणती है हालां कि उत्री दच्छडी ऐसे होता है लेकिन हमने ऐसे ही समझा दिया ठीक ह अब मालो आप एक बात बताईए जब यह दिखो आप एक और बात समझने है आप यह जब इन दोनों तुकड़ों को मिलाएंगे तभी तो पूरी प्रत्वी बनेगी जैसे पीछे वाले सवालों में क्या होता था कि भीया जब इन दोनों मिस्रडों को मिलाईए तब तीसरा मिस्रड बनता था यहां क्या है यहां पर जब दोनों मिस्रड के रूप में क्या है एक मिस्रड ये वाला है एक ये वाला है इन दोनों को मिलाईए तब जाके पूरी प्रत्वी बनेगी इसको नाम दे दिया है उत्त्री गोला इसको नाम दे दिया है दच्छडी गोला और इन दोनों को मिला के क्या बनेगी पूरी प्रत्वी जैसे मानलो ये किताब है किताब को अगर हम मानलो दो तुम्हाई चक्कर में परिसान करते हो, देखो, जैसे ये किताब है, अगर इस किताब के दोनों पन्ने आधा इदर है, आधा इदर है, अम कहें ये उत्री गुलार्द है, ये दुच्छडी गुलार्द है, तो इन दोनों को मिलाएंगे, तभी तो पूरी प्रतिवी बनेगी नहीं समझे, अगर ये उत्री गुलार्द है, ये मानलों पचास किलोमेटर में फैला हुआ है, तो पूरी प्रतिवी कितने में होगी, पचास पचास यानी सो, तो अब समझना ध्यान से, हलांकि ये बहुत सरल है, वो समझा रहे हैं आपको, चित्र बित्र बना के, देखो, इम्पूर्डेंट बहुत है, तो समपूर प्रतिवी का जो थल और जल का अनुपात दे रखा है, वो दे रखा है आपको, थल और जल, इसका अनुपात दे रखा है, एक अनुपात दो, और उत्री गुलार्द का जो थल और जल का अनुपात दे रखा है, वो दे रखा है आ अब आप बताईए एक बास समझे ना ध्यान से, जब इन दोनों को मिलाएंगे तभी तो पूरी प्रत्री बनेगी, यानि उत्तरी गुलाब और दच्छडी गुलाब को मिलाएंगे तभी तो पूरी प्रत्री बनेगी, है की नहीं, माझनो पूरा बोड बनाना हो, तो आदा बनेगी तभी तो बनेगी, लेकिन अब यह, यह हम यह भी कह सकते हैं, इसको चाहिए तो इसको पच्छांतर करके इधर बेजिए, तो घड जाएगी, लेकिन यह तब भेज सकते हैं, क्या इनका रेस्यू सही है, रेस्यू होना चाहिए, इस से इसका डवल, अगर यह 10 किलो परा है, एक और दो तीन, तो यह रियल, रियल कैलकुलेशन के इसाफ से तो गलत है, क्यों गलत है, आप बताईए अधी प्रत्वी 5 किलोमीटर पर है, तो पूरी प्रत्वी 3 किलोमीटर पर कैसे हो जाएगी, है न, तो यह अनुपात के इसाफ से हो सकता है, लेकिन होना चाहिए, थोड़ी क्या सकता है, पूरा एक ही है, तो बराबर पहले बराबर करिये, तो तीन का गुणा इधर करेंगे, और पांच का गुणा इधर, लेकिन यह भी तो गलत है, आधी पूरी के बराबर कैसे हो सकती है, आधी रोटी, पूरी रोटी के बराबर कैसे हो स अब देखो आधी प्रत्वी हो गई कितने की, मालो 9 और 6, 15 km की, 6 km में प्रत्वी है और 9 km में जल है, तो पूरी क्रत्वी कितने की हो गई, 10 और 20, 30, तो यानि 15 से 30 कितना होता है, डवल होता है, तो घटा दीजिये, थल में से, घटेगा क्यों, क्योंकि पच्छांतर कर रहा ह तो 10 में से 6 गया, 4 और 20 में से 9 गया, कितना 11, पीछे वाले सवालों में जुड़ रहा था, यहां जोड के दे रखा है, दूफरा वाला पूछा है, आप बताए, सवाल समझने आया है कि नहीं है, नहीं है, कोई बात नहीं, द्वारा समझते हैं, रुख जाओ, एक आध है, देखो, ठालो जल का अनुपाद यहां दे रखा है, 2 और 3, 5 और पूरी प्रत्वी का दे रखा है, 1 और 2, 3, तो यह तो आधी प्रत्वी जादा हो रही है, पूरी प्रत्वी, कम हो रही है, जबके होनी, डवल चाहिए, हमारे हिसाब से, तो डवल के लिए पहले बरावर कर करना पड़ेगा, तो 2 और 3, 5 है, 5 का गुणा कर दिया इधर, और इधर 1 और 2, 3 है, 3 का कर दिया इधर, यह तो बरावर करने के लिए, लेकिन बरावर भी नहीं होगी, डवल होगी पूरी प्रत्वी, तो 1 का गुणा इधर, 2 का गुणा इधर, इधर पच्छांतर करेंगे तो घट जाएगा, ठीक है, एक सवाल और करेंगे, लाष्ट, जैसे, नहीं है, डवल क्यों करी, डवल इसलिए करी, आप बताइए, उत्री गोलार दिये है, पूरी प्रत्वी का, जो टोटल भाग होगा, और डवल होगा, कि नहीं होगा आदी से, सही है कि नहीं, देखो, ह गए, एक मानलो, राम और स्याम है, यह क्या करते हैं, भाया, कि इसकी जो इंकम है, वो 300 रुपया है, और इसकी जो इंकम है, वो 600 रुपया है, ऐसी समझ न, आप कोई कंसेप्ट समझा रहे हैं, आए, और इनकी जो खर्च हैं, वो 70 रुपया है, और 80 रुपया है, ठीक है क अब सछु है , इनकम से जयादा खर्च नहीं हो सकता हूं सकता है, लेकिन किसी की इनकम 300 ही औह तो ज़्यादा खर्च दून कर सकता है , 3010 कैसे दस कहाँ से लाइगा जो बीच में बूल लो तो छी कि है , अब आप समेज आ अगर इनका अनुपात बना ले तो एक अनुपात दो तीन सो दुनी छह सो और यहां खर्च कितना हो जाएगा साथ अनुपात आठ अब कोई यह कहे कि देखो राम की जो इंकम है एक रुप्या है और जो खर्च है वो साथ रुप्या है तो यह तो गलत है न यह संभवी ही नहीं है कोई एक रुप्या कमाता है तो साथ रुप्या खर्च कैसे कर लेगा स्याम है यहां दो रुप्या कमाता है आठ रुप्या खर्च कैसे कर लेगा तो इसका मतलब क्या है कि यह सही है ही नहीं यह कोई रियल्टी नहीं है यह सच्चा ही नहीं है ये क्या है तुलना है ये अनुपात है तो इसको reality में बदलने के लिए हम ये बात जानते हैं कि income जादा होगी खर्च कम होगा जब तक ऐसा नहीं होगा ये सवाल हो नहीं सकता क्यों नहीं हो सकता क्योंकि ये सवाल तो भी गलल लिखा हुआ है मतलग गलत नहीं उसका अनुप साथ लिखा हुआ है, क्योंकि reality में तो income जादा होनी चाहिए, ऐसे ही यहाँ पर, जो पूरी प्रतवी है, वो आधी प्रतवी से जादा होनी चाहिए, हम आप से कहें, आपका घर है, अब आदा घर बड़ा थोड़ी हो सकता है, पूरे घर से, आप बताई, घर का एक कमरा, छोटा ही तो होगा, हमका सर्ट है, सर्ट की जे बड़ी है, सर्ट छोटी है, यह क्या अजीब बात है, नहीं तो, क्योंकि जो है इससा वो छोटा होगा, तो ऐसे ही यहाँ पर, पूरी प्रतवी बड़ी होनी चाहिए, और थोड़ी बहुत भी बड़ी नहीं होनी चाहिए, कितनी होने चाहिए, डवल होने चाहिए आदेगी, तो इसलिए हमने पहले बरावर किया, तब डवल किया, ठीक है कि नी ठीक है, रियालिटी तो यही कहती है, लेकिन अनुपात क्या है, अनुपात उपर नीचे हो सकता है, क्लियर है कि नी क्लियर है, जैसे एक और बास समझात है आपको अनुपात का ही दूसरा नाम है परसेंटेज जैसे मैं आप से यह कहूं यह बताईए देखना ध्यान से जैसे मैंने यह कहा कि 20 किलास में लड़किया है वैसी समझना नॉर्मल सा है और लड़के हैं 100 यह लड़के हैं 80 अब हम यह कह सकते हैं कि कलास में जो लड़कियों की संख्या है वो 20 परसेंट है कैसे है थोड़ा सा समझेए ऐसे है कि टोटल जन संख्या कितनी हो जाएगी लड़के और लड़कियों की 100, 100 में से 20 हैं, जिसे हम 20% कहते हैं, अरे कैसे लड़कियों की % ही निकाली है, तो 20 बटे 100, गुड़ा 100, कितना आ जाएगा, 20% अब मैं आप से यह कहूँ, किये बताइए, कहीं से मालो, इस किलास में 20 लड़कियां हो रहा गई, वो 20 लड़के हो रहा गए अब लड़के कितने हो जाएंगे, 100, और लड़कियां कितनी रहेंगे, 20 की 20, अब % क्या होगा, 20, और बटे 120, गुड़ा 100, तो 20 शिक के 120, 16 शिक के 96, लगभग 16.6 आएगा, अब कोई यह कहे, कि यह कैसे हो गया, कि 16% क्यों हो गया, लड़कियां घट थोड़ी गई, तो यह रियल्टी थोड़ी है, यह तो एक अनुपात है, तुलना है, कि पहले की तुलना में लड़कियों की चमता कम हो गई, लड़कियां कम नहीं, रियल्टी यह है, 120, यह कम जादा नहीं हुआ, ऐसे ही यहां पर, रियल्टी तो यह है, कि उत्तरी गोलाद से पूरी प्रत्वी लेकिन अनुपात में ऐसा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, अनुपात तो कट जाता है, थे अनिकम कम हो गई, खर्च जादा हो गया, जबकि सच्छा ही यह थी कि इनकम जादा थी खर्च कम था, फिके कि न works, तो इसलिए अनुपात को पहले हमको जो मतलब रियल्टी में है, उसमें change करना पड़ता है इसलिए हमने सब सवालों को आप देखिए ना इन सब सवालों में यही तो concept लगाया यह तो खेर अलग था यहां भी हमने यह वगराया तो यहां पर वो कहरा था समान मातरा लेकर अब समान होना भी चाहिए तो इसलिए हमने बरावर किया यहां उसने कहा कि 5 अलग यहां कहा था यह तो बरावर ह्या ले था इह कि दो अनुपात 3 में है अब रियल्टी क्या है रियल्टी यह है कि पहले वाला 2 kg है दूसरे वाला कितना है 3 kg मतलब पहले से दूसरा 1.5 गुना है जब कि यहां नहीं हो रहा था यहां 3 हो रहा था यह चार और यह 1.5 गुना नहीं था तो हमने पहले बरावर किया फिर 1.5 गुना किया तब चोड थीď यह अब मुझे लगता है आप को यह सारे concept कि ज़िए ओगे होगे ठीक है भी यह चलिए तो आगे हम लोग कल मिलते हैं इस इस सुब घड़ी में है भी यह क्या चीज़ यह वाली जिसे ना पता हो कोई पहला दिन हो किसी का तो यह टेलीग्राम पर पहुंच जाएगी किसी को पूछ देना आस्परोस में बता देगा जिस पर मोग चली विया आगे बढ़ता हैं अँच्छ बैसे भी लगते हैं मेरे भाई यह रावड का सिंगासन है नहीं कहां बेट ओगे चट पर पहुंचे जा रहे है आगे जगे यहां तीन लोग बैठे हैं दू लोग बैठे हैं इतनी उच्छे चड़गे वाँपर एक गंटी बात है चली विया इस्टाट करते हैं आगे बात नहीं करना अब ठीक है विया चली है सच बहुत प्यार करते हैं तुम लोगों से देखी विया रेस्यू चला था अपना बहुत ज़्यादा डिटेल में करा रहे हारा हमारा हमसे तुमको देखो भई आगे एक तुम मन चला एक खाल हूँ पहले तब सुरू करा हूँगा मौ मीठा हो जाए अब बांटेंगे रुक जाओ भी अभी तुम बटने में पूरा गंटा निकल जाएगा पहकने में पता है पहकने में बहुत सरीफ इंसान कैसे जो फैक के ले लोगे पहले एक खाले पर जादा नहीं पहले चेक करने कैसी है मिठी है अब तुम्हें देंगे बात जाएं मिठी है वास्ता में यार कैसे कम बगता है केला बटवा दू सर टौफी वांट दो देखू आगे अब नहीं करो मैसे सीखो कुछ बटवाओ तुम भी ठीक है रेशियो देखू आगे अब बात नहीं दसमेंगे होगी देखो यह क्या है यह जनवाश्ट भी है आप जितना दान करेंगे धन करने से दन बढ़ता है अगर आप सो रुपे का दान करते हैं तो आपको दूसर रुपे मिलेंगे एक आदमी ने मेरी वात को नजर अन्दाज कर दिया उसका भाई साब मोवाइल खो गया ता अगले दन ठीक है फॉन को गया और एक का लड़ाई हो गया ता ब्रेक अप हो गया था अब तुम सोच लो ठीक है चली इदर देखो शलब देख लो आगे रेस्यू देखते हैं भी है तो रेस्यू की अगर बात करें मेरे भाई नहीं करो मैंसे आप तो रेस्यू की बात करें कल हम लोग रेस्यू को मिलाना सीख गए थे हैं न वहाइसे एक बरतन में दूद पनी का अनुपात इतना है दूसरे मेन proteg आ है तो यह सब सीख गये यह है कि मैं आप से यह लोकलास हो नहीं किलास है एक दिन सब्सक्राइब कोई वी एक्जाम दे सकते हैं इतना ज्यादा डेप्थ में करा आप सुचो रेशी छोटा फा टॉपिक दसमा दिन है अभी दो तीन दिन और ले जाएगा बारात तेरा चौटा दिन ले जाएगा एक एक छोटी छोटी चीज भी सब्जा रहे लड़के और लड़कियों का जो अनुपात है वो दे रखा है दो अनुपाद तीन सही है की ये सही है इससे ये पता चलना है कि जो लड़के हैं उनसे लड़कियों की संख्या जादा है और डेड़ गुना है है ना दो से तीन को डेड़ गुना कहते हैं अब हमने ये कहा कि कहीं से क्या हुआ प्रारंब में लड़के कितने थी प्रारंब में लडकियां कितनी थी बाद में लड़के कितने थे बाद में लड़कियां कितनी थी या फिर वो यह कह सकता है कि टोटल पहले कितने थे या टोटल बाद में कितने थे तो पांचे सावाल इस पर बन सकते हैं फरल बहुत है तो आराम से आपको समझाता हूँ दिखो आगया इंट्री हुई है लड़कों की, 40 लड़के बड़े हैं, अब आप बताईए किलास में कौन-कौन है, नोड नी करो इधर रवागे देखो, किलास में लड़के हैं और लड़कियां हैं, अब 40 लड़के बड़े हैं, तो किलास में जो लड़कियां वैठी हुई हैं, वो तो प गढ़ेंगे। गढ़ेंगे लेकिन इनके अलावा दूसरी चीज उतने की उतनी ही रहेगी। ठीक आ आई बाथ है कि न्योठी स not अब देखना तो यहां पर लड़के बढ़ रहें तो लड़कों के अलावा दूसरी चीज क्या है लढकीयाँ लड़कों के अलावा दूसरी चीज क्या है लड़कियां ठीक है कि नीए और तुम ताइम से आ करो निकल फे लोटाएंगे यहीं से ठीक है आजाने तो जल्दी हद उती है किसी चीज की नो क्या वजे निकलती हुँ गर से क्या वजे सवेरा होता है तुमारा ठीक देखो दर बात निए तो आप हमको यह बताईए कि जब 40 लड़के बड़े हैं तो लड़कियों की संख्याप है तो कोई फरक नहीं बड़ेगा अब लड़कियों की संख्या देखो पहले कितनी है तीन बाद में कितनी है दो अब ये तो अनुपात है अनुपात आगे पीछे हो सकता है अनुपात तो ये दिखा रहा है कि पहले लड़कियों की तागत जादे थी अब लड़के बढ़ गए तो लड़कियों की तागत हो ग किलास में लड़के और लड़कियों का अनुपात है तो इससे यह कता ही पता नहीं चलता है कि लड़के दो हैं लड़कियां दो हैं इससे यह पता चलता है कि जो लड़के हैं वो लड़कियों से दो गुने हैं बस मतलब लड़कों की संख्या जादा है ठीक है जैसे मैं आप agora 20 तो लड़के रहेंगे a písimo अभीनी रहेंगे अभम अनुपात हो गया एक अनुपात एक और पहले अनुपात क्या था 2 अनु फब और कोई यह कहेये कि सर बताओ लड़के कम हो गये क्या पहले दो थे बाद में नहीं तो यह तो अनुपात है सही है कि नहीं से है आप अनुपात से या परशेंटे से ये कभी नहीं निकाल शकते कि ये संख्या है अब कल को कोई अनुपात देखे और ये कहे ये लड़के कम कैसे हो गए दो से एक कैसे हो गए लड़के तो न बड़े न घटे फिर भी लड़के कम कैसे हो गए तो ये लड़के कम नहीं हुए, यह उनकी छमता कम हुई है, पहले लड़कियों से ज़्यादा थे, अब लड़कियों के बरावर हैं, बस इससे यह पता चलता है, अनुपात परसेंटेज, इनसे कभी रियल आंखडे नहीं पता चलते हैं, मैं को एक इसक्रिशन से आगे गाउं है, उसमें आधी बच्चे हैं, इसी को 50% कह देते हैं, तो परसेंट और रेशियों में कोई अंतर तो होता नहीं है, तो कोई यह नहीं सोचेगा, किलो सर, यह कैसे हो गया, कि 40 लड़के बड़े, तो लड़कियां कब कैसे हो गई, नहीं होई कम लड़कियां, यह तो अनुपात कम हु अब अनुपात का एक छक्कर होता है, कि इधर गुणा करोगे, तो इधर भी होगा, दोनों ही साइड होगा, यहां भी हो जाएगा, इधर गुणा किया है, तो इधर भी हो जाएगा, तीन तरो के 9 और दो तिया 6, यहां देखो, तीन दोनी 6 और दो दोनी 4, अब क्या होगा अब हुआ ये कि लड़कियां जो पहले थी उतनी ही बाद में हो गई लड़कियां पहले भी कितनी है 6 बाद में भी कितनी है 6 अब आप बताईए लड़कों की संख्या कितनी बढ़ गई पहले थी 4 अब हो गई 9 कितनी बढ़ गई 5 इस 5 unit की जो value है, वो कितने के बरावर है, 40 के बरावर, तो एक unit की value कितने के बरावर होगी, 8, अब वो आप से कुछ भी पूच ले इस सवाल में, आप सब कुछ निकाल सकते हैं, देखिए, बात यह है कि यह नया अनुपात काम करेगा कि पुराना, नया अनुपात, पुराना तो आप भूल जाएए, नया अनुपात क्या बन गया, नया बन गया, हाला कि उपर लिखा है, 4 अनुपात 6, और यहां 9 अनुपात 6, अब देखो, वो पूच ले, यह लड़के हैं, और यह हैं लड़कियां, अब वो आप से पूच ले, आप बताईए, स्टार्टिंग में लड़कों की संख्या कितनी थी, तो एक कमान है, आठ, तो चार कमान कितना हो जाएगा, आठ, चौके, बतीस, लड़कियां कितनी थी पहले, तो आठ, छेके, अरताली, बाद में लड़कियां कितनी हैं, तो आठ, छेके, अरताली, बाद में लड़के कितने हैं, तो आठ, इम बहाद तर चारों अंसर वो पूछले स्टार्टिंग में टोटल लड़के और लड़कियां कितने थे तो दस तो एक बरावर आठ दस यूनिट बरावर कितना आजाएगा असी आजाए गुड़ां कर देते हैं तो टोटल जो छात्र आ गए वो कितने आ गए असी बास समझ तीर और बाद में हो जाता है तीन अनुपाद दो अगर हम इसको परसेंटेज में बदलना चाहें तो परसेंटेज में भी बदल सकते हैं कैसे देखो मुझे को यह बताओ किलास में लड़कों का परसेंटेज कितना है परसेंटेज में बदलना तो आता है पहले भिन बनाई है कितने लड़के हैं दो इतने में से पीन में से लड़कियों में से लड़के कैसे हो सकते हैं पांच में से ठीक है कि नी ठीक है अरे यह तो गलबर हो जाएगा प्रकरती खिलाब जा रहा है कि लड़कों में से लड़कियां लड़कियों हो टोटल हम यही तो कहेंगे यह कोई होगा अंधागमी भी बता देगा नए लड़की नहीं बैठी हो यह यह तब यह पीछे कोई कहे पीछे वाली बेंच पर दफ लड़के बैठे हुए उनमें दो तो लड़किया है यह कैसी बात यह तो अजीब बात है ना ठीक है यह चुपटो ठीक है की नहीं ठीक है तो इसका मतलब ही होता है कि पूरी क्लास में जितने बैठे उसमें से इतनी लड़किया हैं उसमें से इतने लड़के हैं पूरी क्लास में तो ऐसे ही यहां पर पूरी क्लास में पांच में से दो हैं तो परसेंटेंज में लाने के क्या करते हैं सो का गुड़ा five से कट गया बीस वार बीस दुनी कितना आ जाएगा चालिस और यहाँ कितना है तीन टोटल तीन है लड़के कितने मैं से पाँच मैं से तो यहाँ लड़के हो जाएँगे कितने साट अब यह भी कह सकता है अब देखो ही चालीस लड़के पुले इस नए लड़के आ जाने से लड़के आ जाने से साथ परसेंट हो जाते हैं तो आप बताईए तो starting में कुल जंशंक्या कितनी ही हो जाते हैं, तो starting में कुल चात्र, प्रारंब में कुल चात्र, अब दिखो, ये बन गया किसका सवाल, ये बन गया % का सवाल, बस बाद खाता हम, दौरम समझाये, एक किलास में 40% लड़के हैं, 40 नए लड़के आजाने से 60% लड़के हो जाते हैं तो प्रारंब में कुल कितने चात्र है यह percentage बना दिया हमको तो paper देना है हमको को यह थोड़ी के percentage का है कि ratio का है तो इस सवाल को percentage में भी बना सकते हैं और percentage अगर यह सवाल आ जाए percentage में तो इसको ratio से भी बना सकते हैं तो पूरा math कैसे भी करिए आप इसलिए हमने यह दोनों समझा दिये वो कल को यह भी कह सकता है इसी सवाल में समझना देखो वो यह कह सकता है कि जो लड़के हैं वो लड़कियों से 50% जादा है कैसे? अरे दो से तीन कितना जादा है एक कितने पे दो पे percentage में लाने के लिए 100 का गुड़ा तो लड़कियास में यह हम आपको इसलिए समझा रहे आपका दिमाग बहु कैसे कहते है बहु मुखी भी कास हो नहीं लोग पढ़पढ़के बुड़े हो गए पचास साल अच्छ अच्छ इमने देखे हो पेट में कहते हैं पचास ही हो रहे तो खच्चर है सब अपना दिमाग नहीं लगाते पहले क्या होता था दोजास सत्रे से पहले आप पढ़ लो यहां पर बस टीचर ने पचास हवाल करा दिये अब नहीं होता अब थोड़ा बदल के आता है वो तुमारा दिमाग चेक करना चाहता है पेपर वाला आउट आप फिल्याबस कहते है जैसे तो आप आराम से चीजों को समझ दिए तो आप बताईए यहां पर वो यह भी लड़के लड़कियों से पचास परसेंट जादा है नहीं सोरी लड़कियों लड़कों से पचास परसेंट जादा है यदि चालीस नए लड़के आ जाए तो लड़कियों लड़कों से एक वटे तीन तेती सही एक वटे तीन परसेंट कम हो जाएंगी तो starting में कुलचात्र बताईए, starting में लड़के बताईए, starting में लड़कियां बताईए, ऐसे ही करेंगे उसको, आई वा समझ में कि नहीं, नहीं समझे सवाल, और इसी को तो percentage, जैसे दिखो, यहां 2 से 3 कितना ज़्यादा है, एक ज़्यादा है, कितने से ज़्यादा है, 2 से percentage मे लाने के लिए क्या करते हैं, 100 का गुणा, तो यह कितना हो जाएगा, 50%, तो यह भी तो कह सकता है, जो लड़कियां है, वो लड़कों से कितनी ज़्यादा है, 50% ज़्यादा है, 40 नए छात्रा लड़के आ जाए, तो यहां पर 1 ज़्यादा 3 पर, 1 वटे 3 गुणा, 133, 1 एक क्लास में, परसंटेज का पना नीरा, मैं सिधा अनुपात ही समझाता हूँ, एक क्लास में, लड़के और लड़कियों का जो अनुपात है, वो मनलो दे रखा है, 3 अनुपात, 4, बाद में हो जाता है, चार अनुपात, तीन, अब कब हो जाता है, यह तब हो जाता है, जब 45 लड़कियां किलास छोड़के चलींगें, 45 पीछे वाले में आई थी, यहां चलींगें, 45 लड़कियां चलींगें, तो आपको हमें यह बताना है, भाईया यह बताईए, तो प्रारंब में कितनी लड़कियां थी, प्रारंब में लड़कियां बताईए, लड़कियों की संख्या, प्रारंब में लड़कियों की संख्या, बताईए, तो प्रारंब में लड़कियों क की संख्या, बताएए पर आरब में लड़कियों की संख्या कि इतनी साथ से सिक्स्टी वाला साथ देख लेते हैं हमें भी नहीं पता अंसर, हमकोंसा अंसर याद करके आते हैं इनके बताएए पीछे अच्छा लग रहा है अच्रा आरे करें लीटेफ़ करें खिलाएएएएगएएगिंडेशन काय लिटेओ अभी हम पांटेंगे बटे नहीं पाएएगी में रहाग। में रहागो उल्ला है के तमें पताए हैं तुम्हुजए फजिए वेले होँगे भू क्य आठते हैं फिर वाहं सी ओना है अनूय तरह करेंगे फिर वो जो पिचार ballet छोटे-छोटे आ जानते हैं उर्सक्र gene ब्ार्स प्रेंहा जुडर्ध ब्लाना किसी को पिसमें से मनाय तवा आते रहते हैं बडे हो कि तो पड़े हो जगे लिए तो आजो कहीं बिटाते हैं तुमको कमक तो आजाओ इधर आएं फी सच्टी और कर देंगे बगलवाले क्लास में यहीं से क्लास पहुचाएंगे डाइस तीन सबच्चे की एक बार हम पढ़ाएंगे पंदर सबच्चे 200 रुपे महीने पर प्रेंशन का ले रहें पढ़ाते रहें देखो भी है तुम आगे आजाओ आगे जगे है भी है दोनों आजाओ है देखो जगे तो नीट बैठते जाओ नहीं आगे आजाओ और सश्टी कर देंगे अपनी बोरी चटाई संग लेके आओ पॉइंट में आ रहा है हाओ के इन पॉसीवल अच्छा बरावर करेंगे तो चाट चो के सूले तीन तरो के नो सूले में से नो गया साथ बचता है ओ माई गॉड यहां ब्यालीस कर लो करो चलो अब करो का दिक्कत है इसमें बहाद तर वाओ तुमारा तो तब भी आगया था किनका साथ आगया था इनको 21 96 वाओ सब श्यार होगे अब तो देखो अब तो अमको लगता तुम भी पडाल होगे चली इधर देखिया हाँ खोली न देखो भी यह और सामने देखो इधर देखना हो आगय कैसे करें वो यह कह रहा है क्या कह रहा है कि तीन अनुपाद चार है लड़के और लड़कियों का अनुपाद बाद में जब 42 लड़कियां चली गई यहां फे चोड़के हम जा रहे हम तो अनुपाद हो जाता है कितना चार अनुपाद तीन अब बताईए तो प्रारंब में लड़कियों की संख्या क्या होगी यह आप से पूछा है आप बताईए इस सवाल में गया कौन है लड़कियां पीछे ओए बोला करो फिर इदर उदर फोचने लग जाते हो ठीक है पल फेक्ट के मारेंगे यहीं से ठीक है देखो इस तुम बताने के कोफिस कर रहे हो कि आगे लड़कियां हैं हम लड़कियां नहीं है तुम्हें अपने परूसा नहीं है कि तुम लड़की ओप लड़का हो अद्दोती नालाएक इसान है देखो आगे बात नहीं हो जब 42 लड़कियां चली गई तो लड़कियां गई है तो आप बताएए बरावर कौन होंगे लड़के होंगे जब लड़कियां गई है तो बरावर कौन होंगे लड़के होंगे और अगर लड़के जा रहे होते तो बरावर किसको करते लड़कियों को लड़कियां आ रही होती तब भी कोई फरक नहीं पड़ता, क्योंकि लड़कियां कम हुई हैं, तो लड़के पहले हैं, तीन बाद में कितने हैं, चार, तो तीन का गुणा करिए यहां, चार का गुणा करिए यहां, अब जो गुणा इधर होगा, वो गुणा इधर भी तो होगा, जो गुणा यहां ह अगला सवाल करते हैं , जैसे यह दे दिया एक क्लास में, लास्ट रवालिश टाइप का, एक क्लास में बातनी भेया, एक चोथाई लड़कियां है, ठीक है, एक क्लास में एक चोथाई लड़कियां है, वा क्या, मुझे भी तो बनाने तो फिर पॉइंट में आता है, एक चोथाई लड़कियां है, सही है की नहीं सही है एक चौथाई लड़कियां है अब हमने आपसे कहा रुक जाओ धहर रखो पैंसर नहीं लेना 20 लड़कियां आ जाएं 20 लड़कियां आने पर आ रही है तो एक तेहाई लड़कियां हो जाती है अब हम लड़कियों से ही एक बाद पूछेंगे प्रारंब में लड़कों की संख्यां ने तो सवाल रहा चलिए हम लड़कियों से ही पूछेंगे ये बताना आगे में जुक के और दूफर नम्मर वाली बताएंगे चालोटर वही तरफ और कोई आटलि चारों के चारों कि मारेंगे जाहीं कि ने गुवर दन परवात ट्वा लिया तुमसे जो कि एक त्याही एक च१ुथा इन में कौन जाथ है एक त्याही ज्याता होता है कि कैसे सीखोगे ठीक है चलिये सिखा के ही मानेंगे तुमको लड़कियों को तुम पुलकुल तयार एकदम उंगलियों पर मैत तुम बूलगए यह मोचलात्या बूलगए वो लगनग वाली लड़की ठीक है देख वागे देख न इधर चली विया यह एक किलास है उस किलास में एक चौछाई लड़की सानक्याई किसी का अगर वीस लड़कीया और आ जायें तो लड़कियों की संख्या हो जाती है कितनी एक पिहाई ौरっと प्रारंभ में लड़कों की संख्या ग्याद करिए देखना यह लड़कियों में हमसरा आया किसी का 120 तुम्हारा 240 अच्छा चलिए इधर 300 वाव सबका लग सबका यह लगा रहा क्या करें हम देखो रेंदवक पेपकूप बरे पड़े आप बताईए एक चोथाई लड़कियां है तो इसका मतलब ही हुआ अगर चार टोटल हैं तो उसमें से लड़कियां कितनी हैं एक अगर चार टोटल हैं तो यहां लिख लेते हैं चलो अगर चार टोटल हैं तो लड़कियां उसमें से कितनी हैं एक एक चौथाई का मतलब ही तो हता है नहीं समझे एक किलास में एक चौथाई लड़कियां है तो अगर चार टोटल हैं तो उसमें से एक लड़की है ये कोई नहीं कहेगा कि चार लड़के हैं उनमें से एक लड़की है लडकों में से लडकी नहीं वो सकती न, ये गलत नहीं करना, तो आप बताएए, चार टोटल हैं, एक चौथाई का मतलब देगी, चार टोटल हैं, चार में से एक लडकी है, तो लडके कितने बचते हैं, तीर, बहुत बड़े, अब तो सब उस्यार होगे, अब देखो इधर, एक तहाई, बाद में एक तहाई, जब 20 लडकियों की हुई इंट्री, ठीक है, जब 20 लडकियों की इंट्री हुई है, तो एक तहाई, एक तहाई का मतलब होगा, कि 3 में से कितनी लडकियां हैं, एक, तो लडके कितने हो जाएंगे, 2, बोलो हाँ हैं न, 3 में से 3 लडकियां है उसमें से वह और वरी तीन छातरे हैं लड के थोड़ी होते हैं लडकों में से लड़कियां टीन छाटरे हैं छात्रों में से एक लड़कीolan Candi है तो लड़के कितने बच्चते हैं दो बच्चते अब देखना कौन किसकी entry हुई है लड़कियों की तो जब लड़कियों की entry हुई है तो बरावर किसको करेंगे लड़कियों के लावा कौन है लड़के लड़के थोड़ी बड़े होंगे तो आप बताएए लड़के यहां पर हैं दो पीछे बोला करो कम अगर तो इधर दो दो और एक तीया, तीन, अब देखना, लड़कियां दो से तीन हुई, कितनी बढ़ी, एक, अनुपात में एक, लेकिन रियल्टी में कितनी बढ़ी, बीस, तो एक बरावर बीस, हमें पूछा है, प्रारहंब में लड़कों की संख्या, प्रारहंब में, स्टार्टिंग में, लड़कों की 6 है, लड़कियों की 2 है, तो 6 unit का जो मान होगा, वो हो जाएगा, कितना, 120 girls, नहीं, boys, लड़के, आप बात को समझ पा रहे हैं, कि नहीं समझ पा रहे हैं, कर लेंगे, कि नहीं कर लेंगे, बुरकुर, यही सवाल अगर पर्षेंटेज में बनाना हो, तो इसक हम लिख सकते हैं, कितना, एक चोथाई में सोका गुणा करी, पचीस, और इसको हम लिख सकते हैं, कितना, 33, सही, एक वट्टे, 3, सही है, कि नहीं सही है, तो यह सवाल अगर पर्षेंटेज में आ जाए, तो पेपर में घवराना नहीं है, सेम ऐसी हो जाएगा, ऐसी तो हु किते हैं, लोगों की मेरिट, 60, 50 पर आ गई, इसी चक्कर में, स्वावाली सिप्ट की, और लोग यह हो कह रहा है, स्वावाली सिप्ट की, डियाई टप थी, पांच नम्मर जादे मिलेंगे, यह टप है, अब बताओ, तीन वट्टे, दो को डेर लिख दिया, तो यह कोई ट दूद और पानी, इता है, पातरी, इन सवालों में हम ऐसा भी तो कर सकते हैं, यहां देखो, पीछे चुप जाओ, अपनी पी मस सुनावा करो एक दूसरे को, दूद बात में सुनाया करो, लड़कों को करते हैं, दूद लड़कियों को करते हैं, पानी, तो यहां पर सेम आलने पर यह सारे सवाल बन जाएंगे, तो इस पर दूद पानी को भी सवाल बन सकता है, अब देखो इदर, हमने कहा कि दूद और पानी का अनुपात, दे रक्का है भाहिया, तीन अनुपात एक, इबात समझगे के, नी समझ गे, दूद आर पानी का अनुपात कितना है, तीन अनुपात एह करके देखना पड़ा पड़ से इसमें से क्या हुआ इसमें कुछ नया जादू करेंगे क्या कि दस लीटर मिस्रड निकालकर दस लीटर मिस्रड निकालकर दस लीटर पानी मिला दिया जाता है दस लीटर पानी मिला दिया जाता है जिससे दूध और पानी बरावर बरावर हो जाता है जिससे दूध और पानी बरावर बरावर हो जाता है इक्वल इस सवाल नहीं समझे, आप क्या, नहीं समझे, कोई बात नहीं, तो कुछी पुछता है, तो प्रारभ में मिस्टर बताईए, चलिए ये निकलवाते हैं, पहले हम सवाल समझाएं, रुख जा, कित था, वीस, तंत है, तुम टैंसन मलो, सब का गलता है, तुम कंसेफ्ट तो आता नहीं, तुक्का लगा रहे हैं बस, सब का सही है, अब समझ लो, हमारी बात भी, ठीक है, चलिए, अभी तक किसी का सही नहीं है, इधर दिख्यी है आप पहले, फ्रीक है, ओए, सामने देखो, जैसे आपने वो देखा है, पढाके वाला, वो घर से पढाका पानी लेके आता है, खूबसाट, तो क्या कहते हैं उसको, मटका या मालो, कट्टा, कट्टा वर के लाता है, अब उसने क्या किया, सामके बज़ गए पांच, और दस लीटर मिस्टर था, और निकल गया, मसर्ण हीत nothing, अब किसे कहते हैं, जिसमें पानी को मिसर कौन कहता है, जिसमें एक से ज्यादागा, चीज़ें मिली हूँ, उसे क्या कहते है, गडवट करके मिसर कहते है, पानी होता है, पढाके वाला उसमें आखा मिला हुता है, पानी, मिच, हींग, और दनि लिटर खाली हो गया पीगे लोग अब उस ने देखा कोई ओद लिटर पानी मिला ले अब बताईीए पहले बढ़िः था दूद अच्छा वाला दूद पानी से तीन गुना था अब क्या हो गा बरावर बरावर हो गया, दूत को कैंगontin are you, पहनी भी करें गनुलUST हो गल मिद्या है, पहनी हो गह से अंहिसे कहले है कै तो आप सही है, क्या? कोई भी बताओ करके. कितना? 30 के 20? 20 वाला 20 ना? अच्छा. 40 वाला 20 को ना? चलिए, बहिए, कोई नहीं, सबका गलत है, इदर दिखिया, कोई कर भी नहीं पाएगा, कंसेप्ट ही नहीं पता, कर कैसे पाओगे? चलिए, इदर दिखिया, आम मुझे ये बताइए, अगर ये सवाल, अगर मालो ये वाला जो सवाल है, इतना होता, समझा रहे, रुख जाओ भी, अगर ये सवाल इतना होता, तो क्या ये टप था? ऐसे सवाल तो पीछे कई करा दिये, कैसे करते फिर इसे? तो फिर इसे ऐसे क करते के दूद और पानी का औनुपात है तीन पात एक बाद में गौत पानी हो जाता बरावर बरावर का मतलब क्या होता है एक औनुपात एक बोलोगे के नहीं यह चचर कर lo tootiyetteख बंजाएगा डद डस कर पहले दूद पानी से कितने गुना है? तीन गुना है. बाद में दूद और पानी बराबर बराबर हो जाता है. तो इसका मतलब क्या है? एक अनुपात एक हो जाता है. कोई क्या एक अनुपात एक क्यों मानने हो? चचर मानो ना? तो कहा दिक्कत है चास से चार कट गया किता रह गया, एक अनुपाद, एक रह गया बात तो वही है, अब वो कह रहा है कि दस लीटर पानी मिला दिया जाता है कौन मिलाया, पानी, तो जब पानी मिलाएंगे तो बराबर कौन रहेगा बोलो फिरत तो आज भी आज कहा कहा फिरत है, मंगलवार का, मंगलवार का रडगियां कहा रहती है जेब बालाजी महराज इधार देखो, चलिये हम नहीं जा रहे हैं, सामको जाएंगे चुट्टी कर ले ठीक है, इधार देखो तो आप इधार देखने, पहले सवाल समझो, सवाल पूरा हो ना इक दो और कैसे करने की नी करने, देखो आप बताईए, तीन अनुपात एक बराबर का मतलब, एक अनुपात एक समझ में आया की नहीं आया बोलो फट आपड पीछे, आया की नहीं आया सबको आ गया, चलिए तो अब देखना ध्यान से, वो कहरा है पानी मिलाईए, तो पानी मिलाईए ना दूद तो बराबर रखिए, का करिए तीन का गुणा करिए, तीन है न उपर तो यह हो गया, तीन अनुपात तीन, अब दूद जितना पहले था उतना हो गया, पानी पहले था एक, बाद में हो गया, तीन कितना पानी मिलाया, दो, और सवाल में कितना मिलाया, दस, इस टार्टे में मिस्रड बताईए, तो तीन और एक चार मिस्रड होगा की नहीं होगा, दूद और पानी मिलाके में 60 बनता है तो चार यूनिट बरावर कितना जाएगा एक बरावर पांच चो के 20 लीट पर यह तो सवाल था यह नहीं सवाल तो कुछ इस प्रकार है 20 यह गंत है जही बता रहे थे अंग सबसे पर जागबात को कोई मतलब ना है हट जा ठीक जेवी तो लिखा है अब देखो कैसे आप बताईए अब यहां पर कंसेप्ट समझ गया आप अपने बराया आपके घर पर आ रहा है रिष्टिदार और समझो तो आपने एक बाल्टी बरके सरवत बनाया चीनी पानी का ठीक है अब आप बताईए उसमें से आप च अगर चीनी को सही से मिला निकालने पर मिस्रड उतना ही मीठा रहेगा कि कम ज्यादा होगा उतना ही रहेगा है कि नहीं अब नीचे चीनी डली है लोग बाद में चाट-चाट के खाते है उसको बहुत अलग बात है अब तम पहले ही कह दिए न मिला लिए पूरी यह अगर से लोग होते हैं सौकीन चीनी के बाद में खूप बल लेंगे दो चंबच आदा गिला दूद्ध दो चंबच चीनी और पर बाद में चाट-चाट के स्वी उखाते रहते हैं कमकत बहुत अब फित ओनी बर्भी देते हैं तोड़ी सी एक खाते हैं पर लिए खूप हो जितना मीठा पहले था, उतना ही मीठा बादमेवी रहेगा, सही है कि नी सही है, जितना मीठा सरवत पहले था, उसमें से तुम आधी बालटी पी जाओ, तब भी एक छोड़ो, एक बूत भी रहेगी ना, उसे चाट के देखो, उतनी मीठी रहेगी, जितनी पहले पहला ग्ला सबक्रन निकाला गया है, ते अनुपात उतने का उतना ही रहेगा, यह बात आपको समझ में यागए, की नीा आगी, सही की नी ह बढ़ाता है तो पानी मिला लेता है तब फिर बाद में नमक ममक मिलाता है अब पानी मिलाएंगे सरवत में तभी तो चीनी डालने के जरूत पड़ेगी अब तुम बढ़ात में जाओ भर के कटे पर रखे हुए अब लाश्ट में एक बूद बचिये लाओ चाट के देखें क इतना मीता है तो जितना पहले वाले को लग रहा होगा उतना ही बाद वाले को लगेगा अगर चीनी मिली हुई है तो और नीची चीनी तक की तली पह तब नहीं लगेगा ठीक है अब हमने क्या किया चलिए 10 लीटर मिस्टर निकाला तो अनुपात पर कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन अब हमने अकेला पानी मिलाया 10 लीटर बाटर मिलाया तो बाटर मिलाने पर दूदर पानी बरावर बरावर हो गया बरावर बरावर अभी सिखाए हैं एक अ Crtensept समझ़ा रहें, 10 liter पानी मिलाया है, ओ इधर देखना भी नहीं तो अभी 10从 10 liter पानी मिलाया है अब बताये, पानी मिलाया है तो बरावर किसको करेंगे दूद को, तो बडावर करेंगे यहा है, तो तीन कर लो भीये, कहा दिक्कत है लो, अभी तो कराई है पानी एक था, अब तीन हो गया, कितना बढ़ गया? दो, तो दो यूनिट का जो मान है, वो दस लीटर है, एक यूनिट का मान कितना? पांच, दो यूनिट का मान, तो हमें यहां का निकालना होगा, टोटल मिस्रड तो चार यूनिट बरावर कितना आजाएगा? 20 лी डटर आजाएगा, यह थोड़ी पूछा है, हमको तो प्रारंभ में पूछा है, तो यहां पर 20 लीटर है, बस इतना ही है इसका काम, यहां पर 20 लीटर है, और यह 20 लीटर तब तब था, जब 10 लीटर हम निकाल लिए, है तो स्टार्टिंग में मिस्रड कितना रहा होगा बीस और दस टीस लीटर ये सही था मौमत चला ना बीस चला रहे थे तभी हमने और दूद्ड-खल ये चला को और 6 हो ता है 570 अचल बाइस ता लिख पैर में प्र इतना ही करिये दखें अरी दूद्ड में हैs में पहले दूद्ड और पानी का अनुपारा टीन अनुपात एक ता इस बात को भूल जाएए, यहीं से करिए क्योंकि इस से मिस्रड पर कोई फरक नहीं पड़ता है तो इसको भूल जाएए 10 लीटर पानी मिला दिया जाता है मिला दिया, अनुपात बरावर बरावर 3-3 हो जाता है, 1-3 दो बड़ा यहां 10 बड़ा, 2 बरावर 10, 4 बरावर 20, अब देखिए कि यह तो तब की कहानी है जब मिस्रड निकाल लिया गया, तो 20 तब आ रहा है, तो 10 जादा और होगा, क्योंकि निकालने के बाद 20 बचा है, तो इस टार्टेंग में कितना हो जाएगा, 30 बात खत्म, आगली बात समझ हुए, मैं आपको एक और कराता हूँ, तब इसका सौट तरीक पभी तो यहां पर देखो, शुरुगा आत में कितना था, 30 यहां पर निकाले, 10 तो कितना रह गया होगा, 20 10 पानी मिलाया है, तो यह फिर 30 हो गया होगा मिस्रड उतने का उतना ही हो गया, लेकिन बिचारा, घाटे में कौन गया, दूद, निकल तो गया, लेकिन फिर आया कहीं से नहीं, यहां देखो, यहां टोटल 30 होगा, 3 और 3, 6, 1 वरावर 5 था, 6 वरावर 30, सही है की नहीं सही है, वो हम करा रहे हैं, टेंसन कहें लेते हैं, ठीक है, अभी एक एक करके बढ़ा रहे हैं, एक सवाल आप बताईए, जैसे आपको यह दे रखा है, कि 5 अनुपात दीन है, दूद और पानी का अनुपात, ठीक है भई है, अब वो यह कह रहा है, 20 लीटर मिस्रण निकाल कर, जल्दी से बताना है, 20 लीटर मिस्रण निकाल हो जाता है, दूद पानी बरावर, आप बताएए प्रारम्ब में मिस्रण, जल्दी से बताना है, प्रारम्ब में मिस्रण बताईए, कितना हो जाएगा, लडगियां जल्दी बताइए, लड़कियां बतासी लोक चलती है, तो अपी देंगे फिर सबको 2-2, कि सबका द्यान टौफी के बॉक्स पर कमकतू सबस्दान ग्यान टौब से बॉक्स ता बॉक्स सावच प्यान टौब सावच शाच शवक्स अजड़ा टौब से टौब सावच!.. सो इधर वाली लड़कियों में किसी का आगया सो चलिए देख लिजए उए इता देखो चलो अब हमें यह बताई इसको बहाड में जान दो बीफ लिटर मिसर बाद में दिखेंगे बाद में कितना हो जाता है पांच अनुपाथ तीन दूद और पानी का अनुपाथ 20 लीटर ह हैं तो दूद और पानी बरावर बरावर हो जाता है तो आप बताई पहले एक देखो एक अनुपाथ एक करेंगे लेकिन मिलाया क्या है हमने पानी तो बरावर कौन होगा दूद पानी मिला है तो बरावर कौन होगा दूद पहले दूद कितना पांच तो यहां भी पांच क और देंगे, आप बताइए, पानी 3 से हो गया, 5, पानी 3 से हो गया, 5, कितना बढ़ गया? 2, और सवाल में कितना बढ़ा है? 20 लीटर, तो 2 यूनिट की वैलू, 20 लीटर के वदावर, 1 यूनिट की वैलू, 10 लीटर के वरावर, या, पोर्टल मिसरड तो 5 और 3, 8, तो 1 यूनि जब मिस्टर हम निकाल लिए हाला कि मिस्टर निकालने पर अनुपात पर कोई फरक नहीं पड़ता है तो 20 लीटर हम मिस्टर निकाले थे भाईया तो 20 लीटर जब मिक्चर निकाले थे भाईया तो आप बताए इस्टार्टिक में कितना होगा 100 लीटर बोलो हाई न, असी से भीफ जादा होगा, जिसमें दूद और पानी का अनुपात होगा, पांच अनुपात तीन, हलाग ये पूछा नहीं जाता, फिर भी पूछले तो आम निकाल सकते हैं, कोई परक नहीं पड़ता, चलिए, अब हम आपको सिखाते हैं, इसका एक और तरीका जल्दी से करने का कैसे, देखो, आप बताईए, अभी पिछे वाला ही सवाल देखते हैं, पांच अनुपात तीन था, सवाल में, ये वाला करारे, पांच अनुपात तीन था, वो कह रहा है, बाद में बरावर बरावर हो जाता है, समझना इदर, कव जब 20 लीटर मिक्चर निकाल कर, 20 लीटर पानी मिलाया, 20 लीटर, साल तो पीछे लिखाई है, सौट में लिख रहे है, 20 लीटर पानी मिलाया, तो दूद और पानी का अनुपात बरावर, अब आप एक बात देखना ध्यान से, आप मुझे ही बताईए, सीधी सीधी बात बताईए, इसमें सवाल म हुआ, दूद का की पानी का, दूद का ही नहीं समझे, कैसी, देखते हैं, जिनको नहीं समझ में आया है, वो इधर समझता है, और कभी टेंसन नहीं, इधर देखो, पहले दूद और पानी दोनों बैठे हुए थे, अपने एक डिब्बे में, पैक, सही है की नहीं है, बोलो हाए है न, दूद और पानी दोनों पांच अनुपात, तीन के अनुपात में, आराम से घुलबल के बैठे थे, दूद वाले ने, दुकांदार ने बीफ लिटर मिस्रड को निकाला, अब इस मिस्रड को निकालने का मतलब पता है, जिसमें दूद भी निकला होगा, और पान पानी भी निकला होगा, सही है की निकला होगा, चलिए, दूद भी जा रहा है, पानी भी जा रहा है, अब दोनों विचारे चले गए, पीजे से बाने लिया, बीफ लिटर पानी और मिला दिया, अब जो दूद गया विचारा, वो तो रो रहा होगा, निकला तो दूद ही, पानी तो निकला होगा 20 लिटर में नेकास संग साते में लेकिन मिला जा दे दिया बीफ लिटर तो इह बताएए इसमें नुकसान किसका हुआ दूद खा हुआ चलिए अब सवाल देखिए तो आप बताएए लेकिन क्या कोई मिस्टर का भी नुकसान हुआ नहीं, बीज लीटर निकाले, बीज लीटर मिला दिये, दूद वाले की बल्टी हो, पाने एक लीटर अपना निकाल लिया, और फिर एक लीटर पानी मिला दिया, रत्यका उत्ताई, है की नी? तो आब बताईए, मिस्रड पर कोई फरक पड़ा कि नहीं बड़ा? वर्फुल नहीं पड़ा, तो मिस्रड जैसे जितना पहले है, उतना ही बाद में भी होगा, तो पहले कितना है? आठ, लेकिन बाद में बरावर बरावर हो जाता है, तो चार अनुपाथ, चार, अब बताई यह नुकसाम तो दूद का हुआ है, बिचारा निकला तो दूद है, तो 5 दूद पहले था 5, बात में कितना हो गया? 4. तो कितना निकला? 1. कितने पर निकला? 5. एक वट्टे 5 भाग निकला, इसी एक वट्टे 5 भाग की वैलू है, 20 लीटर मिसर निकला, तो एक वरावर अंसर आजाएगा कितना आजाएगा सो लीटर, चेज गया answer, कहां गया, चेज गया, आया समझ हैं कि, पीछवाला और कराते हैं से, देखो, पहले दूद और पानी का अनुपात है, तीन अनुपात एक, बाद में बरावर बरावर हो जाते हैं, टोटल कितना है, चार, तो दो हुआ, एक, कितने पर कम हुआ, तीन पर, तो एक तिहाई की बेलू है, सवाल में, दस लीटर निकाला गया, तो एक बरावर कितना answer आजाएगा, ठीक, यह आ गया, मुझे लग था कम समझ में आया, आ गया, आप बताएंगे कैसे नहीं, द्वारा समय थे, चेल लिए, अब मैं बता हूँ, एक कंसेप्ट की कमी है, थोड़ा सा तो महां बटक रहे हो, कंसेप्ट यह बटक रहे हो, आप मुझे यह बताएगे, समझना ध्यान से, एक, दूद वाले के पास, दूद और पानी था, मानलो 50 लीटर दूद था, और 30 लीटर पानी था, ऐसे था, सही है की पानी से है, अब हुआ क्या, हमने क्या किया, कि यह बता, यानि आप बताएए, उसके पाफ दूद ज्यादा है की पानी, दूद ज्यादा है, बोलो येस या नो, और एक दूसरा दुकांदार है, उसके पाफ 30 लीटर पानी दूद है, और पानी है 50 लीटर, अब आप क्योंकि आप जानते हैं, उसके पाफ जो मिलावट है, उसमें दूद जादा है, और आपके हिससे में भी, अगर एक लीटर लोगे, तो इसमें दूद जादा आएगा, और पानी कम आएगा, इसमें क्या है, इसमें जो मिलावट है, इसमें पानी जादा है, पानी मिला के ब एह नहीं होसकता खूब मिला ले तू पानी पानी ते या रह जाए बगवान और यह जा पानी पाफ रह नहीं दूद्दू दमाए पाफ आज़ा है एह यह की नहीं से कि जैसा उसकी टंकी में मिला होगा वैसा ही तुम्हारे हिस्से में भी आएगा मतलब जिस अनुपात में मिस्टर निकलेगा उसी अनुपात में दूद निकलेगा उसी अनुपात में पानी भी निकलेगा कैसे समझाते हैं जैसे आपने का एक कामकर भीया आदो हमें दे दे आदा कितना हुआ चालीफ लीटर अब कोई बत देखो आधा ले लोगे तो उसके पास 25 लीटर दूद रह जाएगा और 15 लीटर पानी तो मिस्टर भी आधा लिया तुमने दूद भी आधा आया और पानी भी आधा आया जिस अनुपात में मिस्टर निकालोगे उसी अनुपात में दूद निकलेगा उस रीटर पानी मिलाया, तो दूद पानी बरावर बरावर हो जाते हैं, अब आप बताओ, बीस निकाले तो बीस मिला भी थी है, ठीक है कि नी ठीक है, तो मिसर पहले आठ था, अदमे भी आठ रहना चाहिए, तो बरावर बरावर करने के लिए कितना कितना कर देंगे, चार और अब आप बताईए, दूद किस अनुपात में कम हुआ, तो दूद कम हुआ 5 से 4, कितना कम हुआ, 1, कितनी पर कम हुआ 5, कोई कैसर पानी को क्यों नहीं देख रहे आप, अरे पानी कम हुआ भी नहीं, पानी निकला थोड़ा भोगा, mixed नहीं तो निकला पानी, लेकिन अकेल ब़्यान वाहर पहले कम था बरावर में आकरा है आप बताए कितना कम हुआ अनुपात में इसी अनुपात में मिस्रड भी कमुआ होगा और यहां कह Зна información मिस्रड शांए कि हो पर्चम स्थाम्ट में कम होई फिर बीस लीटर अनुपात में जब बात चल लइए हो भिंद में तो टोटल होता है एक और परसंटेज में जब बात चल लगी हो तो टोटल होता है सो तो एक वराबर अंसर आ जाएगा कितना आ जाएगा सो लीटर बाठ ना चाहों पांच अनुपात तीन बाठ सकते हैं पहला वाला कैसे कराया देखो पहले दूद और पानी का अनुपात है तीन अनुपात एक बुद गह रहा है बाद में बराबर बराबर हो गया तोटल मिस्ट कितना है तीन और एक चार तो कितना हो जाता है दो अनुपात दो पानी तो मिला दिया अलग से सपेसली दूद को देखेंगे तो कितना एक कितने पर तीन पर तीन से ही तो ऐसे कर सकते हैं, है न, तो आपको जो तरीका अच्छा लगे, उससे करिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, एक सवाल में और कराजता हूं पठापट से, आप बताना, जैसे दूद और पानी का अनुपाद दे रखा है, पांच अनुपाद एक, मैंने कहा आप 20 लीटर निकालो भी या, और 20 लीटर पानी मिलाओ, तो आप बताईए, प्रारम्मे में मिस्रड कितना होगा, जल्दी से, बाद में दूद पानी बराबर बराबर, यही कहता है, अनुपाद भी दे सकता है, कर लेंगे आप, कितना? दूद पानी बराबर बराबर, देखो, पांच और एक कितना होता है, छे, पांच और एक कितना होता है, छे, छे को बराबर बराबर करिए, बोलो इधर देखो भी यह, पांच और एक, पीछे, करो नी, पांच और एक, 6, 6 को बरावर बरावर करिए, कितना, 3 और 3, तो दूद पहले था 5, बाद में हो गया 3, कितना कम हुआ है, 2, कितने पर कम हुआ है, 5 पर, और इसका मान जो दे रखा है, वो 20 लीटर दे रखा है, 2 से कट गया, कितने बार, 10 बार, तो एक बरावर कितना अंसरा जाएगा, 50 पर, कर लेंगे के नहीं कर लेंगे, सब की समझ में आ गया के नहीं आ गया, किसी को कोई दिक्कत, बुर्कुल नहीं, तो आगे, और ऐसे समझ में ना आया हो, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, जो रेश्यो से कराया, दोनों तरीके बता दिये, यह देखो, ओए, पीछे बात निये भी रूख जाओ. ये भी तरीका बढ़ा नहीं है. ये भी तो इतना साही है. बस भीव जोड़ना है. है कि नहीं? तो आपको जो तरीका जादा अच्छा लगाओ, उससे करिएगा, कोई जबरस्ती नहीं कि इससे करिए, कि डारेक्ट करिए दोनों ही स्वारल है. ठीक है? आग कल हम बटवा देंगे सबको ठीक है और मगा के कल वर्ण एक एक नहीं उपाएगी कित्त ही है कि एक सचोराने टब ही है और एक एक देते जाना पीछे कोई अब इसमें से बिलाओ तुम्हारा वरुसा नहीं है आर और लाओ अच्यार भीफ जाएगी तो लर्एक कल तुम कहीं हमें मोटा वाइक फाहिए पर पस्नों कहीं कोईए चाहिए बलड़कियां करीं हमें स्कूट्वी चाहिए पलाजो चाहिए हम तो बरबाद हो जाएंगे यह एक और होता है प्लाजो कला आप सीख गया हम दोती नाम जली किसी को तब बसे दें यहां हम एक काम करेंगे एक एक छोड़ो कल दो दो बटवा देंगे हम मगा देंगे खुट ठीक है इसी क्या करते हैं माई प्रॉमिस ठीक है कल बटवा देंगे दो दो इसी में और मिला के तब बटवाएंगे ऐसी बाते मत किया करो उल्टी बाते हैं हमारे दिल पर छोट लगती है का टॉपिक का नाम कहता है अब आप आराम से समझेंगे रेस्यू चलना है और पैट की अंसर की आ गई है आप अपने अपने चेक कर लियो जिने हम चेक नहीं कर पा रहे आप एक काम करेंगे मैं बता देता हूं कैसे करना है जो वहाँ दिरक्खा है वो माश्टर की दिरक्खी है माश्टर की का मतलब है कि आप पेपर फर्स्ट शिप्ट दिया है तो उसका एडाउनलोड करेंगे और second shift है तो उसका भी डाउनलूड करेंगे हाला कि हमने telegram पर दोनों paper डाल दी है उसी की वो answer की है फिर आप अपने देख लेंगे कि पहले इसका कौन सा सही है कहीं copy पर लिख लेना फिर आप अपनी match करना क्योंकि paper तो दिया नहीं है तो ऐसे चेक हो पाई उसमें थोड़ा था माता पच्ची है दस-बीस मिनट का time लगेगा ठीक है करना क्या है आपको में एक बार द्वारा बताऊं shift first के आप हो या second के आपको ए paper डाउनलूड करना है डाउनलूड कहां से करना है टेली के राम पर डाला हुआ है हमने ठीक एकल सामको ही डालती है वहां से डाउनलूड करके उसी की answer की हमने उपड़ डाली हुई है तो उसमें टिक लगा लेना फिर अपने paper में टिक लगाना है ऐसे लगेगा आप डारेक्ट नहीं मोठ है कि अपने में लगा इन लोगों सब गंत हैं जामें तो फिर गंत होंगे सब तो इस बात का बिसीश ध्यान रखना ठीक है ना सबसे पहले first paper या second sifter उसका डाउनलूड करिए फिर उसमें टिक लगाई है तब अपने में चेक करिए इसका कौन सब्सक्राइब ऐसे है चलिए फिलाल आगे है तो यह बात नहीं देखो अरे जगह बहुत है ठीक है चलिए देखना आगे तो कल हम आपको जो समझायते उसका एक बार revision करा दें दो मिनिट में फिर वहीं से आगे बढ़ना है इसलिए करा रहे है ठीक है भी है जैसे हम आपको यह समझायते कि एक कोई बरतन है उसमें दूद और पानी का अनुपाद दो अनुपाद तीन है बाकी तुम बात कह कर रहे हो एक कोई बरतन है जिसमें दूद और पानी का अनुपाद कितना है दो अनुपाद तीन बोलने से कह दिमाग यहीं रहता है अब हमने क्या किया कि 40 लीटर दूद मिलाया चालीफ लीटर दूद मिलाया, जिससे जो अनुपाद था, ठीक है भई है, अब इससे जो हुआ कि जो अनुपाद था, दूद मिलाये हैं, ठीक है कि नहीं ठीक है, तो जो अनुपाद था, वो तीन अनुपाद, दू हो गया, तो आपसे यहां पर कुछ भी पूछ सकता है, प देखो आगे, एक काम करो, इस पर जित्ती बैट जाए, अटनी बैठा लो, इस टूल है आगे, और एक कुरसी है, पैम से आया करो कल से, देखो आगे, आज की कल से बैंचे को छोड़के बैठा करेंगे आप, अब तो गाना बंद भी हो गया, इनको आगे, ये कुरसी है, ये क अलो, देखो भी आगे, चली हो, अपकी फॉन आएगा, किसी का तो तो तुम्हें गाना सुनाएंगे, बहुत अच्छा गाना लगाएंगे, ठीक है, देखो, गाना नहीं बताएंगे, सर्प्राइज है, चली भी आ, देखो आगे, अब बात ने, तो मैं आप से ये कह रहा ह कि एक बरतन में दूद और पानी का अनुपाद, दो अनुपाद, सुनो तुम भी, बढ़िया लगाओंगे, देखो, ये तुम्हारा ही है किसी का फॉन, देखो आगे, चलो, अब चुपके, आगे, समझो, एक बरतन है, जिसमें दूद और पानी का अनुपाद है, दो क्या कि है, चालीफ लीटर दूद मिलाया, जिससे अनुपाद आपस में बदल गया, दो अनुपाद, तीन की जगए, कितना हो गया, तीन अनुपाद, दो हो गया, ठीक है, अब देखना, सर अमने कल आपको सिखाया था कि, अब चुप हो जाओगे, बंद कर देखो, तुम होगी पहले जितनी ही होगी, जैसे इ отвеч in class में चाल लड्कों और आजाएं, तो लडकों की संख्या होतनी रहेगी, अगर तीन लड़के आजाएं, तो लड़के बढ़ेंगे, लड़कों की संख्या उतनी ही रहेगी, अब देखना ध्यां से, तो हम आपको सिखायेदे भी आ समय आगी जितना पानी पहले है उतना पानी बाद में भी रहेगा अब देखना ध्यान से यहां पर बरावर करने के लिए क्या करना चाहिए दो का गुढ़ा ऊपर दो तीन गुढ़ा नीचे क्योंकि हमने दूद कू मिलाया है तो बरावर क्या होगा पानी बरावर होगा तो यानि दो का गुणा जब इधर हुआ है, तो इधर भी होगा, अनुपात है भहिया, तीन का गुणा इधर हुआ है, इधर भी होगा, तो इह हो जाएगा दो दोनी चार, और इह हो जाएगा भहिया, तीन दोनी छे, और यह हो जाएगा तीन त्रोके नो, और यह हो जाएगा द 2, 3, 6, यानि यह है दूद और यह है पानी, अब देखना आप ध्यान से, दूद और पानी हो गया, यानि पानी तो परावर हो गया, अब 4 से दूद हुआ है, 9, तो 5 यूनिट बढ़ा है, अब 5 यूनिट की जो वैलू है, वो सवाल में दे रखी है, 40 लीटर मिलाया है, तो ए नहीं, आठ चोके 32, और इसका आठ चोके 48, अब इसको हमने आगे बढ़ाया, फिर हमने दूसरा सवाल इस पर ये कराया था, कि 10 लीटर मिस्रन निकालकर 10 लीटर पानी मिला दे, पहला सवाल यही कराया था, इस पर कापी सवाल कराये थे, अब, क्या हुआ? रुक जाओ, पहले समझाने ले जाकरो, टैम ऐसी ही हो जाता है, यह इनकी चेकर में, देखो, अब मैंने आप से यह कहा भीया, कि कोई बरतन है, जिसमें दूद और, आज इसमें क्या, अलग-अलग क्वानिटी वाले करने, जैस पर 10 लीटर निकाला, 5 लीटर ही मिलाया, इ 10 लीटर मिस्रण निकालकर, उसमें क्या हुआ, 10 लीटर मिस्रण निकालकर, 10 लीटर पानी मिलाया, 10 लीटर मिस्रण निकालकर, 10 लीटर पानी मिलाया, तो आप अनुपाद बाद में, तो दूद पानी बरावर बरावर हो जाता है, तो दूद पानी बरावर बरावर हो जात है कि अब बताईए प्रारंब में मिस्रड कितना था या प्रारंब में दूद कितना था या प्रारंब में पानी कितना था इन में से कुछ भी पूछा जा सकता है ठीक है अब देखना ध्यान से मैं आप से द्वारा पुछ रहूं जब हम मिस्रड निकालते हैं तो अनुपात कोई फरक पड़ता है क्या नहीं पड़ता जैसे सरवत बना लीजे आप दूद और चीनी पानी और चीनी मिला के जितना मीठा पहली बूद होगी उतनी आखरी होगी चाहे सब पीजाओ दफ लीटर निकालो बीफ लीटर निकालो उतना ही रहेगा हमने कल एक और उधार दिया से अनुपाद पर कोई फरक नहीं पड़ता है क्लियर है की नहीं क्लियर है यह बात हम कल भी आपको सिखा चुके थे अगर मिस्र निकाल जैसे पड़ाके वाला है अगर वह एकाद दो लीटर पानी खतम भी हो जाए तो ज्यादा खम मीठा खटा ज्यादा थोड़ी हो जाता है जिता पहले था होता बाद में भी था वह अलग बात है महलो तली पे नमक था या चीनी तली पे थी तो बादवाला मीठा हो जाएगा अगर लेकिन घोल सही से किया गया है तो अनुपाद पर कोई फरक नहीं पड़ेगा यह बास सब को समयशी में आगई की नहीं आगई इनको अब जल्दी बेज दो अब कल गल लेना इतने लोगों को जो दो हैगे चाच्छा लोग जल्दी बेज दो ठीक है देखो आगे यह बी तो कम बगत है यह रोज मज़ा आता है फीश्य कराने में से लिए पर लिए चुब चाप चले जागे इंपर यह मोबाईल में के यह मेरी यह मेरी यह ठीक है देखो बात नहीं बहीता समझ लो पर आगे यह नहीं टाइम से अपने आराम से आकर करा दें नहीं इन्हें भी मज़ा आता इस वीज में ठीक है देखो तो हम आपको यह समझा रहे थे भीया कि जब मिस्रन निकालते हैं तो अनुपात पर कोई फरक नहीं पड़ता ऐसे कितने लोगें जोने यह बास समझ में नहीं आई जैसे वही आ मालो अब उसमें से आप दो चार गिलाफ निकालते हो जाएगा अगर पहले जादा मीठा था तो अब भी जादा मीठा रहेगा क्योंकि जिस अनुपात में चीनी और पानी को मिलाए हो उसी अनुपात में बाद में भी रहेगा जैसे मैं आप से कहूं यह अनुपात है तीन अनुपात यह पर जब हमने 10 लीटर मिस्टर निकाला तो आप जामते हैं अनुपात पर कोई भरक नहीं पढ़ेगा अनुपात पे कोई फरेक नहीं के सवाल में क्या होगा कि यहां दफ दे दिया यहां आठ दे दिया यहां आठ दे दिया यहां द theme दिया इतना change होगा इस से जादा कुछ नहीं होगा ठीक है, अब देखना पहले मुझे यह बताएए कि इस सवाल में किसको दिक्कत है पूछ लिया करो पूछो एक-एक से पूछे है यही मत कहा करो तुम द्वारा से बताओ वादा थम से पूछ नहीं रहे है अमने वादा यह ज़्यादा पूछना भी दिक्कत दे जाता है कभी-कभी हाद होगी रिपीट कर दो रिपीट वाली बात कहा है यह बताओ न समझ में कहान candle आया, repeat का मतलब तो यह है, हमने समझाई रही है, कुछ तो समझ में आया होगा, देखो, द्वारा समझाते हैं, कुछ नहीं आया है इनको, देखो, मेरे भी यह बात में, आप मुझे यह बताईए, दूद और पानी का अनुपात है, तीन अनुपात एक, इतनी बात समझ में आ करा देते थे, किसी वेच में, ठीक है, बहुत दिटेल में करा रहे है, इस साल हम वेच भी ज्यादा नहीं पढा रहे, आप यकीनी महनें कि हर साल हम 13-13 वेच पढाते थे, 12-13, सुवेच 7-6 वेच तब, इस साल हम केवल 4 वेच पढा रहे है अभी, ज्यादा करेंगे तो ए दूद और पानी का जो अनुपात है, वो कितना है, तीन अनुपात एक, अब देखने है ध्यान से, हमने क्या किया, 10 लीटर मिसर निकाला, अब 10 लीटर मिसर निकाला, तो आम मुझे ये बताईए, क्या अनुपात पर फौन बड़ा बेकार है, बंद कर दो इसे, बहार में जान दो बच्चे को, तुम पहले अपने बच्चे को यहां देखो, ठीक है, इधर देखो, आप यहां देखना भीया, दतीन अनुपात एक, दस लीटर मिसर निकाला गया, तो आप बताईए, अनुपात पर कोई फरक पड़ेगा, क्या, नहीं पड़ेगा, दौरा समझाए कैसे, आप लाओ बरफी, बड़ी वाले पीस, और फिर जीव सिट, चाट चाट के, चाट चार के, नेक छोड़ो, जितनी अनुपात हो जाता है, बरावर बरावर जानते हैं, एक अनुपात एक हो जाना, पुई कहां, अच्छा सा, दो दो नहीं कर सकते, कर सकते, दो से दो क कितना है, तीन, तो बाद में भी कितना होगा, तीन, ठीक है भी है, अब देखो, ये भी थीन हो गया, ये भी थीन हो गया, बात नहीं, पहले पानी कितना था, एक, बाद में कितना हो गया, तीन, कितना बड़ा, दो, दो यूनिट की जो वैलू है, वो दस लीटर है, एक इसे ही है बुरकुल ठीक है ठीक है बुलो निया भी अब आप बताइए टोटल मिस्टर कितना है चार तो एक यूनिट की वैलू पांच चार यूनिट की वैलू कितनी हो जाएगी बीस लीटर अब ये बीफ लीटर तो यहां है आप ये बात अपने अंदर ही अंदर जानते है 10 लीटर निकालने के बाद तो इस्टार्टिक में कितना होगा 30 लीटर अब सब को समझ में आ गया अब भी कोई ऐसा है जिससे समझ नहीं आया हो चुप जा बैढ़े रो तुम एक तूचे कौन से बीस कैसे कैसे लोग है दो यूनिट का मान दस एक यूनिट का मान पांच ट अब आगे एक सवालों करिये कंबगतो जल्दी से देखों तूद और पानी का अनुपाद अए एक लाष्ट करिये चलिए बात नहीं दूद और पानी का अनुपाद दो अनुपाद पांच है सही है अब वह ये कह रहा है ऐ रूखना सवाल तो सेटकल लेंद नहीं बाद मं एजीरो से अरो जाएगा, रुकना एक मिट, दो पाँच दे दी हम, ठीक है, दूद और पानी का अनुपाद, ओओ यह मौनी चलाओ, ठीक है, अब यहां पर क्या करते हैं, हम, चलिए, हमने क्या किया भीया, 55 लीटर मिस्रण निकालकर, 55 लीटर मिस्रण निकालकर, पेंतालीफ लीटर दूद मिला दिया इस पर क्या मिलाया है दूद ध्यान पर देखना पेंतालीफ लीटर दूद मिलाया पानी नहीं मिलाया इस पर दूद मिलाया तो दूद और पानी बरावर बरावर हो जाता है दूद पानी देख ले ना सब लोग कल तक बताना किता किता या सी टेलीरउं पर कमेंट करना कितने लोग से जनकास सी से जाता है कितना अंसर आ गया वा अब तो इस्यार हो गया सब के सब लड़कियों में किता एक सो पचास 95 सब के लग लग आ रहे तेड़ सो तुम्हारा कितना है एक एक करके बोलो अब तुमने बोल दी अब तुम बोलो तुझे तुझे बोलने ही एक सब जासके अच्छा डेड़ सो वाओ 150, 150, डेड़ सो सब एक ही वाते हैं यह पर यहाँ आप अच्छी है synonyms देखाँ इधर देखना मौबंद कर लो आप बताईए पहले मिस्रण निकाला गया है पहले क्या निकाला गया है मिस्रण क्या मिस्रण निकालने पर अनुपात पर कोई फरक पड़ता है नहीं मिस्रण निकालने पर अनुपात पर कोई फरक नहीं पड़ता है तो अनुपात इतना ही रहेगा, दूद और पानी का, पैंतालीफ लीटर हमने क्या किया, मिसर्ड नहीं, पैंतालीफ लीटर हम दूद मिला दिये भहिया, तो दूद और पानी बरावर बरावर हो जाता है, एक अनुपात एक हो जाता है, अब बताये क्या मिलाए हैं हम, दूद बराबर कौन hoga? आए पीजे वहलो कौन हो ग共ला पानी होगा तो पानी पहले पांच है तो पानी पांच है तो भी पांच गुणा तो इदर भी पांच का टीक है अब पहले दूद था दो बाद में हो गया पांच कितना मिला लिए? तीन, तीन युनिट की वैलू 55 लीटर, एक युनिट की वैलू 15, उडा दो, ठीक है, तोटल मिस्रण यहां कितना है? साथ, तो एक बराबर पैंदर है, 15, 7 बराबर पंदर सत्ते, 105, यहां 105 लीटर है, अरे भाईया, यह तब है जब घटा दिये हैं पहले से 55 लीटर निकालने के बाद, तो 55 लीटर निकालने के बाद 105 है, तो सुरूबात में कितना होगा? 105, दूद पानी बटवाना चाहें, तो इसी अनुपात में होगा, दो अनुपात 5 चाहें, हालांकि पॉइंट में आएगा, यहां बटवाएगा नहीं, किलियर कर लेंगे की चलिये, अब सवालों को स्रंखला को चेंज करते हैं, जैसे हमने यह कहा मेरे भाया, कि दूद और पानी का अनुपात, तो अनुपात 3 है, उसने क्या किया, 20 लीटर मिस्रन निकाला, लेकिन मिलाया कम, 20 लीटर मिस्रन निकाल कर, 10 लीटर पानी मिलाया, कल सवाये थे, एक और तरीका बताये थे हम, वह बलत यहां ने, डारेक्ट बताये थे, इन सब सवालों को है न, चलिये, बीफ लीटर मिस्रन निकाल का, 10 लीटर, अब क्या, आज के सवालों में, बरावर नहीं है, बीफ लीटर निकाला है, 10 लीटर पानी मिलाया है, जिससे, दूद और पानी का अनुपात, जिससे, दूद और पानी का अनुपात, तीन उनुपात दो हो जाता है क्या हुआ बहिए उतार नहीं करो समझ में नहीं आएका हम तुमारे पविश्क लिए बता रहे हमें कोई लुक्सान नहीं है समझा करो बस पहले हम तीन दिन में करा देते ते ते रिसी हो जामेति एक कराते थे टाइप खत्म, सब करारे इस बार, कितना आ जाएगा, पिनम निवेदन है, कर जोड के, कर वद्ध, नोट नहीं करेगा कोई, भया आयक कैसे के तुम ओल लेट आओ, यहीं से बगाएंगे कल फे तुमको, अच्छ, ठीक है कल फे यहीं से बगाएंगे त को अगर लेट आए तो, पढ़ लो दो-तीन महीने, लग जाए तो कोई बढ़िया है, फिर वैसे भी नहों करी यहानी, दो-तीन साल तक, हाँ भया भया हो जाएगा, नहीं लाले पड़ेंगे फिर, ठीक, देखो, चलिए, बात नहीं भी आब, आब मुझे यह बताईए, जै निकालने पर, अनुपात पर कभी कोई भरक नहीं पड़ता है, चलिए, तो अनुपात तो इतना ही रहेगा, अब इनको कैसे समझने आएगा, दूद और पानी का अनुपात कितना है, दो अनुपात, तीन ही रहेगा, मिस्रन निकालने पर, ठीक है क्भी नहीं ठीक है, मिस् धा रहा है answer नहीं, जो हुए तो फिसागी, 17 , plausii men आ रहा है ठीक है, चालिए दीख the आद बताईये बूद और पानी का हनुपाद-दो-नौपाद 3 है ठीक है Yok मालम गल्द कहाहो रहा है क्योंकि दूद मिलाना चाहिए तब तो ये पहले से बिचारा दूद कम है और पानी और मिला दिये तो पानी मिलाएंगे तो पानी बढ़ना चाहिए नहीं यहां दूद होगा अब सही है देखे चलिए तुमको नहीं लग रहा पानी पहले सही जाता है और पानी मिला दोगे तो पानी बड़ा नहीं जाएगा ब्रावर कैसे जाएगा और लोग का अंसर आ गया सब अच्छानवे सब गंचक करें देखो ब्रावर कहां का है बिना उप्सन के लोगों के अंसर आगे तुम उप्सन की बात कर रहे हो इनको तो गलत सुलत देता तब भी अंसर आ जाता है ठीक है चलिए इदर देखें अभी मुझे लग रहा है पॉइंट में जाएगा चलो चेक कर लेंगा भी रूप जाओ पहले सवाल समझा रहे हैं पह केवल दूद मिलाया है बाफ जे ही दिक्कत कर दी अनुपात हो गया तीन अनुपात दो अनुपात हो गया तीन अनुपात दो आप बताइए क्या मिलाया है दूद मिलाया है जब हम दूद मिला रहे हैं तो बरावर क्या होगा पानी जब हम दूद मिला रहे हैं तो बरावर और क्या होगा पानी और फिछ वाई तो मॉबंद करके आते हो बुला करो हम यह समझाते रहते हैं आदू का दिमा कहीं हो रहता है क्या होगा दूद मिलाया है पानी बरावर होगा तो पानी पहले तीन है बाद में हो रहा है दो तो बरावर करने के लिए 2 को गुणा ऊपर और तीन को गुणा नीचे इधर भी तीन का गुणा होगा इधर भी तीन का गुणा होगा इधर दो का गुणा होगा इधर दो का गुणा होगा ता के रहे तुम बताओ जब दूद मिला रहे हो दूद को बरावर कैसे कर सकते हो जो चीज मिला रहे हो वो बरावर रहेगी फिर मिलाचो रही हो किलास में दफ लड़के बढ़ा रहा है तुम को लड़के बढ़ी यह नहीं रहे मुझे हम जादु बात हो बढ़ा रहे फिर भी नहीं बढ़ा रहे दूसरी चीज ब्रावर होगी जब आप दूद मिला रहे तो दूद तो बढ़ेगा पानी नहीं बढ़ने वाला तुमाई जम्में रुपया रखें कागज रखें अगर कागज रखोगे तो रुपय थोड़ी बढ़ने वाले दूसरी चीज बरावर होती है ठीक है तो आप बताएए दो दुनी चार और तीन दुनी छे और यहां तीन त्रोके यहां प्रारमे में चार और छे कितना है दस तो एक जीर चुपका दो एक यूनिट दो है तो दो यूनिट कितना हो जाएगा बीफ लीटर यहां आ गया बीफ लीटर अब यह बीफ लीटर तो तब आया है जब बीफ लीटर निकाल लिये हैं तो starting में कितना हो दाएगा 40 liter, किसी का यह था, हाँ, 40 liter, अगर कल को यह पूछ ले, starting में दूद कितना था, तो दूद और पानी का अनुपाद है, दो अनुपाद 3, 5, 5 का मान 40, 1 का मान 8, 2 का मान 16, 3 का मान 24, तो इसमें आप कुछ भी निकाल सकते हैं, लेकन यह इसका अंत हही नहीं तक नहीं है, इसमें और भी बड़िया सवाल बन जाता है, हम आपको बुर्कुल एक तरफ से आप SI किसी का यह पेपर दे सकते हैं, CHSL, CGL किसी का भी, देखो, अगर मान लो यहीं यह दे दिया, इसी सवाल में आपको यह दे दिया, ध्यान से देखना, 2 अनुपाद 3, वो 2 अनुपाद 3 है, घूद और पानी का अनुपाद 2 अनुपाद 3 है, इसी को चेंज कर रहें, कुछ मिसरन निकालकर, उसका आधा पानी मिला दिया जाता है, उसका आधा पानी, जैसे यहां दिया है ना, कुछ मिस्रन निकालकर उसका आधा दूद मिला दिया जाता है, उसका आधा दूद मिला दिया जाता है, उसकी आधी मात्रा दूद मिला दिया जाता है, नहीं समझें, पीस लीटर निकाले तो किता मिलाए, दस, पचाफ लीटर निकाले तो किता मिला 25 ऐसे है दूद आधी मात्रा उसकी आधी मात्रा दूद मिला दि आ जाता है ठीक है जिस से दूद और पानी का अणुपाद दूद और पानी kan रणोपाद तीन अनुपाद 2 हो जाता है अब मुझे एक सवाल बताएई अगर मैं यहान आपसे पूछों यह बताइए प्राहरम में मिस्रड कितना था तो क्या आप निकाल सकते हैं भूले हैं यह तो हम आपका दिमाग मजबूत कर रहे कोई बताइए निकाल सकते हैं कि नहीं कि अधर के फिल्लों कोई दूफ रखाएगा हम तो चालीस धरेंगे फिर इसमें आप भी देखिये ना अब इतना सवाल पेपर में आजाए इसमें एक बच्चा तो कह रहा होगा हम तो दफ दल्लो एक करो या पचाफ दल्लो तो आंसर भी तो अलग-अलग धल्लो फिरे ठीक है तो इस सवाल में कवी प्रारम में मिसर नहीं पूछा जा सकता है आप पूछा भी जाए तो इसका अंसर आयेगा आंकड़ अपरयापते ऐसा सवाल भी उसमें आयया था डी-आई में भी लोग Россuci के लगा दिये थे पहान 好 stark नी म becomes cur अइक बताय है लिए एप कुप अब लोगों ने C लगा दिया, किसी ने B लगा दिया, और यह कैसे हो सकता है, आपको हम एक जन्रन नौलेज की बात बता है, अगर सवाल में अनुपाद दे रखा है, कोई भी अगर सवाल में अनुपाद दे रखा है, कहीं कोई रियल मान नहीं दे रखा है, तो उसका अंसर कभी रियल मान निकल भी नहीं सकता, इसी का दूसरा मतलब होता है, परसेंटेज, अगर सवाल में परसेंटेज दे रखी है, स्रिप और स्रिप परसेंटेज, तो उसका अंसर आया था, एक क्लास में लड़के, मतलब लड़क पता नहीं, तीन अनुपात दो था, तो बताएं लड़कें की संख्या लड़कियों से कितनी जाता है, और फुड़ा वा लेंग्वेज थी, उसमें कोई डाटा ऐसा थाई नहीं, लड़के लड़कियों पता चले, तो आंकड अधूरे, फिर इसमें अंसर वही पूछा जाएगा, जो अनुपात में हो, अनुपात से अनुपात ही निकल सकता, मैं जैसे आप से कहूँ एक बात बताईए, एक बगल में किलाफ चल लगें, या किसी गाउं में एक चौथा ही बच्चे हैं, आप बता सकते हैं किते बच् परसेंटेज में यही 25 परसेंट कह सकता है, परसेंटेज और अनुपात में कोई अंतर ही नहीं, दोनों यह कई बात हैं, सौका गुणा तो परसेंटेज, सौका भाग तो अनुपात, अब इसमें क्या पूछा जाएगा, इसमें आप से यह नहीं पूछा जा सकता, प्रारं में दूदगी मात्रा बताईए आंकड़े दूरे पानी बताईए आंकड़े दूरे फिर क्या पूछा जाएगा मिस्रड का कितना भाग निकाला गया यह सवाल बनता है मिस्रड का हमने बता है न आपको अनुपाद पूरे टॉपिक में तीन सवाल इंपूडेंट है सबसे फलजल वाला जिसका हमसे चारन पाद गया रहे वह एक दो साथ गया रहे जो आएवे वाला था ठीक है जिसमें एक चौथा ही बचाता है और तीसरा सवाल भी आएगा और एक और कराएंगे चास सवाल में से एक सतर परसेंट आता है आने को तो कुछ भी आ जाता है ठीक है इनके अंसर भी आप वियाद कर सकते हैं चास सवालों के मिल जाए सीधा गोला मिस्रड का कितना भाग निकाला गया बात पल्ले नहीं पड़ी तुमको जी वाली बात नहीं पड़ी बाकी पर सवाला तो सरल है ठीक है देखो आप बताईए किलास में लड़के हैं सो और लड़कियां हैं पचास अब हम आप से कहें यह बताईए मिस्रड कितना है पूलो मिस्रड मतलब गड़ बड़ एक नहीं पूरी मिक्स करके तो मिस्रड कितना है, डेड़ सो अब किलास में से क्या हुआ दफ लड़कियां उटके चली गई अब बताया के गई हमें का दफ लड़कियां चली गई है अब आप से पूछें, बात नहीं दफ लड़कियां चली गई, आप बताये देखो, यहां मिस्रड कहना अच्छा नहीं लगेगा यहां क्या कहेंगे क्लास समयदारों की लेंग्वेज है अब दूद पानी हो, वहां को यह थोड़केगा क्लास में दूद इतना है, पानी इतना है वहां क्या कहते हैं, मिस्रड ठीक, तो यह नहीं कि मिस्रड का मतलब मिस्रड ही है यह अपने दिमाग चलाया करो, मिस्रड का मिस्रड नहीं है, अलग-अलग जगा, अलग-अलग क्लास, एक क्लास चल लिए इसका मतलब भी तो मिस्रड ही है, अब दूद पानी वो भी मिस्रड है, चीनी बूरा वो भी मिस्रड है, यह सब क्या, यह मिस्रड है, अलग-अलग तरीके से, एक सहर में 400 की आवादी है, यह आवादी क्या है, मिस्रड, आदमी हैं, बुडे वी हैं, बच्चे वी हैं, दूशरा मीनिंग क्या है मिक्चर है ना पर मिक्चर कोई कहेगा थोड़ी अब दूद पानी कोई कह यह पता कि एक किलास रखी हुई है जिसमें 10 लीटर दूद है और 5 लीटर पानी है ऐसे थोड़ी वहां कहते हैं मिस्टर तो किलास का कितना भाग लड़कियां चली गई यह पूछा है कितना भाग लड़कियां चली गई बताईये कोई ही बताईये चुट चुटी बातें पूछते रहते हैं कापी पेंट चलेगा इसके लिए ख गई मौक के कोई सवाल है जो पूछा है एक वट्टे पंदर बुर्कुर्ट सिंपल जो लड़कियों कोई दिमाख ही नी चलता है कॉपी पे नी चलता है देखो आप बताईए पोर्टल मिस्टर कितना है देड़ सो उसमें से लड़किया कितनी गई है दस तो कितनी गई है एक वट्टे पंदर है इसी में सौका गुणा कर दो तो कहा बन गया परसेंटेज अब यह इसे कहते है भाग भाग को इंग्लिस में कहते है हिस्सा मतलब रेस यू एक ही तो बात है आदा हिस्सा ठीक है कि नी चाहिए बई यह बात की बात है एक वट्टे पंदर है कि नी कि लिए आप बताइए एक वट्टे पंदर है क्या है हिस्सा कभी ऐसे नहीं होता कोई कह रहा था दस यह मतलब संख्या थी हिस्सा रेस्यो भिन यह सब एक ही बात है एक व्यक्ठी का पता है तो महें उसका एक चौत्ही भाग हो गया तो एक चोताई क्या है हिस्सा या भाग या इसी को तो सब कुछ कहते हैं रेशियो तो यहां समझ गए आप टोर्टल में से कितनी गई उसी को रेशियो कहते हैं अगर पूछे कितनी रहे गई तो पंद्रे में से एक चली गई 14 बट्टे 15 मतलब डेर सो में से 140 रहे गई बात ह कोई है ऐसी सवाल है यहां आप से यह पूछा गया है मिस्रड का कितना भाग निकाला गया तो मिस्रड और बट्टे में कितना ऊपर कितना निकाला गया वश्य पूछा है चली हम आपको कराते हैं देखो कुछ मिस्रड निकाला गया अब आप बताईए देखो हम पहले आप आपको पूरा डिटेल में समझाते हैं, तो अनुपाद तीन है, दूद और पानी का अनुपाद, भाहिया हमें नहीं पता कितना निकाला गया, का लेना देना हमको, अपनी मरजी से कुछ भी मानलो आप, अब देखो, आंसर पर तो कोई फरक पढ़ना ही नहीं, रेशियो ही त पूछा कितना भाग निकाला गया, दो मानो, चार मानो, दस मानो, एक मानो, तीन मानो, अब संख्या ऐसी मानो, तेड़, अब देड़ का आधा कितना होता है, तेड़ का आधा तीन, वाव, तेड़ का आधा तीन, तेड़ का डेड़ का डवल तीन होता है, तेड़ का आधा निकाला हमें नहीं पता कितना निकाला बाद में देख लेंगे चलो चोड़ो स Почему ऐसे की निelकिन यह पता है जितना निकाला है उसका आधा ही दूद मिलाए है अब तुम यहां कोई मालो साड़े साथ, अब आधा ही नहीं कर पाओगे, फफ जाओगे ना, पेपर ने सरल दिया सवाल, आपने उसको टप कर दिया, क्लिर है कि नी क्लिर है, बोलो यस या नो, ठीक है क्लिर है, देखो भी या, तो आप हमें यह बताईए, क्लिर है कि नी क्ल निकाल लिया, अब देखना ध्यान से, जितना निकाला गया तो बात अनुपात पे दर कोई फरक पढ़ना ही नहीं, Mr. निकाला गया है, तो बाद में कितना हो जाएगा, तीन अनुपात दो, सही है कि नहीं सही है, इतनी बाद सब को समझ में आ गई कि नहीं आ अगई, आब आप बताईए बाद में कितना रह गया तीन अनुपाद जब हमने कुछ कितना दूध मिलाया है दूध चलिए अब देखना सरल तरीका क्या हो सकता है क्या मिलाया है दूध मिलाया है ठीक है कि नी ठीक है बोलो हाँ है न देखना ध्यान से अब आप बताईए कुछ हमने क्या म तीन बाद में कितना है, दो, दो का गुणा उपर और तीन का गुणा निच, नहीं समझे, अले दूद मिलाया है, बरावर कौन होगा, पानी होगा, दूद मिलाया है, बरावर कौन होगा, पानी होगा, तो अब देखना, जो गुणा इधर हुआ है, वो इधर भी होगा, जो डोधिया। 6 3 दोनी 6 आप बताये, दूद को कितना मिलाया गया। पांच जब पांच dragons два नखर तो मिस्र सै निकाला कितना गया होगा इससे आधा था ताना ये इसका आधा दूद था तो इससे ॥न नहीं हो जायेका तो 10 अब यहा ले स्थर कितना है तो स्टार्टिंग में कितना होगा बोला दस निकाल के तब तब 20 होगा अब वो पूछना चाहता है कितना भाग तो 20 में से 10 निकाला गया है तो अंसर कितना आ जाएगा एक वट्टे दो आगी बास समझना है कि नहीं आगे चलिए एक सवाल आप करके दिखाएंगे फिर हम ल लुका दिक्कत है तीन अनुपात एक कुछ मिस्रण निकालकर बरावर है इस वार कुछ मिस्रण निकालकर उतना ही पानी उतना ही पानी मिला दिया जिससे दूद पानी बरावर ठीक है तो कितना भाग निकाला गया बताओ मिस्रण का कितना भाग निकाला वही है झाल झाल आया कुछ ही? कितना आ गया? अरे तुम तो टक गे सब के सब? बताएं भी यह? कितना आ गया? अरे ती दिल लगेगी? बोलो भी यह? देखो, अरे तुम तो फस गई? एक वट्टे, इसका अंसर आएगा? एक वट्टे तीन भी यह का सही था? किनका था? अहा है अब तो समने कई? ठीक है? देखो चलिए, इदर देखना कैसे? ओए, अब बात नहीं देखो आगे आम मुझे यह बताईए पहले दूद और पानी का अनुपाद कितना है? ओए, आगे तीन अनुपाद, इससे बात में दिखेंगे, कौन पहले देखता है इसको? ठीक है कि ठीक है? एक मिट्ट रूगना एक स्पाइल बेज नहीं है, बस अरे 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 अरेजेंट है? परिशान मत कर दिया करो, है तोबाव ठीक है? देखो आगे एंविया? चलिए, ओए इधर देखो, क्लियर है? आईए, स्टार्ट करते हैं ओए, आगे बते मॉप होट देंगे काब काई गुंगरा जानते हो, इसी से उचरता है, यू मार उमार के ठीक है? ठीक है? ठीक है, खड़े होके दिखाओ, चला ठीक है, देखो भी पात्य है ठीक है, ठीक है, ठीक है ठीक है, देखना ध्यान से, मेरे भी या, इधर ओए, पिछे, यह तो तुम उपर वैटते हो, पर बत्ते आते हो अलो, नीचे वैटना करो गल्फे ठीक है? देखो इधर देखना? अब चुप जाओ यार, देखो भी या, तीन अनुपात एक, ध्यान से देखना भी या, तीन अनुपात एक, सही है के नहीं सही है? अब हमने पतानी कितना निकाला, यह बात में देख लेंगे, छोड़ो, का मतलब दुनिया दारी है? लेकिन हम यह बात तो कि जब मिसर निकाला जाता है, तो अनुपात पर कोई फरक नहीं पड़ता है, तो अनुपात तो तीन अनुपात एक ही रहेगा, भोलो हाँ यह न, जब मिसर निकाला जाता है, तो अनुपात पर कोई फरक नहीं पड़ता, तो अनुपात तो तीन अनुपात एक ही रहेगा, जैसे ही उतना ही पानी मिलाया बस दूद पानी हो गया बरावर तो आप बताईए दूद और पानी बरावर हो गया यानि एक अनुपात ए परावर कहें उल्टा थोड़ी कहें एक अनुपात तीन चिल ला रहे हो अब आप बताना जब हम पानी मिलाए हैं तो बरावर किसको कर अब बताने मितु बरावर करेंगे तो कि प्हले कितना है थी कुर्ण। अब जा गुमा के TÏन बना दो कि बनेगा, अब देखे एक से तीन हुआ है, एक से तीन हुआ है, कितना बढ़ा है, दो, अगर दो पानी बढ़ा है, तो उतना ही पानी, बरावर, कुछ मिस्टर निकाल कर उतना ही पानी, तो यहां से निकला भी कितना होगा, दो, पीछे वाले में आधा पोना था, इसमें ही नहीं ऐसा, अब देख यहां, खांस ही, होजाती ही, चल्लाते है, अब यहां पुरारणष में मस्रड कितना है? चार अभ यहां चार है जब दो लीटर निकाल लिέ तो इस टाईटिंग में रहती है कितना होगा? जो कल आये थे बोलो, जो कल नहीं आये थे उनको दिक्कत होगा, क्योंकि कल जो कंसेप्ट समझाया था उसी से होगा, देखो, आप बताएए, जितना मिस्रड निकाला गया, उतना पानी मिलाया गया, तो पहले और बाद में मिस्रड तो बरावर ही होगा, नहीं समझे, घर पे एक गिलास दूद रखा था, तुमने देखा गर पे कोई नहीं है, दो हूट माल लिये, और तुमने उतना ही पानी मिला दिया, दो हूट, बताएए गिलास पहले भी फुलवरा था, अब भी फुलवरा है, मिस्रड पे कोई फरक नहीं पड़ा, तो पहले दूद और पानी क के दोन था, तेन अनुपात एक, आप बताएए टोटल मिस्रड कितना है, चार, बाद में बरावर बरावर हो जाता है, चार को बरावर बरावर बढ़ाएगे कितना, दो अनुपात, दो कल हम सिखाये थे, लॉस किसका हुआ, दूद, पाणी तो अलग से मिला दिये न कितना कम हुआ एक कितने से कम हुआ तीन यह यह अंसर है यह उनके समझे में आएगा जो कल आए थे कल यह वाला टाइप समझाए था पहले दूदर पानी का अनुपाद कितना है तीन अनुपाद एक तो जालावाई कूँ बड़ा दुखी करते हो तुम देखो इदर पहले कि दूदर पानी का अनुपाद कितना है तीन इतना समझो लो द्वारा बस खुफ हो दूआ है हमारा क्या है टेखो हम दो दूआरा बता देंगे तीन अनुपाद एक है पहले यहाँ पर कुछ मिसर्ण निकाला गया है हमको देखो, पहले मान लोगे दिक्कत होगा, इसलिए बात में मानेंगे, अब वो कह रहा है, जितना निकाला गया, उतना ही पानी मिलाया गया, ठीक है कि ठीक है, अब जितना निकाला गया, उतना ही पानी मिलाया गया, तो दूद और पानी हो गया, बरावर बरावर, लेकिन मिलाया क्या है पानी, तो बरावर कौन होगा दूद, तो दूद पहले कितना है तीन, तो अब भी कितना हो जाएगा तीन, और यहां भी कितना हो जाएगा, गुणा तो दौनों ही तरफ होगा, बोंत चनों पीछे, यह बेंच मत माला कुरुती, प्स, रहागे पागल, ठीक है चलिया नहीं सच बतारे आप अगर बोलते रहेंगे तो चीज सही से समझ में आती रहेंगा मैं जिम्जिवों के साफ यही समझने यह उनका दिमाग उनके बस में नहीं है चांड लड़के हो चांड लडकी हो हम यहा पढ़ा रहें उनका दिमाग एक तो जाला तरकी तो बाते होती है इसमें से 40% ऐसे होंगे उनकी रोज रड़ाई होती होगी फिर रोज आज कैसे क्या बात करनी है कैसे सही होना है मामला इसी बात में पूरा दिन निकड़ जाता है वसी कहा है ठीक है देखो तो आप हमको यह बताईए इधर देखना भया वो खुसी रही नहीं सकते जीवन में इधर देखो तो तीन बताएंगे बात में तो तीन से तीन क्लियर है की नहीं क्लियर है तो एक से तीन हुआ एक से तीन हुआ पानी कितना बड़ा दो बड़ा दो यूनिट की जो वैलू है के बरावर है ?देखो, sorry. यह कुछ दिय इया ही नहीं के बरावर कहां से है ? तीन, दो मिदाया है, ठीक है, और मस्रड कितना है ? चार अब दो मिलाया है, तो दो निकाला भी होगा, बरावर दिया हुआर्जग है ? तो मिस्रड कितना होगा ? चार बादम बचा है, छे, तो छे में से दू निकाला गया, तब भिन पूछी है, भाग, एक वटे, तीन, सब को समझ में आ गया की नहीं आ गया, कर लेंगे की नहीं कर लेंगे, चलिए, तो आगे हम लोग कल मिलेंगे, जिन्हें यह नहीं पता हो, सीट तुमारे मोबाइल प सिर्वाचा वर्दियम कल मिलेंगी कह दिये, क्या है, रेसियो भी है, कह तारीक है, 11 के 12 है, एक, अच्छा अच्छा समझ गये, नहीं था, कल पक्काप, आपको कल तीन तीन चच्छा भी, ओ, जल्दी निकलो, एह विया, तर नहीं है, देखो, और ये बहुतो राच्छा से, ये पहले पेज पर लिख लिए, आपका अविस्स में कुछ नहीं हो सकता, जो यहां थूखते हैं, तीन चा जो यहां पर, आप यह सूचिए, जहां इतना तो रहम करो, जहां आप पढ़ रहे हैं, वहां तो कम से कम मत थ करते हैं, वही हैं आप, अब दूसरा जनम हुआ है तुमारा, तो इस बात का विसेश ध्यान रख के आप, यह पताओ, इन से क्या, क्या उम्मीद की जाए, जो यह नहीं सोचते के पढ़ने जा रहे हैं, वहीं पर हम थूख रहे हैं, जो यह हैं इदर, तुम आई तरफ नह नहीं अब, तो मेरे भया बात नहीं अब, देखों, जैसे मांग लो, कोई एक व्यक्ति है, ठीक है की नहीं ठीक है, कल कितना हो गया था दिखाना, वो कल कितना हो गया था बताना भठापट से, अच्छे जैसे कुछ निकाला जा रहा है, ज्यादे मिलाया जा रहा है, वही बैठ जाओ, यहीं बैठ जाओ, कोई देखा देंगे, एक एक किसी पर बैठ जाओ, चचर आ जाते हैं, आ रहा हैं से, बढ़भा देंगे, अगर सितंबर आ गया, पंक किया करोगे अप, देखों भी यह, एक छोटा सवाल बताईए, तो आगे बढ़ते हैं, बात नहीं अब, सवाल ही है, 300 रुप्या है, इनको PQR में बढ़ता है, ठीक है भी है, Q को P से 30 रुप्या अधिक, Q को P से 30 रुप्या अधिक, ठीक है, तो इनके हिस्सों का अनुपाद बताईए, यानि PQR का अनुपाद बूछा है, द्वारा बताईए, ठीक है, शवाल, 300 रुपए को PQR में बाटना है, Q की रासी P से 30 रुप्या अधिक, और R की रासी Q से 60 रुप्या अधिक, कितना, किन का अधिक होती रुपाद बाटना, लटकों को, अनुपाद ऐसी होता है, तेरह, दस, साथ, और बताईए, साथ, दस, तेरह, सबका अगलेत, चलिए, इनका सही था, किनका इधर था, दो, तीन, पांच, बेब कूप है, लडकों को दिवाँ खटा रहा है, देखो, चलिए, अब बात नहीं करना, आगे देखना कैसे, समझेए आप आगे, अब बताईए, जैसे मैं आपसे ये कहूँ, कि तीन व्यक्ति हैं, P, Q, R, P, Q, R, सही है कि नहीं सही है, पुरकुल, तीन व्यक्ति हैं, कौन-कौन है, P, Q, और R, इनमें आगे, का लिखने ही तुम, अब मन लिखो, अंसर आया नहीं, फिर भी लिखने में लगने हो, P, Q, R, अब वो यूं कह रहा है कि Q को P से 30 रुपया जादा मिला है, किन को, Q को, P से 30 रुपया जादा मिला है, अगर भी या, P को X रुपया मिला है, तो Q को कितना जादा हो जाएगा, 30 रुपया जादा, तो कितना हो जाएगा, X प्लस 30, आप बताएगे, इतनी बास सब को समझे में आ गई कि नहीं आ गई, Q को P से 30 रुपया जाद है Q को P से 30 रुपया जाद है तो Q को X प्लस 30 हो गया R को Q से 60 रुपया अधिक यानि यह तो सीधा सवाल है R को Q से भी 60 रुपया अधिक यानि जो R है इसको Q से भी 60 रुपया अधिक तो आप मुझे यह बताइए इससे भी 60 रुपया अधिक, इसके कितने हो जाएंगे? X plus 90 है, बोलो yes या no, इससे भी 60 रुपया अधिक, अब देखना, तीनों का जो टोटल दे रखा है, इसका और इसका और इसका, तीनों को जो टोटल दे रखा है, उग 300 रुपया बंटा गया है, इन तीनों का योग 300 के बरावर है, ये हिस्सा है P का, ये हिस्सा है Q का, और ये हिस्सा है किसका? R का, अब देखना, बरावर 300, ये कितना हो जाएगा? 3X और 90 है, और 30 है 120, 120 अधर गया, कितना हो जाएगा? 180, 80, x बराबर कितना आ जाएगा 60, x का मान उठाके रख दीजिए आपए, तो पहले का इसा आ जाएगा 60, 60 हो 30, 90 है, और 30 रे का 60 और 90 है, 1.500, इनका अनुपात पूछा है, रुपे पूछे होते, पूछ लेता, q का मान बताईए, तो 90 है, r का मान बताईए, 150, p का बताईए, त 30 या 90 है, 32, 60 और 35, 1.500, लड़की में एक का सही था, बाकि किसी का सबका अभिकार था, अब तो कहरें, सबका सही आई जाएगा, उसमें है क्या सवाल में, ऐसी पूछ लिए, अगला सवाल दिखते हैं, अगला सवाल ये कह, एक और ऐसा देते हैं, 53 रुपे को बांटना है थोटा सही है, वस यही समझाना है कैलकुलिशन, 53 रुपे को बांटना है, A, B, C में, ठीक है भी है, A की रासी, A को B से, 7 रुपया अधिक, 7 रुपया अधिक, आप कैसे डिवाइड करते हैं, यह देखना है वस, P को C से, P को C से, 8 रुपया अधिक, तो बताईए, हिस्सों का अनुपाद, बताईए भड़ापट, तो इनके हिस्सों का अनुपाद बताईए, भड़ापट से बता देजिए, 26 गंत है, इस बाद तुमारा गलत है, पीछे से यह लड़कों का, गलत है भई है, 7, 14, 22, गलत है, तुम नहीं देखो, P को C से, 8 रुपया देखे, तुमारे C को सबसे ज़्यादा है मिलना है, भईया आगे जगह है, जहाँ दो-तीन लोग बैठें, वहाँ बैठता हूँ, 25, 18, 10, मंडे तक कर देंगे, मंडे को, जो मैथ वाले बच्चे, उनको अलग कर देंगे, साड़े सास से दस, साड़े सास से नौ, तो आप दो-तीन दिन की दिक्कत हो रहे, आज ब्रसपत सबकूर सहींचा दो दिन की, तब तक रेशियू पूरा करा देंगे, 25, 18, 10, आगया? नहीं आया? आगया सबका? नहीं आया? कोई बात नहीं, टेंसन नहीं लेने का, इधर किसी का नहीं आया? देखो, चलिए, आगय देख लीजे, कैसे करना है? सामने दिखो, अब बात नहीं, देखो भी, कितने लोग हैं? तीन, A, B और C, भूली यह से नौ, कितने लोग हैं? तीन, A, B और C, अई पीछे बोलते क्यों नौ, काम बटक गए हो, कितने लोग हैं? तीन, इधर, इधर का चला है, इधर चला है, अखला है, तभी तो कहते हैं, बुला करो, दिमाग ही रहे, तुम इधर दर बटक जाते हो, ठीक हैं? तो कितने लोग हैं? A, B और C, वो यह कह रहा है, A को B से 7 रुपया अधिक, आप बताए कि कि को अधिक है? B को ठूझा को मूमार का भी एडि, A को अधिक है, किससे अधिक है? B से, यानि किसको अधिक है? A को से या देखे B से, फिर अंसर नहीं आता, उल्टे फीदे फोचते रहते हो, चले कहां फे दिवाग, गंदे-गंदे पे 4 दिवाग में चलते रहते हैं, ठीक है, देखो, A को B से 7 रुपया दिक, तो आप देखना, A को B से 7 रुपया दिक, किसको जादा है, A को, किससे जादा है, B से, तो B का हम माल लिए X, तो इसका हो जाएगा X प्लस 7, अब वो कह रहा है, B को C से भी 8 रुपया दिक मिले हैं, जो B है, उसको C से 8 रुपया दिक है, तो किन के जादा है B और C में, बोलो बोलो, किसके जादा है, B के, बोला करो, ऐसे जादा है, किससे जादा है, C से, त तो इससे भी 8 रुपया कम हो गए, तभी तो इसके 8 रुपया जादा हुए B के, A के B से 7 रुपया देखें, A के B से 7 रुपया देखें, और B के C से 8 रुपया देखें, तो इसके कम हो गए, अब देखना A का हिस्सा हो गया यह B का हिस्सा हो गया, C का हो गया अब तो सरा लोग है, बस यही तो मैं था सवाल में, और इनका मान दे रखा है 53 बराबर तो X, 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 3X, 7 में से 8 गया, माइनस का X बराबर में एक आएगा, अरे यहिस समझे, 7 में से 8 गया, माइनस का 1, और माइनस के 1 को पच्छांतर करेंगे, इधर जाके काय का हो जाएगा पलस का, ट्रेपन और ये कितना होता है चववन, चववन को 3 से काट ये कितने बार, 18 होगा, तो X परावर कितना आ जाएगा, 18 अब आप से क्या पूचा है, अनुपाद पूचा है तो X परावर 18 यहां रखिए, 18 और 7 25, 18 बी का और C का 18 में से 8 गया 10, किसी से कटना तो ही नहीं बात कहता है, यही आपका अंसर है सीखे की नहीं सीखे सब को समझ में आ गया, चलिए टाइम बरवाद होता है, यह पहली बार में कहां जाते हो तो आप क्या चांते हैं, हम दूफरी बार मना करना सीखे लें बात सीखो द्वारा तभी तो कहते हैं, इधर ही धिहां रखा करो इधर अधर बटक जाते हैं, फिर सवाल चला जाता है देख वागे, सबसे पहले कह रहा है, A को B से 7 रुपया देख मिलें, किसको ज़्यादा मिलें, A को किससे मिलें, B से तो B का X माल ली है, इसके 7 रुपया देख, अब वो कह रहा है, B को C से 8 रुपया देख मिलें, किनको ज़्यादा मिलें B को किसे मिलें C से तो C के आट रुपय कम हो गए आगे का तो समझी के हो गया ठीक है चलिए अब मैं आपको नया टाइप समझाता हूं जादनी कल तक खतम हो जाएगा कल्या पर समय रेशियो काफी दिन हो गया चौदे तेरे मी किला से इसको चलते हैं पंदे दिन में हो पाएगा देखो मानलो साल चल लेए है 2021 ठीक है इससे पहले चल लेए थी 2020 अब समझो आगे हाँ बत्याओ नहीं आगे बैठके ठीक है 2020 चल लेए थी पिछली बार अब 2020 में कोरोना था तो किसी वेक्ति की जो इंकम थी मानलो वो इंकम थी भी आप कुछ भी मानलेते का टें पांच हजार रुपया ठीक है अब क्या होगा 2020 में आपको पता है तनखा नहीं बड़ी थी लोगों की 2021 में बड़ी है जुलाई से तो अब हुआ क्या कि 2020 और 21 की यो तनखा का अनुपात है वो किस रेशियो में बढ़ा है वो बढ़ा है दो अनुपात तीन में तो आप बत अनुपाती की तनखा 2021 में कितनी होगी साड़े साथ है यह तो बहुत आसान है अगर मानलो हम यहां कर दें भी यहां चास से पांच अब कोई बता सकता है कि इसका अंतलब तुक्का लगाये थे तब शेससा पच्चीस रुपया कि वारेससा पचास रुपया शेहजार दोसो पचास आप इसका कंसेप्ट समझे कैसे होगा देखिये कुछ नहीं आता जाता इधर देखो एक आद बोल भी रहा बाकी तो बता ही नहीं चला का देख रहे देखो हम मुझे यह बताईए इधर दीखना तंखा ऐसे तो बढ़ती है इसी चीज को यह भी तो कह सकता है दो से तीन हुआ मतलब पचास परसेंट बढ़ गया बोलो हाई है न किसी वेक्ति की तंखा पचास परसेंट बढ़ गई तो यह तो आसान हो जाएगा कैसे दो से तीन हुई कितनी बढ़ी एक कितने बढ़ी है दो उपए और परसेंटेज में लाने के लिए क्या करते हैं सो का गुड़ा बस कि कैसे कैसे समझाएं तुमको तब सीखोंगे आप ठीक है जरूरी इननल पॉलिस पेनल से वह भी घर पर करके आओ आराम से ठीक है देखो अधर बात ने तो आप इदर समझीए आप देखो दिया हम से इन सबका दिमांग दर दर चलता है पहले ही बता दिये ठीक है देखो अगलेज़ फिर पेटके पिश्लि वह पड़ए हैं जा याद नहीं है क्या पड़ाए था हम सिखा रहे हैं तो हम सीखी नहीं रहे देखो तो आप बताईगे कितना बढ़ा एक बढ़ा कितने पढ़ा दो पर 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 सेंटेज में लाने के लिए सो का गुणा 50% भी कह सकता है लेकिन बात यह नहीं है बात यहां पर यह दो से तीन हुआ तो इसकी तनखा बढ़ कितनी गई तो इसका तरीका यह होता है जैसे हमको 2021 की चाहिए यह हम आपको पहले भी सिखा चुके है 2021 की चाहिए तो यह उपर आएगा और यह जाएगा बटे में बोलो हाँ यह न तो यहां पर कहने का मतलब यह हुआ कि 2020 से 2021 में जो तनखा हो गई वो डेड़ गुना हो गई तीन बटे दो गुना तो पहले थी 5000, 5000 का तीन बटे दो गुना यानि काटा पी टिकल लेंगे आप कट गया पचीस बार पचीस तीया 75 कितना अंसराय दाएगा पचातर सो चलिए आप एक और बात बताईए हमको किसी की व्यक्ति की जो इंकम है वो 2021 में 15,000 रुपया है 15 नहीं लिखते हैं 18,000 रुपया है सही है और उसकी जो तनखा बढ़ी है वो 2020 में और 21 में चार अनुपाद पांच में बढ़ी है तो आप बताईए उसकी तनखा 2020 में कितनी होगी उल्टा पूछे हैं पिछले साल का तनखा बढ़ जाए तुमारी तुम निकाली नहीं पाऊगे कितनी 22,500 बहुत बढ़े हम सब उस्यार हो गए हम तो हमें लगता है तुम पुछरी कर सकते हो अब तो दुनिया को आग लगा सकते हो तेरा जाद 600 25,500 14,400 कितने अंजर आ रहे हैं बढ़ी है क्या कहें तुमसे क्या न कहें अबब जो कहें वो कम है पिता पाइफ यार पांसो चली है अधर दिखो अब मोबंद करके आगे अधर आगे जिन लोगों का 22,500 आ रहा है उनका अंजर बुर्कुल सही है लेकिन आप अपने दिमाग पर थोड़ा सा जोर डाली अगर है थोड़ा वह तो कैसे 2020 ये बताएए 2020 में तनका जादा है कि 2021 में 2021 में यानि इसका मतलब यह हुआ कि 2020 में तनका है वो कैसी है है कम है और अब अमोवन कर लो तो 2021 में 18,000 है तो 2020 में 18,000 से कम होगी कि जादा इसी दिन के लिए दी भगवान भी फोचते होंगे हम गलत किये हम से क्या भूल हुई हद दूती है बताओ ये थोड़ा बहुत भी दिमांग नहीं चलाते है आप बास पीछे वाले में का किया था तीन वट्टे दू बाफ कर दो चार वट पांच वट्टे चार देखो यहांपर क्या होगा यहां हमें किसका पूछा है दो हजार बीस का किसका पूछा है पीछे आप एसका पूछा है दो से बस मौबंद्र जाओ मनलो किसी व्यक्ति की 2021 में तनखा है कुछ भी मन लेते हैं भाई आप चलो 2500 ठीक है जित अब बता चलो छोड़ो का दिक्कत है 2500 अब आपसे पूछा है 2021 में क्या होगी यदि उसकी तनखा दो अनुपाद 3 मतलब 3 अनुपाद 4 कुछ न देखे उसने दे दिया यदि उसकी तनखा पिछले वर्सकी तुल्ना में कैसे दिया है इस बाद थोड़ा से चैन करते हैं पिछले वर्सकी तुल्ना में है भीया सवा गुना बढ़िये मौबंद कर लिया कर उपड़ लिया करू मन से सवा गुना बढ़िये तो आप बताईए 2020 की तनखा क्या होगी चुपचा पढ़ा कर मन से एक गंटे तो उसकी तनखा 2020 में क्या होगी फटाफट से बताईए तो उसकी तनखा 2020 में क्या होगी कितनी 18,000 20,000 और कोई बता है 20,000 और कोई लड़कियों कि अब यह आंसर की प्रतिछा है I wait answer of girls 18 या 15 या बोलो सही है देखो ओई चलो इतना देखो खचर लोग है जिनका लग लग answer आ रहा है बास बास धहर रखो तुम सवा का मतलब जानते हैं 5 बटे 4 बोलो हाँ है न 5 बटे 4 या फिर ऐसे करिए मतलब बात नहीं 2020 में अगर एक रुप्या है 2020 में अगर एक रुप्या है तो 2021 में कितनी हो जाएगी सवा गुना बोलो हाँ है न बोलो येस या नो यानि 2020 में अगर एक रुप्या है तो 2021 में कितनी हो जाएगी सवा गुना तो इसको उड़ाईए इससे 2 जीरो आएगी कि नहीं आएगी दो अंग पहले पॉइंट है 25 पंजे और 25 चोके 100 तो 2020 का और 2021 का जो इंकम का अनुपात है वो कितना है 4 अनुपात 5 बोलते का है नहीं पीछे क्या है 4 अनुपात 5 तो आप मुझे ये विताए 4 अनुपात 5 है इसको सिधे भी कह सकते थे कल को मन लो उसका मन रूट जाए मन बड़ा चंचल है ठीक है मन रूट जाए तो वो इसको ये भी तो कह सकता है सवा को पर्षेंटे जम बदलिये 100 का गुणा करिये कि कितनी बड़ी है सवा सो पर्षेंट बड़ी है वो ये भी कह सकता है सवा सो पर्षेंट हो गई वो ये भी कह सकता है कि 25% बढ़ी है, कोई भी चीज 100% होती है, तो 25% बढ़ी है, तो एक सवाल को इतने तरीके से पूछ सकता है, यहां 700% दे दे, 25% बढ़ी दे या 4 से 5 दे दे, या ऐसे दे दे, एच बढ़ो, या फिर वो इसको ऐसे भी तो दे सकता है, एक सही, निकिता कह आई नहीं, तो अब तो आप बताएए, आप मुझे ये बताएए, 2020 की पूछिए कि 2021 की, 2020 की, तो 4 की बटे में जाएगा 5, तो इसका होदाएगा 4 बटे 5, पचंप दे काटेंगे कितने बार, 5 चोके 20, 45, 45 चोके 100 C, और डवल जीरो ये वाली, कितना अंसना जाएगा, 18 ठीक है, देखो इदर, ये नहीं देख रहे हैं, टाइम बढ़ रहा है कितना, देखो आगे, इदर देखने हैं ध्यान से, आप बताएए, किन किन नहीं आया, बात नहीं है, चलो, देखो, दोरा समझा रहे हैं, सभा गुना का मतलब कितना होता है, 4 से 5, ये तो सब जानते ह हैं, अब आप बताएए, 4 से 5, 2020 का पूछा है, तो 2020 का 4, 4 के वट्टे, 5 आएगा, 21 का पूछा होता है, तो 5 और 5 के वट्टे में क्या आजाता है, चार, तो 4 वट्टे 5 करती है, ठीक है कि नहीं, ठीक है, चलिए, ये मन की संतुष्टी होती है, और कुछ नहीं, ठीक है, च जो है, इनकी आए का अनुपात है, 3 अनुपात 5, आए, 3 अनुपात 5, ठीक है भीया, अब मुह ये कह रहा है, उनकी आए, दो अनुपात 3, वह 4 अनुपात 5 के अनुपात में बड़ी, ठीक है भीया, ये दीती है, परितमान बरस की कुल आए, ते तालीस सो रुपे है, तो एक ही बरतमान आय बताओ, आनसर देखे लो, तब बताओ, क्या पूछा है, अलग-अलग बड़ी है न, एक ही बड़ी है, दो अनुपात 3 में, बी की बड़ी है, चानुपात 5, अभी तक हम एक कई तो बता रहे थे, किसी एक बिक्ती की, अठार ऐसा, बल्कुल सही है, लड़कियों में किसी का नहीं आया, लड़कियों को रोज समझाते हैं, लड़कों की जीवन तो क्या, खरिये वरिया, खुचके भी कट जायाएगा, तुम्हें बहुत दिक्कत होगी, पता चले तुम नहों की लग जा, जिससे साथ योगी, लड़का रोटी बनाएगा तुम्हारे लिए, इस बंदे को बुरा लग रहा है, तुम बनाओगे, तुम तो सौर पे पैर दवा, चल, जब कुछ नहीं करोगे, तुम क्या करोगे, ठीक है भी है, यह इनको बुरा लग रहा है अंदर से, यूपीहसी, और कुछ तुम से निकल नहीं रहा है, निकालोगे तुम यूपीहसी, है भीया, खलासी की क्यों पूचे को लड़कियों को डरा रही हो, तुम खलासी की जब पूच के, देखो आगे, चली वी है, इधर देखो, सामने देखो, टेंसन निलो, सब के सब टक एक का आया, ठारस हो, देखो आगे, चली है, होई, टेंसन मेलो अब, इधर देखना आप, अई बख चुपो जाओ, यह ए है और यह है बी, आगे देखी हो, इनकी जो इनकम की अनुपात है, वो कितना है, दो अनुपात तीन, लेकिन जो यह दो अनुपात तीन है, वो, अहे तैं, नोडनी करो, आगे देखो, जो यह दो अनुपात तीन है, आप बताएए, यह पिछले वर्सका है, की नए वरस का बोलो पिछले वरस का है पॉटल दे रखी है वो दे रखी है जाई की मतलब बरतमान की तो उसने बता रखा है कि जो देखो उनकी आए बड़ी है एक ही बड़ी है दो नुपाद तीन में और बी की बड़ी है चार नुपाद पांच में अब आहां ये टाइपिंग मिश्टिक हुआ है लो बस खुस रहो सदा खुस रहो ठीक है देखो भी है अब तो तो तुम्हें पता है बाबा बन जाओगे अभी तुमसे कंट्रोल नहीं होता है तुम बाबा बन ओगे ठीक है देखो आगे ये कहना ही आसान होता है ठीक है इदर देखो एक बर्स पूर्व जो आए है एक वर्स पूर्व जो आये है वो है थीन अनुपाद 5 अब देख ना इनकी आयर दो अपात थीन में बढ़ी है सही है तो हमने अभी अभी पीछे आपको समझाया है कि धो-अनुपात 3 में बढ़ी है इसका मतलब यह पिछले वर्स की है और यह नई वर्स मतलब जो चला है उसकी यह पाश्ट गुजर गया उसकी अगर हमें कभी पिछले साल की चाहिए तो यह बट्टे में जाता है ऐसे हमने तीन-चार सवाल करा दिये और नए की चाहिए तो कितना होगा तीन बट्टे दो अरे कुछ नहीं है पिछले की चाहिए तो यह बट्टे में नए की चाहिए तो यह बट्टे में यह तो हमें तो यह नए की चाहिए बट्ट्मान की तो इसकी हो जाएगी तीन बट्टे दो कैसे तीन बट्टे में दो पिछले की चाहिए होती पिछले की हाला की दे रखी है तो फिर यहां पर दो बट्टे तीन मालो यहां बरतमान की दे देता पिछले की चाहिए होती तो दो बट्टे तीन यहां पर क्या हो जाएगा यहां हो जाएगा पांच बट्टे चार अब दे एका है अठारा, बी का है पच्चीस, दोनों का टोटल मिला के कितना हो रहा है, तो तेतालीस यूनिट का मन सवाल में टोटल कितना दे रखा है, तेतालीस इधर दे रखा है, कितना दे रखा है, तेतालीस सो, तो एक यूनिट की वैलू कितने के वरावर है, सो के, एक अगर यहां एका पिछले साल का पूछ लेता तो कितना अंसान था? फिर गलत कर गया आप, आप क्या कर रहे हैं कि एक उनिट पर आवा सो यहां पर डारेक्ट गुणा कर रहे हैं, कैसे कर सकते हैं आप, यह अनुपाद तो इसका है ना, 43 उनिट यह है, यह थोड़ी है, कैसे निकलेगा इदर देखिए, अठारे सो है इस साल का, इदर देखना जाय Strong, उनिट आवा साल का जाया लोकेशे बट्टे में तो भोड़ी है अन्सर हो जाय नहीं के बट्टे में ठीक है चलिए अगला सवाल आप खुद करके दिखाएंगे कि कोर साइए अब हम तीन वाला देते हैं उसने दे दिया भहिया पिछले वर्स की ए और बी की जो आय का अनुपात है वो दे रख्खा है आपको तीन चार पाँच आहाँ एवी सी लिव फुस रहो ठीक है जो आय बड़ी है वो चार अनुपात पांच पी की दो अनुपात तीन और सी की तीन अनुपात चार के अनुपात में बड़ी ठीक है परतमान जो कुल आय है बरतमान कुल आय है बरतमान जो कुल आय है वो 98,500 है 98,500 सहीए की निसन आये 98,500 तो B की बरतमान आये बता इए चलिये की की बरतमान आये कितना जाएगा जल्दी से बताइए भड़ापट से कितना अरे फस गए तुम तो सब के सब 36 से जाए जादे नहीं आ रहा कुछ अच्छा ठानवे है हो सकता है पीछे बोलो हम ही कराएं सब के सब सांथ अरे हमको ही करना पड़ेगा लग रहा है चलिए इधर देख लिए बोत टाइम होगे इत्ता टाइम नहीं देन अच्छे किता ओए इता देख को बस हो मौप होत देंगे तुमार हम अठानवे जा टोटल है एक लाग भी की है इधर पड़े लेके गवार इंसान इधर देखी चलिए ए बी और कौन दे रखा है सी यह पिछले वर्सकी जो आय दे रखी हो कितनी कितनी दे रखी है तीन चार और सी का कितना है पांच इतनी बात में किसी को दिक्कत है पीछे आ गई सबको समझ में के नहीं इधर सबको समझ में आ गई चलिए एक-एक से पूछना पड़ता है इधर देखना इसका चार से पांच हुआ है नए साल का चाहिए क्योंकि बर्तमान की दे रखी है तो कितना करना पड़ेगा, पांच बट्टे चार, कितना करना पड़ेगा, पांच बट्टे चार, यहां देखिए, यहां पर कितना करना पड़ेगा, तीन बट्टे दो, और यहां पर कितना करना पड़ेगा, चार बट्टे तीन, चलिए, काटा पीटी, चालू, कटना क्या है, क तो ज्यादा तो कटना नहीं है, कोई देंसे नहीं, ज्यादा दिमाग पना चलाते हुए, दो से कट दाएगा, लेकिन छोड़ो बात में काटेंगे, यहां भी और यहां भी, देखो, चातिया बार, ऐसा क्यूं किया, क्यूंकि अनुपात कभी भी नो का नहीं होता, संख्याओं का होता, दो दोनी चार, और तीन चोके, बारा यह हो गया, दोनी चोविस थिया बाहностार, और यह हो जाएगा, तीन पंज पंज फंद होड दिया, पैंतालेशंर, क्या यह किसी से कटेगा, नहीं कटेगा, छोड़ेए इतना ही, इखीए आप अगे, यह टोटल कितना हो रहा है, पैं वह कितने के बरावर है 98,500 अब हमें एक यूनिट की वैलु चाहिए तो मन की आँखों से देखिए तो यह पांच बार कट रहा है सीधा सीधा दिख रहा है उनीस पंजे पच्चानवे 535 अब एक यूनिट की वैलु 500 है बी की बरतमान आयो चाहिए तो हमें बहातर यूनिट क हमें आया सबको के लिए आ गया चलिए अगर मानलो यहां पर बी की पिछले साल की पूछली आए तो कितना उनसे राद आएगा कि पिछले साल की पूछले मानलो कितना तीन वटे तो कहे करोगे, तीन वटे, दो वटे तीन करोगे, बेब कुप हो, 36,000 का दो तिहाई, पिछले साल का दो तिहाई है, तो 12 तिहा, 36, 12 दोनी, 24, कर लेंगे की नहीं कर लेंगे, यह है पिछले साल का, अब बताइए, सब को समझ में आ गया की नहीं आ गया, चलिए, एक लाश अवालो करके दिखाएंगे ऐसा ही, फिर आगे बढ़ेंगे, किसी को समझ नहीं है, और द्वारा पूछ लियो, देखो भी है, अगला है मेरे भाई, पिछले वरस की, यह 2020 के पिपर का ही है, हाल फिलाल का ही, पिछले वरस की जो आए है, A और B की आए, जल्दी से बिताना है, कौन जल्दी बिता देगा, अब तो जल्दी करना सीख के बहुत करा दिये, A और B की आए है, वो चार अनुपात, तीन है, अब जो उनकी ब्यक्तिकत आए, के अनुपात में किरम्स है, ब्यक्तिकत मतलब अलग-अलग दोनों की, पहले की तीन अनुपात, चार, और दूसरे की, 5 अनुपात 6, के अनुपात में बड़ी, के अनुपात में बड़ी, इतनी बात सब को समझे में आई, के अनुपात में बड़ी, बहुत अच्छी बात है, ठीक है के अनुपात में बड़ी, अब वो कह रहा है, बरतमान में कुल आए, बरतमान में कुल आए, आठ दसमलब 0,04 लाक एंसर नहीं लेना तो पिछले वर्स ये पिछले साल आया था तो पिछले वर्स B की आया तो पिछले वर्स B की आया बता दीजी कितना अंसरा जाएगा कौन पहले बताता है आठ दसमलब 0,04 लाक मतलब इसे कितना कहेंगे आठ लाक क्यार है जाया नोट करने की पहले पढ़े दाती है तुमको करने दरने की नहीं तो मैं पता है नोट तो हम पूरा करने ही नहीं देंगे तुमको फिर कहाई जब जुश्टी करते हो दो लाक फुलकुल सही जबाब अब तो सीखे सब के सब हम ही कराएं चलिए देख लो आगे छोड़ो जिनका नहीं आया इत्ती देर में आगया सबका बहुत है देखो एक और बी का जो अनुपात है वो कितना दे रखा है चार अनुपात तीन अब आगे देखो करने की कोफिस मत करो आप यह मनलो पिछले साल का है मैं प्रजेंट का चाहिए तो प्रजेंट का निकाल लिए ना देखना ध्यान से यह तो पिछले साल का है ओए पिछे अब करो आगे देख लिया करो जम बोलें तो ठीक है अब देखो यहां इसका 3 से 4 हुआ है तो कितना बढ़ा है 4 बटे 3 कितना घटा है तो 3 बटे 4 यहां कितना बढ़ा है 6 बटे 5 और पूछले कितना घटा है तो 5 बटे 6 बस मोबंद कर लो अब ठीक है अब देखो इदर तुमने जीख पाओ कैसे सीखो कि जब इत्ते बार सिखा दिये 2 तीया 6 और 2 दोनी 4 अब देखना 5 दोनी 5 का गुणा इधर होगा तीन का गुणा इधर होगा 5 दोनी 10 चौके 40 और इधर कितना हो जाएगा 3 तरोके 9 तीया सथा ठीक है दीपावली से पहले आ रही है दीपावली अब तो 40 और 27 कितना होता है सरसथ अब इसी सरसथ यूनिट की जो वैलू है वह कितने के बरावर है सवाल में गिवन है कितना 8.04 यह लाक लाक है भाहिया ठीक है आप भाग दीजिए तो भाग मुझे लगता है बार्य वार बहुत ही अच्छा बार्य का मितलब हुआ कि एक पॉइंट बार्य बार भाग जाएगा दो अंक पहले दसमला पर दो अंक पहले लगा दिए आप अपने एसाब से भाग दीजिए भाग देना नहीं सिखाएंगे तुमको ठीक भाग देना क्या करना है इसमें अब तो 27 में गुणा करेंगे तो 27 उनिट की वेलू निकालेंगे तो 27 उनिट की वेलू निकल के आईगी 27 गुणा पॉइंट बार्य अरे बाद में करना गुणा भाग पहले टाई चोड़ दो आप बताईए इतनी बास समझ में आई कि नहीं है अगर हमें आंसर यही पूछा हो यह सब लाक में कैलकुलेशन चल लेकिन हमें इस सवाल में यह थोड़ी पूछा है यह तो बरतमान का है क्या पूछा है हमको पिछले बरस का तो अभी अभी तो सिखा है हम पिछले बरस का कैसे निकालते हैं पिछले बरस का बरतमान का है 3.24 बी का चाहिए तो बी का है यह नए का चाहिए तो 6 बट्टे 5 और पिछले का चाहिए तो 5 बट्टे 5 पीछे काय नहीं बोलते तो पीछे का कितना हो जाया 5 बट्टे 6 तो यहां 5 बट्टे 6 देखो पॉइंट तो दो अंग पहले ही रहेगा पॉइंट बट्ट के गुणा भागत आते ही होंगे 6 4 24 6 5 30 पॉइंट को भूल जाओ बात में लगाती हो दो अंग पहले 6 5 30 दो बचा 6 4 4 और दो अंग पहले पॉइंट पांच का करिये गुणा पांच चोखे 20 पचम 25 और 27 दो अंग पहले पॉइंट यानि दो दसमलों 70 लाग आप बताईए समझ में सबको आ गया की नहीं आ गया चलिए अब हम लिखके चलते हैं आपको अगले टाइप की हो इतनी बात में किसी को दिक्कत हुई बरकुल नहीं ही होगी था ही नहीं सवाल में कुछ क्या एक और कराना जरूरी है कौन कराए है चार-पांच सवाल करा द देंगे बड़ी आसा करा भी बहुत क्या हुआ भाव बगारा नहीं दे पाते न कोई नहीं हम सिखाएंगे आपको टेंसे न मल लो उसका अलग से बैच चलाएंगे कल रह गया सिक्कों वाला टाइप अभी तो रहे गया दो तीन दिन का टॉपिक खतम उपाएगा तब चलि एक कोई कंपनी है नया टाइप है आराम से समझना इसे बताओ चली तो पहले समझो तुम कर रही नहीं पाओ कि नहीं ऐसे जैसे आप बताएए एक कंपनी में कुछ महलाएं काम करती है और जिनको 40 रुप्या बेतन दिया गया सही है की नहीं सही है छोटी-छोटी संकेन लिए तुम कह रहे तो भाग नहीं दे पाते हैं चालीस में तो दे लोगे इसमें नहीं दे पाते हैं तो फिर हम क्या कहें भईया तुम्हारे कलकी का वगवान अपताल लेंगे आगे चलके क्या कह सकते हैं पर बताव 40 में 40 रुपे कुछ महलाओं को बेतन दिया जाता है और एक महला को 5 रुपया प्रत महला दिया जाता है तो आप बताईए उस अपनी में कितनी मेलाओं की संग्या होगी जाओं में अच्छा अच्छी लोग बोलना है वाकी वेप्रूब है यह अलग से मचल लायकर बैंस की तरह ठीक है इधर देखो सवाल करते हैं कैसे सवाल यह है एक कार खाना है एक कार खाना भी है लेमे जोगनी योग कहे जूंगर लादय मोई ऐसे ले में गाने होने चाहिए ठीक है एक कार खाने में चुप बैटो हम संते रहते हैं कसरकर यह सम तमें पढाने के वाल साम को मंदर पही जाते हैं एक कार खाने में चुप बैटो कि सभी पुरुस बढ़ा दें तुमकों के नहीं पुड़ा दें सभी पुरुस और महलावों सभी पुरुस और महलावों में पांटी की सहरी के अरबाथ,म्हारा दिमाग बसमे नहीं है तुम्हारे salary का अनुपाद 6 अनुपाद 5 है सभी पुरुस और महला हूँ जवके एक पुरुस और महला की वाला type का लाएगा यह इसी से मिलता तो सिक्कों वाला है तो यह वाला type का लाएगा एक दू सवाल करा रहे party की salary का अनुपाद तो अनुपाद 3 है तो आप बताई पुरुस और महलाओं की संख्या अनुपाद पूछा है संख्या तो निकाली नहीं जा सकती कुछ दिया ही नहीं बताईए बहुती सुंदर आंसर कितना आंसर आगया दो अनुपाद 3 सही जवाब अब कहा कहीं से अब इतना समझाए अभी तो अनुपाद और को लड़किया उताए तुम बटाओ कितना आंसरा आगया तुम सही पूछेंगे इस बाद परो अभी सिखाए तब कहा कहीं ती आप कितना आगया कितना दो अनुपाद एक आरा वही आरा आंसर दो अनुपाद एक आरा जी क्यों ने गया ता तुम्हें बुद्धी न चल्लाई कितना आए तुम से पूछ रहे हैं कितना बुलो बुलो दो अनुपाद तूट फाइव या चलिए देख लेते हैं देखो इधर बात नहीं है इधर देखो अधर चलो किया से क्या समझा है तुमको जब अभी महलाओं की संख्या कितनी महलाओं की संख्या कितनी पांच के आठ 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 ओए पिछे आ रही है समझ में फैक के मारेंगे तो बेफराच लाओगे तो ठीक है आठ तो कैसे एक का भाग दे अरे तो वही दिमाग यहां लगाईए न यह सबका है और यह प्रतेक का है तो भाग दीजिए दो तिया छे और तीन त्रों के नौ एक सबका आई रहा था है सबसे सिखा रहे ए अरे भीया सबका मान लो नहीं समझे अब ने क्या कि आप सबको घुचा 8400,कल की वात चले आ है कल कलग मरेंटेंगे। ठीक है अब को टॉफी वातिंai 400,एक को बढ़ पढ़े 2,चा सबको ठीको अचा कॉत ही लोग थे सिंपल है ना इसमें कौन सा तुमको पीएजडी करना था ज्याद है तब ही आंसर नहीं आ रहा नौन उपाथ पाएं अरे बताएं सवाल समझ में आया कि नहीं आया है सबका बटे में एक का भाग दे दीजी आंसर निकल गया गया इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आप करन नहीं पा रहा है यह दिक्कत वाली बात है एक और बताएं चलिए का कैसे हैं है एक बार रेपीट क्या हमें यह लगता है कल को हम यह पढ़ाने लग जाए ना दो तिया कितना होता है छे चाट छलोग ऐसे निकल आएंगे सर रेपीट करना कैसे हां हर चीज में कैसे देखो आप बताईए बात नहीं इधर देखो सब ही को मिल रहे है छे और पांच सेलरी और प्रतेक को प्रतेक मतलब एक को इसका अनुपात दे रखा है दो अनुपात तीन अब देखना ध्यान से सब को मिले 6 रुपया और एक को मिले 2 रुपया तो टोटल किते लोग रहे होंगे तीन सब भाग दे दीजिए ना दो तीया 6 और यह पांच बटे तीन अब तीन का गुड़ा है धर हो जाएगा नो नुपात पांच का फिर बता हैं द्वारा यह कुछ दान दाताओं की सूची है आई इधर देखते हैं यदि एक परीच्छा में चलिए इसको करा देते हैं अब छोड़ो यदि बच बढ़ो एक परीच्छा में एक तो तुम और लेट नहीं ला सकते थे एक परीच्छा में पास हुए और फेल हुए छात्रों का जो अन अनुपात चार है ठीक है। यदि वो कह रहा है यदि , 5 छात्र आ जाएं यदि 5 छात्र आ जाएं तो वह फूच छात्र कम फेल हूँ उल्टा सीधा सब्धम पहल है? फेल हूँ तो पास फेल का जो अनुपात है वो अनुपात हो जाता है बाइस अनुपात तीन तो परीच्छा में आयचात है तो परीच्छा में आयचात है यह सवाल तो बहुत बड़े आए पूबलोगे इनको यही नहीं पास जोड़ना तुमको नहीं आता पांच अनुपात तो मौक देख वह हैं? 25, फेल कितने वह हैं? 4, ओए, आगे देखлючा, कोई नहीं करे खागा, फेल कितने हुए हैं? 4, आप बताइक, टोटल कित्ने रहे होंगे? 29, जोड के पास फेल, मिलाके चाओं तो X माल लो, अब वो कहता है, वों कहता है, पांच, जात्र और आ जाएं, तो 5 छात्र और आ जाएं, छात्र आएंगे तो class में छात्र बढ़ेंगे, तो यहां पर कितने हो जाएंगे, 29x प्लस 5, 2 छात्र कम फेलों, तो पहले 4x हुए थे, 2 कम फेलों, अब आप बताईए, चली कैसे जाएंगे जा 5 छात्र आएंगे तो, हम तो देख कही बतारें, 5 छ दो कम हो जाएंगे जाएंगे, इधर देखो, आप बताईए, पास और फेल को मिलाकर टोटल हो रहा है, बोलो हाय न, अगर टोटल में से फेल गटा देएंगे तो, पास वाले निकल आएंगे, और टोटल में से पास वाले गटा दे तो फेल, अरे, class में तुम बैग पहले क हम भी जाएंगे ठीक है और पहले हम जाएंगे आज हम लेट हो रहे हैं इतर देखना बात नहीं है आप हमें यह बताईए टोटल है उन्ती जैसे किलास में टोटल लड़कियां है उन्तीस अगर चार लड़कियां है पहले हैं पहले हैं तो अगर इसमें से इसको घटा दें तो पास वाले आ जाएंगे देखो उन्तीस एक्स में से चार एक्स गया कितना पचीस है जब घटाएंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा तो यहीं गलती मत कर दियो साथ हो जाए अब पास और फेल का अनुपात दे रखा है खतम सवाल पास और फेल का अनुपात पास और फेल का अनुपात पास और फेल का अनुपात है वो कितना दे रखा है बाईस अनुप सिखा चुक है, साथिया 21 और 22 दुनी 44, 44 और 21 होता है, कितना 44 और 21 65, एक्स परावर कितना आ गया 5, यह तो हम सबको सिखा है ना पहली दूफरी क्लास में, नहीं तो गुणा भाग कर लिए, एक्स परावर 5, हमें पूछा है, टोटल परीच्छा में आये चात्र, 29 और 29 गुणा 5, अंसर आजाएगा पांच निम पैंतालीस, एक्सोपैंतालीस, गलत होई नहीं सकता, अगर गलत आ जाए सबको 25-25 टॉफिकल, ठीक है, अज तुम घर तक का टाइम है, कल तक गलत कर लई हो जाए, यह, तुम अपफनो, जो लिग गया, लिग गया, अब जहां जो लिग गया, वो अमिट है, ब्रह्मा जी को फदार में आना पड़ेगा, तब भी नहीं फदर सकता, गलत होई नहीं सकता है, जाए तुम कलते चकल लई हो, ठीक है, जिनको नहीं पता हो, CIO उसको सीट पहुंझाएगी टेलीगराम पर, अच्छो बैटो सही है, कल बताएंगे दुवारा यह सवाल, का नाम था टॉपिक का, रेशियो, और रेशियो तारीकित्ती है, दुए, है जनली शल, जल जनली बढ़ते जाएंगे, अब कहां जा पाएंगे पहले बैग टांग टांग के पहले से बैठें, तभी तो यह चेक करा रहे है, आई रिंट का अड़ी बनवा रहे है, पर के, हो बैठ रंदू, से यह भी है, मास्क सब के पास है, यह गलत बात है, जिनके पास नहीं, अब क्या चांते हैं, हम यहां से बगाएं, अब मास्क लेके आया करें, नहीं कल लुटाएंगे फिर यहीं से वापस, पांच रुपे का मास्क नहीं ला सकते तुम, देखो, हम से पांच का ले लियो, यहीं वेडिया, चलिए, आगे देखें आप, ठीक है, एक कल वाला सवाल क्या था, वो दिखाना है लाओ, उसको भी कराते हैं, तुमारक कराना है, उसका यही थाम तो सवाल भी भूल गए, जल्दी दखा, परची तोड़ गई होगी, अवामें यहां से आधी चल लाई है, नहीं है जग गई, झाल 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 झाल, झाल पभवार, झाल झाल, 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 वो दोसकी कराते हैं, चलीवे यदि पांच छत्र और आजाएं और दो कम फेल हो तो पास फेल का अनुपाद ठीक है बट जाएं या इस्टू डाल लीजे वह अला नहीं बट जाओ हाँ वहाँ जग है वहाँ बट जाओ देखो भीया आगे तो भीया कैसे कैसे करेंगे इक कल वाला सवाल है इसको पहले में निवटा देता हो तब बाकी लोग आ जाएंगे फिर आगे बढ़ेंगा पाइक नहीं हैं chuck, क्ल लिखा। हम आई आंक हें जई ही आजाए हन्स माध कहने है इस टूल ऄंड़ा होगहेँ इस टूल कांग गया एक लाइक लखने के लिए पैर रकने के लिए ठीड़ स्थिछा जगए फेल कांगे बैट के लिए वी है वैसे आप चाहें कुर्सी भी रखवाई है हमने देखो इदर कुर्सी चाहिए सब ब्योस्ता हैं ब्योस्ता हैं सम पूरे हमाई पास देखिए चलिए तो एक कल वाला सवाल है अराम से करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं देखो भी आ ठीक है कि नी ठीक है मेरी भीया ठीक है देखो आगे कितने और रहे गए इदर बहुत है भी चलिए यह कम बगते हैं खो दो देखो पास कद्धी भीया और लाई का रहे फिरी पड़ा रहे एक तरीके से फेल और टोटल यही तो चक्कर है यही तो हम जान है ओई नहीं पाते कि आज मासा पच्ची गरेबूले आओ अब आ कल द्वारा करना पड़ेगो और ना करना पड़ेगो तुम पच्ची नहीं ला सकते अपनी साथ कैसे काम चलेगा इतने तुम लापरवा हो मैं तो कहता हूं ऐसे लापरवाल रहों कि साधी नहीं करानी चाहिए तो लापरवाल लोग है क्या कह सकते इनके बारें देखो चली भी अधर भी आराम से बैच जाओ बेंच टूट जाओ बेंच तो पांच एसम से यह जाओ दांट टूटके मेडिकल अनुफिट हो जाओगे बहुत जिंदगी दिक्कते होगे देखो भी है इधर भाई कल वाला करारे आराम से आजओ एक किलास में पास और फेल का जो अनुफात है वो कितना है 25 अनुफात चाहिए तो 25 एकस अगर पास वाले है तो फेल वाले 4 एकस हो जाएंगे और टोटल कितने हो जाएंगे 29 एकस सही की नी सही है कैसे खड़ें बहई यह पास है ठीक है देखो कि आजाओ जिश्टिक्क तो आगगा हूं चलिए आगे देखिए लाकी इधर र्न ये टाइम काफी हो गया एक कमकद फोन वाले ऐसे उते हैं एक बार नहीं उठा रहे लगाता है देख्यों कि मंदे से नहीं होगी हम पूरी कोर्सिस करेंगे ठीक है आज लाश्ट टक कल फटर डे तक पूरा कोर्सिस कर लेंगे ठीक है हाँ संडे को पुला लाएंगे चलिए इधर देख्या है अब इभी चिंता है आप से यादा हमें चिंता है आपके पविस्क्री ठीक है देख्यों आगया यह बात नहीं अब पीछे अब बैठ गया आप चुप्चा बैठ जाओ देख्यों अम मत बुलो यार देख्यी है तो पचीस एक्स पासके हैं और फेल वाले कितने हैं चार एक्स ठीक है तो टोटल कितने हो जाएंगे 29 है यदि पांच छात्र कम आई होते है अब बुलो नहीं हाथ जुड रहे तुमारे बुलो नहीं पीछे पहले 35-40 मैंत आई मन से पढ़ लो तब बुलना ठीक है यही बताईए पांच छात्र तुमारे में एक एक के च्कर में रुक जाता है कि तूम्हें समझ नहीं में आएगा हौ तुम उतन ही जा कर दिरांगा को क्या करें मकु कि हम फिर तुम हम उही नालग तुमें क्या अरे सेणभ छुट गया चूट गया तुम तो यारी consumo हो तो यदि पांच छात्र और आ जाएं, तो आप बताईए, पोटल छात्र जो 29 X थे, उसमें 5 और आ जाएं, तो छात्र हो जाएंगे, 19 X प्लस 5, इतनी बाद सब को समझ में आई, चलिए, अब बो यह कह रहा है, कि भिया, 2 छात्र कम फेल होते, मतलब जितने पहले हो रहे थे, उससे 2 छात्र कम फेल होते, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 4 X माइनस 2, अब हम आपको यह बता चुके हैं, कि इन दोनों को मिला कर टोटल है, ठीक है, तो अगर इसमें से पास वाले घटा दीजीए, तो फेल वाले निकल लाएंगे, और फेल वाले, हाँ जी, आ रहे हैं, जूता मारेंगे, आ रहे हैं, इनको पैक कॉपी पहने न उठाके 2 चुप चाव, पढ़ने का तरीका है कोई? पैक उठाके 2 चुप चाव उसका, अगर वाले फोचते हैं पढ़ने आया है, ठीक एदर देखो, सामने देखो, तो हम मुझे ये विताईए, पाथ तोट, कहां जाते हैं ऐसे वीच वीच में? उठादेंगे तो तुमको, ठीक है, पढ़ा करो मन से एक गंटे, देखो, अगर हम टोटल में से पास को घटा दें, तो फेल निकलाएंगे, अब फेल को घटा दें तो पास निकलाएंगे, तो ऐसे ही ये टोटल है, टोटल में से अगर फेल को घटा दें, तो घटाएंगे कैसे? 29 में से 4 गया कितना? 25 है अब यह घट रहा है माइनस का जो चिन होता है वो चिन को change कर देता है यह माइनस का हुआ इसमें से यह घट रहा है और यह माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस तो 5 और 2 7 प्लस आराम से भी ठीक अब देखना पास और फेल वालों का अनुपात यही तो कल कर आये थे कुल लोग कर रहते गलत हो गया पता नहीं क्या 25 एक्स प्लस 7 पास वाले फेल वाले 4 एक्स माइनस 2 बरावर में अनुपात हो जाता है 22 अनुपात थी एक्स बरावर निकल के आया था यहां से कितना यह था पांच सॉल करना सिखा ही दिये एक्स बरावर पांच निकल के आया था टोटल स्टूडेंट पूछे 29 पंजे 50 सॉरी 145 आग्या भहिया सब को समझ में अब किसी को गलत तो नहीं लग रहा चल यह भहिया यह कलवाला है नया थोड़ी है ठीक इसमें क्या समझाया है चलिए पहला सवाल देखते है पहला सवाल देखिए अब कोई दिक्कत नहीं है देखो आपको हम एक और बात बता है वहिया आप चुप चाप ठीक है आपको यह बात देखो हम तुमसे रोज कहते थे कि अक्टूबर तक सारे पेपर हो जाएंगे तो UPSI का जिनका अगर मकसद है तो UPSI की डेट आ गई है 15 अक्टूबर से पेपर शुरू होंगे ठीक है UPSI के भी परसों के निवज में आये थे यह फोरम आने हैं 25,000 जगह है SSC GD की चुप चाप बात नहीं GD का आपको पताएंगे अक्टूबर लाश्ट ये नवंबर तक करा देंगे लेकपाल का आपको किलियर ही नवंबर में पेपर है सेप्टेंबर में फोरम है और नवंबर में पेपर है यह बाते हम आपको इसलिए समझा रहे अगले 90 दिन आपका भवश्च से बना भी देंगे और परवाद भी करदेंगे बना कैसे देंगे क्योंकि अगले लगवग 2.5-3 महीने में सारे पेपर होने है परवाद कैसे करदेंगे यह सब वो पेपर हैं जो 5 साल वाद हो रहे है इसमें से SI का 5 साल वाद पुलिस का 3 साल होगी है, अठारे में आया तब, जीरी का ये तो हो गया होगा, लेकपाल का तो पता ही नहीं, कोई डेट नहीं कब के कब से अब हो रहा है, ठीक है की नहीं, ठीक है, तो यह आपको इसलिए और ऐसा नहीं है, पैट तो 6 महीने बाद है, लेकिन पैट का कोई का शासा सालवाद आई है, आगे आजो भी यह जो दिक्कत हो पीछे खड़े, आगे आजो, है जग भी है, है बाग क्या जो, बहुत है, ठीक है, चलिये, जिसे दिक्कत हो आगे आ जो आगे आजाना, बात नहीं हो, कर लें कि मैं बोही समझाना ही जा रहा हूँ, इसलिए मैं कि हम आपको इसलिए समझा रहे कि यह 90 दिन आपके लिए कुछ भी कर सकते हैं आप कुछ भी और अगली जब तक यह vacancy आएंगे यह पक्का है कि आप over age हो चुके होंगे ठीक है लड़कियां अपने गर परिवार की हो गई होंगी सब ठीक है और लड़के भी अपने कहीं या तो चपल चटका रहे होंगे या कुछ रहे होंगे ठीक है और बड़ी बात यह भी नहीं है बड़ी बात इनके लिए यह है कि वेकेंसी अगली वार आने के चांस 90 परशंट ना है क्यों क्योंकि आपको पता है ग्रूप डी का फॉरम आये धाई साल होगे अभी तक उसका ए गेते एक परचा नहीं आया कि लोग आपका एडमिट काड़ी आगया पिपर देना है कुछ नहीं आया है धाई साल में तो अब धाई साल होगी धाई साल वाद ही चुनाव है केंदर का लग दो साल वाद तो तब तक ही यह इसका प्रीविरी कराएंगे क्यों नहीं करा रहे क्योंकि जगह ही नहीं है हमारे रेलवे के पास रेलवे की जायतर चीजें प्राइवेट हो गई है हमारे ग्रुप डी वाले कहा जाते है जैसे रेलवे स्टेशन पर और वो प्राइवेट है तो अब जगह नहीं है यह आप मान के चलिए कि 90 परसेंट यह लास्ट वेकेंसी है इसके बाद हो सकता है कहीं फिर जगह ऐसी निकला करें कि चलो 600 जगह वहां निकलाईं यह साथ हजार जगह यह पहली और यह इसलिए पूरी नहीं हो पा रही है क्योंकि जगह ही नहीं कहीं पर ठीक है तो आप यह चाहते हैं अगर गवर्वर्वन्ट जॉब के लग जाए तो यह आपके लिए ऐसा भी सोचके चलिए आखरी चांस है हो सकता है पलिस विलिस की एसाई वैसाई की निकलें अब जो एसाई वाले और UP Police की जो last age है वो बाइस साल है, यानि वो अपने career में कोई exam दे ही नहीं पाए, अब वो ये कह रहा है, court में जाके हमारी क्या गलती है, कोई भरती नहीं आई पिछले 5-6 साल से, तो वो जब तक भरती आई तब तक वो over age हो गए, तो इसलिए आपको समझा रहे, अगली वा हो चुके होंगे, तो इसलिए आप 90 दिन, इमानदारी के साथ पढ़िए, करो या मरो, हाँ, double हो जाओगे, double होने ही नहीं हो तुम, नसीवी नहीं खराब है तुमारा, यह माल लो तुम, अगर नहीं पढ़े तो कुछ नहीं होना, double के कुछ नहीं होना, डेड़ भी नहीं ह छुपा हुए तो, ठीक है, देखाओ, तो कहने का, हाँ, बसे छुपो जाओ, ठीक है, तो कहने का मतलब यह है, चैनल लड़के हों, चैनल लड़की, आप यह अगले 90 दिन, मन से पढ़िए, पढ़ना ऐसे है, आप अगले 15 इस दिन में slavas complete करिए, एक महिने में, यहां तो UPSI का मालों, October में है, तो उनके पास तो एक ही महिना है, सितंबर सितंबर का, और यह यह भी नहीं के अगले साल, फिर वेकिंसी आ जाए, यह 4-5 साल बाद आती है, तो आप आराम से complete करिए, 15 इस दिन में slavas को, ऐसी हर subject का, फिर आप practice revision बगएरा करिए, जो करना है आपको, मतलब October तक खतम सब चीज है, तैयार एक तब, 15 October से कह रहा है, October last week में exam सुरू होंगे, ठीक है, तो आप तैयार रही है, अब हिंदी की class आज से ही सुरू करा रहा है, आज या कल से regular, जो यहां रहते हैं, वो आ सकते हैं, यहां पर जो नहीं रहते हैं, YouTube पर भी रखेंगे, ठीक है, तैयम में आप चाहेंगे, पांच वे लास्ट वेच होता है, दो से पांच, पांच से रख बादेंगे, ठीक है, हां तो यहां रहते हैं, रूम लेकर आसपास रहते हैं, जो आना चाहें इच्छ को आ सकता है, और नहीं आ सकता है, तो घर पर YouTube पर भी फ्री करवा द करेंगे, हां सुम्मार से तो 100% करा देंगे, ठीक है, चलिए, अब बात नहीं हमने समझा दिया, और बात नहीं, वो भी करा देंगे, ठीक है, बता रहे हैं और हम भी आपको लेके इस बार पूरी तरह से serious है, serious कैसे, इसलिए आपने देखा होगा, पीछे बात नहीं, जो व 50 मिट पढ़ा रहा है, तो पूरा 50 मिट पढ़ा रहा है, पूरी तागर से, और आप उसको नोट करते होंगे घर जाके, तो आदा घंटा तुम्हें लगता होगा, तो कहने को यहां पर किलास गंटे की है, लेकिन वो किलास डेढ़ गंटे तक की हो जाती है, क्योंकि अगर तो तुम नोट करने में भी तो आदा गंटा ले जाओगे, तो आठ दस प्रेट होई जाते हैं, तो आदा गंटा तुम और सवाल बोल बोल के करा हैं, तो इतना ही मेंटर देड़ दो गंटे में हो पाएगा, ठीक है, बहुत जादा डेप्थ में कराया है, नहीं रेसियों चा लगा सकते हैं, चलिए, आगे देखते हैं फिला, ठीक है, तो आप मन से पढ़िए अगले 90 दिन, जी जान लगा के, ठीक अभी है, देखो, यहादी C, 2000, C, 2000 रुपे खर्च करता है, और B, 700 रुपे बचाता है, तो एक ही बचत में, सवाल द्वारा समझा रहो, तीन, कुछ अनुपात, तीन, और खर्च का अनुपात दे रखा है, तीनों का, आट, पांच, दो, और C, 2000 रुपे खर्च करता है, और B, 700 रुपे बचाता है, तो एक ही बचत क्या होगी, सवाल को अस्त ब्यस्त कर रखा है, आप अपने लिंक से करते जाए, देखी कैसे, C की जो है, वो कितने रुपया है, 2000, तो दो यूनिट की जो वैलू है, वो कितने के बरावर है, 2000, क्यों भीया, अरे मेरे भाई, खर्च 2 है अनुपात में, और रियल में कितना है, 2000, तो दो यूनिट की जो वैलू है, वो कितने के बरावर है, 2000 के बरावर है, इतना बास सब को समझ में आया 2 unit की value 2000 अब आप बता सकते हैं कि भाईया 2 बरावर 2000 है तो एक बरावर कितना होगा 1000 अब एक unit का मान 1000 तो आप ऐसा नहीं कह सकते कि 3 unit का मान 3000 ना वो तो इस से संबंद है ना इस अनुपास से यह अलग आप अब दिखो आपया वी अगर 2 का मान 2000 तो 5 का मान 5000 अब आप डेखना वी 600 रुपय भचाता है यह कहां से आया जब हम income में, आप किसी को entryman देना, जब income में से हम खर्च को घटा देते हैं, तो क्या निकल के आता है? बचत निकल के आता है, अरे नहीं समझे आप, आप 40 रुपया कमाते हैं, ये आपका income हो गया, खर्च आपने मालो 30 रुपया कर दिया, तो बचत कितना हो जाएगा? 10, अगर income में से खर्च घटा दो, तो क्या निकलेगा? बचत, और income में से बचत घटा दो तो खर्च, सही है कि नी सही है? बुर्कुल, देखना ध्यान से, तो मेरे भाई, इसका मतलब ये हुआ, कि जो बी है, वो 700 रुपय बचाता है जो बी है, वो 700 रुपय बचाता है ठीक है कि नी ठीक है? यानि जो बी है, वो 700 रुपय बचाता है तो जो बी की बचत है, वो 700 रुपया है बी की जो बचत है, वो 700 रुपया अब समझना ध्यान से B ने भहिया खर्च किये 5,000 B ने खर्च किये 5,000 फिर भी बाकी जेम में 700 रुपया बच गए तो आप बताईए B कमाता कितना होगा पीछे भहिया कितना कमाता होगा? 57,000 यानि 5,000 खर्च किये 700 बच गए तो कमाता होगा 57,000 B, अब जो B 3 unit की जो value है वो 57,000 के बरावर है तो 3 unit की value 57 अगर हम ऐसे करना चाहे तो 3 unit 57,000 1 unit कितना जाएगा? 1900 5 unit कितना जाएगा? 1900,500 95,000 हमें पूचा है एकी बचत ग्याद करिये तो एक इतना कमाता है? 95,000 खर्च कितना करता है? 8,000 तो एक ही बचत कितनी हो जाएगी? 15 बच यही आंसर है समझ में आया है सबको? कोई द्वारा पूचना चाहेगा? ने द्वारा कहा है, इसमें काउं सा चीज़ द्वारा पूचनी है? देखो C का मान 2,000 C का मान 2,000 1 का मान 1,000 5 का मान 5,000 8 का मान 8,000 अब बी ने साथ सो रुपे बचाई है तो 5,000 बी ने खर्च किये साथ सवा की जेम में बच गए तो इसका मतलब कितने कमाता होगा? 57,000 अब 57,000 कमाता है मतलब बी का कमाना है इंकम 3 तो 3 का मान 57,000 19 तो 19 तो 19 तो 19 पंजी इसलिए ठीक चलिए अगला आपका ये है वो ये कह रहा है कि कोई एक हीरा है उसका जो मूल है उसके भार के बरक के समान उपाती है समान उपाती क्या है? समान उपाती का मतलब होता है अगर भार बढ़ेगा तो मूल ने बढ़ेगा नहीं समझये, हम समझाते हैं, जैसे आपसे हम कहें, मांलो लड़की का ऊदार लेते हैं, लड़की तो खुब खाते हैं, एक लड़की टेड़ रोटी खाती है ठीक है आप अब नहीं क्योते कहने का मतलब 20 रोटी, ठीक है कि नी ठीक है, कहने का मतलब यह हुआ, कि इधर हमने 10 गुना किया, तो इधर भी कितने गुना हो गया, 10 गुना, इसे कहते हैं समान उपाती, एक होता है बितकुर्मान उपाती, मतलब उल्टा, उल्टा कैसे, जैसे मालो, एक लड़की, ठीक है, एक लड़की है जो दस रोटी बनाती है ठीक है अब बताईए पांच लड़कियां हो जाएं सुरी दस रोटी मैंने ये कहा कोई भी काम है वो दस दिन में करती है ऐस समझे अब मैं कहूँ आपसे ये बताईए पांच लड़की मिल जाएं तो वो काम किते दिन में हो जाएगा पचाफ दिन में हो जाएगा क्या दो दिन में है ना नहीं समझे कुछ तो पचाफ शिला रहे अरे एक लड़की कोई काम दस दिन में करती है तो पांच लड़कियां हो जाएंगी तो ये थोड़ी पचाफ दिन लगए पिर जादा लड़कियां कोई रखेगा यह ने फिर तो कम से कम है ना आदमी जाद है क्यों कि यह जाते हैं काम जल्दी हो जाए तो इधर पांच गुना हुआ है तो उल्टा होगा एक बटे पांच दो दिन इसे कहते हैं बितकुरमा अनुपाती मतलब उल्टा तो समानुपाती आप समझ उत्तुकडव के अनुपात है 1 अनुपात 2 अनुपात 3 अभ मैं आप से यह कहूं जैसेrimर ऐ हा इसको आपिव में कर देया तो इन अल Pig आया तो बटे में दुकडव को देखें, कि कोई बजन में और था बजन का बटे में कि जी mosque कीं जितना इड़न था्थ है बजन यहां कितना हो रहा है total एक और दो तीन और तीन पांच और एक छह तो पहले तू काटने से पहले तो जो बजन होगा वो कितना होगा 6 अभी भी 6 है तीन तुकड़े एक दो तीन अलाग कि कोई सवाल कर सकता है कि सरी हमने आप 6 कैसे लिख लिए x लिखना चाहिए था सही वही है लेकिन उसकी कोई जरूवत नहीं है देखो चाहों तो ऐसे भी लिख सकते हो एक तोकड़ा 3x दूसरा 2x पहला x तो यहां पर कितना हो जाएगा 6x यह है भार जो मूल है वो इसके बरक की समानुपाती है यह बात यह दे रखी है जितना है उसके बरक की तो 6 का बरक क Вас कीतना होगा 36x2 यहां x2 4x2 और यहां पर 9x2 तो यह हु जाएगा नो चाहर तेरह और एक 14 x2 पहले ही रहा तूटने से पहले था वो 36 x2 का था बाद में जो हीरा रह गया मात्र चौधे x2 अ ले गया तो आब बताएगे उसको लॉस कितने का हुआ कितने का loss हुआ, 36 रुपे का हीरा था तूटने के बाद 14 का रह गया, कितने का loss हुआ, 12 का, 22 का, 22 का, गटा नहीं पाते, ठीक है, तो 22 x square का loss हुआ, और सवाल में कितने का loss हो रहा है, नहीं, loss तो हमसे पूच्छा है, उसने दे रखा है कि जो हीरे का मुल्य है, वो कितना है, 51 84, और हीरा का मुल्य है, यहां पर 36 x square, तो 36 x square का महान है, 51 84, ठीक है कि नहीं, ठीक है, तो 36 से यह काटेंगे, तो 36 से यह कटेगा, 36 एक शो चवाल, तो x square बरावर, x square ही छोड़ो ना, क्या दिक्कत है, एक सचवाल ही, हमें loss पूच्छा है, तो loss कितने का हो तो गा, 22 x square का, तो 22 x square, x square की तो पहलू पता ही हमको 104, पाइस चो के 88, पाइस चो के 88, और 8 होगा 96, पाइस एकन बाइस और 9 होगा, 31 68, अब आप कहेंगे, क्या यह x square जरूरी था, नहीं था, लेकिन यह x square तब जरूरी हो जाता, जब वो आपसे यह पूच लेता, भार बताईए, तो फिर आपको यहां पर x का मन निकालना पड़ता, तो 12, 12 चिक्के कितना हो जाता, 12, सही है कि नहीं सही है, हालां कि यह कभी पूच्छा नहीं गया है, लेकिन आप यह basic concept आपको पता होना चाहिए, तो आप paper में देखो, इस तर देखना ध्यान से, नहीं रखना चाहो, x को मत रख ही अटाईए, देखो, कोई जरुवत नहीं x की, यहां बन हो जाएगा, ठीक है, तो यहां हो जाएगा, एक का वरग एक, देखो, एक का वरग कितना होता है, एक, दो का वरग, चार, और तीन का वरग, नो, जोड़के, एक और चार, पांच और नो, चोदे, और यहां 36, 36 का 1 1 584, तो 1 unit का मान निकल के आजाएगा, जब 160 आदिया तो, 1 unit का मान 144, एक यूनिट का मान 144, और loss हुआ हमें 22 का, तो 22 unit की जो बैलू निकल के आएगी, वो निकल के आजाएगी, 22 गुडा, 144, तो answer तो आप अपना बताई थे, कितना आया थे, 1157, अब समझ में आ गया कि न नहीं कर लेंगे चलिए अब हम आपको नया टाइप यह तो डाउट थे सब के ठीक अब बढ़ते हैं आके तो आज हम लोग सिक्को वाला टाइप करेंगे मैं आप से कहूँ जैसे एक ब्यक्ति है उसके पास पाँच रुपे का सिक्का है और दो रुपे का सिक्का है और एक र face value गान नहीं सुने ते पता मेरे चाहरे पर क्या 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 लिखां वैसी यह है face value बस बस किताब पढ़ नहीं तुमने ठीक है अब उनकी संख्या का जो अनुपात है वो संख्या का अनुपात है भईया और यहां दे देते हैं आपको चार अनुपात दो अनुपात एक अनुपात चार, सहीए की नहीं सहीए, ब्रुकुल दो अनुपात एक अनुपात चार, और आपको दे रखा है कि उसके पास जो खुल रुपई है वो आपको दे रखा है चास्सो असी रुपया तो आप से पूचा है यह बताईए पांच रुपय के सिक्कों की संख्या अब कर लेते हैं तो आप करके पहले बताईए पांच रुपय के सिक्कों की संख्या 300 बहुत बढ़िया आप बताएए बेपकूपी वाले पाईसा पांच रुपए के 300 सिक्के कितने रुपया बनगे 1500 और जब कि रुपया कितने 400 ऐसी दिखतें कितने आता अब योग 120 120 सही है ये कितने लोग खाता 120 पढ़िया पढ़ने वाले वच्छे है तुम्हें बुद्धी बुद्धी नहीं वच्छी तुम्हें बात बताओ 120 सिक्के 55 रुपया के कितने रुपया आएगे 600 और रुपया कितने हैं 400 फिखिक माइनस में चलेगे एक रुपया और दो रुपया कितने कच रिका है 91 तुम भी बुद्धी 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 नहीं चलेगे 96 अरे तुम अपना धिमाग कितना तो लगाई है कि 96 सिक्के 55 रुपय के ये कितने रुपय बन गए पांच रुपय के 30 м 480 और फिजित डुए Ini रुपय अगे कितना ऐसर होगा प्र तुम एक सबेस कितने के 5-5 का रुपधी होने गए 600 और रुपया चाससु अ dejar चाइक है जिनकी बाफ्तन में ये है आब हो खचर दिमाग है जिन लोगों के यह 300 एक सवी संसरा बुद्धी नहीं चलाते है अपनी प्रकुल चलिए इधर समझेगे देखो अरे इधर देखिए हम समझाते हैं इसमें मेन कंसेप्ट बुग समझेगे नहीं देखिए सवाल क्या है एक बैक्ति है उसके पास एक बैग है बैग जानते है जोला थेला ये सब आधे परियाव अच्छी है ठीक है तो उसके ठेल के या घूले में पाँच रुपए का दो रुपए का और एक रुपए काैं सिंक्गा है। वो दिखा है तुमने जब मालोग बरात आती है तो वो रिखने वाला होता है उसी जया सब बेहे है पांच रुपया का ही सिख्का है दो रुपया का भी सिख्का है और एक रुपय का भी सिख्का है अब जो संख्या है उनकी संख्या संख्या नहीं है यह अनुपात है नहीं को दो रुपे की पूछी जा सकती है एक रुपे की पूछी जा सकती है अब समझे लोग तुमारे कम से कम 25 अंसर आ चुके आप बताएए पांच रुपे के दो सिक्के तो टोटल रुपिया कितने बन गया दस पांच रुपे के दो सिक्के टोटल कितना बन गया दस आगे करो नहीं तुम अब अलो रुपे का एक सिक्का कितना बन गया दो एक रुपे के चार सिक्के कितना बन गया चार सही है कि नहीं इसे इधर, बात नहीं करो, इतनी आप सबको समझ में आगी कि नहीं आगी, एनी प्रोब्लम, इस टाइप कुस्टन, नहीं है, चलिए, देखो, अब आप बताना, देखो, समझ्या जो समझने वाली है, वो समझ्या यह है, यह पेपर में आता है, सवाल, इसलिए नहीं आता है, यह टफ है, इसलिए आता है, लोग इसको कटटा देते हैं, पांच, एक, दो, इसलिए सब का अंसर गलाता है, काटना नहीं है, क्यों नहीं काटना है, वो हम आपको समझाते हैं, एक ये सवाल होगा, एक वाँ छोटा सा आता है पिपर में, भिन्नों का LCM H6, अब कोई ये बड़े सवाल थोड़ी है, आने लाइक थोड़ी है, अब वहाँ देगा ऐसे करके, अब लोग क्या करते हैं, अच्छा, वो अपना धिमाग चला देते हैं, दुन्य चाह, दुन्य इसका LCM ले लेते हैं, वो गलत हो जाता है, तो जब भिन्नों का LCM H6, पूछे, तब भी नहीं काटना है, और यहां भी नहीं काटना है, और भी दू जगे बताएंगे, यहां पर काटना नहीं है, ठीक है, अब देखिए, तो ये 10 हो गए, ये 2 हो गए, और ये हो गए 4, ट की वेलू कितने के बरावर हो जाएगी, 30 रुपए, एक यूनिट की वेलू कितने के बरावर हो जाएगी, 30 रुपए, ये रुपए कहना ना बूले, एक यूनिट की वेलू किसके बरावर, 30 रुपए, अब आप बताएगे, किसमें गुणा करे हम, तो में कर दोगे, तो भ निकलाएगा कितने 300 रुपय यानि उसके पाफ 300 रुपया है जो किते किते के सिक्के हैं 5 5 रुपय के अब बताइए 5 रुपय का एक सिक्का तो 300 रुपय बनाने के लिए उसको कितने सिक्कों का यूज़ करना पड़ेगा 60 यह तो रहा इसका concept ठीक है 60 रुपया लेकिन इतना लंबा ना खेंचते हुए आप डारेक्ट भी कर सकते हैं कैसे देखो ध्यान से जैसे एक उनिट का मान 30 फिर आप इसको दिमाग मन लगाए दिमाग लगाएंगे तो वही सही है अमें पूछा है 5 रुपय के सिक्कों की संख्या है 2 संख्या की लाइन यह है यह है 5 रुपय क पहले कहीं किसी टीचर से पढ़े हो इससे कब गलत हो जाएगा इससे तब गलत हो जाएगा जब ऊपर भी अनुपात दे दिया जाए तब इससे अंसर जो आएगा गलत आएगा फिर आपको बैसे ही करना पड़ेगा जो हमने भी कंसेफ्ट से समझा आ था हाला कि ऐसा सवाल नहीं है लेकिन आपको पता होना चाहिए ठीक की ठीक सवाल यहीं बनता है आपकी किताबों बघर में यही सवाल होता है ठीक है तो आप इसको ऐसे यूनिट बना है, अब 16 यूनिट की वैलू 480, तो एक यूनिट की 30, हमें 5 रुपए के सिक्कों की संख्या पूछी है, जो 2 है, तो 2 गामान कितना आजाएगा, 60 सिक्के, यही सवाल ऐसे भी दे दिया जाता है, कभी-कभी, एक व्यक्ति के पास 1 रुपया, 50 पैसे, और 25 पैसे के सिक्के हैं, ठीक है की नी ठीक है, बुर्कुल, आहां, टाइपिंग मिश्टेक है, पईसा है यह, ठीक है, और आपको दे रखा है कि जो इनकी संख्या का अनुपात है, वो 2 अनुपात, 3 अनुपात, 4 है, ठीक है की नी ठीक है, और आपको दे रखा है कि जो कुल रुपए हैं बोग दे रखे हैं मनलो कुछ भी मनलो मनने में क्या जा रहा है 360 रुपया है तो आप बताईए 50 पैसे के सिक्कों की संख्या 50 पैसे के सिक्कों की संख्या 50 पैसे के सिक्कों की संख्या पूची है बताईए 50 पैसे के सिक्कों की संख्या, यह संख्या है कितना जाएगा 240 देख लेते हैं कितना जाएगा, बाकी लोग भी करके दिखाईए कितना जाएगा भी है 240, बहुत बुड़े हैं, देख लेते हैं, चलिए हैं, देखो आप मुझे यह बताईए, इधर देखना आएग, यह सवाल दो भावों में बटा हुआ है ठीक है कि नहीं ठीक है, आगे देखो, अम मत करो एक जगे रुपया लिखा हुआ है, और एक जगे पैसा लिखा हुआ है तो आपका पहला भी यह इधर, अब करते ही लोग के संजा तक, आगे दिखा करो तो आपका पहला फर्जी बनता है, कि आप इसको पहले या तो रुपई में कनवर्ट करिए या पैसे में कनवर्ट करिए, अब आप देखो, आप कौन सा सही रहेगा, एक रुपई में पैसा होते हैं, सो तो आप बताये, गुडभाग में सो जादे टप है या एक, एक का गुड़ा जादे होता है, सो का जादे होता है, अब टेर को पैसा को पैसा पैसा 1.500 का किसी किसी को लडगी को तो नहीं आद होगा एकाद को ठीक है की नी ठीक है तो आप इसको क्या करिए रुपई में ही convert रहने दीजिए देखो कैसे अब आप देखना ध्यान से आप बताएए एक रुपई का दो सिक्का कितना रुपया बन गए दो रुपया पचास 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 के तीन सिक्का अठनी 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 कितना डेड़ रुपया ठीक है की नी ठीक है पहले पचास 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 के कितना बन गया एक अब रुपई कितने बन गए दो और ए 360 के बरावर है, अब देखना, 0 बड़ाई हो, 45 से कटेगा, यह किते वार? 8 वार, 45, 8, 360, 80 वार, एक यूनिट, हमें पूचा क्या है भाईया, हमें पूचा है, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, कितनी है, 3, तो 3 यूनिट की जो बेलू है, वो कितने के बरावर हो जाएगी, पचास तिया, नहीं, 3 गुडा, 80, कितना हो जाएगा, 240 सिक्क है, आपको बास समझ में आई की नहीं आई, बर्कुल, अब आपको यही सवाल ऐसे दे दिये, आपको एक चीज समझाए, इदा देखना, पांच रुपए का एक सिक्का, तो आप बताईए, चार सिक्के मिलके कितना रुपया बनाएंगे, बोलो, बड़ी बात पूछलिए आप से क्या, पांच रुपए का एक सिक्का, चार सिक्के मिलके कितना रुपया बनाएंगे, 20 पीछे वाले ओए लिखा लिख लगे हो का लिख रहे हो इसमें 5 रुपे का समझा करो पूरा एक घंटा मन से समझा करो 5 घर पर का करते हो मोवैल नहीं है सब के पास मोवैल है जिन पर नहीं हो यहीं नोट करके जाया करो पांच रुपए का एक सिक्का, ठीक है, पांच रुपए का एक सिक्का, तो चास सिक्के कितने के हो गए, बीस रुपए, बीस रुपए के, अब जो यह है, इसको कहते हैं, कीमत, यानि इतनी कीमत है, मेरी जम्में सो रुपए रखे हैं, कीमत, ठीक है, इसको कहते हैं, एक सिक इसी को कहीं कहीं face value भी कह देते हैं या एक सिक्के की कीमत या इतने का सिक्का है इसको कहते हैं सिक्कों की संख्या अब कहीं आपको अभी तक के सवालों में क्या क्या दे रखा था इधर देखो आपको दे रखा था एक सिक्के की कीमत face value और संख्या तो आपने इन दोनों का क् और ऑपुडा, तभी तो किमत निकलके आएगी, एक शिक्ये का ये दे रखाता, ये दे राखाता अम पर लोग किसी सवाल में आपको ये दे दिया जाए और ये दे दिया जाए तो आपको शिक्कों की संख्या निकाल ली िखें तो कैसे निकालेंगे , इसका देंगे भाग, तो कैसे देखते, बात कम समझ में आई होगी, इधर देखो, जैसे मैंने आप से ये कहे दिया, एक सवाल देते हैं आपको, ये गलत हो जाएगा, इसलिए हम देख के देंगे, ठीक है, आपको ये दे रखा है, पट एक रुपा पचास पईसा, पचीस पईसा के सिक्का है एक आदमी के पास, और वो ये कह रहा है, पाँच अनुपाद, छे अनुपाद, साथ के अनुपाद में है, इस संख्या का अनुपाद है, और बाक के पास जो टोटल रुपया है, वो 390 रुपया है, कुल रुपया 390, और वो आप से दे रखा है भाईया, तो आपसे क्या पूछा है 50 परीसे के सिक्कों की संक्या कि ही मत किया करो सुबा नहीं देते तुमारे दाथ पढ़ाई लिखाई करो अपनोकरियों को लग जाए तब ही दाथ अच्छे लगते है 280 वाउ सही है नहीं गंते 50 परीसे के पूछें गंते कितना वाउ यह अंसर ब्यूटिफुल अंसर चलिए इधर देखलो कैसे एक रुपया के पांच शिक्का कितने रुपया बन गए पांच रुपया अई इता है करू नहीं अब एक रुपया इतने दर बहुत होती है मानलो किसी लड़की या लड़के का अंसर आ गया छोड़ दिया करू बस खुद नहीं छोड़ो बेहाई से छोड़ो छोड़ दो पर ठीक है देखो एक रुपय के पांच शिक्के कितने रुपय बन गए पांच सही है कि नहीं सही है एक रुपय के 0.000 सो का दीजिए भाग कितने सिक्कों वान जांगे 3 रुपया ठीक है 3 रुपया और 25 2500 पाइसा के साट सिक्का कोई बिता सकता है कितने रुपया एक अर्येफर देखो ना 27 175 27 175 200 का देना पड़ेगा भाग क्यूँ रुपय में convert करने के लिए क्यों क्योंकि एक रुपए में कित्ते बईसा सो ठीक है तो एक दसमलब पचतर देखो पांच और तीन आठ और एक नो तो नो दसमलब पचतर यूनिट की जो बैलू है वो तीन सो नब है अब में सवाल को पेपर में होता तो में इसको ऐसे लिखता पॉइंट पचतर को तीन वट्टे चार लिखते हैं यह चुट चुटी चीज़ें आपको आनी चाहिए पॉइंट पचीज का मतलब होता है एक वट्टे चार पॉइंट पांच का मतलब होता है आधा और पॉइंट पचतर का मतलब होता है तीन वट्टे चार यह तीन चुट अगर पेपर में अच्छे से जाते हैं, तो यह चुट चुटी चीज़े आपको आनी चाहिए, नहीं तो आप काटा पीटी में टाइम लगा लेंगे, चलिए, हो तो बैसे भी जाएगा, नहीं आप चाहते कोई, अरे नहीं हम नहीं चाहते हैं, ऐसा उल्टा फीदा फोचना, ठीक है, चलिए, अब देखो, बहुत बड़ी calculation हो गई है, तो आप काटी ही भी है यह से, तो मैं डारेक काट देता हूँ, चालीस बार कटेगा, आप क्या करें, नैना नैना काटें, पहले पांच छे, फिर पांच से, फिर पांच छे, ऐसे करें काटते जाएं, कित्त अब चालीस ही तो आएगा, अच्छे बच्चे ऐसे थोड़ी करते हैं, अच्छे बच्चे ऐसे करते हैं, नौ सही तीन बच्टे चार, यह हो गया, उन्तालीस बट्टे चार, बरावर तीनसो नब्बबे, 49 से 49, एक बरावर कित्ता, 40, देखो, यह नौ सही तीन बट्टे अच्छा लिख सकते हैं, नेकम बट्ट जाता है, चार निम च्छतीसो तीन, 49, बट्टे चार, कौमान है 390, एक कौमान कितना आ जाए वह वह, चार नहीं, 40, इधर ही रहे न, चीह दिमाग, ओके बुके, नहीं, ठीक है, बुरुकुल टक्टकी लगाके, यह मालो, एक दम क एक यूनिट का मन कितना आ गया, 40 आ अब आप देखना, एक यूनिट का मन 40 आ गया, हम भूल गए तो मैं समझाने के चक्कर, पचास पईसे के सिक्कों की संग्या, तो पचास पईसे के किती है, तीन, तो तीन यूनिट की जो वैलू है, वो कितनी हो जाएगी, अरे गरवरत आपके सामने कुछ इस्वरकार है, वो यह दे रहा है, क्या दे रहा है, एक बैग में एक रुप्या, एक रुप्या, पचास पईसा और पचीस पईसा के सिक्के हैं भाईया, ठीक है, जिनके मुल्यों का अनुपाद, मुल्यों का अनुपाद, मुल्यों का अनुपाद दे रखा है भाईया ठीक है 13, 11 है और 7 और यह सिक्के हैं और उसने यह दे रखा है यदि टोटल 378 सिक्के हैं अगर टोटल 378 सिक्के हैं तो आप बताईए 50 पैसे के सिक्कों की संख्या 50 पैसे के सिक्कों की संख्या बताईए जल्दी से वह बात नहीं कितना है वाव अब तो उस्यार होगे सकते सकते कंपटीशन मचते सही है वाव कुछ खचर भी यहां रहा है यह वह आपके लिए में का करना तो उस्यार वाईने लगेंगे सही है तो आप कैसे भी करके आप इस महीने में स्लेबस पूरा करिए जिनों पहले से पढ़ रहे थे ठीक है आपको कम्प्लीट हो जाना चाहिए सेप्टेमल आश्ट तक हां हिंदी करवा देंगा मैथ में किसी टॉपिक में दिखत हो तो हमें बता देना हम उसको आपको करा देंगे और बाकी यह ने सुचें बाकी को भी किसी टॉपिक में दिक्कत है तो हम उसकी वीडियो दे देंगे आप पढ़ लेना अलांकि यहां तो हम कराएंगे यह बात में दीमें दीमें थीक है यह फिरी में दे देंगे हम आपको जैसे मनलो किसी को SI में दिक्कत है या खेर अभी time and work की तो record ही नहीं हो पाई है यह की topic बचाय है किसी पेच में कराएंगे उसको तुम्हारी में कराएंगे इसके बास शरू अन्नी ratio partnership इसके बाद time and work की उठाएंगे number system अरे हाँ number system भी कराना है कोई नहीं कोई number system कराएंगे चलो साम वाले बैच में की रिकोर्डिंग करनी पड़ेगी दो बैच करनी पड़ेगी चलो देखो बैच नहीं पढा रहे इस बार बैच से पढाते थे 12-13 गंटे इस बार पढा रहे हैं 4 गंटे मात्र इसके बाद एक बैच वड़ाएंगे बस क्या रखना लड़कियों में लड़कियों का रखना लगए सर्मा गया पहा पढाद बेचे ह मम्मी आगया इसे था सही रही है सर्मागी इनका ठीक है गाने वाले आहिए आ बना लाए approximate कहीं से कहीं से एक वड़ा कोककॉला पिला दे कैसे जीब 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 गाने है ठीक है देखं़ इ Deb Eagles South अब एक तो विचारा कोको कोला पिला रहा है उपर फिर जालिमा और कैसे पिलाएगा भाविद आएगा लेके ठीक है देखवा गया सामरे देखना आप यह सवाल अलग है पीछे वालों से कैसे अलग है इधर देखो आप इसमें क्या है कि आपको एक सिक्के की कीमत दे रखी ह और संख्या यह आपका मूल्य होता था जैसे पांच रुपे का एक सिक्का तो दो सिक्के कितने के दस रुपे यह आपका मूल्य हुआ यहाँ यही था संख्या और एक सिक्के की कीमत यहाँ नहीं है यहाँ संख्या आपको देही नहीं रखी संख्या आपको निकाल नहीं है यहां मूली का अनुपात दे रखा तो अभी अभी तो समझाएं हम, कि पाँच रुपे का एक चिक्का और मानलो संख्या है चार सिक्कों की संख्या है तो आब बताईए, डॉटल क्तिरवाolewaि एसे कहते हैं मूल इसे कहते हैं संख्या और इसे कहते हैं एक सिक्क्य की कीमत या फेस पहलू अब देखना तो आप बताइए इस सवाल में concept से नहीं बटकना है इस सवाल में क्या क्या दे रखा है मूल दे रखा है और एक सिक्क्य की कीमत दे रखी हमको संख्या चाहिए तो यह दोनों गुडा में हैं जब इसको इध आथा पाइसे का मतलब हूत अदहा नहीं चेंज कर पाता हू है रुपया में सव पाइसा तो भाग दे तो कित्ता हो गया आधा रुपया, सब जानते होंगे, अठनी तो सब जानते होंगे, पचास पईसे का मतलब आधा रुपया, यह जब तुमारे बाल वच्चे पढ़ने आएंगे, तब उनको यह सिखाना पड़ा करेगा, क्यों, वो तो जानते ही नहीं होंगे, पचास पईसा भी होते ते किसी जब आने हैं, तुम तो सब जानते होंगे, ठीक है, पचीस पईसा कित्ता, एक वट्टे, चार, कैसे, पचीस पईसा, सौका दीजे, भाग, एक वट्टे, चार, क्लियर है कि नहीं क्लियर है, ब्रुकुल, अब देखना ध्यान से, इतनी बा समझ में आ रही है न, क्यों देना है, बोलो, अभी तो समझाए है, ये एक रुपया, ये आधा रुपया, और ये एक चौथा ही रुपया है, ठीक है, अब देखना ध्यान से, इनका भाग क्यों देना है, क्योंकि ये है, मूल और ये है, एक सिक्के की कीमत, इसे कहते हैं, ठीक है परकुल, अब हमको संख्या चाहिए, यह तो इसी की लिखा हुआ है, तो संख्या निकलाएगी, भाग दीजिए भहिया, तो एक बट्टे एक, और यह दो जाएगा ऊपर, तो कितना, अच्छा, तेरे बट्टे एक, दो जाएगा ऊपर, कितना हो जाएगा, बाइस, छ संख्या निकलाएगी, बात खतम, चालीस, पचास, और तेरे सट, त्रे सट, यूनिट की जो बेलू है, वो बरावर है, तीन सो अठतर, मुझे लगता है, इसी छे वार कट रहा है, हमें क्या पूच्छा है, हमें पूच्छा है, मेरे भहिया, क्या पाँचास पैसे के सिक्क पाँच्छा, तो पचास पैसे यही तो थे बीच वाले, तो एक यूनिट का आमान च्हे, बाईस यूनिट का आमान, बाईस गुडाच्छे, बाईस गुडाच्छे कितना होता है, एक सो बतीस सिक्के, क्लियर है की नहीं क्लियर है, बुर्खुल, आपको ये बास सब को जाते हैं, फिर भी टाइम हो जाता है, नहीं, पंदे मिर्ट, पंदे, चुप बोस, और पंद्रे से पहले भी हम सवाल लिखवा दिये थे, लिखवाने में भी तो टाइम लगता है, पांच मिर्ट, पैटालीस मिर्ट तो ये मानलो, नोन इस्टप पढ़ा दिया आपको, य ये क्लास तर सभा डेर गंटे की हो गई, ये, ठीक, अरे भाई, ये कोना वी चली ये दो मिनिट पहले, जूटी बोलना है, लम्मा बोलो, ठीक है, हर चोरी की सजा एक ही है, चोटी चोरी करो, बड़ी चोरी, तो बड़ा जूट बोलो बोल नहीं है, तो जूट बालों को न परिच लाल मिच डाली याती है, फिर वो खा जाते हैं तल के, ठीक है, देख भाविया, ये तो बटवा देंगे, कल बटवा देंगे, एक रुपया, अरे नहीं, बटवाएंगे, ये मालों उधार है, तुम्हारे कर्ज तले हम दवे हुए है, ठीक है, वो कह रहा है भाई ह त्यान से समझे न, जो एक वट्टे अनुपाद दे रखा, संख्या का अनुपाद, सिक्कों की रूप में है, जो एक वट्टे दो, अनुपाद एक वट्टे तीन, अनुपाद एक वट्टे चार, वो कह रहा है, नभ्य पैसे के, नभ्य पैसे काँ से आए, पचास पैसे के 96 सिक्के हैं, 50 पैसे के 96 सिक्के हैं, बात नहीं विया, 50 पैसे के 96 सिक्के हैं, तो कुल कितने रूपए हैं, उल्टा दे दिये, पीछे वाले में सिक्कों की संख्या दे रखी होती थी, रूपए सिक्कों की संख्या पूछ लेता था, यहाँ पर सिक्कों की संख्या पूछ दे रखी है, रुप्या पूछ लिए, पीछे वाले का उल्टाई तो है, कोई नया थोड़ी है, कर लेंगे की नहीं कर लेंगे, गड़ी तो ऐसे बाजती है, बुरी तरह, एक हो आगे कैसे, पड़ा पड़ से हम कराते हैं, चलिए, सामने, पहले क्या करना है, इसको सेट करना है, सेट कैसे करना है, यह उल्टा सीधा दे रखा है, कभी नहीं होता नुपात में, संख्याओं का नुपात होता है, कित्ते का दे रखा है, 50 पैसे के सिखों की संख्या कितनी है,च्यावे,20 का गुणा हो रहा है, 24 रोकिस जानवे, यह भी होगा, चौंविस तिया, बहात्त है, और यह भी होगा, 24 शिक्के 100 चवाल, खतम सवाल, कुल रुपय पूचे हैं भाईया, इदर देखो, कुल रुपय पूचे हैं, बत 11 रुपया के 144 शिक्का, किते रुपया बन गए, 144, 50-50 पईसा के 96 शिक्का, आधा आधा रुप्या के 96 सिक्का कित्ते रुपा बन गए 48 और पचीस पचीस यानि एक चौथाई एक चौथाई के कित्ते सिक्का 72 तो अठारे चोगे बहाद तर अठारे और आट होता है 66 66 और 144 होगा तुमारा 210 बस यह अंसर है आया समझ में के नहीं आया है आर जो है अब हम इसको कल दोबारा समझाएंगे फिर ठीक है ताइम ओबर हो रहा है फिर उदर सावा पर पहुंचते है कल फटर यह ना कल यह सारे का हम निप्टाएंगे हम है दे देंगे हम जल्दी बाग के आते हैं आरम से निकलेंगे जो नौ बजे से आये थे जी एस की कलास अगली है हाँ भीया अब नहीं सुनेंगे तुम आयम हम लेट हो रहे तीन सितंबर है आज अगले बैचम बेच देंगे बेचा कराते हैं नहीं फिर करते हैं जल्दी देखो जैसे मेरी भीया कोई अब बात नहीं तुम लोग कहा है बत्यारे बीच दर बैटके बार खड़े हो तो तो सही है जैसे मेरी भाई अरे नहीं कर रहे आराम से जाओ एक सिनेमा घर है ठीक है भीया एक कोई सिनेमा घर है अब देख न हमने यह कहा अजना कर रहे है आराम से आजाओ जैसे लिखा रहे है टिकट के मूल्ले में तीन नुपाच चार में ब्रद्धी हुई और जो संख्या थी उसमें छे नुपाच पांच में कमी हुई सही है की नहीं सही है ज़्यादा जो मौच ला रहा है उसे बाहर कर दो एक पे ज़्यादा टाइम नहीं दो यह खुद आते देख रहे हैं नो पांच पे आ रहे हैं नो दस पे पहले क्यों नहीं आते वही करना पड़ेगा गेटवंद हमको देख वागे चली विया आज इनको समझा देते हैं और पिर आके मौच चलाएंगे यहांपर अरे अरुटकांती जी इनको अब बाहर कर दो गेटवंद कर दो यह एक तो लेट आते हैं पहले यह अभी है हम हमें मत समझाया करो सबको डिश्टब करते हैं लगेगा यह कितने वड़े प्रॉपेसर है चली यह दिखवा आगे तो बुई कह रहा है कि टिकट के मूल में 3 अनुपात 4 के अनुपात में ब्रद्धी हुई और जो दर्सकों की संख्याती वो 6 अनुपात 5 में कमी हो गई अब हमने यह कहा कि जो नया राजस्व है राजस्व कहते हैं जो इंकम होती है तो जो नया राजस्व है वो महलो आपको कुछ भी दे दिया कि भीया 50,000 रुपई है तो आप बताईए राजस्व में कितने रुपई की ब्रद्धी हुई जिनको जगे न मिले आगे आजाना चुपचाप कितने रुपई की ब्रद्धी हुई आजो आगे बढ़ा जिनको जगे न मेरे पास आजाओ ठीक है बताईए करो जगे नहीं भीया आगे जाओ आगी जगे तो ठीक है कितना आजाएगा पांच हजर आजाएगा ब्रकुल सही है अच्छ लंत ना लग रहा गेट खोल दो पीछ वाला गेट ही खोल दो नहीं आवा ठीक है तब भी आ रही है चल लिए कितना ठेंडा मौसा हमें देखने आगे करीव है आप चुक्चा बैटके पढ़ेंगे आप चली मैं समझाता हूं इतनी सस्थी फीस करते हैं आप चाहों ते एक चाच्छा लोग मिलके पंखा ले आओ उपने लिए फिर उठाके अपना ले जाओ बस एक वैच में हजार पंद्रे सव लोग हो जाए हम सौ कर देंगे इसी हम इसी क्रम में जा रहे हैं हम खुद चनते हैं कि जादा फीस न रक्की जाए इसलिए वो अल्सेट कराया है तीन सवच्छों का फीस बहुत ज्यादा है कम देखों है देखों भी आगे देखना ध्याँ से अब पढ़ाते पांच मेंट हो गई चलिए देखना ध्याँ से वो यह दे रहा है कि टिकट के मुल्य में तीन अनुपाद चार की ब्रद्धी हुई और संख्या में छे अनुपाद पांच की कमी हुई अब देखना इसका मतलब है कि प पहले दर्शकों की संख्या होगी वो होगी छे और जो अब दर्शकों की संख्या होगी वो कितनी होगी पांच इतना बास सब को समझे में आया पहले थी छे अब कितनी हो गई भाई या पांच इतनी बास सब को समझे में आगी चलिए अब आम मुझे ये बताईए मैं आप उसे यह पूछू यहां पर क्या कि पहले एक टिकट का मुलिथा 3 और संख्या थी 6 तो कितने रुपए की अर्निंग होती होगी तीन-तीन रुपए के हिसाब से 6 दर्सक आए तीन-तीन रुपए के हिसाब से 6 दर्सक आए तो कितने रुपए का इंकम हुआ होगा राजस यानी 18 रुपए गा सही है की नहीं सही है अब देखना भीया और यहाँ पर 4 रुपए के हिसाब से 5 दर्सकों की संख्याती तो कितना हो गया यहाँ पर 20 हो गया अब देखना यहाँ पर तो अब जो राजस हो गया वो हो गया 20 और जो पहले राजसु था वो कितना था? 18. बोलती रहा करो, जिससे तमारा मन यहीं रहे. तो हम मुझे यह वताईए, पहले 18 था, अब 20 हो गया. अब दे रखा है. तो अब 20 यूनिट की जो बैलू है, 20 यूनिट की जो बैलू है, वो कितनी है? 50,000. 20 यूनिट की जो बैलू ह अधार वह 50,000, वह पूछना चाहता है राजसु में किटने की ब्रदी हुी, तो पहले जो राजसु 18 था वो राजसु अब कितने का हो गया? 20 का हो गया, तो 18 से बढ़के 20 हो गया, खड़े का है ओ भाया, बैटी हो, बड़ा हुची बजा के बैटी हो, ठीक है, तो 18 से 20, तो आम मुझे ये विताइए, 18 से 20, तो कितना राजस बढ़ गया, 2, तो आप देखो न, 20 से 10, 1 0 कम हो रहा है, तो 1 0 इधर कम हो जाएगा, कितना अनसे रहा जाएगा पाँच हजार रुपया लेकिन यह इतना अच्छा सवाल नहीं है यह अच्छा सवाल तब बन जाता है जब राजस्ट का अनुपाद दे दे और मूल दे दे जैसे सिक्कों वालों में उल्टा दे दिया था बो सवाल जादा इच्छा बन जाता यह तो सरल सब कर लेते हैं, क्लियर है की नहीं क्लियर है, अगर इसी सवाल में आप यह समझे यह यह भी दे सकता है, सिनेमा घर न देखके कि इसकी जगा एक पार्क है, बात तो यह कई है, पार्क हो, सिनेमा घर हो, सब का चक्कर तो यह कही है, एक ही कंसेप्ट लगेगा, अब मैं आपको एक सवाल कराता हूँ, जैसे आपको ये दे दिया, अच्छा इसमें एक और चीज़ दे सकता है, क्या दे सकता है, कि भीया, देखो, तीन से चार हुआ, एक बढ़ा, कितने पर बढ़ा, तीन पर, तो एक वटे तीन की परसेंटेज होती है, तेती सही, एक वट तीन, तो वो कह सकता है, टिकट के मुल्य में तेती सही, एक वटे तीन परसेंट की बढ़ा हो गई, और संख्या में, जैसे पांच, जैसे पांच कितना होता है, एक वटे छे, छे से पांच एक कम हुआ, एक वटे छे का मतलब होता है, सोले सही, दो वटे तीन, तो वो कह द सकता है हलाग कि यह पर्सेंटेज का है यहां नहीं करा रहे लेकिन समझा दिये तुमको ठीक है ऐसा आ जाए, कौन मेंसेज कर रहा है, सर मेरे पाफ रखा है पहन, लहाऊं कल से लहाना भी है, जो भी हो ठीक है, अपना लहाई अपना ले जाओ, ऐसा कर लो ठीक, अच्छे लिए देखते आठाइन भी जो लिएआ अपना ले जाना गिरहाकों की संख्या, लेंग्विज से हम पीछे वाली है, 13 अनुपात 11 की कमी आ गई, तो आप बताइए, यदि ब्रदी से पहले, बात नहीं भी आ, ब्रदी से पहले, जो देनिक संग्रह था, संग्रह का मतलब होता है, कलेक्शन, देनिक जो संग्रह था, वो दे रखा है, 2 27,500, ठीक है की नी ठीक है, अब थोड़ी गर्भी हो जाएगी, लायटी चलिए आज, तो आप मुझे बताइए, नया देनिक संग्रह क्या होगा, नया देनिक संग्रह क्या होगा, फिटा पट से बताना, आ जाएगी वैसे, नया देनिक संग्रह क्या होगा, फिटा पट से पुराना देह रखा है नया आपसे पुछा है आप्सन दे दू एकीस जार दोसो पचास नहीं यह नहीं इसके आप्सन दो लाग सत्ताइस और पांसो है ना ब्रुकुल चलिए अंसर आगया तो आप्सन की कोई जरुवत भी नहीं है पुताना कितना आगया चलिए इधर देख लीजिए मैं समझाता हूँ यह था पहले और यह था बाद में अब नया वाला ब्रदी के बाद और यह ब्रदी से पहले चलिए सामने देखिए ये ब्रदी से पहले और ये ब्रदी के बाद क्लियर है की नहीं क्लियर है ये ब्रदी से पहले और ये ब्रदी के बाद कट कुछ राहनी देखो साथ रुप्या एक का मूल है साथ रुप्या एक का मूल है ठीक है 7 रुपए एक का पूल है, ये आतिंगें कितने वजय है? लोटाना है, तुम झालो आगए थी दूर से. ठीक है की नी ठीक है? तो 7 रुपए एक का मुल है? कहीं कहीं जगेह दिख रही, नहीं दिख रही? कितने वज़िक ताइम है कुछ इंगा? एक काम करो अब बार से इस टूल अपर से में डलें कोई ये वड़ा दिक्कत हो गया कल पहुचा देंगे अब ये गंटे पढ़ लो फिर पढ़ा देंगे तुमको सही से अच्छा ये तो हम तेसी पर सोते हैं सामको ठाच्छा ठीक है चलिए देखे ये लग रहे राजा बाबू चलिए इधर देखे आप सामने देखो आप आप हमको ये बताईए इधर देखते पढ़ना यानि जो मूल है वो पहले साथ था अब जो संख्या पहले कितनी थी तो तेरे सत्य कितना हो जाएगा एक्यानवे हो जाएगा बोलो यस या नो यानि जो राजस हो गया वो राजस कितना हो जाएगा साथ रुपे के इसाब से तेरे लोगों का कितना हो जाएगा एक्यानवे और नौ रुपिया टिकट के इसाब से ग्यारे लोगों का कितना हो जाएगा 99 अब जो नया वाल ब्रदी से पहले है वो आपको दे रखा है और नया वाला आपसे पूछा है तो ब्रदी से पहले ब्रदी से पहले कितना है एक्यानवे एक्यानवे यूनिट की जो बैलू है वो आपको दे रखी है भाईया एक्यानवे यूनिट की जो बैलू दे रखी है वो कितनी दे रखी है दो लाग 27,500 और आपसे नया वाला पूछा है नया वाला कितना है निन्यानवे तो निन्यानव में काट लेना साथ से दोनों कट जाएंगे तेरा से कट जाएंगे तो पचीस सौ गुणा निन्यानवे तो आप गुणा करेंगे तो दो लाग सेंतालीस हजार पांत सौ यही आ रहा है ना चलिए अगले सवाल की और बढ़ते हैं भी या चलिए आप एक बात बताईए देखो यहीं रखें कि वहीं रखें मैं उसका फायदा बदाता हूं तो मैं इसलिए सुनता लो बड़बाती है इसलिए मैं बताता हूं रुक जाओ मैथ वाला वैच इसलिए पुष्ट पन करना पड़ा समस्थ यह हैं नौ से दस अगर यहीं लगाए हम तो इस पर सवाल ज्यादा हो जाते हुं वहाni के चीजिते रीजर तो आपको बोल कुछ कराते होंगे जी इस वाले इसर बोल के कराते होंगे प्स्फ इ composer है मतलब लेंग्विज बोलते होंगे चलो प्रिश्टावनाब ड़ह डालो इस दो ठीक है तो उनका तो दद पर कम चल जाया करें चलिए फिर देखते हैं सोच रहे हैं भी लोगो चलिए इसमें अब देखना आगे यह बात नहीं अब और पिस कतम करवाते हैं पर फीज फीज ठीक है देखो एक साड़े तीन लग का तक कितने लगवाएं पिस आती नहीं है लगवाते रहें बेच बेच के खेत चलिए देखो और एक बीगा बेच गया आता इसके चक्र में देखो आगे चलिए अब यह बात नहीं आरे तुम तो साही घराने से हो ठीक है चलिए अगला सवाल यह है अगला समझे आप करमचारियों की संक्या आज यह पहला टॉपिक खतम हो जाएगा तमारा करमचारी की संक्या ठीक है इस पे क्या सवाल जादा हो जाते नो अनुपात आठ सी पीज तो वैसी कम रखी है कुंसी जादा रखी है उनका बेतन अरे भया पीज तो तुमारी ऐसे लग रही है कि तुमने चाच्च दस्याद दिये उनका बेतन चौदे अनुपात पंद्र है ठीक है फीज सबसे कम सुविधाय सबसे जाता है प्रारेंबिक है वह यह जही मत को गर्मी और सीट अपनी खुद लेके आए खुद ले जाए अपनी एक बोरी ले आए एक पंखा ले आए हात वाला ले आओ बीजना बिजना हैंड मेड पंखा यह लग रहा है अमेरिका से आया है सब शामता होगा से एक बोतलम पानी ले आओ अपना बस बताईए विया पहले आते थे साथियों लडगिया खुद बुन-बुन के बना लेती है अब तो कुछ आता ही लडगियों को बना नौसो वाव हम पूछ रहा है बेतन तो बहुत जादा काम करना जानते हैं तुम भी तो वैसे ही हो बेतन बिल किस अनुपात में कम हुआ आज से दस साल पहले आप जहाल रहें विजना और वो पाइदान वगएरा सब लड़कियां बुनना जानती थी ठीक है अब लड़कियों को देखो पतली कमरी या ऐसे से चीज़ हो गई है कहां से कहां पहुंच गया जवाना यह एक तो यह बॉलीवुड वालों ने खराब किया है सब कम जालिमा को को कूला पिला दे हां यह सब करकर करें कितना रहे हैं 900 बहुत बढ़ा सब कस ही है अब तुमसे का पूछ रहे हम तुमसे पूछ रहे किस अनुपात में कम हुआ है यह 900 अनुपात है पता ही है वो इदर बत्याओं नहीं अंसर दवाल कारो पार है हम पर मूड पोड़ देंगे यह है जिब अनुपात पूछा है का बतारे नो सवार है सई अनुपात है अपसन ही तो नहीं देंगे तुम सवाल ही नहीं समझ रहे तुम्हारा पहला दिन है और पहला ही दिन देखो कैसे बैठना पड़ा लेट आने पर दिक्कत होता है बहुत जादा अब ही बठ्रवा देंगे सई से देखो आगे चलिएं पात नहीं अब ओए इते हैं कोई नहीं टेंसन नहीं आप दो चीजों की वेस्ता कर लीजिए अपने लिए पंखा और सीट बाकी फीस की वेस्ता हम कर लेंगे देखो आगे चलिएं कितना 21 नुपात यह तो उमको लग रहा है सही जवाब अकिला तुमारा सही है अच्छा लग रहा होगा कि लास में चलिए किनका है दोनों का नहीं उनका है देखिए चलिए अब बात नहीं किसी का सही नहीं है आगे देखिए कैसे कितना आ गया 21 अब तो तुमने सुल लिया ठीक है देखो आप मुझे यह बताईए पहले तब से समझा रहे इन पर फोकस ही नहीं किया तुमने चलिए सब का सही देखो मैंने यह कहा एक कार्याल है सही भी है एक कार्याल है और उसमें काम करने कार्याल है कितनी है चार और यहां पर हमने कहा कि जो प्रतिव्यक्ती का बेतन मिलता है यहां क्या पूचा उसने पूचा बेतन बिल किस अनुपात में प्राप्ट हुआ और यह क्या है उनका बेतन यह है अच्छा सरल यह तो कोई दिक्कत नहीं चलिए देखो यह तो ऐसी समझा देता है संख्या संख्या है 9 अनुपात 8 और उनका बेतन है जो उनका बेतन है वो किस अनुपात में हुआ है 14 अनुपात 15 आप बताईए इतनी बात में किसी को कोई दिक्कत हुआ नहीं हुआ अब देखना एक होता है बेतन बिल आप थोड़ा सा कन्फूज हो सकते हैं लेकिन होना नहीं है एक ये बेतन बिल और एक है बेतन, इन दोनों में अंतर क्या है, यहां यह तो दिया ही नहीं, कि प्रतेक का क्या है या क्या है, देखो, इसका मतलब है, बिल बनता है सब का, कि चलिए भीया, इतने लोगों का ये बिल बन गया, और बेतन यहां अगर दे देता कि प्रतिवेक्ति क बेतन तो अच्छी वात थी, नहीं तो हमको common sense अपना लगाना पड़ेगा, अगर वो यह देता, प्रतेक का बेतन इतना है, तब भी सही था, नहीं दे रखा है, तो बेतन बिल पूछा है, मतलब सब का, अब देखना, पहले संख्या थी 9, और आप बताई, बेतन कितना जाता अब 14, 14 रुपए के इसाफ से 9 लोगों का बेतन वनना है, 14 रुपए के इसाफ से 9 लोगों का बेतन वननना है, कितना वननेगा, 14 निम्मा, 116, सही है की नहीं सही है, बरकुल, अब देखो, बाद में बेसंख्या हो गई, कम और बेतन बढ़ गया, तो 8 लोगों का 15 यह कितने बार कर जाएगा, 20 वार, समझ में आया, सबको की नहीं आया, कर लेंगे की नहीं कर लेंगे, चलिए, अगले सवाल की और बढ़ते है, नोट नहीं करो, नोट करने भी नहीं देते है, बाद में करना, ठीक है, वेब कूप है, खुद को दोका दे रहे हमें, इतना ही था यह topic, काफी दिन भी हो गया, 13 माह दिन था, पहला topic चलते जलते, ratio चलते जलते, इक ही topic को, चली है, आईए partnership को सुरू करते है, पहले partnership कराएं है, allegation, partnership, छोटा topic है, दो-तीन दिन में हो जाएगा, चली है, इसके बात करा देगा रिशियो से मिलता है दो इदिन की तुबात है इसके बाद नमबर शिस्टम करा देंगा ठीक है नहीं हमको सब समझाना पड़ेगा रिशियो रिशियो रादूँ गाई पर चलिए एक कुस्सन है इनका पहले बैसे यह ऐलीगेशन में आता है देखो सवाल यह है ऐलीगेशन से चल्दी हो जाएगा यह देखो एक दूद वाला पानी मिले हुए दूद को नौ रुपया प्रत लीटर बेचकर बीस परसेंट का मुनाफ़ा कमाता है यदि एक लीटर सुद्ध दूद की कीमत दस रुपया है तम मिस्रड में दूद और पानी का अनुपात ग्यात करिए बैसे आप थोड़ा सा एलीगेशन जोन्हों ने पढ़ा हो वो समझ लेंगे अगला टॉपिक है पार्टनस से इसके वाद नंबर सिस्टम पर आ जाएंगे तीक है पार्टनस से इसे नीलो ठीक है साजीदारी अब देखना ध्यान से बहुती सरल टॉपिक है एक कुस्सत बन जाता है पेपर में तो आप आराम से पढ़ेंगे एडिंग डाल लो पहले हाँ दोती है यह कहां डाल की जाना है तुमको एडिंग पार्टनस से पैन कॉपी बंद रख दो बैग में बंद ठीक है चलिए कल पर जादा करोगे हम बैग भारी रखवाद दिया करेंगे एक बैठने वाला एक दोनों पर बैठ जाया करेंगे जादा जगह हुजाई देखो चलिए विया अगर हम पार्टनस से की बात करें तो इसको आप आराम से समझना जैसे मालो दो बेक्ती हैं एक का नाम है ए ठीक है और एक का नाम है बी ठीक है इसके गुंगराले बाले इसके विए चलो ठीक है इसका नाम है ए और एक का नाम है बी अब ये बैठे हुए हैं घर पर एकदम ठलुआ ठीक है अब इनके मन में आ रहा है उल्टे सीधे बिचा तो इन्होंने क्या किया इन्होंने सोचा क्यों न कोई एक काम धंदाव शुरू कर लिया जाए यह सच बात है उस आदमी से डरिये जो खाली बैठता है उसका कोई भरूसा नहीं तुम साधी भी करो ना तो लड़किया लड़का ऐफा देखें ठलुआ तो नहीं घर पर बैठता लड़का यह देखें लड़की कहीं फिरी तो नहीं बहुत अच्छा आठ पेलो लेकिन कोई काम वाम करती हो यह नहीं पता चले घरवालों ने बीसी करा दी जब रश्ती बीस आठ नहीं आग्या जाओ है हमने कई ऐसी साधियां देखी जहां माता पेता लड़की के देखते हैं लड़के पर संपत्ती बहुत है लड़का कुछ नहीं करता तब भी उससे पता चले चैन से खा लेगी वो चैन से तब खाने देगा राच्छास तो घर में वैठा है हो व तो जैसे ए और बी दो लोग है अब यह थलुआ बैठे हुए थे मानलो इसने क्या किया 200 रुपई लगाए ठीक है किनी ठीक है हम तुम्हें जीवन की बातें बताते चलते हैं संग में और इसने मानलो 600 रुपई लगाए इसका पैसा अलग से होना चाहिए कुछ ना कुछ पैसा पाओ से नुकसान होगा हो सकता अखिंअ कंपनी घाटे में चली है ना रेकिन ये पका सत है कि इसने जादा पीसा लगाया है तो इसको फाइदा भी जादा होना चाहिए क्योंकि इसका अगर पैसा डूबेगा तो इसका जादा डूबेगा और इसका डूबेगा कम सही है की नहीं सही है इसका पैसा जादा डूबेगा और इसका पैसा डूबेगा कम तो यह कहागा देखो नुकसान हो तब भी हम जादे लेंगे, फाइदा हो तब भी हम जादे लेंगे, किता जादे लेंगे, अब यह कैसे पता, अब वो कहागा देखो हम ने तुमसे तीन गुना पैसा लगाया, तो फाइदा होगा तो हमारा तीन गुना, नुकसान होगा तो हमारा तीन गुना कहने का मतलग इनका आप बनाएंगे अनुपात और जो अनुपात होगा जो धनरासी का अनुपात होगा इदर देखना जो धनरासी का अनुपात होगा यानि जो पूझी लगाई जो धनरासी का अनुपात होगा वही अनुपात किसका होगा वही अनुपात लाव का होगा, ठीक है कि नी ठीक है, इसका मतलब समझें आप, जिस अनुपात में पूझी लगाई जाएगी, उसी नोट ने करो, जिस अनुपात में पूझी लगाई जाएगी, उसी अनुपात में होगा लाव, यह बार सबकों समय में आई कि नहीं है जो अब भीया जैसा कहते है ना जैसा गुल डालोगे बैसा मीठा होगा यह इसी से कहावत बनी है मतलब आप कम पैसा लगाओगे कम प्रॉफिट No Pro no risk कैसे No Profit No Risk more profit more risk, ऐसे कुछ बनता है, है ना, तो आप यहां पर वही चीज है, जो पैसा कम लगाएगा, उसको फाइदा भी जादा होगा, रिस्क भी जादा होगा, अब यहां एक और चक्कर हो सकता है, क्या मालो, इसने लगा दिया पैसा, शह साल के लिए, और इसने लगाया एक साल के है, अब तो सिस्टम गरवडा जाएगा, देखो छह सो रुपए एक साल के लिए तो इसने छह सो रुपए ही लगाए, अब इसने तो दो सो रुपए छह साल के लिए लगा दिया, हलाकि महीने भी हो सकते हैं, कोई दिक्कर ने, तो यहां इसके कितने हो गए, बारेस, अब तो यह जादा हो गया, देखो यह दो गुना हो गया, पैसा कम था, लेकिन समय जाद है था, इसका मतलब यह हुआ, कि समय का भी अपना रॉल है, मतलब जो धनरासी लगाई है, वो इंटू गुणा में समय, तब जाके लाव का अनुपात बनता है, अब देखना, इन दोनों का गुणा बरावर लाव है, धनरासी बरावर नहीं है लाव के, अनुपात बरावर है लाव के, सही है, इसका मतलब ही हुआ, कि मालो किसी ने 400 रुपे लगाए, दूसरे ने 600 रुपे लगाए, तो इसका मतलब यह नहीं है, कि यही लाव हो गया, यह लाव नहीं है, यह त यह हो जाएगा लाव का अनुपाद अब यहां एक और चीज़ समझेए कि जो धनरासी है और जो समय है वो आपस में किसमें है गुड़ाम है दोनों आपस में किसमें है गुड़ाम अब कल को वो यह दे दे सवाल में कि लाव का अनुपाद दे दे और धनरासी का अनुपाद समय का अनुपाद पूछ ले, तो क्या करेंगे?, लाब, बटे, धन, भनरासी का अनुपाद माल्लो, कभी, समय का अनुपाद दे दे, और लाब का दे दे, धनरासी का पूछ ले, तौ इसको बेज़ देंगे इधर कहने का मतलब यह हुआ जैसे मैंने यह कहा कि तीन व्यक्ती हैं ABC इन्होंने पूजी लगाई है दो अनुपाद, तीन अनुपाद, चार के अनुपाद में पूजी का अनुपाद पूजी मतलब धन्नासी और इनके जो लाव का अनुपाद है बो दे रखा है भाईया एक अनुपाद, दो अनुपाद, तीन तो आप बताईए इनके लिए गए इनके द्वारा लिए गए समय का अनुपाद क्या होगा, यह आप से पूछा है तो बताईए अंसर क्या आजाएगा पूजी का अनुपाद दे रखा है लाव का अनुपाद दे रखा है और इनके द्वारा लिए गए समय का अनुपाद बताईए क्या होगा छे, आट, नो और बताईए एक, तीन छे, आट, नो दूछे बार दूछे बारा सही था, यह किन का था तो आट तो आरे मांथे पर कई गूंगरा निकालेंगे इससे मानवारे तो तब से समझा रहे तो मैं समझ में नहीं आरा चलिए, इदर देखे अभी का समझा है इदर देखो भी या यानि जो लाव का अभी लड़कियां खड़ी हो यह मुझे लगता एक दो यह आती रहती है इनका मन है, आँके खुल गहीं, चलो कोचिंग पढ़ाए ठीक है, देखो आगे सामने दिखो, अब मुझे यह विताईए, इदर देखना ध्यान से धनरासी का अनुपाद बरावर लाव का अनुपाद क्लियर है कि नहीं क्लियर है, धनरासी का अनुपाद बरावर लाव का अनुपाद और धनरासी का मतलब होता है, जहां धनरासी भी गुणा में होती है और समय भी गुणा में होता है इस बात को समझना है सब को चलिए तो बरावर में होता है लाव का अनुपाद इधर को बरावर लाव का अनुपाद इधर देखी चलिए तो धनरासी का अनुपाद A, B, C की धनरासी का अनुपाद दो अनुपात, तीन अनुपात, चार और समय पता नहीं न, इसका समय माल लो X इसका माल लो Y, और इसका समय माल लिया Z धनरासी इंटू समय, धनरासी इंटू समय बरावर होता है लाव का अनुपात तो एक अनुपात, दो अनुपात, तीन अब देखना ये सब गुड़ा में हैं, हमको समय का अनुपाद चाहिए, X, Y, Z, X, Y, Z, ये दो गुड़ा में हैं, इतर जाके काई में पहुँचेगा, बटे में, गुड़ा में हैं, पच्छांतर करेंगे किस में पहुँचेगा, बटे में, तो यहां हो जाएगा, एक बटे दो, दो बटे तीन और तीन बटे चाह अब भिनों का कभी भी अनुपात नहीं होता है अनुपात होता है संख्याओं का तो ये बटे में जो दिख रहा है इसको हटाई ये, तो कैसे दो, तीन, चार का LCM कितना होगा? बार एक ऐसी संख्या जो इन से कट जाए चातिया बारा तीन चोके बारा दो छेक के बारा तो यह हो गया छेट आठ चात दुनिया आठ और तीन त्रोके नो बस यही अंसर है समझ में आया सब को की नहीं आ गया कर लेंगे की नहीं कर लेंगे चले एक सवाल आप बना के दिखाएए मालो हमने ये कहा समय का अनुपात है भाईया तीन अनुपात चार अनुपात पांच और लाव का अनुपात है दो अनुपात तीन अनुपात चार तो उनकी द्वारा लगाएगी पूझी का अनुपात क्या होगा ये पूछा है बताईए फटापट तो उनके द्वारा लगाएगी पूझी का अनुपात क्या होगा फटा फट से तो उनके द्वारा लगाएगी पूझी का अनुपात क्या होगा कि इतना 40, 45 48 बहुत अच्छे अब तो सब उस्यार हो गए हमको लगता अब तो पिपर उठा के रख देंगे करें भी या चलिए इधर देख लिजी कैसे होगा ओ ए थे सामने देखो A की पूझी मानलो X B की पूझी मानलो Y आई और C की पूझी मानलो Z यह मानलो तीन लोग थे नाम दे दिये A B और C अब A का जो समय है वो कितना है तीन B का जो समय है वो कितना है चार और C का जो समय है वो कितना है पांथ बराबर लाव का अनुपाद दो अनुपाद तीन अनुपाद चार इधर देखो, करो नहीं है, अब रहन दो, संग संग नहीं, सीखने पर पूरा ध्यान, जगह आ रही है, पूरा जितना सीखने लोग बढ़ी आए, जी जान से, X, Y, Z, हमने पहले ही बता दिया है, सब पेपर तुम्हारे अक्टूवर तक है, SI का फत्र अक्टूवर से, GD का है ही रहे हैं, 25,000, सब हो जाएंगे, नहीं मत समझ तक, देखो देर, तो यह क्या हो जाएगा, दो बट्टे, तीन, सही है, दो बट्टे, तीन, जी जान लगा दीजे अप, अगले दो तीन महीने के लिए, तीन बट्टे, चार, आप भी और हम भी, दोनो, चार बट्टे, पा अब देखना, पांच से कट गया बार है बार है, बार है चोग के, 88, चार से कट गया पंदहे बार, पंदillar है थी या, 45, और तीन से कट गया बीस वार, वीच दोनी, 40, कट तुरा ही नहीं, आग्या सबकी समझ में के नहीं अगया, नोट वोट नहीं करना है, बोलत रहा करो μ वैस आगया सबकी समझ में कि नहीं आ गया चलिए देखो अगला सवाल तुम्हारे सामने कुछ इस प्रकार है कुछ इस प्रकार देखें भया एक्स और बाई दो कंडिडेट हैं इन्होंने जो पूझी लगाई है वो पाँच अनुपात छे के अनुपात में लगाई है अई बात ना है आप ठीक है आठ महा के बाद आठ महा बाद एक्स ने पूझी निकाल लई लाव भाईया है गई लड़ाई ना करने ठीक है और लाव है इनका पाँच अनुपात नौ तो समय बताईए किसका पाई का पाई कितने समय तक पूझी को रखा 12 समझाए एक्स और बाई ने पाँच नौपात 6 के नौपात में पूझी लगाई हाट महीने बाद एक्स ने पूझी को निकाल लिया हम नहीं कर रहे है बिजनिस बिजनिस बंद करो लाव पाँच नौपात 9 के नौपात में है तो आप बताईए समय बाई का बाई ने कितन नहीं आया, करो पेंच लाओ, तब तो आएगा, ऐसा कैसे आएगा, बनियर आ रहा है, वाह आओ, बीटिफॉल, वारे में नहीं कोई साहिद बनियर कहते हैं, एफी को साथ यह का मौप होते हैं क्या भी का में, चली है, बात नहीं अब, आया, कुछ की नहीं आया, हम नहीं करें, देखो, ओए, आगे देखलो, रहन दो, देखो भीया, इनका नहीं आया, वो आगे देखने का कष्ट करेंगे, 12 लोग हैं, एक का नाम है x और एक का नाम है by अब नहीं करना तुमको, पहन रख दो ठीक है, देखो A ने पूजी लगाई है 5 B ने कितनी लगाई है 6 A ने लगाई है 5 और B ने कितनी लगाई है 6 clear है कि नहीं कि लिए रहे A ने पैसा लगाया है 5 बीने कितना लगाया है 6, बोलो हाँ जी ना जी, इतनी बात सब को समझे ना आगी, ए ने लगाया है 5 और बीने लगाया है 6, अब देखना, ए ने का किया 8 महीने बाद, बंद करो यह सब सिस्टम, हमें नहीं चाहिए, तो एक अप X, sorry, X से आप A नहीं है, तो X ने 8 महीने अपना धनासी निकाल लिया, तो X का धनासी कितने समय के लिए रहा है, बोलो, कितने महीने के लिए, पीछे बोलो, कितने महीने के लिए, मोग समझाता है तुमारा, ठीके, बास बास सही है, भाई का पता ही नहीं भाईया, X मालो, T मालो, T, भाई, X, Y, पहले ही माने हुए, ठीक है, टी समय के लिए, और बरावर, लाव का हनुपाथ कितना है, 5 अनुपाथ 9, चलिए, कैसे करें, अरे देखो, चार अनुपाथ 5 लिखाओ, इसे 4 वट पाँच भी तो लिख सकते हैं, एक ही तो बात है, ठीक, अरे देखो, चार अनुपाथ 5, इसको 4 वट पाँच, इस पांच अचालीस बत्टे छह ती बरावर पांच बत्ते नो, उडाईए फटापट देखो पांच अठी चालीस Hindu नी छह तीन तरोके नो ्व दो चोंके आटी बरावर चाहतिय बारह कैसे गया ? чाहतिय बारह, बारह मंथ, इसी को कहते हैं एक साल न इयर क्या आप सी कि कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे येस तीन सुपए सट दिन भी इसी को कहते हैं प्राचीन काल में कहा जाता था अगला सवार पर मो बंद करके हैं एने लगाया भीया पैंतालीस हजार रुपया ठीक है कुछ समय बाद इंगलिस में ध्यान दें आप्टर सम टाइम कुछ समय बाद भी तीस अजार रुपय लगाता है सही है यदि एक बरस के अंत में उतार मत करो घर पका करती हो तुम बैठके घर पर जाके फिर मोवैल चलाते हो भी कितने समय बाद अब आप से कह रहा है रोज बिच्चर देखो लेकिन पढ़वी लिया करें जाके अगर आप घर नहीं पढ़ते हैं बहुत दिक्कत वाली बात हैं भी कितने समय बाद सामिल हुआ आप धोका दे रहे हैं खुद को सबसे जादा घर वालों को तो बहुत कम तो घर पर जाके चार पांच घंटे तो पढ़ती रही है और सही से हमें आपको आज किताब हो डाल देंगे उस पर हमने कल एक किताब ढूंड रखी है जिसमें 2020 तक के सारे सवाल है उन्हीं को लगा लिया करना और उसमें टाइम भी दे रखा है कौन से दिन में कित्या टॉ सवाल है हर चैप्टर में साथ सथर सथर सवाल है आप तीन दिन में लगाई लेंगे रो जाना तीस लगाएंगे तो तीन में देख लिते हैं लेकिन लगा जरूर लियो हमें बहुत अच्छी लगी किताब हो सब 2020 के सवाल है ठीक है चलिए मोह बंद करके आगे देखिए अब लड़कियों में आया नहीं आया नौ महीन बाद चलिए 6 महीन सब के अलग अलग आ रहे हैं इत्वाना कितना आया दौनों में से नहीं आया कोई बात नहीं टेंसर नहीं लेना फरल है देखों पर चुप जाओ तुम से जादा सब विकार रहे हैं देखो आप हमको बताईए ये ने पैसा लगाया है पैतालीस हजार रुप्या आगी बास समझे लिख पहले लो अपनी कॉपी तभी तो आ नीरी समझ में कॉपी अब कैसे समझ में आएगा आप बताईए ठीक है पूरे मन से इधर देखा करो जीजांसे जैसे पिच्चर देखते हैं न वैसे है कोई कौनी भी मारते हैं क्या कर रहा है छोड़ हट और तुम् मस्त हो जाते हैं तुम्हार में ते दुए मार होंगो एफ है नहीं ठीक है इधर देखो ए पैंतालीस हजार रुपिया और बी कितने रुपिया थीस हजार रुपिया ठीक है की नी ठीक है एने कितने रुपिया पैंतालीस हजार रुपिया बीने कितने रुपिया थीस हजार रुपया, इने 45,000 रुपया, बीने कितने रुपया, 30,000 रुपया, बहुत बढ़िया, एका दिखो, ए तो शुरू से अंतितक रहा है, यहां कहीं नहीं दे रखा कि ए पहले छोड़ के किया है, यहां लेट आया, हाँ, भी कुछ समय बाद जरूर आया है, तो एका तो पूरा समय होना चाहिए, अब पूरा समय कितना है, एक बरस बाद लाव calculated हुआ है, तो एक बरस, अगर हम यहां एक लिख दें, अब लिखो, अगर यह एक साल लिख दें, अब समझना ध्यान से, अब भी तो कुछ महीने बाद आया है, कुछ समय बाद आया है, अब देखना, अब म लो एक महीने बाद आया भी, तो फिर एक साल तो बची नहीं, तो इसका समय हो गया साल में, और इसका समय हो गया महीने में, तो अनुपात में यह सबसे बड़ा चक्कर खराब है, कि दोनों एक जैसे ही होने चाहिए, तभी कटेंगे, तो इसमें क्या कर लेंगे, एक साल मे कितने महीने 12 अब इसका पता नहीं X माल लिए और ये X का मतलब क्या है इसका मतलब है कि जो A है वो 12 महीने तक व्यापार में रहा है और जो B है वो कितने महीने तक व्यापार में रहा है? X महीने तक A जो रहा है वो 12 महीने तक रहा है और B कितने महीने तक रहा है? X महीने तक. सही है कि नहीं सही है? आप छोटे-छोटे सवाल आते हैं, पेपर आप पैट का देखिए, लोगों का इसको फिर भी 70 से कम है. क्यों? क्योंकि वो उल्गे हुए सवाल आते हैं. और टीचर क्या है? यूटूब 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 पर लंबे-लंबे के पेज के सवाल. दाक्तर, बकील और टीचर, ये आपका बवे सिक कहीं भी ले जा सकते हैं. अगर ये गलत पल्ले पड़ गए, परवाद करके रख देंगे तुमारी लाइब को. ठीक है? इसलिए हम टप कराते ही नहीं, जो है पेपर का लेवल, इसलिए वो किताब बताईए, उसमें 2020 तक के सारे सवाल है, बस आप रोज आना 25-30 सवाल भी लगाएंगे, तो आप उस किताब को 100 दिन में लगा लेंगे, और 900-100 दिन का आप परियाब टाइम है, जैसे GD में जोमे इसलिए बताईए, फोटेश्टेट मत निकलवाना, 1200 पेज हैं, बहुत मैगी पड़ेगी, 600-600 रुपे किताब, दिखो आगे, उसी में से रोज लगाते रहे, तो ए जो है वो 45,000 रुपे कितने महीने के लिए लगाता है, 12 महीने के लिए, किलियर है कि नहीं किलियर है, ए 45 40,000 रुपे कितने महीने के लिए, 12 महीने, बी 30,000 रुपे लगाता है कितने महीने के लिए, X महीने, X महीने के लिए लगाया है पैसा, बराबर लाव का अनुपाद कितना है, दो अनुपाद, एक, पकील गरवड मिल जाए, फाफी तर चड़वा देता है, डाक्टर, बचा शक्क्र्म की एप कांव महान नौ महीने नवहतने इंदो क healthy brack vitamins तोढ़र एलंग मिश्क्राइव हो बरावर वenta इक डुनौ टू जानते होंगे महिने होते हैं 12, तो महिने कितने महिने बाद आया होगा, तीन महिने आगा, तो इसका अंसर नौ नहीं आएगा, इसका जो आंसर आएगा, कितने आंसर आएगा, तीन में, उसने ये पूछा है, कितने महिने बाद सामिल हुआ, ये नहीं पूछा, कितने महिने काम किया, समझ मे आगे सबको कि अगर 9 लगा के आते हैं तो गलत हो जाएगा जो 6-6 चिला रहे थे वो तो खचर है दिमाग उनका ऐसे मान के शलिए उनका तो कुछ नहीं का जा सकता है अगला सवाल ऐसा ही करेंगे ए दिखो भया ए क्या है ए और बी दो लोग है ठीक है इन्होंने 10 महां के लिए एक बाड़ा किराए पर लिया बाड़ा बाड़ा जानती जहां गाए भेंश चराई जाती है बाड़ा किराए पर लिया सहरों में लेते हैं गाउं में तो ऐसी खेत होते है ठीक है लिया अब ए उसमें 100 गाए ए जो है 100 गाए 8 महीने तक रखता है ए उसमें 100 गाए 8 महीने तक रखता है ए उसमें 100 गाए 8 महीने तक रखता है इतनी बास सब को समझ में आई बचे हुए 2 महीने ठीक है की नहीं ठीक बचे हुए दो महीने, बचे हुए दो महीने, भी उसमें कितनी गाय रखे, कि वह कि वह है, एसे डेड़गोना पैसा दे, बताएए, करिए भी यह, कितना आजाएगा, कितना आगे भी यह, चैसो, कुई बात नहीं, और बताएए, आया कुछ है, चलिए भी यह, देख लीजी आगे, कैसे होगा, इधर देखवा आगे, बात नहीं, देखो, ए उसमें सो गाय, ए उसमें कितनी गाय, सो गाय, ठीक है कि नहीं, ठीक है, ए उसमें सो गाय, इत्या देखो, करू नहीं, ठीक है, ए उसमें कितनी गाय, सो गाय, ए उसमें कितनी गाय, सो गाय, कितने महीने के लिए, आठ महीने के लिए, भी उसमें, भीया मेरे इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई, भी उसमें, कितनी गाय, how many cows, गाय, ठीक है, गाय, दो महीने के लिए रखते लेता है, से दो महीने, बचे हुए दो महा, कि वो है, एसे, डेड़ गुना पैसा देता है, कौन देता है, क्लिए रहे के नहीं, बोलो हाए न, बोलो हाए न, इतनी बात में किसी दिक्कत है, बर्कुल ने, चलिए, अब आप देखना, दिहान से भीया, आप मुझे ये बताईए, बी जो है, वो एसे, डेड़ गुना, क्या डेड़ गुने को ऐसे भी कह सकते हैं, या तीन वट्टे, दो कल लो बाते कही है, अब ही जगह हो जाएगी, तब बैठ जाना आप, ठीक है, कोई जुरुब, कोई आराम से जाएंगे, बाकी लोग बैठे रहेंगे, जो 9 बजन से आये थे, अब जगह हो गई, मैं बता दूँगा आज साम तक, इनको सिप्ट करना आज, लगेगी साम को, यह ओनलाइन लगवा देंगे, आज मैं बता दूँगा मैं भी, और जिनके पास मोवाइल है, वो यह घर पर पहुँच जाएगी, मोवाइल पर, है मोवाइल, कैसा भी नहीं है, घर पर, घर पर है बस घर ही पहुँचागी सीदे, पूछ के जाना किसी को जब जाओ तूँगा नाम है, पार्टनर्सिप, बता देंगे, अब कल कहीं थे नहीं है, यहां पर, क्या तारीक है, छे, जल्देली निकलते हैं,